राम नाम की भक्ती में डूबे लोग हाथों में भगवा छंडे लेकर सड़क पर आगे बढ़ते दिखाई दिए। को अस्पताल ले जाया गया लेकिन अस्पताल ले जाने के दौरान उनमें दो लोगों की जान चली गई जबकि 24 से ज़्यादा लोगों की हालत गंभीर बताए गए लेकिन वो गाड़ी शोभा यात्रा के लिए काल साबित हो गई लोहर दगा जिले में हुए भीशन हाथसे के बाद आरोपी ड्राइवर को ग्रपतार करिया गया वहां राम नौमी के अगले दिन इलाके में सन्नाटा पसरा नजर आया लोगों ने बाजार बंद करवा दिये और हाथसे के खिलाफ अपना घुसा जाहिर किया इस बीच जारकन के मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उनाओं अस्पताल पहुंचे और घायलों से मुलाकात की इस दोरान लोहर दगा से बीजे पी के प्रत्याशी समीर उराओं भी वहां मौझूद रहे उन्होंने राज्य सरकार से मृतक के परिवार वालों को 20 लाग रुपए की साहेता देने की मांग की इसके साथ ही गायलों को भी 10 लाग रुपए की आर्थिक मदद देने की अपील की गई उदर पश्चे मंगाल के राजजपाल के खलाव ममता बेनरजी की पार्टी टीमसी चुनाव आयोग पहुंच गई इमसी ने पश्चे मंगाल के राजपाल सीवी आनन बोस के खलाव चुनाव आयोग में शिकायत तर्च करवाई ममता बेनरजी की पार्टी ने राजपाल पर लोगसबा चुनाव में हस्तक्षेप करने का आरोप लगाया बिहार में आरजडी के पूर्व सांसद बुलो मंडल जेडियू में शामिल हो गए भागलपूर से सांसद रह चुके बुलो मंडल इसी सीट से फिर चुनाव लड़ना चाहते थे लेकिन महागटबंधन की सीट शेरिंग में भागलपूर सीट कॉंग्रेस को मिलने के बाद वो पार्टी से नाराज चल रहे थे बुलो मंडल ने 2014 लोगसबा चुनाव में भागलपूर सीट से बीजेपी प्रत्याशी शानवाज हुसैन को हराया था MCD यानी दिल्ली नगर निगम में मेयर और डिप्टी मेयर के चुनाव के लिए आम आदमी पार्टी के उम्मीदवारों ने नामांकन कर दिया आम आदमी पार्टी ने मेयर पत के लिए महेश कीची और टिप्टी मेयर पत के लिए रविंद्र भार्दवाज को उम्मीदवार बनाया है। दिल्ली में 26 अपरेल को मेयर और टिप्टी मेयर के चुनाव होंगे। इधर पहले चरण के चुनाम में उत्तप्रदेश में बीजेपी और अरेलडी गटबंधन का इम्तिहान होगा है। यूपी में पहले चरण में आठ सीटों पर मतदान होगा और 2019 में इनमें 5 बीजेपी हार गई थी। बीजेपी और आरेलडी पिछले चुनाम में अलग-अलग लड़ी थी। आरेलडी समाजबादी पार्टी और बीएसपी के साथ थी। लेकिन इस बार बीजेपी और आरेलडी का गटबंधन हुआ। और इसलिए का जा रहा है कि पहले चरण के चुनाम में उत्त्रप्रदेश में बीजेपी और आरेलडी गटबंधन की परीक्षा होगी। क्योंकि इस गटबंधन की वजए से पश्चिमी यूपी में सियासी समीकरण बदल गए। और कहा गया कि बीजेपी का प्रदर्शन पिछली बार से बहतर हो सकता है क्योंकि जैन चौधरी के बीजेपी के साथ आने की वजए से जाट समुदाय के मतदाता बीजेपी के साथ आ सकते है। और पश्चिमी यूपी की इन पांच सीटों पर बीजेपी को फाइदा हो सकता है। स्यासी समीकरण बदल गए हैं। पहले चरण में यूपी की होट सीट बन चुकी नगीना में भी मतदान होगा। यूपी की नगीना सीट इसलिए होट सीट कई जा रही है। क्योंकि इस सीट पर आजाद समाज पार्टी कांशी राम के चंदरशेखर आजाद ने बीएसपी और समाजवादी पार्टी को सीधी चुनोती दिये। और यूपी के नगीना में चुनावी लड़ाई का सारा सियासी समीकरण ही पलटने की कोशिश की। क्योंकि इस सीट पर बीएसपी का दबदबा माना जाता है। मायावती के भतीजे आकाश आनन तो यहीं से प्रचार अभियान में कुदे। लेकिन चंदरशेखर आजाद ने दावा किया कि वहां बीएसपी ने जान बूज कर कमजोर उम्मीदवार मैदान में होता रहा। क्योंकि इस से उनका फायदा हो सकता है। चंदरशेखर आजाद नगीना में धुआधार प्रचार कर रहा है। आजाद समाज पार्टी कांशी राम के चंदरशेखर आजाद नगीना से लड़ने के लिए समाजवादी पार्टी के खिलाप हो गए थे। बड़ी बात ये कि वो बीएसपी का विकल्प बनने की भी कोशिश में है। यानि नगीना में दो नहीं चार फ्रत्याशियों के बीच कड़ी टक्कर हो सकती है। क्योंकि बीजेपी के ओम कुमार, एसपी के मनोज कुमार और बीएसपी के सुरेंदर पाल के अलावा चंदर शेकर आजाद ने भी नगीना में खुब पसीना बहाया और नगीना की लडाई में ट्विस्ट ला दिया। इसके लावा पश्चिमी यूपी की मुरादाबाद सीट पर भी नजर है पहले चरण में यहां भी मतदान होगा क्योंकि इस बार के चुनाम में वहाँ समाजवादी पार्टी ने जिस से टिकेट का बढ़ारा किया उसकी खूब चर्चा हुई और यूपी की मुरादाबाद सीट होट सीट बन गए क्योंकि समाजवादी पार्टी ने मुरादाबाद में पहले स्टी हसन को उम्मीदवार मनाया था लेकिन नमांकन से पहले खबर आई थी कि समाजवादी पार्टी ने मुरादाबाद सीट से अपना उम्मीदवार बदल दिया और रुची वीरा को टिकेट दे दी यानि मुरादाबाद में समाजबादी पार्टी की उम्मीदवार के लिए उसी के समर्थकों ने मुसीबत खड़ी कर दी और माना जा रहा है कि मुरादाबाद में बीजेपी के सर्वेज सिंग को इसका फायदा हो सकता और उत्तरपदेश के ओड़ सीट रामपूर भी समाजबादी पार्टी की अंदुरूनी कले की वज़े से ही चर्चा में रही खबर आई कि जेल में बंद आजम खान चाते थे कि रामपूर से अखिलेश यादव चुनाव लड़ें लेकिन अखिलेश यादव ने इंकार कर दिया था और रामपूर से इमाम मुलाना मोहिबुला नदवी को प्रत्याशी बना दिया था इस वज़े से नाराज आजम खान के समर्थकों ने चुनाव का बहिशकार करने का अलान कर दिया था रामपूर में समाजवादी पार्टी की खींस्तान का आलम यह हो गया कि अखिलेश यादव वहां चुनाव प्रचार तक नहीं करने गए जोकि बीजेपी ने रामपूर से अपने प्रत्याशी घंशाम सिंग लोधी के लिए चुनाव प्रचार करने के लिए अपड़ना यादव को भेजा यानि मुलायम सिंग यादव की बहु ने बीजेपी के लिए वहां चुनाव प्रचार किया लेकिन मुलायम सिंग यादव के बेटे प्रचार में गए ही ने और समाजवादी पार्टी की इसी खींचतान की वज़े से यूपी की रामपूर भी हॉट सीट बन गए पीली भीच सीट से वरुन गांधी 2019 में चुनाव जीते थे लेकिन 2024 के चुनाव में बीजे पी ने टिकेट ही नहीं दी और ये सीट यूपी के हॉट सीट बन गए क्योंकि इस बार BJP की टिकेट पर वरुन गांधी पीली बीट से चुनाव नहीं लड़ रहे हैं BJP ने जब तक ये ऐलान नहीं किया था तब तक कई अटकलें लगी थी का जा रहा था कि वरुन गांधी को सुल्तानपूर से और मेनका गांधी को पीली बीट से टिकेट मिल सकती है लेकिन जब ऐलान हुआ तो पता चला कि मेनका गांधी को तो सुल्तानपूर से टिकेट मिल गई लेकिन वरुन गांधी को तो टिकेट ही नहीं मिली क्योंकि पीली भीत से BJP ने जितन प्रिसाद को टिकेट दे थी पुधान मंतरी ने पीली भीत में जितन प्रिसाद के समर्थन में वहाँ प्रचार भी किया था और उस सभा में वरूण गांधी नहीं आये थे यानि पिली भीत में इस बार ना मिनका गांधी है ना वरुन गांधी पार्टी ने जितिन प्रियंका गांधी ने वहाँ चुडाव प्रचार किया था और इसलिए सहारनपुर सीट यूपी की होट सीट बन गई क्योंकि जिस इमरान मसूद ने 2014 से लेका 2022 तक सहारनपुर में एक भी चुनाव नहीं जीता कॉंग्रेस ने वहाँ उन्हें अपना उम्मीदवार बनाया और प्रचार के आखरी दिन खुद प्रियंका गांधी ने उ कोणी हो गया और प्रियंका के रोडशो के बाद तो इस सीट के नतीजों पर नजर रहेगी इधर दिल्ली शराब गोटाला मामले में मनीश्च सोधिया को फिर कोट सराहत नहीं मिली दिल्ली शराब गोटाले से जुड़े मनी लॉंडरिंग मामले में दिल्ली के पूर्व उपमुख्यमंत्री मनीश्च सोधिया की नियाईक हिरासत 26 अपरेल तक बढ़ा दी गए दिल्ली की राउजविन्य कोट इस मामले में 26 अपरेल को सुनवाई करेगी इस दोरान चुनाव आयोग ने EVM को पूरी तरह सुरक्षित बताया तो बाद में कोट ने भी इस पर टिपनी की कि हर चीज़ पर अविश्वास नहीं जिता जा सकता गुजिरात के वडोदरा में भीशन गर्मी से बचाने के लिए ट्राफिक पुलिस ने अपने कर्मियों को AC वाले हेलमेट दिये इस हेलमेट को पहनने के बाद सिर के चारों और ठंडी हवा का जोंका मिलता है इसकी वज़े से लोगों की सिर में गर्मी नहीं लगती उदर हिमाचर पुदेश की मंडी लोगसवा सीट से कॉंग्रेस के उम्मीदवार विक्रमदित्य सिंग ने वहां से बीजेपी प्रत्याशी कंगना रनोत को बरसाती मेंधग बता दिया कंगना रनोद की एंट्री और विक्रमदित्य सिंग से उनकी टक्कर की वज़े से मंडी लोगसवा सीट और सीट बन गई और इसी सीट पर पिछले कुछ दिनों से जबानी जंग भी जारी है कंगना के पप्पू और बाप दादा वाले बयान के बाद अब विक्रमदित्य सिंग का एक बयान भी चर्चा में है कॉंग्रेस के उम्मीदवार विक्रमदित्य सिंग ने कंगना को बरसाती मेंधक बता दिया मैडम और कल चले जाएंगी बरसाती में डख है तो इनको मैं क्या बोज़ा है अलग कि विक्रमदित सिंग के सामने ताल ठोक रहीं कंगना रनौत भी अपने अलग अंदाज से उन्हें पछाडने में जुटी हैं कंगना रनौत ने अपने प्रचार के दोरान विक्रमदित सिंग के राज परिवार से होने पर भी तंस किया था मंडी हिमाचल प्रदेश की चार लोगसवा सीटों में एक है जहां आखरी चरण में मत्तदान होगा इस भी 36 गड़ के कांकेर में सुरक्षा बल के अधिकारियों ने दावा किया कि नकसली कमांडर शंकर राव की अगवाई में नकसलीयों का एक दल लोगसवा चुनाव में गड़बडी फैलाने के लिए अबू जुमार के जंगल में जमा हुए दो दिन पहले सुरक्षा बल के जमानों ने अबू जमार के जंगल में एक आपरेशन चला कर 29 नकसलीयों को ढेर कर दिया थी क्योंकि सुरक्षाबल के अधिकारियों को ये खबर मिली थी कि कांकेर में चुनाव रोकने के लिए नकसली पोलिंग पार्टी पर हमला करने वाले हैं इस operation की अगवाई कर रहे सुरक्षाबल के अधिकारी लक्षमन केवट के मुताबिक इसकी सूचना मिलने के बाद नकसलियों के खिलाफ operation शुरू कर दिया गया था। इंकाउंटर स्पेशलिस के नाम से मशूर लक्षमन केवट ने जानकारी दी कि 15 अपरेल को उन्हें नकसलियों के इस खतरनाक प्लान का पता चला था। इसके बाद 16 अपरेल को करीब 400 जवान नकसलियों को घेर ने उनके गढ़ में घुज गये। लेकिन नकसलियों को उनके आने की सूचना पहले ही मिल गई थी। इसलिए नकसलियों ने जंगल में बम लगा दिये थे। नस्दीक पहुंचते ही उन्होंने फाइरिंग शुरू कर दी थे। जंगल में करीब 50 नकसलियों का जमावडा था और वो लगातार फाइरिंग कर रहे थे। ठीक तीन दिन पहले यानि 16 अपरेल को सुरक्षा बल ने अबूज माड के जंगल में एक 7-29 नकसलियों को मार गिराया था। लेकिन नकसलियों के खिलाब सुरक्षा बल के इस ऑपरेशन पर सियासी घमासान बच गया। क्योंकि कॉंग्रेस की नेता सुप्रिया श्रिनेत ने इस ऑपरेशन की जांच की मांग करते हुए मारे गए नकसलियों पर विवादास बद बयान दे दिया। उनके इस बयान के सामने आने के बाद बीजेपी उन पर भड़क गए। बीजेपी ने कॉंग्रेस पर सेना और सुरक्षा बल के जवानों के अपमान कारोप मर दिया। नकसली में आपको शहीद नजर आता है और जो सेना के हमारे शूरवीर है उनमें सडक का गुंड़ा याद आता है। विकास अग्रहरी यूपी कॉंग्रेस के संयोजक हैं और अमेठी में कॉंग्रेस के सीनियर नेताओं में हैं लेकिन थोड़ी ही देर बाद विकास अग्रहरी मीडिया के सामने आये और बीजेपी में शामिल होने की खबरों को आधार हीन बता दिया। और यहां तक की भगवा रंग का अंगवस्तर पैनाये जाने वाले वीडियो पर भी सवाल उठाए। इससे कुछ देर पहले विकास अग्रहरी का अमेठी की सांसर स्मृति इरानी के साथ एक वीडियो भी सामने आया था। वीडियो में विकास अग्रहरी के दाई और स्मृती इरानी खड़ी दिखी थी जब कि एक व्यक्ती विकास को भगवा अंगवस्त पेनाता दिखा। दावा किया गया कि विकास अग्रहरी ने कॉंग्रेस छोड़कर बीजेपी जॉइन कर ली। सोशल मीडिया से लेकर टीवी चैनलों और वेबसाइटों तक पर कॉंग्रेस को अमेठी में बड़ा जटका लगने की बात की जाने लेगी। लेकिन विकास अग्रहरी ने दावा कर दिया कि वो तो केवल इलाके की समस्याओं पर बात करने के लिए सांसत से मिलने गए थे। शिष्टाचार के नाते उनका स्वागत करते हुए अंगवस्त पेनाय गया था। लेकिन उस वीडियो के जरीए लोगों को ब्रहमित किया गया। दोनों लोग भड़क गए। वो उससे हमला करता रहा। उस रेस्टाउंट में खाना खाने पहुंचे वो दोनों लोग और वहां के करमशारी जम कर गाली गलोज करते सुनाई दिये। उस रेस्टाउंट के बार काफी देर मारपीट चलती रही और बड़ी संख्या में मौजूद लोग ये जड़ब देखते नजर आए। मारपीट के दोरान वहां सारा सामान बिखर गया। सजावट के लिए लगाये गए गुबारे भी इधर उदर बिखर गये। बताया गया कि उस रेस्टाउंट में उन दोनों लोगों को दोसे के साथ खराब चटनी परोसी गई थी इसी वज़े से वो लोग आग बबूला हो गए और जम कर मारपीट की। उदर दुबई में भारी बारिश के बाद फसे भारतिये यात्रियों को वहां से निकालने की कोशिशें तेज कर दी गई। फिर एंडिये को 400 सीटे मिलने का दावाद दोर आया। केंद्रिय मंत्री मनीश दिवारी को उम्मीदवार बनाय जाने पर चंडिगड कॉंग्रेस में मचे घमासान के बाद पार्टी में सब कुछ ठीक होने का दावा किया गया। और ये दावाद कॉंग्रेस नेता राजीव शुक्ल ने किया जो चंडिगड में पवन बनसल से मिलने पहुँचे। क्योंकि 2019 में कॉंग्रेस की टिकट पर चंडिगड सीट से चुनाव लड़ने वाले पवन बनसल नाराज बताय जा रहे हैं। वो इस सीट से एक बार फिर दावेदारी ठोक रहे थे लेकिन पार्टी ने उनकी जगा मनीश दिवारी को पत्याशी बना दिया। और इसके बाद तो चंडिगड कॉंग्रेस की कलहत खुल कर सामने आ गई। पवन बनसल के समर्थन में करीब सौ कारे करताओं ने अपने पद से स्तीफा दे दिया। माना जा रहा है कि इसी के बाद कॉंग्रेस नेता राजीव शुकल चंडिगड में पवन मनसल के घर पहुंच गया। दोनों के बीज घर के अंदर क्या बात हुई इसकी जानकारी तो नहीं मिल पाई लेकिन राजीव शुकल ने ये जरूर बता दिया कि सब कुछ ठीक है। उदर हर्याना के कुरुक्षेत्र में चुनाव प्रचार करने निकले बीजेपी प्रत्याशी नवीन जिंदल ने बोरियां उठा कर ट्रक में लोड की। पर बोरी लिए देखकर लोगोंने तालियां बजाई और जब उन्होंने बोरी ट्रक में लोड कर दी तो उनके समर्थन में नारे लगाये गए। वैसे कुरुक्षेत्र में नवीन जिंदल के परिवार का दबदबा माना जाता है। सुशील गुपता से होगा। नवीन जिंदल की तरह सुशील गुपता ने भी प्रचार में पूरी ताकत जोंगी। वो किसानों के बीच पहुँचे और खेतों में फसल काटी। और हाथों में हसिया लेकर खेतों में पहुँच गए। और एक किसान की तरह गेहूं की फसल काटी। ये देखकर उनके साथ आये उनके समर्थकों ने भी यही किया। क्योंकि आम आदमी पार्टी के नेता और कुरुक्षेत्र से विपक्षी गडबंधन के उम्मीदवार सुशील गुपता बिना हिच के खेतों में गए। और फसल काट कर रखनी शुरू कर दी। हर्याना की 10 सीटों पर कॉंग्रेस और आम आदमी पार्टी के बीच गडबंधन हुआ था और इस गडबंधन के तहट आम आदमी पार्टी को हर्याना की जो एक सीट मिली वहां उसने सुशील गुपता को उम्मीदवार बना दिया। अटकलें लगीं कि इससे कॉंग्रेस ने एक तीर से दो निशाने साधे थे। क्योंकि 2014 के चुनाव में हारने के बाद 2019 में नवीन जिंदल ने कॉंग्रेस की ओर से कुरुक्षेत्र से लड़ने से इंकार कर दिया था और तभी से कॉंग्रेस के पास इस सीट के लिए मजब तब चल दिया जब उसने कुरुक्षेत्र से नवीन जिंदल को प्रत्याशी बना दिया। लगा मानों गली में मौझूद भीड उस घर का मेन गेट तोड़कर वहां धावा बोल देगी। क्योंकि कई लोग अपने हाथों में डंडे लेकर दर्वाजे के बाहर हंगामा करते रहे। लेकिन उन लोगों को वहां से खडेडने के लिए छट से लोग लगातार पत्तर बच्चे, महिलाएं और पुरोष सब उस घर के अंदर गुसने पर आमादा दिखे। तभी छट से एक लड़के ने उनके उपर इट गिरा दी। इसके बाद तो कुस लोग भागते दिखाए दिये। जोकि जड़ब देख रहे दूसरे लोग पत्राव ना करने की अपील क करते नजर आए। वहां हुई इस इंसक जड़ब में कई लोग घायल हो गए। बताया गया कि उन दो गाडियों के बीच हुई टक्कर की वज़ए से दोनों पक्षों में मार पीट हुई आलनकि पुलिस ने इस मामले में केस दर्च कर लिया। इस भी जम्मू कश्मीर में आतंकियों की घुसपैट की खबर मिलते ही सुरक्षा एजनसियां इलर्ट हो गई। आलिया भट और माइक्रोसॉफ्ट के सियो सत्या नडेला को शामिल किया गया। इसके साथ ही रूसी राष्टपती पुतिन के विरोधी रहे अलेक्सी नवालनी की पत्नी यूलिया नवालनिया को भी इस लिस्ट में शामिल किया गया। जागरूग करने के लिए गड़वाली भाषा में बनाया गया गाना सुर्खियों में आ गया। पिछली लोकसवा चुनाव में उत्तरकाशी के 50 से जादा मत्तान केंदरों पर 50 पतिशत से भी कम मत्तान हुआ था। इसलिए इस बार चुनावायोग ने वहां के लोगों को जागरूग करने के लिए कई अभियान चला है। उत्तरकाशी उत्तरकाशी उत्तरा खंड की टीहरी कडवा लोकसवा सीट का इससा है। जहेद आने वाले विधर्ब इलाके में कॉंग्रेस और वीजेपी के बीच चक्कर है। किसानों के आत्मत्या करने की वज़े से भी ये इलाका हमेशा सुर्खियों मेरा। इसके लावा विधर्ब के तहट आने वाली गड़ चिरॉली और चंदरपूर लोगसबा सीट नकसलियों का गड़ मानी जाती है। इसलिए इन दोनों सीटों पर शांती पूर्ण मतदान करना एक बड़ी चुनोती है। इस बार विधर्ब की इन पांच सीटों पर बीजेपी विकास के नाम पर कॉंग्रेस का सफाय करने का दम भर रही है। जबकि कॉंग्रेस किसी तरह खुद को जिंदा रखने की कोशिश में जुटी है। इन में नागपूर लोगसबा सीट होट सीट है क्योंकि इस सीट से केंदरिय मंतरी नितिन गटकरी बीजेपी से तीसरी बार चुनावी मैदान में। जबकि उनके सामने कॉंग्रेस ने विकास ठाकरे को अपना उम्मीदवार बनाया। पवार के लिए समर्थन मांगा था। उन्होंने सीट पर सुप्रिया सुले की जीत का जिक्र किया था और लोगों से अपील की थी कि इस बार वो बारामती में पवार परिवार की बेटी और बहु की लड़ाई होगी और इसलिए महराष्ट की इस होट सीट पर नज़र रहे जब्त की गई समपत्ती में जुहू का एक फ्लाट, पुणे का एक बंगला और राजगुंद्रा के नाम से कई शेयर भी शामिल है। तो अगले साल के अंग तक इनसान को अंत्रिक्ष में भेजा जाएगा। दूसरे चरण में राजिस्तान की 13 सीटों पर वोटिंग 26 अपरेल को होगी। लेकिन राजिस्तान में होने वाले पहले चरण के चुनाव में ही मोधी सरकार में शामिल दो केंद्रिय मंत्रियों के किस्मत का फैसला होगा। पीकानेर सीट पर केंद्रिय मंत्री अरजुनराम मेगवाल मैदान में हैं जबकि अलवर लोगसबा सीट पर भुपेंद्रियादव चुनाव लड़ रहे हैं। राजिस्थान में पहले चरण की 12 सीटों में 10 पर बीजेपी का मुकाबला कॉंग्रेस से हैं जबकि 2 सीटों पर मुकाबला कॉंग्रेस के सहीयोगी तलों से हैं। इन में नागोर सीट पर हनुमान बेनिवाल की पार्टी आरेलपी और सीकर लोगसबा सीट पर CPIM का उम्मीदवार चुनाव मैदान में। पिछली बार इन सभी सीटों पर मोदी मैजिक दिखा था और सारी सीटें NDA के खाते में गई। पात साल पहले हुए चुनाव में हनुमान बेनिवाल की पार्टी का गरबंदन BJP के साथ था लेकिन इस बार हनुमान बेनिवाल विपक्षी खेमे में शामिल हो गए। जाती के प्रत्याशी परताव लगाती है। 2019 में उन्होंने BJP की टिकेट पर चुनाव जीता था। लेकिन 2024 के चुनाव से पहले माहौल बदल गया। BJP ने उनकी टिकेट काटकर पूर्व पैरलिंपिक खिलाडी देवेंदर जहजरिया को थमा दी थी। टिकेट कटने के बाद राहूल कस्वान नाराज हो गय थी। जिफकि वहाँ जीत हासल करना BJP के लिए प्रतिष्टा का सवाल बन गया। क्योंकि 25 साल से चुरू लोगसवा सीट BJP का अभेद्य पिला है। मतलब वहाँ BJP उमीनवार को 25 साल से कभी हार का मून ही देखना पड़ा। इस भी जूपी के ن nuestras उयडा में ड्रग्स बनाने के एक बड़ी फैक्टरी का भंडा फोड कर दिया गया। दिल्ली के नजधीक उत्तर प्रदेश के नोयडा में पुलिस ने एक ड्रग्स फैक्टरी का भंडा फोड करने का दाबा किया। पुलिस ने यहां से करीब सौ करोड रुपए के ड्रग्स के साथ नाइजीरिया के दो नागरिकों को ग्रफतार कर लिया। पुलिस के मताबिक ये लोग नोएडा के एक फ्लाट में ड्रग्स बनाते थे। दिल्ली शराब घोटाले से जुड़े मनी लॉंडरिंग मामले में ईडी ने दस्तावेश की जांच से जुड़ी स्टेटस रिपोर्ट राउज एविन्यो कोर्ट को सौंप दी। E.D. की तरफ से पेश वकीलों ने कोर्ट को बताया कि इन दस्तावेजों की जांच में एक महीने का समय और लगेगा चीन में सेयुक्तुराष्ट के प्रतुनिदी सिधार चेटर जी ने शूनि से भी नीचे के तापमान में योग किया खास बात ये कि उन्होंने बीजिंग में शिर्टलेस होकर योग के कई आसन किये जिसका वीडियो सोशल मीडिया पर वाइरल हो गया सिधार चेटर जी को 2020 में चीन में सेयुक्तुराष्ट के प्रतुनिदी के रूप में न्यूक्त किया गया था इधर महिला पहलवानों से चेटर चार्ड के मामले में 26 अपरेल को फैसला आएगा चेटर चार्ड कारोपी बीजेपी के सांसद ब्रिजभूशन शरंड सिंग पर है कैसरगन सीट पर पांश में चरण में यानी 20 मई को वोट डाले जाएंगे और उनके लिए नॉमिनेशन के आखरी तारीख 3 मई है ब्रजभूशन शरण सिंग ने टिकेट से जुड़े सवाल का जवाब भी भगवान पर छोड़ दिया महिला पहलवान से छेड़ चार के केस में ब्रजभूशन की तरव से एक नई आचिका दी गई और कहा गया कि शिकायत करने वाली महिला के बयान में विरोध हवास है ये भी बताया गया कि जिस वक्त की शिकायत महिला पहलवान ने की उस वक्त वो देश से बाहर थे अपनी दलील के समर्थन में उन्होंने पासपोर्ट की कॉपी भी कोट को दी रजभूशन शरन सिंग ने मामले की फिर से जांच कराने की मांग की जिसके बाद कोट ने 26 अपरेल को मामले की अगली तारीख टै कर दी इस बीच DRDO ने क्रूज मिसाइल का सफल परीक्षण कर एक और बड़ी काम्याबी आसिल कर ली सेना के लिए रिसर्च करने वाली संस्ता DRDO ने ओडिशा के चांदिपूर में स्वदेशी तकनीक से बनी निर्भः क्रूज मिसाइल का सफल परीक्षण किया DRDO के मुताविक ये घातक मिसाइल 300 किलो तक विस्फूटक लेकर वार कर सकती है और इसकी रेंज 1500 किलोमीटर है खास बात ये कि कम उचाई से भी इस मिसाइल से हमला किया जा सकता है चिन्नाई सुपर किंग्स के बलेबाज डेवन कॉनवे चोट की वज़े से IPL से बाहर हो गए इसके बाद चिन्नाई सुपर किंग्स ने इंग्लिंड के तेज गेंदबाज रिचर्ड ग्लीसन को उनकी जगा टीम में शामिल कर लिया पज़ाब के तरन तारण में पाकिस्तान सीमा के नस्दीक B.S.F. ने एक पाकिस्तानी ड्रोन बरामत करने का दावा किया B.S.F. के तलाशी अभ्यान के दौरान इस ड्रोन को जब्द किया गया B.S.F. के मताबिक ये ड्रोन चीन में बना दो उधर ख़वरे की पश्चीमेशिया में तनाव के बाद एर रूट में बदलाव की वज़े से हवाई किराया बढ़ सकता है ख़वरे की आने वाले दिनों में अमेरिका और कutiesड़ा समेट यॉरप के देशों में जाने के लिए हवाई किराया महंगा हो सकता है क्योंकि पश्चिमेशिया में जारी तनाव की वज़े से सभी एरलाइन कंपनिया एरान की एर स्पेस से बच रही हैं लेकिन इससे उन्हें लंबा रास्ता थै करना पड़ रहा है खबरे की रूट में बदलाव की वज़े से एर इंडिया, इंडिको और विस्तारा समेथ दूसरी एरलाइन कंपनिया किराया पढ़ाने की तैयारी में रॉटर्स ने दावा किया कि एलेक्ट्रिक कार बनाने वाली दुनिया की सबसे बड़ी कंपनी टेसला के मालिक इलॉन मस्क भारत में 300 करोड डॉलर यानि भारते रुपयों में करीब 25,000 करोड का निवेश कर सकते हैं इलॉन मस्क इसी महीने भारत की आत्रा पर आने वाले हैं दावा किया गया कि वो टेसला की फैक्ट्री लगाने के अलावा भारत में दूसरे कारोबार की भी योज़ना बना रहे है सहिंक तुराष्ट ने गाजा और वेस्ट बैंक में सहायता पहुचाने के लिए 281 करोड डॉलर यानि भारते रुपयों में करीब 24,000 करोड रुपय की मांग की सहिंक तुराष्ट के मताबिक गाजा के 30 लाग फिलिस्तीनियों के पास खाना और स्वच पानी की कमी है और अगर उन्हें जल्द मदद नहीं पहुचाए गई तो वहां के हालाद बद से बत्तर हो सकते हैं इधर लोगसभा चुनाव के पहले चरण के तहित उत्तराखंड की सभी पांच सीटों पर वोट डाले जाएंगे मतलब पहले ही चरण में उत्तराखंड में लोगसभा के चुनाव निपड जाएंगे लेकिन राज्यक की दो सीटे हरिद्वार और पौड़ी गड़वाल सीट पर सब की नजरे ठिकी हैं क्योंकि हरिद्वार लोगसभा सीट से उत्तराखंड के पूर्व मुख्यमंत्री और कॉंग्रेस के कद्दावर नेता हरीश रावत के बेटे विरेंद्र रावत चुनावी मैदान में ताल ठोक रहे हैं जबकि उनके सामने बीजेपी ने पूर्व मुख्यमंत्री त्रिवेंद सिंग रावत को उतारा मतलब हरिद्वार लोगसभा सीट पर लड़ाई रावत वर्सेज रावत की है एक तरफ विरेंद्र रावत दूसरी तरफ त्रिवेंद्र सिंग रावत जीत का सहरा किसके सिर बंदेगा ये चार जून को पता चलेगा लेकिन अपने बेटे विरेंद्र रावत को चुनाव जितवाने के लिए हरीश रावत ने जम कर प्रचार किया यहां तक कि उन्होंने दुकान पर खड़े होकर समोसे भी तले इसी वज़े से हरिद्वार लोगसभा सीट होट सीट मानी जा रही हरिद्वार की तरह पौडी कड़वाल सीट पर भी लोगों की निगाठी की है कि इस सीट से बीज़े पी ने राज़े सबा सांसत अनिल बुलूनी को मैदान में उता रहा है और कॉंग्रेस ने गणेश गोडियाल पर अपना भरोसा जिता है हालनकि पिछले दो लोग सबा चुनामज से राज़े की सभी सीटों पर बीज़े पी का ही कमल खिल रहा है इस बीज आक्टर नवाज़ुद्दीन सिद्धी के खिलाफ चेरचाड के मामले को खत्म करने पर कोट ने मोहर लगा दी अक्टर नवाज़ुद्दीन सिद्धीकी को उत्तरप्रदेश के मुझफर नगर की विशेश फॉक्सो कोट से बड़ी रहात मिल गई कोट ने चेरचाड के मामले में उन्हें क्लीन चिट देने वाली पुलिस की क्लोजर रिपोर्ट को मनजूर कर लिया अक्टर नवाज़ुद्दीन सिद्धीकी की पत्नी आलिया ने उनके खलाब छेरचाड का मामला दर्च कराया था खबर है कि रूस के एक आदमी ने अपने आठ महीने के बच्चे को खाना खिलाने के बजाए धूद की रोश्णी से जिंदा रखना चाहा जिससे उसके बच्चे की भूख से मौत हो गई आरोप है कि वो आदमी अपने बच्चे को उसकी मां का दूद पीने से भी रोखता था ताकि उसके बेटे को सूर्य की रोश्णी से दिव्य शक्तियां आँसे लो सके बाद में वहाँ की कोट ने उस आरोपी को आठ साल कैद की सजा सुनाई बारतिये शत्रंच खिलाडी ग्रैंड मास्टर विदिद गुजराती को कैंडिडेट्स टॉर्णमेंट के ग्यारवे राउंड में हार का सामना करना पड़ा उन्हें रूस के खिलाडी इएन निपुमिशी ने हरा दिया इस जीत के बाद इएन निपुमिशी इस टॉर्नमेंट की रैंकिंग में पहले स्थान पर पहुँच गए उदर ब्राजिल के रियोडी जिनेरो में लोन लेने के लिए एक शव को बैंक ले जाने की खबर से संसनी फैल गई आरोप है कि करीब तीन लाग रुपए का लोन लेने के लिए वो मैला उस आदमी के शव को वील्चेयर पर बैठा कर उस बैंक तक ले गई और बैंक कर्मियों को उस पर शक न हो इसके लिए वो लगातार उससे बात करती रही लोन के कागजों पर साइन करवाने के लिए उसने उस शव के हाथ में एक पैन भी थमाया लेकिन वो उसे ठीक से पकड़ी नहीं पाया इस दोरान जब बार बार उसका सिर आगे की तरफ जुक रहा था तो वो उसे समालती नजर आई ऐसे में वहां मौझूद बैंक कर्मियों को उस पर शक हुआ लेकिन वो जल्द से जल्द उन कागजों पर साइन करवाना चाहती थी इसलिए वो उससे ऐसे बात कर रही थी जमानों वो एक जीता जाकता इंसान हो लेकिन उस महिला की तमाम कोशिश के बावजूद जब बैंक कर्मियों का शक दूर नहीं हुआ तो उन्होंने पुलिस को इसकी जानकारी दी और पुलिस ने वहाँ पहुँचकर उस महिला को गिरफ्तार कर दिया जांच में सामने आया कि उस बुजूर्ग की कई घंटों पहले ही मौत हो चुकी थी लेकिन करीब तीन लाग का लोन लेने के लिए वो शव को वीलचेयर पर बैठा कर बैंक तक ले आई दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विन केजरिवाल पर एडी के अधिकारियों ने बड़ा आरोप लगाया तिहाड जेल में उनके डायट चार्ट की तस्वीरे मी सामने आगई 18 दिन से तिहाड जेल में बंद अर्विन केजरिवाल को टाइप 2 डायबिटीज है लेकिन उनके डायट चार्ट में हर दिन के खाने में स्वीट यानी मिठाई जरूर मौजूद है जेल में अर्विन केजरिवाल को रोजाना अलग खाना दिया जा रहा है और ये वही खाना है जो उनके घर से बन कर आता है अदालत ने इसके लिए उन्हें अलग से इजाज़त दी है लेकिन घर से आने वाला खाना डॉक्टर के बनाए इसी डायट चार्ट के आधार पर तयार होता है इस चार्ट के दूसरे कॉलम में तारीख लिखिये और आखरी कॉलम में डिनर में मिलने वाला खाना चार्ट के मुताबिक उनके डिनर में रोटी कम या जादा हो सकती है, सबजियां बदल सकती है लेकिन किसी भी दिन उनके डिनर से स्वीट यानी मिठाई कम नहीं की जाती यहां तक कि डॉक्टर ने उनके डायट चार्ट में आलू पूरी तक जोड़ी है जबकि एडी के वकीलों ने कोट में दावा किया कि डियाबिटीज के किसी भी मरीज को इस तरह के खाने और खासतोर पर मिठाई खाने की सला कोई डॉक्टर नहीं दे सकता तकि अदालत को ये बताय जा सके कि जेल में रहने की वज़े से उनका शुगर लेवल बढ़ रहा कोट में एडी के वकील ने बताया कि तिहार जेल से केजरिवाल के खाने और दवाओं की जानकारी मांगने पर उनके डायट का पता चला जबकि केजरिवाल के वकील ने कोट को बताया कि एडी के वकील सिर्फ मीडिया की वज़े से इस तरह के आरोप लगा रहे है यह जानकारी तब सामने आई जब अर्विंद केजरिवाल ने विडियो कॉन्फरेंसिंग के जरिये डॉक्टर से मेडिकल कंसल्टेशन की मांग की और इसके लिए कोट में याचिका डाली गई और जेल में उनके खाने का वक्त भी तए है जानकारी के मताबिक जेल में बंद अर्विंद केजरिवाल का दिन सुबह साड़े चे बजे शुरू होता है और उसी वक्त उन्हें नाशता दिया जाता नाश्ते में उन्हें चाय और अंडों के अलावा फल या कुछ और हलका खाना भी दिया जाता लगभग 11 बजे उनके लंच का समय होता है लंच में उन्हें डाल, सबजी, रोटी, चावल और फल दिये जाते हैं अलांकि हर दिन का मेन्यू अलग रखा जाता है और शाम साड़े पांच बजे ही उन्हें डिनर दिया जाता है डिनर में भी उनके लिए हर दिन का मेन्यू अलग होता है जिसमें फल और मिठाई भी रखी जाती ED का आरोप ये है कि दिल्ली के CM जान बूच कर हाई शुगर और हाई काब डायट ले रहे हैं ताकि उनका बलड शुगर लेवल पढ़ जाए और उन्हें समानत मिलना आसान हो जाए इस जानकारी के सामने आते ही सियासी बवाल मचने में भी देर नहीं लगी बीजेपी ने आम आदमी पार्टी और अर्विन केजरिवाल पर तीके हमले शुरू कर दिये और बीजेपी सांसद मनोश तिवारी ने तो उन्हें घाजियाबाद की डासना जेल में शिफ्ट करने की सलह दे दी तिहार जेल से हटाकर उत्तर प्रदेश के डासना जेल भेजना चाहिए दूसरी तरफ अर्विन केजरिवाल के डायट चार्ट में अंडों का जिक्र देखकर बीजेपी ने नया हमला शुरू कर दिया अलाकि आम आदमी पार्टी ने साजिश कारोब लगाया ये अर्विन केजरिवाल जी की जान लेने की साजिश है डायट पर कोट में हुए विवाद के बाद अर्विन केजरिवाल ने याचिका वापस ले ली और नए सिरे से याचिका डालने का अईलान किया इस बीच बेंगलूरू में एक महिला ने स्कूटर पर सफर के दौरान अपने बच्चे की जान खत्रे में डाल दी मेंगलूरू में एक बच्चे को स्कूटर के फुटरेस्ट पर खड़ा करके सफर कराने का एक वीडियो वायरल हुआ आरोपै के स्कूटर पर सवार एक महिला उस बच्चे को फुटरेस्ट पर खड़ा करवा कर सफर करा रही थी जबकि एक दूसरा आत्मियों स्कूटर को चला रहा था कैनडा में हुई वहां की सबसे बड़ी सोने की चोरी के मामले में वहां की पुलिस ने पांच आरोपियों को गिरफतार करने का दावा किया पुलिस के मताबिक पिशले साल तोरोंटो एरपोर्ट पर 6600 सोने की चड़ों की चोरी हो गई थी इनकी कीमत एक करोड़ चालीस लाख डॉलर यानि भारती रुपों में करीब 110 करोड रुपई थी पेंगलूरू एरपोर्ट पर 24 घंटे से जादा समय बिताने का दावा करने वाले यूट्यूबर विकास गौडा को गिरफतार कर लिया गया उस पर आरोप है कि वो साथ अपरेल को 24 घंटे से जादा समय तक एरपोर्ट पड़ रहा और उसने सुरक्षा की अंदेखी करते हुए वीडियो बनाये थे इसके बाद उसने इस वीडियो को यूट्यूब पर अपलोड कर दिया था उधर लोगसभा चुनाव के पहले चरण में मद्यप्रदेश में कॉंग्रेस के घड़ चिंदवाडा समेथ 6 लोगसभा सीटों पर भी वोटिंग होगी चिंदवाडा कॉंग्रेस की वो सीट है जहां बीजेपी को कभी कामयाबी नहीं मिली यहां तक कि 2014 की मोदी लहर में भी कमलनाथ ने चिंदवाडा में से नहीं लगने दीती पिछले चुनाव में भी उन्होंने अपने दम पर बेटे नकुलनाथ के सिर पर जीत का सेरा बांदा था मतलब चिंदवाडा ही मद्द्रदेश की एक ऐसी सीट है जहां बीजेपी अपना कमल कमलनाथ की वज़े से नहीं खिला सकी इस बार भी इस सीट पर नकुलनाथ कॉंग्रेस के उम्मीदवार हैं और उन्हें चुनाथी देने के लिए बीजेपी ने उनके सामने विवेक बंटी साहू को मैदान में उतारा चिंदवारा समेथ पहले चरण के तहट आने वाली सभी छे सीटें राज्य के पूर्वी हिस्से में मौझूद सिर्फ चिंदवारा पर कॉंग्रेस का कब्जा है जबकि बाकी की सभी सीटों पर बीजेपी का परचमले अरा रहा इस बीश लोगसबा चुनाव के पहले चरण में दक्षिंद भारत के सबसे बड़े राज्य तमिलनाड की सभी 49 सीटों पर चुनाव होगा चुनाव आयोग ने तमिलनाड में एक ही चरण में मतदान कराने का फैसला किया था चार सो लोगसबा सीट जीतने का लक्ष लेकर मैदान में उत्री बीजेपी की कोशिश तमिलनाड में बड़ी कामियाबी आसल करने की है लेकिन वहाँ उसकी रहा इतनी आसान नहीं होने वाली क्योंकि वहाँ इसबार के लोगसबा चुनाम में तीन गडबंधन में बीजेपी के अग्वाई वाला NDA, और अन्ना मलाई के चुनावी मैदान में उतरने से कोईमबतूर सीट तमिलनाड की सबसे होट सीट बन गए लोगसबा चुनाव में बीजेपी यहां नंबर दो की पार्टी क्योंकि पिछले दो लोगसबा चुनाव में कोईमबतूर सीट पर बीजेपी ने उम्मीद से बढ़कर प्रश्ण किया दे बीजेपी के उम्मीदवार यहां दोनों बार दूसरे नंबर पर थे और बीजेपी को इस बार उम्मीद है कि अन्नम अलाई इस बार कोईमबतूर में बड़ी जीत दच कर लेंगे इधर मद्यप्रदेश के मुरेना में तीन बदमाशों ने सरयाम फाइरिंग कर ऐसी देशत मचाई कि वहां खड़े लोगों की सांसे अटक गए क्योंकि एक मोटर साइकल पर सवार होकर वो बदमाश एक दुकान के बाहर पहुँचे और गोलियों की बौचार कर दी और बेखौफ होकर तीनों बदमाश एक एक कर उस दुकान की तरफ गोलियां दाखते दिखाई दिये उनमें एक बदमाश उस मोटर साइकल पर सवार नजर आया और उसके दो साथी सड़क किनारे खड़े होकर फाइरिंग करते नजर आये इस बीच वो लोग कुछ देर रुके और फिर फाइरिंग शुरू कर दी वारदात वाली जगह पर कुछ लोग एक गाड़ी में सवार दिखे लेकिन लगातार हो रही गोली बारी के वज़े से वो गाड़ी वहीं खड़ी रही जिफकी वहां से कुछ दूरी पर बड़ी संख्या में दूसरे लोग मौजूद दिखाई दिये लेकिन उनमें कोई भी उन बदमाशों को रोकने की हिम्मत नहीं जुटा पाया और काफी देर तक गोलियां बरसाने के बाद उस बदमाश का एक साथी मोटरसाइकल पर सवार हो गया लेकिन उसका दूसरा साथी भागने के दौरान फिर फारिंग करता दिखा आरोब लगा कि पैसों के लेंदेन पर उन्होंने किराने के उस दुकान पर गोलियां चलाई बता गया कि उस वक्त दुकान का मालिक भी दुकान में मौजूद था हलाकि इस वारदात के बाद पुलिस ने केस दर्च कर लिया इस बीच भारत को सुरक्षा परिशत का स्थाई सदस्ते बनाने के पक्ष में अमेरिका भी उतर गया सेयुक्त राष्ट सुरक्षा परिशत में भारत की स्थाई सदस्तिता को लेकर इलॉन मस्क के बयान पर अमेरिका की प्रतिक्रिया सामनी आई वहां के विदेश वंत्राले ने साफ कर दिया कि अमेरिका सुरक्षा परिशद समेट सेयुक्तराष्ट के दूसरे संस्थानों में सुधार का समर्थन करता है यही नहीं अमेरिका ने इन संस्थानों में बदलाव की वकालत भी की इससे पहले एलॉन मस्क ने सुरक्षा परिशद में भारत को स्थाई सदस्ता न देने को बेतुका पताया था निकज आईटी कंपनी इंफिसिस के कर्मचारियों की संख्या पिछले 23 साल में पहली बार घट गए कंपनी के मताबिक पिछले वित्तवर्ष के मुकाबले 2023-24 में इंफिसिस के करीब 26,000 करमचारियों की नौकरी चली गए आर्टीय शेयर बाजार लगातार चौथे दिन लाल निशान पर बंद हुआ इस दोरान जबसे ज़्यादा गिरावट पार्मा, FMCG, ओइल और गैस, आटो और एनरजी सेक्टर के शेरों में रही बैंकिंग शेरों पर भी भारी तबाव रहा जिससे बंबे सौक इक्षेंज का सेंसेक्स 454 अंक गिरकर 72,488 पर बंद हुआ तो निफटी 152 अंकों की गिरावट के साथ 21,995 कि स्थर पर आ गया पहले चरण के मतदान से पहले बिहार की होट सीट जमुई में तेजस्वी की सबा के दोरान चिराग पासवान के परिवार को गालियां देने का एक वीडियो वारल हो गया और इस वीडियो पर बवाल मच गया वीडियो दो दिन पहले का बताया गया इसे एंडिये के साथ मिलकर चुनाव लड़ रहे इंदुस्तानी हवाम मोर्चा के अध्यक जितनरा माजी ने भी शेयर किया और इसमें तेजस्वी के मंच के सामने से एक आदमी चिराख पासवान और उनके परिवार को गालियां देता सुनाई दिया इस पूरे वीडियो में गालियां देने वाले इंसान का चेहरा नजर नहीं आया और शोर गूल के बीच केवल उसकी आवाज और गालियां सुनाई दिया इस पूरे वीडियो में तेजस्वी की आवाज कहीं सुनाई नहीं दिया सुनाई दिया तो केवल शोर और इस दौरान चिराख पासवान के लिए बोले जा रहे अब शब्द वीडियो में तेजस्वी आदव माइक से बोलते दिखाए दिये और उनके ठीक बगल में जमुई से आरजेडी की प्रत्याशी अर्चना रविदास खड़ी दिखाए दिये और उनके ठीक सामने से किसी आदमी ने चिराख पासवान और उनके परिवार को उल्टा सीधा बोला बता गया कि वीडियो दो दिन पहले जमुई में हुई तेजस्वी की सभाका है ये वीडियो पहले चरण के मतदान से ठीक पहले वारल हुआ और वीडियो वारल होने के ब तेजस्वी की सभा में गालियों वाले वीडियो के बारे में सवाल पूछे जाने पर चिराग खुद को रोक नहीं पाए और तेजस्वी आदब पर भढ़क गए। चिराग यहीं नहीं रुके उन्होंने दो टुक बोल दिया कि सियासत अपनी जगा है और परिवार अपनी जगा है क्योंकि वो राबडी देवी या मीसा भारती की अपनी माँ और बहन की तरह इज़त करते हैं चिराग पास्वान भले ही तेजस्वी से नाराज हो लेकिन तेजस्वी ने सफाई दी कि उन्हें इस बात की जानकारी ही नहीं थी कि मंच के सामने से चिराग के परिवार को गालियां दी गए तेजस्वी भले ही सफाई दें लेकिन पहले चरण के चुनाव से पहले वारल हुए इस वीडियो ने बिहार का सियासी पारा चड़ा दिया त्यूकि ये वीडियो जमुई का है और जमुई में पहले चरण में मतदान होगा और इसलिए तेजस्वी आदव ने जमुई में कई रैलियां की और उन्हीं रैलियों में एक पर विवाद हो गया आरोब लगा कि तेजस्वी ने चिराग के परिवार को अपशब्द बोले जाने के मामले की अंदेखी की और इसी मुद्दे पर तेजस्वी आदव और चिराग पासवान आमने सामने आ गए इन दोनों नेताओं ने बिहार की होट सीट जमुई में जीत के लिए जमीन आसवान एक कर दिया इस सीट पर नजर इसलिए है या यूं कहें कि ये सीट होट सीट इसलिए बन गई क्योंकि जमुई में इस बार दो बार के सांसद रहे चिराग पासवान के जीजा अरुन भारती चुनाव लड़ रहे है वो चिराग पासवान की सगी बहन निशा भारती के पती है निशा भारती के अलावा चिराग पासवान की दो सौतेली बहने भी हैं क्योंकि रामविलास पासवान ने दो शादियां की थी उनकी पहली पत्नी का नाम राजकुमारी देवी था और दूसरी पत्नी का नाम है रीना पासवान चिराग पासवान और निशा भारती रीना पासवान और रामविलास पासवान के बच्चे हैं और राजकुमारी देवी और रामिलास पासवान की दो बेटियां हैं आशा और उशा और कहते हैं कि दोनों सो तेली बहनों से चिराग पासवान के रिष्टे अच्छे नहीं हैं और उन्होंने उनसे दूरी बनाये रखी लेकिन अपनी सगी बहन निशा भारती के पती अरुण भारती को चिराग ने वो सीट दे दी जिस सीट पर वो 2014 और 2019 में चुनाव लड़े थे लेकिन इस बार चिराग पासवान बिहार के हाजीपुर से चुनाव लड़ेंगे और इसके लिए चिराग पासवान ने अपने चाचा पशुपति पारस तक से लड़ाई कर ली ती और जीत उनकी हुई थी इसके बाद चिराग ने अलान किया था कि जमुई में उनके जीजा यानी अरुन भारती चुनाव लड़ेंगे और उन्होंने अरुन भारती के लिए वहां धुआ धार चुनाव प्रचार भी किया और इसलिए वो यहां बाहरी प्रत्याशी वाली सियासत भी कर रही है और इस सीट पर पहली बार आर्जेडी को जीत दिलाने की कोशिश कर रही है क्योंकि 2009 से अस्तित्व में आई जमुई सीट पर लगातार NDA का कबजा रहा लेकिन इस बार इस होट सीट पर नजर है क्योंकि चिराग चुनाव नहीं लड़ रहे है और उन्होंने अपने जीजा को मैदान में उता रहा है और आर्जेडी प्रत्याशी उन्हें बाहरी बता रही है लेकिन चिराग को उमीद है कि जमुई की लोग उनके जीजा को उनसे ज्यादा वोटों से जिता कर संसत भेजेंगे क्योंकि पहले चरण में बिहार की जमुई सीट पर भी मतदान होगा इस चरण में बिहार की चार सीटे शामिल है जमुई में बीजे पी की सहयोगी पार्टियां चुनाव लड़ रही है जमुई में रामिलास पासवान के तामाद और चिराग पासवान के जीजा अरुन भारती इसलिए प्रधान मंत्री ने इन सीटों पर रैलियां की और बिहार में NDA का पलडा महागटबंधन पर भारी करने की कोशिश की थी क्योंकि RJD की ओर से तेजस्वी ने भी गया और जमुई में धुआधार रेलियां की थी और उनकी कोशिश थी कि बिहार की इन चारों सीटों पर NDA को कड़ी टककर दी जाए जमुई में तो उन्होंने दो दिन पहले तक रेली की थी उदर BJP ने सोशल मीडिया पर कई वीडियो पोस्ट कर पश्चमंगाल में राम नौमी के जलूस पर हमला होने का दावा किया BJP ने इस हमले के लिए पश्चमंगाल की मुख्यमंतरी ममता बेनर्जी को जिम्मेदार ठहराते हुए उन पर लोगों को उकसाने का आरोप लगाया क्योंकि BJP ने जो वीडियो पोस्ट किये उनमें कुछ लोग घरों की छटों से पत्थर और बंबर साते नजर आये लगातार हो रही बंबारी की वज़े से वहां पत्थर बाजी की गई इसके साथ ही BJP ने आरोप लगाया कि पश्चमंगाल की मुख्यमंतरी ममता बेनर्जी नहीं इसके लिए लोगों को उकसाया अलकि TMC ने BJP को जवाब देने में देर नहीं लगाई एक रोज पहले राम नौमी के मौके पर पश्चमंगाल के कई हिस्सों में शोभा यात्रा निकाली गई BJP ने आरोप लगाया कि इसी दौरान कई जगों पर शोभा यात्रा पर हमले किये गए और BJP के मुताबिक मुर्शिदाबाद में भी पत्थर बाजी की घटना हुई जिसमें कई लोगों के घायल होने का दावा किया गया और उन्हीं घायलों से मिलने पहुँचे कांग्रेस नेता अधीर अंजन चौधरी को लोगों के विरोध का सामना करना पड़ा और गुसाए लोगों ने उन्हें देखते ही नारे लगाने शुरू कर दिये मुर्शिदाबाद के बहरमपुर में मेडिकल कॉलेज पहुचे अधीर अंजन चौधरी को घायलों से मिलने से पहले भारी विरोध का सामना करना पड़ा इस दोरान भीड में मौझूद एक आदमी तो उनसे भिड़ने तक को तयार हो गया इसके बाद वो किसी तरह अस्पताल के अंदर गए और गायलों से उनका हाल जाना अधीरंजन चौधरी बहरामपूर से मौझूता सांसत हैं और बहरामपूर लोकसवा सीट मुर्शितबाद जिले में ही आती है कॉंग्रेस ने इजवार भी अधीरंजन चौधरी को ही बहरामपूर से टिकेट दी है जारकन के लोरदगा में राम नॉमी की शोभा यात्रा के दौरान बेकाबू हुई एक गाड़ी ने दो लोगों की जान ले लिए और 24 से जादा लोग बुरी तरह घायल हो गए वहां राम नॉमी के मौके पर शोभा यात्रा निकाली गई और ढोल निगाड़े के साथ राम नाम की धुन पर जूम रहे थे लेकिन तभी दर्दनाक हाद्सा हो गया क्योंकि उस गाड़ी ने शोभा यात्रा में शामिल हुए लोगों को एक जटके में रौन दिया वहां वो गाड़ी सड़क पर चलती भीड को बिल्कुल कुछलती हुई दिखाई दिया ये इतनी जल्दी हुआ कि लोगों को उस गाड़ी से दूर भागने का मौका ही नहीं मिल पाया वीडियो में कुछ देर पहले तक सब सामान ने नजर आया राम नामी के मौके पर शोभा यात्रा में शामिल हुए लोग जूमते काते दिखाई दिये कुछ लोग ढोल बजाते भी दिखे राम नाम की भक्ती में डूबे लोग हाथों में भगवा छंडे लेकर सड़क पर आगे बढ़ते दिखाई दिखाई दिये तभी अचानक सफेद रंग की वो गाड़ी दोड़ती हुई वहां आई और एक साथ कई लोगों के ऊपर चड़ती हुई आगे बढ़ गई इसके बाद तो चीख फुकार मजगे राम नामी का उतसब एकदम मातब में बदल गया जब तक ड्राइवर ने उस गाड़ी को रोका तब तक वो कई मीटर तक आगे बढ़ चुकी थी और शोभा यात्रा में शामिल कई लोग इसकी चपेट में आ गए आनन फानन में उन लोगों को अस्पताल ले जाया गया लेकिन अस्पताल ले जाने के तोरान उन में दो लोगों की जान चली गए जबकि 24 से ज़ादा लोगों की हालत गंभीर बताएगे क्योंकि शोभा यात्रा के बीच घुसी वो गाड़ी कहर बनका तूट पड़ी जो हादसे से कुछ देर पहले तक वहाँ लोगों के ठीक पीछे चल रही थी उस गाड़ी को शोभा यात्रा में इस्तमाल करने के लिए बुलाया गया उसमें साउंड सिस्टम और भगवा जंडे लगाए गया लेकिन वो गाड़ी शोभा यात्रा के लिए काल साबित हो गई लोहर दगा जिले में हुए भीशन हादसे के बाद आरोपी ड्राइवर को गरपतार करिया गया वहां राम नौमी के अगले दिन इलाके में सननाटा पसरा नजर आया लोगों ने बाजार बंद करवा दिये और हादसे के खिलाफ अपना घुसा जाहिर किया इस बीच जारकन के मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उनाओ अस्पताल पहुंचे और घायलों से मुलाकात की इस दोरान लोहर दगा से बीजे पी के प्रत्याशी समीर उनाओ भी वहां मौझूद रहे उन्होंने राज्य सरकार से मृतक के परिवार वालों को 20 लाग रुपए की साहेता देने की मांग की इसके साथ ही गायलों को भी 10 लाग रुपए की आर्थिक मदद देने की अपील की गई उदर पश्चे मंगाल के राजजपाल के खलाव ममता बेनर्जी की पार्टी टीमसी चुनाव आयोग पहुंच गई टीमसी ने पश्चे मंगाल के राजपाल सीवी आनन बोस के खलाव चुनाव आयोग में शिकायत तर्च करवाई ममतब एनर्जी की पार्टी ने राजजपाल पर लोगसबा चुनाव में हस्तक्षेप करने का आरोप लगाया बिहार में RJD के पूर्व सांसद बुलो मंडल J.D.U. में शामिल हो गए MCD यानी दिल्ली नगर निगम में मेर और डिप्टी मेर के चुनाव के लिए आम आदमी पार्टी के उम्मीदवारों ने नामांकन कर दिया आम आदमी पार्टी ने मेयर पत के लिए महेश कीची और टिप्टी मेयर पत के लिए रविंद्र भार्दवाज को उम्मीदवार बनाया है। दिल्ली में 26 अपरेल को मेयर और टिप्टी मेयर के चुनाव होंगे। इधर पहले चरण के चुनाव में उत्तरप्रदेश में बीजेपी और आरेलडी गटबंधन का इम्तिहान होगा है। यूपी में पहले चरण में आठ सीटों पर मतदान होगा और 2019 में इन में पांच बीजेपी हार गई थी। बीजेपी और आरेलडी पिछले चुनाम में अलग-अलग लड़ी थी। आरेलडी समाजबादी पार्टी और बीएसपी के साथ थी। लेकिन इस बार बीजेपी और आरेलडी का गटबंधन हुआ। और इसलिए का जा रहा है कि पहले चरण के चुनाम में उत्त्रप्रदेश में बीजेपी और आरेलडी गटबंधन की परीक्षा होगी। क्योंकि इस गटबंधन की वज़े से पश्चिमी यूपी में सियासी समीकरण बदल गए। और कहा गया कि बीजेपी का प्रदर्शन पिछली बार से बहतर हो सकता है क्योंकि जैन चौधरी के बीजेपी के साथ आने की वज़े से जाट समुदाय के मतदाता बीजेपी के साथ आ सकते है। और पश्चिमी यूपी की इन पांच सीटों पर बीजेपी को फाइदा हो सकता है। सियासी समीकरण बदल गए हैं। पहले चरण में यूपी की होट सीट बन चुकी नगीना में भी मतदान होगा। यूपी की नगीना सीट इसलिए और सीट कही जा रही है। क्योंकि इस सीट पर आजाद समाज पार्टी कांशी राम के चंदरशेखर आजाद ने बीएसपी और समाजवादी पार्टी को सीधी चुनोती दिये। और यूपी के नगीना में चुनावी लड़ाई का सारा सियासी समीकरण ही पलटने की कोशिश की। क्योंकि इस सीट पर बीएसपी का दबदबा माना जाता है। मायावती के भतीजे आकाश आनंद तो यहीं से प्रचार अभियान में कुदे। लेकिन चंदरशेखर आजाद ने दावा किया कि वहाँ बीएसपी ने जान बूज कर कमजोर उम्मीदवार मैदान में उता रहा। क्योंकि इस से उनका फायदा हो सकता है। चंदरशेखर आजाद नगीना में धुआधार प्रचार कर रहा है। आजाद समाज पार्टी कांशीराम के चंदरशेखर आजाद नगीना से लड़ने के लिए समाजवादी पार्टी के खिलाफ हो गए थे। बड़ी बात ये कि वो बीएसपी का विकल्प बनने की भी कोशिश में है। यानि नगीना में दो नहीं चार प्रत्याशियों के बीच कड़ी टक्कर हो सकती है। क्योंकि बीजेपी के ओम कुमार, एसपी के मनोज कुमार और बीएसपी के सुरेंदर पाल के अलावा चंदर शेकर आजाद ने भी नगीना में खुब पसीना बहाया और नगीना की लडाई में ट्विस्ट ला दिया। इसके लावा पश्चिमी यूपी की मुरादाबाद सीट पर भी नजर है पहले चरण में यहां भी मतदान होगा क्योंकि इस बार के चुनाम में वहां समाजवादी पार्टी ने जिस तरह से टिकेट का बठवारा किया उसकी खूब चर्चा हुई और यूपी की मुरादाबाद सीट हॉट सीट बन गए क्योंकि समाजवादी पार्टी ने मुरादाबाद में पहले स्टी हसन को उम्मीदवार बनाया था लेकिन नामांकन से पहले खबर आई थी कि समाजवादी पार्टी ने मुरादाबाद सीट से अपना उम्मीदवार बदल दिया और रुची वीरा को टिकेट दे दी यानि मुरादाबाद में समाजबादी पार्टी की उम्मीदवार के लिए उसी के समर्थकों ने मुसीबत खड़ी कर दी और माना जा रहा है कि मुरादाबाद में बीजेपी के सर्वेज सिंग को इसका फायदा हो सकता और उत्तरप्रदेश के होट सीट रामपूर भी समाजबादी पार्टी की अंदूरू निकले की वज़े से ही चर्चा में रही खबर आई कि जेल में बंद आजम खांच आते थे कि रामपूर से अखिलेश यादव चुनाव लड़ें लेकिन अखिलेश यादव ने इंकार कर दिया था और रामपूर से इमाम मुलाना मोहिबुला नद्वी को प्रत्याशी बना दिया था इस वज़े से नाराज आजम खांच के समर्थकों ने चुनाव का बहिशकार करने का आलान कर दिया था रामपूर में समाजवादी पार्टी की खींस्तान का आलम ये हो गया कि अखिलेश यादव वहां चुनाव प्रचार तक नहीं करने गए जबकि बीजेपी ने रामपूर से अपने प्रत्याशी घंशाम सिंग लोधी के लिए चुनाव प्रचार करने के लिए अपणना यादव को भेजा यानि मुलायम सिंग यादव की बहू ने बीजेपी के लिए वहां चुनाव प्रचार किया लेकिन मुलायम सिंग यादव के बेटे प्रचार में गए ही ने और समाजवादी पार्टी की इसी खींचतान की वज़े से यूपी की रामपूर भी होट सीट बन गई उदर पहले चरण के चुनाव में यूपी के होट सीट पीली भीत में भी वोट डाले जाएंगे पीली भीत सीट से वरुन गांधी 2019 में चुनाव जीते थे लेकिन 2024 के चुनाव में BJP ने टिकट ही नहीं दी लेकिन जब ऐलान हुआ तो पता चला कि मेंका गांधी को तो सुल्तान पूर से टिकट मिल गई लेकिन वरुन गांधी को तो टिकेट ही नहीं मिली क्योंकि पीली भीत से बीजेपी ने जितिन प्रिसाद को टिकेट दे थी तो धान मंत्री ने पीली भीत में जितिन प्रिसाद के समर्थन में वहाँ प्रचार भी किया था और इसलिए सहारनपुर सीट यूपी की होट सीट बन गई क्योंकि जिस इमरान मसूद ने 2014 से लेका 2022 तक सहारनपुर में एक भी चुनाव नहीं जीता कॉंग्रेस ने वहाँ उन्हें अपना उम्मीदवार बनाया और प्रजार के आखरी दिन खुद प्रियंका गांधी ने उनके लिए वहाँ रोडशो किया और कॉंग्रेस के इमरान मसूद की रहा मुश्किल कर दी क्योंकि सहारनपुर में मुकाबला त्रिकोणियों हो गया दिल्ली के पूर्व उपमुख्यमंत्री मनीश्रिसोदिया की नियाईक हिरासत 26 अपरेल तक बढ़ा दी गए दिल्ली की राउजवन्य कोट इस मामले में 26 अपरेल को सुनवाई करेगी इस दोरान चुनाव आयोग ने EVM को पूरी तरह सुरक्षित बताया है तो बाद में कोट ने भी इस पर टिपनी की कि हर चीज़ पर अविश्वास नहीं जिता जा सकता गुजिरात के वडोद्रा में भीशन गर्मी से बचाने के लिए ट्राफिक पुलिस ने अपने कर्मियों को एसी वाले हेलमेट दिये इस हेलमेट को पहनने के बाद सिर के चारों और ठंडी हवा का जोगा मिलता है इसकी वज़े से लोगों की सिर में गर्मी नहीं लगती उदर हिमाचर पुदेश की मंडी लोगसवा सीट से कॉंग्रेस के उम्मीदबार विक्रमदिति सिंग ने वहां से बीजेपी प्रत्याशी कंगना रनोत को बरसाती मेंधग बता दिया कंगना रनौत की एंट्री और विक्रमदित्य सिंग से उनकी टककर की वज़े से मंडी लोगसवा सीट और सीट बन गई और इसी सीट पर पिछले कुछ दिनों से जबानी जंग भी जारी है कंगना के पप्पू और बाप दादा वाले बयान के बाद अब विक्रमदित्य सिंग का एक बयान भी चर्चा में कॉंग्रेस के उम्मीदवार विक्रमदित्य सिंग ने कंगना को बरसाती मेंधक बता दिया मैडम और कल चले जाएंगी बरसाती में डख है तो इंपो में क्या बोसर है हालां कि विक्रमदित सिंग के सामने ताल ठोक रहीं कंगना रनौत भी अपने अलग अंदाज से उन्हें पछाडने में जुटी हैं कंगना रनौत ने अपने प्रचार के दोरान विक्रमदित सिंग के राज परिवार से होने पर भी तंस किया था मंडी हिमाचल प्रदेश की चार लोकसवा सीटों में एक है जहां आखरी चरण में मत्तदान होगा इस भी 36 गड़ के कांकेर में सुरक्षा बल के अधिकारियों ने दावा किया कि नकसली कमांडर शंकर राव की अगवाई में नकसलीयों का एक दल लोकसवा चुनाव में गड़बडी फैलाने के लिए अबू जुमार के जंगल में जमा हुए तो दिन पहले सुरक्षा बल के जमानों ने अबू जमार के जंगल में एक ओपरेशन चलाकर 29 नकसलीयों को धेर कर दिया था क्योंकि सुरक्षाबल के अधिकारियों को ये खबर मिली थी कि कांकेर में चुनाव रोकने के लिए नकसली पोलिंग पार्टी पर हमला करने वाले हैं इस operation की अगवाई कर रहे सुरक्षाबल के अधिकारी लक्षमन केवट के मुताबिक इसकी सूचना मिलने के बाद नकसलियों के खिलाफ operation शुरू कर दिया गया था। इंकाउंटर स्पेशलिस के नाम से मशूर लक्षमन केवट ने जानकारी दी कि 15 अपरेल को उन्हें नकसलियों के इस खतरनाक प्लान का पता चला था। इसके बाद 16 अपरेल को करीब 400 जवान नकसलियों को घेर ने उनके गढ़ में घुज गये। लेकिन नकसलियों को उनके आने की सूचना पहले ही मिल गई थी। इसलिए नकसलियों ने जंगल में बम लगा दिये थे। नस्दीक पहुंचते ही उन्होंने फारिंग शुरू कर दी थे। जंगल में करीब 50 नकसलियों का जमावडा था और वो लगातार फारिंग कर रहे थे। इसी वज़े से सुरक्षाबल के जवानों ने भी उन पर गोलियां चलानी शुरू की जिसमें 25 लाग के इनामी नकसली कमांडर शंकर राव समेत 29 नकसली धेर हो गए थे। और 34 गड़ के कांकेर में नकसलियों के खिलाब सुरक्षाबल के ऑपरेशन पर कॉंगरेस नेता सुप्रिया श्रिनेत ने विवादास पद बयान दे दिया। उनके बयान पर बीजेपी भड़क गई और उसने उन पर जमानों के अपमान कारोप लगा दिया। लोगसबा चुनाब के ठीक तीन दिन पहले यानी 16 अपरेल को सुरक्षाबल ने अबूज मार के जंगल में एक साथ उन्तीस नकसलियों को मार गिराया था। लेकिन नकसलियों के खिलाब सुरक्षाबल के इस ऑपरेशन पर सियासी घमासान बच गया। क्योंकि कॉंग्रेस की नेता सुप्रिया श्रिनेत ने इस ऑपरेशन की जांच की मांग करते हुए मारे गए नकसलियों पर विवादास बद बयान दे दिया। लोग जो शहीद हुए हमारे सुरक्षा कर्मी भी कुछ खायल हुए उन सब को हमारी समवेदनाए है। उनके इस बयान के सामने आने के बाद बीजेपी उन पर भड़क गए। बीजेपी ने कॉंग्रेस पर सेना और सुरक्षा बलके जवानों के अपमान कारोप मर दिया। नक्सली में आपको शहीद नजर आता है और जो सेना के हमारे सुर्वीर है उनमें सडक का गुंड़ा याद आता है। बीजेपी ने इस मुद्वे पर कॉंग्रेस को इसलिए भी घेरा क्योंकि मई 2013 में 36 गड़ में ही नक्सली हमले में कॉंग्रेस के बड़े नेता नंद कुमार पटेल और पूर्व केंदुरिय मंतरी विद्या चरण शुक्ल समेथ 30 से जादा लोग मारे गए थे। और यहां तक की भगवा रंग का अंगवस्त्र पैनाये जाने वाले वीडियो पर भी सवाल उठाए। सोशल मीडिया से लेकर टीवी चैनलों और वेबसाइटों तक पर कॉंग्रेस को अमेथी में बड़ा जटका लगने की बात की जाने लेगी। शिष्टाचार के नाते उनका स्वागत करते हुए अंगवस्त्र पैनाये गया था लेकिन उस वीडियो के जरीए लोगों को ब्रहमित किया गया। विकास अग्रहरी के मताबिक वो कॉंग्रेस के समर्पित कारे करता है और पार्टी छोड़ने के बारे में सोच भी नहीं सकते। वो खराब थी इसलिए चटनी का सुआद चकते ही वो दोनों लोग भढ़क गए। और इसके बाद तो मानों जंग छिड़ गए। वहाँ एक आदमी टेबल स्टैन उठाकर फिंकता नजर आया। फिर वो वहाँ पड़ी कुरसी भी उठाता दिखाई दिया। इसके बाद तो उस रेस्टांट का एक दूसरा करमचारी वहाँ रखा एक गमला उस लड़के के ऊपर फिंकता दिखा। मतलब जिसके हाथ जो सामान आया वो उससे हमला करता रहा। उस रेस्टांट में खाना खाने पहुंचे वो दोनों लोग और वहाँ के करमचारी जम कर गाली गलोज करते सुनाई दिये। उस रेस्टांट के बार काफी देर मारपीट चलती रही और बड़ी संख्या में मौजूद लोग ये जड़ब देखते नजर आये। मारपीट के दौरान वहाँ सारा सामान बिखर गया। सजावट के लिए लगाये गए गुबारे भी इधर उदर बिखर गये। बता गया कि उस रेस्टांट में उन दोनों लोगों को दोसे के साथ खराब चट्नी परोसी गई थी। इसी वज़े से वो लोग आग बबूला हो गए और जम कर मारपीट की। उदर दुबई में भारी बारिश के बाद फसे भारतिये यात्रियों को वहां से निकालने की कोशिशें तेज कर दी गई। फिर एंडिये को 400 सीटे मिलने का दावा दोर आया। केंद्रिय मंत्री मनीश तिवारी को उम्मीदबार बनाय जाने पर चंडिगड कॉंग्रेस में मचे घमासान के बाद पार्टी में सब कुछ ठीक होने का दावा किया गया। और ये दावा कॉंग्रेस नेता राजीव शुक्ल ने किया जो चंडिगड में पवन बनसल से मिलने पहुँचे। क्योंकि 2019 में कॉंग्रेस की टिकट पर चंडिगड सीट से चुनाव लड़ने वाले पवन बनसल नाराज बताय जा रहे हैं। वो इस सीट से एक बार फिर दावेदारी ठोक रहे थे लेकिन पार्टी ने उनकी जगा मनीश दिवारी को पत्याशी बना दिया। और इसके बाद तो चंडिगड कॉंग्रेस की कलहक खुल कर सामने आ गई। पवन बनसल के समर्थन में करीब सौ कारे करताओं ने अपने पद से स्टीफा दे दिया। माना जा रहा है कि इसी के बाद कॉंग्रेस नेता राजीव शुकल चंडिगड में पवन बनसल के घर पहुंच गया। दोनों के बीज घर के अंदर क्या बात हुई इसकी जानकारी तो नहीं मिल पाई लेकिन राजीव शुकल ने ये जरूर बता दिया कि सब कुछ ठीक है। दर हर्याना के कुरुक्षेत्र में चुनाव प्रचार करने निकले बीजेपी प्रत्याशी नवीन जिंदल ने बोरियां उठाकर ट्रक में लोड की। पर बोरी लिए देखकर लोगोंने तालियां बजाई और जब उन्होंने बोरी ट्रक में लोड कर दी तो उनके समर्थन में नारे लगाए गए। वैसे कुरुक्षेत्र में नवीन जिंदल के परिवार का दबदबा माना जाता है वो 2004 और 2009 में वहां से सांसत भी रह चुके हैं लेकिन इस बार उन्होंने पार्टी बदल ली और बीजेपी की ओर से कुरुक्षेत्र के चुनावी मैदान में उतरे। नवीन जिंदल से पहले उनकी मां और देश की सबसे अमीर महिला सावित्री जिंदल बीजेपी का हिस्सा बनी थी। इसके कुछी दिन बाद नवीन जिंदल भी बीजेपी का हिस्सा बन गये थे। और अब वो बीजेपी की टिकट पर कुरुक्षेत्र से चुनाव लड़ और उनका मुकाबला कुरुक्षेतर में विपक्षी कटबंधन के उम्मीदवार और आम आदमी पार्टी के नेता सुशील गुपता से होगा। नवीन जिंदल की तरह सुशील गुपता ने भी प्रचार में पूरी ताकत जोंगी। वो किसानों के बीच पहुँचे और खेतों में फसल काटी यानि सुशील गुपता ने भी चुनाप प्रचार में कोई कसर नहीं छोड़ी। और हाथों में हसिया लेकर खेतों में पहुँच गए। और एक किसान की तरह गेहूं की फसल काटी। ये देखकर उनके साथ आये उनके समर्थकों ने भी यही किया क्योंकि आम आदमी पार्टी के नेता और कुरुक्षित्र से विपक्षी गडबंधन के उम्मीदवार सुशील गुपता बिना हिच के खेतों में गए और फसल काट कर रखनी शुरू कर दी। हर्याना की 10 सीटों पर कॉंग्रेस और आम आदमी पार्टी के बीच गडबंधन हुआ था और इस गडबंधन के तहट आम आदमी पार्टी को हर्याना की जो एक सीट मिली वहां उसने सुशील गुपता को उम्मीदवार बना दिया। अटकलें लगीं कि इससे कॉंग्रेस ने एक तीर से दो निशाने साधे थे। क्योंकि 2014 के चुनाव में हारने के बाद 2019 में नवीन जिंदल ने कॉंग्रेस की ओर से कुरुक्षेत्र से लड़ने से इनकार कर दिया था और तभी से कॉंग्रेस के पास इस सीट के लिए मजब तब चल दिया जब उसने कुरुक्षेत्र से नवीन जिंदल को प्रत्याशी बना दिया इधर उत्तर प्रदेश के बिजनौर में दो गाड़ियों की टकर के बाद लोग इतनी बुरी तरीके से भिड़ गए कि पूरे इलाके में देहशत मच गई वहां एक लड़का अपनी गली में दोड़ती नजर आई जबकि दूसरे पक्ष के लोग एक घर की चट के ऊपर खड़े होकर पत्राव करते दिखाए दिया इस दौरान ऐसा लगा मानों गली में मौझूद भीड उस घर का में गेट तोड़कर वहां दावा बोल देगी क्योंकि कई लोग अपने के ने उनके ऊपर इट गिरा दी इसके बाद तो कुछ लोग भागते दिखाए दिये जबकि जड़ब देख रहे दूसरे लोग पत्राव ना करने की अपील करते नजर आए वहां हुई इस इंसक जड़ब में कई लोग घायल हो गया बताया गया कि उन दो गाड़ियों के बीच हुई टकर की वज़े से दोनों पक्षों में मार पीठ हुई आलांकि पुलिस ने इस मामले में केस दर्च कर लिया इस भी जम्मू कश्मीर में आतंकियों की घुसपैट की खबर मिलते ही सुरक्षा एजनसिया अलर्ट हो गई खबरे की जम्मू कश्मीर में सीमा पार से आतंकियों ने घुसपैट कर चुनाव में खलल डालने का प्लान बनाया इससे देखते हुए खुफिया एजंसियों ने सुरक्षा बल को अलर्ट कर दिया और इस लिस्ट में भारतिय पहलमान साक्षी मलिक, अक्ट्रस आलिया भट और माइक्रोसोफ्ट के सीओ सत्या नडेला को शामिल किया गया इसके साथ ही रूसी राष्टपती पुतिन के विरोधी रहे अलेक्सी नवालनी की पत्नी यूलिया नवालनिया को भी इस लिस्ट में शामिल किया गया माल्दीव में संसदिय चुनाव से पहले वहां के राष्टपती मुहम्मद मुईजू मुश्किलों में गिर गए मुहम्मद मुईजू पर लगे कथिद प्रस्टाचार के आरोब की रिपोर्ट लीक होने के बाद विपक्षी नेताओं ने उनके खिलाफ महावयोग चलाने की मांग कर दी दोजार अठारा में उन पर पैसों के लेंदेन को लेकर प्रस्टाचार के आरोब लगे थे और इसलिए इस बार चुनाव आयोग ने वहां के लोगों को जागरूग करने के लिए कई अभ्यान चलाए और गड़वाली भाशा में बनाया गया ये गाना भी उनी में एक है इस गाने के बोल और संगीत दोनों ही लोगों का ध्यान खींचते हैं और इसलिए ये वाइरल हो गया ये गाना जीडी प्रिसाद ने बनाया जो पेशे से तो वैग्यानिक हैं लेकिन मतताताओं को जागरूग करने के लिए चुनाव आयोग के अभ्यान का हिस्सा बन गया और गड़वाली भाशा में ये गाना बना डाला उत्तराखंड की सभी पांच लोगसबा सीटों पर पहले चरण में मततान होगा और इससे पहले चुनाव आयोग उत्तरकाशी में इस गाने के जरिये लोगों को जागरूग करने में जुड़ गया उत्तरकाशी उत्तराखंड की टीहरी कड़वाल लोगसभा सीट का इससा है उदर लोगसभा चुनाव के पहले चरण के तहट महाराष्ट के विधर्व इलाके की पांच सीटों पर वोटिंग होगी जूद बचाने में जुटी है जबकि बीजेपी के लिए सभी सीटों पर जीत हासिल करना नाक का सवाल बन गया हालांके पूरे विधर्व इलाके में कुल दस लोगसभा सीटे आती हैं किसानों के आत्मत्या करने की वज़े से भी ये इलाका हमेशा सुर्खियों मेरा इसके लावा विधर्व के तहट आने वाली गड़ चिरॉली और चंदरपूर लोगसभा सीट नकसलियों का गड़ मानी जाती है इसलिए इन दोनों सीटों पर शांती पूर्ण मतदान करना एक बड़ी चुनोती है इस बार विधर्व की इन पांच सीटों पर बीजेपी विकास के नाम पर कॉंग्रेस का सफाय करने का दम भर रही है इस बीज माहराज की 12 मती सीट पर पवार परिवार के दो सदस्यों की टक करता है हो गई क्योंकि 12 मती में सुप्रिया सुले और अजीद पवार की पतनी सुनेत्रा पवार दोनों ने नामांकन दाखिल कर दिया और ननंद भावी की लडाई ने बारा मती को होट सीट बना दिया शरत पवार की बेटी सुप्रिया सुले और अजीत पवार की पत्नी सुनेत्रा पवार दोनों ने बारा मती में नामांकन दाखिल कर दिया सुनित्रा पवार के नामांकन से कुछ दिन पहले अजीत पवार ने बारामती के लोगों को संदेश भेजा था और अपनी पत्नी सुनित्रा पवार के लिए समर्थन मांगा था उन्होंने इस seat पर सुप्रिया सुले की जीत का जिक्र किया था और लोगों से अपील की थी कि इस बार वो बारामती में पवार परिवार की बहू को जिताएं, यानि बारामती में पवार परिवार की बेटी और बहू की लड़ाई होगी और इसी लिए महराश्ट की इस होट सीट पर नज़र रहेगी इधर एक्टरस शिल्पा शेटी के पती राज कुंद्रा की करोडों की संपत्ती एडी ने जब्द कर ली E.D. ने बिटकोईन पॉन्जी गोटाले के आरोप में एक्ट्रिस शिल्पा शेटी के पती राज गुंद्रा की खरीब 98 करोड की संपत्ती जब्त कर ली जब्त की गई संपत्ती में जुहू का एक फ्लाट, पुणे का एक बंगला और राज गुंद्रा के नाम से कई शेयर भी शामिल है E.D. ने महराष्ट पुलिस और दिल्ली पुलिस की ओर से दर्च की गई F.I.R. के आधार पर जान शुरू की थी और इसके बाद ये कारवाई की अंत्रिक्ष पर रिसरच करने वाली संस्था इस्रो अगले हफते गगन्यान मिशन के तहट एक एहम परीक्षण करेगी इसरो के अध्यक्ष S. सोमनात के मुदाबिक 24 अपरेल को अंत्रिक्ष में एक मानव रहित मिशन का परीक्षण किया जाएगा पता गया कि इसके बाद अगले साल इसी तरह के दो और परीक्षण किये जाएगे और सब कुछ ठीक रहा तो अगले साल के अंग तक इनसान को अंत्रिक्ष में भेजा जाएगा उस्टेलिया ने अपनी राष्ट्रिय सुरक्षा रणनीती जारी करते हुए भारत को रक्षा क्षेत्र में बेहत एहम सयोगी बताया उसने भारत के अलावा जापान के साथ भी सयोग बढ़ाने पर जोर दिया इसके अलावा चीन से तनाव को देखते हुए उस्टेलिया अपना रक्षा बजट बढ़ाने की भी योज़ना बना रहा है इधर लोगसभा चुनाव के पहले चरण में राजिस्थान की जिन 12 सीटों पर मतदान होना है वहां मैदान में उतरे मोधी सरकार के दो मंत्रियों की साखडाओं पर है राजिस्थान की कुल 25 लोगसभा सीटों पर दो चरणों में मत्दान होगा दूसरे चरण में राजिस्तान की 13 सीटों पर वोटिंग 26 अपरेल को होगी लेकिन राजिस्तान में होने वाले पहले चरण के चुनाव में ही मोधी सरकार में शामिल दो केंदरिय मंतरीयों के पिसमत का फैसला होगा पीकानेर सीट पर केंद्रिय मंत्री अरजुनराम मेगवाल मैदान में हैं जबकि अलवर लोगसबा सीट पर भुपेंद्रियादव चुनाव लड़ रहे हैं। राजिस्थान में पहले चरण की बारा सीटों में दस पर बीजेपी का मुकाबला कॉंग्रेस से हैं जबकि दो सीटों पर मुकाबला कॉंग्रेस के सहीयोगी तलों से हैं। इन में नागोर सीट पर हनुमान बेनिवाल की पार्टी आरेलपी और सीकर लोगसबा सीट पर CPIM का उम्मीदवार चुनाव मैदान में। पिछली बार इन सभी सीटों पर मोदी मैजिक दिखा था और सारी सीटें NDA के खाते में गई। पात साल पहले हुए चुनाव में हनुमान बेनिवाल की पार्टी का गरबंदन BJP के साथ था लेकिन इस बार हनुमान बेनिवाल विपक्षी खेमे में शामिल हो गए। लेकिन राजिस्तान में पहले चरण की वोटिंग में जिस होट सीट पर सबकी नजरें हैं वो है चुरू लोकसवा सीट क्योंकि बीजेपी छोड़कर कॉंग्रेस में आये राहुल कस्वा का सीधा मुकाबला वहां बीजेपी से ही हर्याणा की सीमा से लगने वाली ये लोक सबा सीट कॉंग्रेस उम्मीदवार राहुल कस्वा के लिए नाक का सवाल बन गई है तो बीजेपी भी किसी भी क्लीमत पर ये सीट अपने हाथ से फिसलने नहीं देना चाहती और इसलिए दोनों पार्टियों ने वहां चुनाव प्रचार के दौरान पूरी ताकट जहुं मैदान में उतरने का ऐलान करते हुए कॉंग्रेस का हाथ थाम लिया था और कॉंग्रेस ने भी उन्हें बिना देर किये चुरू लोगसबा सीट से ही अपना उम्मीदवार बना दिया बीजेपी से टिकेट कटने के बाद राहुल कस्वा ने चुरू में जीत को अपनी नाक का सवाल बना लिया जिफकी वहां जीत हासल करना बीजेपी के लिए प्रतिष्टा का सवाल बन गया क्योंकि 25 साल से चुरू लोगसबा सीट बीजेपी का अभेद्य पिला है मतलब वहां बीजेपी उम्मीदवार को 25 साल से कभी हार का मूं नहीं देखना पड़ा इस भी य जना से करीब 100 करोड रुपए के ड्रग्स के साथ नाइजेरिया के दो नागरिकों को ग्रिफतार कर लिया पुलिस के मुताबिक ये लोग नोएडा के एक फ्लैट में ड्रग्स बनाते थे दिल्ली शराब घोटाले से जुड़े मनी लॉंडरिंग मामले में एडी ने दस्तावेज की जांच से जुड़ी स्टेटस रिपोर्ट राउज एविन्यों कोट को सौंप दी इडी की तरफ से पेश वकीलों ने कोट को बताया कि इन दस्तावेजों की जांच में एक महीने का समय और लगेगा चीन में सेउक्तुराष्ट के प्रतनिती सिधार चेटर जी ने शुननी से भी नीचे के तापमान में योग किया खास बात यह कि उन्होंने बीजिंग में शर्टलेस होकर योग के कई आसन किये जिसका वीडियो सोशल मीडिया पर वाइरल हो गया सिधार चेटर जी को 2020 में चीन में सेउक्तुराष्ट के प्रतनिती के रूप में न्यूक्त किया गया था इधर महिला पहलवानों से चेटचाड के मामले में 26 अपरेल को फैसला आएगा चेटचाड का रोपी बीजेपी के सांसद ब्रिजभूशन शरंट सिंग पर है महिला पहलवान से चेटचाड के केस में ब्रजभूशन की तरफ से एक नई आचिका दी गई और का गया कि शिकायत करने वाली महिला के बयान में विरोधावास है ये भी बताया गया कि जिस वक्त की शिकायत महिला पहलवान ने की उस वक्त वो देश से बाहर थे अपनी दलील के समर्थन में उन्होंने पासपोर्ट की कॉपी भी कोट को दी रजभूशन शरण सिंग ने मामले की फिर से जांच कराने की मांग की जिसके बाद कोट ने 26 अप्रेल को मामले की अगली तारीक टै कर दी इस बीच DRDO ने क्रूज मिसाइल का सफल परीक्षन कर एक और बड़ी काम्याबी हासिल कर ली सेना के लिए रिसर्च करने वाली संस्ता DRDO ने ओडिशा के चांदिपूर में स्वदेशी तक्नीक से बनी निर्भः क्रूज मिसाइल का सफल परीक्षन किया DRDO के मुताविक ये घातक मिसाइल तीन सो किलो तक विस्फुटक लेकर वार कर सकती है और इसकी रेंज पंदरा सो किलोमीटर है खास बात ये कि कम उचाई से भी इस मिसाइल से हमला किया जा सकता है चिन्नाई सुपर किंग्स के बलेबाज डेवन कॉनवे चोट की वज़े से आई पिल से बाहर हो गए इसके बाद चिन्नाई सुपर किंग्स ने इंग्लेंड के तेज गेंबाज रिचर्ड ग्लीसन को उनकी जगा टीम में शामिल कर लिया पंजाब के तरन तारण में पाकिस्तान सीमा के नस्दीक बी-एस-फ ने एक पाकिस्तानी ड्रोन बरामत करने का दावा किया बी-एस-फ के तलाशी अभिहान के दोरान इस ड्रोन को जब्द किया गया बी-एस-फ के मताबिक ये ड्रोन चीन में बना दो उदर खबर है कि पश्चिमेशिया में तनाव के बाद एर रूट में बदलाव की वज़े से हवाई किराया बढ़ सकता है खबर है कि आने वाले दिनों में अमेरिका और कैनेडा समेथ यॉरप के देशों में जाने के लिए हवाई किराया महंगा हो सकता है क्योंकि पश्चिमेशिया में जारी तनाव की वज़े से सभी एरलाइन कंपनिया एरान की एर स्पेस से बच रही हैं लेकिन इससे उन्हें लंबा रास्ता थै करना पड़ रहा है खबरे की रूट में बदलाव की वज़े से एर इंडिया, इंडिको और विस्तारा समेथ दूसरी एरलाइन कंपनिया किराया पढ़ाने की तैयारी में रॉटर्स ने दावा किया कि इलेक्ट्रिक कार बनाने वाली दुनिया की सबसे बड़ी कंपनी टेसला के मालिक इलॉन मस्क भारत में 300 करोड डॉलर यानि भारते रुपयों में करीब 25 जार करोड का निवेश कर सकते हैं इलॉन मस्क इसी महीने भारत की देहद उत्तराखंड की सभी 5 सीटों पर वोट डाले जाएंगे मतलब पहले ही चरण में उत्तराखंड में लोगसभा के चुनाव निपड जाएंगे लेकिन राज्य की दो सीटे हैं हरिद्वार और पौड़ी गड़वाल सीट पर सब की नजरे टिकी हैं क्योंकि हरिद्वार लोगसभा सीट से उत्तराखंड के पूर्व मुख्यमंत्री और कॉंग्रेस के कद्दावर नेता हरीश रावत के बेटे विरेंद्र रावत चुनावी मैदान में ताल ठोक रहे हैं जबकि उनके सामने बीजेपी ने पूर्व मुख्यमंत्री त्रिवेंद सिंग रावत को उतारा मतलब हरिद्वार लोगसभा सीट पर लड़ाई रावत वर्सेज रावत की है एक तरफ विरेंद्र रावत दूसरी तरफ द्रिवेंद्र सिंग रावत जीत का सहरा किसके सिर बंदेगा ये चार जुन को पता चलेगा लेकिन अपने बेटे विरेंद्र रावत को चुनाव जितवाने के लिए हरीश रावत ने जम कर प्रचार किया यहां तक कि उन्होंने दुकान पर खड़े होकर समोसे भी तले इसी वज़े से हरिदवार लोगसबा सीट होट सीट मानी जा रही हरिदवार की तरह पौडी कड़वाल सीट पर भी लोगों की निगाठी की है क्योंकि इस सीट से बीज़े पी ने राज़े सबा सांसत अनिल बुलूनी को मैदान में उता रहा है और कॉंग्रेस ने गणेश गोदियाल पर अपना भरोसा जिता है हालां कि पिछले दो लोग सबाचुनावच से राज़े की सभी सीटों पर बीज़े पी का ही कमल खिल रहा है इस बीज आक्टर नवाज़द्दीन सिद्धी के खिलाव छेड़ चार के मामले को खत्म करने पर कोट ने मोहर लगा दी एक्टर नमाजुद्दीन सिद्यकी को उत्तरप्रदेश के मुझफर नगर की विशेश फॉक्सो कोट से बड़ी रहात मिल गई कोट ने चेरचार के मामले में उन्हें क्लीन चिट देने वाली पुलिस की क्लोजर रिपोर्ट को मंजूर कर लिया एक्टर नमाजुद्दीन सिद्यकी की पत्नी आलिया ने उनके खलाब छेरचार का मामला दर्च कराया था खबरे की रूस के एक आदमी ने अपने आठ महीने के बच्चे को खाना खिलाने के बजाए धूत की रोशनी से जिन्दा रखना चाहा जिससे उसके बच्चे की भूख से मौत हो गई आरोफ है कि वो आदमी अपने बच्चे को उसकी मां का दूद पीने से भी रोखता था ताकि उसके बेटे को सूर्य की रोशनी से दिव्य शक्तियां आहां से लो सके बाद में वहां की कोट ने उस आरोफी को आठ साल कैद की सजा सुनाई बारतिये शत्रंच खिलाडी ग्रैंड मास्टर विदिद गुजराती को कैंडिडेट्स टॉर्णमेंट के ग्यारवे राउंड में हार का सामना करना पड़ा उन्हें रूस के खिलाडी एन निबुमिशी ने हरा दिया इस जीत के बाद एन निबुमिशी इस टॉर्नमेंट की रैंकिंग में पहले स्थान पर पहुँच गए उदर ब्राजिल के रियोडी जिनेरों में लोन लेने के लिए एक शव को बैंक ले जाने की खबर से संसनी फैल गई आरोप है कि करीब तीन लाग रुपए का लोन लेने के लिए वो मैला उस आदमी के शव को वील्चेयर पर बैठा कर उस बैंक तक ले गई और बैंक कर्मियों को उस पर शक न हो इसके लिए वो लगातार उससे बात करती रही लोन के कागजों पर साइन करवाने के लिए उसने उस शव के हाथ में एक पैन भी थमाया लेकिन वो उसे ठीक से पकड़ी नहीं पाया इस दोरान जब बार बार उसका सिर आगे की तरफ जुक रहा था तो वो उसे समालती नजर आई ऐसे में वहां मौझूद बैंक कर्मियों को उस पर शक हुआ लेकिन वो जल से जल्द उन कागजों पर साइन करवाना चाहती थी इसलिए वो उससे ऐसे बात कर रही थी जमानों वो एक जीता जाकता इंसान हो लेकिन उस महिला की तमाम कोशिश के बावजूद जब बैंक कर्मियों का शक दूर नहीं हुआ तो उन्होंने पुलिस को इसकी जानकारी दी और पुलिस ने वहाँ पहुँचकर उस महिला को गिरफ्तार कर दिया जांच में सामने आया कि उस बुजूर्ग की कई घंटों पहले ही मौत हो चुकी थी लेकिन परीद तीन लाग का लोन लेने के लिए वो उस शव को वीलचेर पर बैठा कर बैंक टक ले आई दिल्ली के मुख्यमंतरी अर्विन केजरिवाल पर एडी के अधिकारियों ने बड़ा आरोप लगाया तिहार जेल में उनके डायट चार्ट की तस्वीरे में सामने आगे 18 दिन से तिहार जेल में बंद अर्विन केजरिवाल को टाइप 2 डायबिटीज है लेकिन उनके डायट चार्ट में हर दिन के खाने में स्वीट यानी मिठाई जरूर मौजूद है जेल में अर्विन केजरिवाल को रोजाना अलग खाना दिया जा रहा है और ये वही खाना है जो उनके घर से बन कर आता है अदालत ने इसके लिए उन्हें अलग से इजाज़त दी है लेकिन घर से आने वाला खाना डॉक्टर के बनाए ऐसी डायट चार्ट के आधार पर तया होता है इस चार्ट के दूसरे कॉलम में तारीक लिखिये और आखरी कॉलम में डिनर में मिलने वाला खाना चार्ट के मताबिक उनके डिनर में रोटी कम या जादा हो सकती है सबजियां बदल सकती है लेकिन किसी भी दिन उनके डिनर से स्वीट यानि मिठाई कम नहीं की जा इसलिए कोट में हुई सुनवाई के बाद अर्विन केजरिवाल की सेहत पर नई बहस शुरू हो गई क्योंकि दावा किया जाने लगा कि दिल्ली के मुख्यमंत्री अपनी जमाने दर्जी के लिए मजबूत दलीले तयार कर रहे हैं इसलिए वो जानबूच कर अपनी शुगर लेवल को ऊपर ले जाने की कोशिश में हैं ताकि अदालत को ये बताया जा सके कि जेल में रहने की वज़े से उनका शुगर लेवल बढ़ रहा कोट में E.D. के वकील ने बताया कि तिहार जेल से केजरिवाल के खाने और दवाओं की जानकारी मांगने पर उनके डायेट का पता चला जबकि केजरिवाल के वकील ने कोट को बताया कि E.D. के वकील सिर्फ मीडिया की वज़े से इस तरह के आरोप लगा रहे हैं यह जानकारी तब सामने आई जब अर्विंद केजरिवाल ने विडियो कॉंफरेंसिंग के जरीय डॉक्टर से मेडिकल कंसल्टेशन की मांग की। यह जानकारी के मताबिक जेल में बंद अर्विंद केजरिवाल का दिन सुबह साड़े 6 बजे शुरू होता है और उसी वक्त उन्हें नाश्ता दिया जाता। और मिठाई भी रखी जाती है। एडी का आरोप यह है कि दिल्ली के सीम जान बूच कर हाई शुगर और हाई काब डायट ले रहे हैं ताकि उनका ब्लड शुगर लेवल पढ़ जाए। और उन्हें समानत मिलना आसान हो जाए। इस जानकारी के सामने आते ही सियासी बवाल मचने में भी देर नहीं लगी। बीजेपी ने आम आदमी पार्टी और अर्विंद केजरिवाल पर तीके हमले शुरू कर दिये। और बीजेपी सांसद मनोश तिवारी ने तो उन्हें गाजियाबाद की डासना जेल में शिफ्ट करने की सलह दे दी। दूसरी तरफ अर्विंद केजरिवाल के डायेट चार्ट में अंडों का जिक्र देखकर बीजेपी ने नया हमला शुरू कर दिया। हाना कि आम आदमी पार्टी ने साजिश कारोब लगाया। ये अर्विंद केजरिवाल जी की जान लेने की साजिश है। डायेट पर कोट में हुए विवात के बाद अर्विंद केजरिवाल ने याचिका वापस ले ली और नए सिरे से याचिका डालने का ऐलान किया। इस बीच बेंगलूरू में एक महिला ने स्कूटर पर सफर के दौरान अपने बच्चे की जान खत्रे में डाल दी। मैंगलूरू में एक बच्चे को स्कूटर के फुटरेस्ट पर खड़ा करके सफर कराने का एक वीडियो वायरल हुआ। आरोपै के स्कूटर पर सवार एक महिला उस बच्चे को फुटरेस्ट पर खड़ा करवाकर सफर करा रही थी। जबकि एक दूसरा आत्मियों स्कूटर को चला रहा था कैनडा में हुई वहां की सबसे बड़ी सोने की चोरी के मामले में वहां की पुलिस ने पांच आरोपियों को गिरफतार करने का दावा किया पुलिस के मुताबिक पिछले साल तोरोंटो एरपोर्ट पर 6600 सोने की चड़ों की चोरी हो गई थी इनकी तीमत एक करोड चालीस लाख डॉलर यानि भारती रुपों में करीब 110 करोड रुपई थी बेंगलूरू एरपोर्ट पर 24 घंटे से जादा समय बिताने का दावा करने वाले यूट्यूबर विकास गौडा को गिरफतार कर लिया गया उस पर आरोप है कि वो साथ अपरेल को 24 घंटे से जादा समय तक एरपोर्ट पड़ रहा और उसने सुरक्षा के अंदेखी करते हुए वीडियो बनाये थे इसके बाद उसने इस वीडियो को यूट्यूब पर अपलोड कर दिया था उदर लोगसभा चुनाव के पहले चरण में मद्धिप्रदेश में कॉंग्रेस के घड़ चिंदवाडा समेथ 6 लोगसभा सीटों पर भी वोटिंग होगी चिंदवाडा कॉंग्रेस की वो सीट है जहां बीजेपी को कभी काम्यावी नहीं मिली इस सीट से कॉंग्रेस के सबसे भरोसे मन नेताओं में एक कमलनाथ के बेटे नकुलनाथ चुनावी मैदान में है और इसलिए ये होट सीट बानी जा रही है क्योंकि पिछले 44 साल से चिंदवाडा सीट पर कॉंग्रेस ने कभी हार का मों नहीं देखा इस बार भी इस सीट पर नकुलनाथ कॉंग्रेस के उम्मीदवार हैं और उन्हें चुनाथी देने के लिए बीजेपी ने उनके सामने विवेक बंटी साहू को मैदान में उता रहा है चिंदवाडा समेथ पहले चरण के तहट आने वाली सभी 6 सीटें राज्य के पूरवी हिस्से में मौझूद हैं सिर्फ चिंदवाडा पर कॉंग्रेस का कभजा है जबकि बाकी की सभी सीटों पर बीजेपी का परचम लेरा रहा है इस बीश लोगसभा चुनाव के पहले चरण में दक्षिंद भारत के सबसे बड़े राज्य तमिलनाड की सभी 49 सीटों पर चुनाव होगा चुनाव आयोग ने तमिलनाड में एक ही चरण में मतदान कराने का फैसला किया था चार सो लोगसभा सीट जीतने का लक्ष लेकर मैदान में उत्री बीजेपी की कोशिश तमिलनाड में बड़ी काम्याबी आसल करने किये लेकिन वहाँ उसकी रहा इतनी आसान नहीं होने वाली क्योंकि वहाँ इस बार के लोगसभा चुनाव में तीन गडबंधन मैदान में प्रिधान मंतरी के साथ तमिलनाड में बीजेपी के अध्यक्ष अन्ना मलाई ने अपनी हर रैली और जन सभा में इसे जोर शोर से उठाया और अन्ना मलाई के चुनावी मैदान में उतरने से कोईमबतूर सीट तमिलनाड की सबसे होट सीट बन गए लोगसभा चुनाम में बीजेपी यहां नमबर दो की पार्टी है क्योंकि पिछले दो लोगसभा चुनाम में कोईमबतूर सीट पर बीजेपी ने उम्मीद से बढ़कर प्रदशन किया थे बीजेपी के उम्मीदवार यहां दोनों बार दूसरे नमबर पर थे और बीजेपी को इस बार उम्मीद है कि अन्नमलाई इस बार कोईमबतूर में बड़ी जीत दच कर लेंगे इधर मद्रदेश के मुरेना में तीन बदमाशों ने सर्याम फाइरिंग कर ऐसी देशत मचाए कि महां खड़े लोगों की सांसे अटक नहीं क्योंकि एक मोटर साइकल पर सवार होकर वो बदमाश एक दुकान के बाहर पहुँचे और गोलियों की बोचार कर दी और बेखौफ होकर तीनों बदमाश एक एक कर उस दुकान की तरफ गोलियां दाखते दिखाई दिये उनमें एक बदमाश उस मोटर साइकल पर सवार नजर आया और उसके दो साथी सड़क किनारे खड़े होकर फाइरिंग करते नजर आये इस बीच वो लोग कुछ देर रुके और फिर फाइरिंग शुरू कर दी बारदात वाली जगह पर कुछ लोग एक गाड़ी में सवार दिखे लेकिन लगातार हो रही गोली बारी की वज़े से वो गाड़ी वहीं खड़ी रही जिफकी वहां से कुछ दूरी पर बड़ी संख्या में दूसरे लोग मौजूद दिखाई दिये लेकिन उनमें कोई भी उन बदमाशों को रोकने की हिम्मत नहीं जुटा पाया और काफी देर तक गोलियां बरसाने के बाद उस बदमाश का एक साथी मोटरसाइकल पर सवार हो गया लेकिन उसका दूसरा साथी भागने के दौरान फिर फायरिंग करता दिखा आरोब लगा कि पैसों के लेंदेन पर उन्होंने किराने के उस दुकान पर गोलियां चलाई बता गया कि उस वक्त दुकान का मालिक भी दुकान में मौजूद था हलाकि इस वारदात के बाद पुलिस ने केस दर्च कर लिया इस बीच भारत को सुरक्षा परिशत का स्थाई सदस्ते बनाने के पक्ष में अमेरिका भी उतर गया संयुक्तराष्ट सुरक्षा परिशत में भारत की स्थाई सदस्ता को लेकर इलॉन मस्क के बयान पर अमेरिका की प्रतिक्रिया सामनी आई वहां के विदेश मंत्राले ने साफ कर दिया कि अमेरिका सुरक्षा परिशद समेट सेयुक्तराष्ट के दूसरे संस्थानों में सुधार का समर्थन करता है यही नहीं अमेरिका ने इन संस्थानों में बदलाव की वकालत भी की इससे पहले एलॉन मस्क ने सुरक्षा परशद में भारत को स्थाई सदस्ता न देने को बेतुका पताया था दिकज आईटी कंपनी इंफिसिस के कर्मचारियों की संख्या पिछले 23 साल में पहली बार घट गई कंपनी के मुताबिक पिछले वित्तवर्ष के मुकाबले 2023-24 में इंफिसिस के करीब 26,000 करमचारियों की नौकरी चली गए भारतिय शेहर बाजार लगातार चौथे दिन लाल निशान पर बंद हुआ इस दोरान जबसे ज़्यादा गिरावट फार्मा, एफिमसीजी, ओइलन गैस, आटो और एनरजी सेक्टर के शेहरों में रही बैंकिंग शेहरों पर भी भारी तबाव रहा जिससे बंबे सौक एक्षेंज का सेंसेक्स 454 अंक गिरकर 72,488 पर बंद हुआ तो निफ्टी 152 अंकों की गिरावट के साथ 21,995 के स्थर पर आ गया पहले चरण के मतदान से पहले बिहार की हॉट सीट जमुई में तेजस्वी की त्रभा के दोरान चिराग पासवान के परिवार को गालियां देने का एक वीडियो वारल हो गया और इस वीडियो पर बवाल मच गया वीडियो दो दिन पहले का बताया गया इसे एंडिये के साथ मिलकर चुनाव लड़ रहे इंदुस्तानी अवाम मोर्चा के अध्यक जितनराम माजी ने भी शेयर किया और इसमें तेजस्वी के मंच के सामने से एक आदमी चिराख पासवान और उनके परिवार को गालियां देता सुनाई दिया इस पूरे वीडियो में गालियां देने वाले इंसान का चेहरा नजर नहीं आया और शोर गूल के बीच केवल उसकी आवाज और गालियां सुनाई दिया इस पूरे वीडियो में तेजस्वी की आवाज कहीं सुनाई नहीं दिया सुनाई दिया तो केवल शोर और इस दौरान चिराख पासवान के लिए बोले जा रहे अब शब्द वीडियो में तेजस्वी आदव माइक से बोलते दिखाई दिये और उनके ठीक बगल में जमुई से आरजेडी की प्रत्याशी अर्चना रविदास खड़ी दिखाई दिये और उनके ठीक सामने से किसी आदमी ने चिराख पासवान और उनके परिवार को उल्टा सीधा बोला बताए गया कि वीडियो दो दिन पहले जमुई में हुई तेजस्वी की सभागा है ये वीडियो पहले चरण के मतदान से ठीक पहले वारल हुआ और वीडियो बाइरल होने के बाद सियासी बबाद चिड़ गया, चिराग पासवान तो भढ़क गये, उन्होंने सीधा तेजस्वी आदफ से सवाल पूछा, उन्होंने दो टुक बोल दिया कि अगर इस तरह की घटना उनके सामने हुई होती तो वो मुथ तोड जवाब देत और उसी वक्त उस आदमी को सबक सिखाते, ये बोलते हुए चिराग घुस्से में दिखे, तेजस्वी की सभा में गालियों वाले वीडियो के बारे में सवाल पूछे जाने पर चिराग खुद को रोक नहीं पाए, और तेजस्वी आदफ पर भढ़क गये, मैं अगर तेज करते हैं, चिराग पास्वान भले ही तेजस्वी से नाराज हों, लेकिन तेजस्वी ने सफाई दी कि उन्हें इस बात की जानकारी ही नहीं थी, कि मंच के सामने से चिराग के परिवार को गालियां दी गए, मंच में थोड़ी कोई दे रहा है, पबलेक में कोई दे रहा है, अगर ऐसी बात मेरे सामने मेरे कान तक आई होगी, तो इस सब कोई टॉलरेट करता है, जी तेजस्वी भले ही सफाई दें, लेकिन पहले चरण के चुनाव से पहले वाइरल हुए इस वीडियो ने बिहार का सियासी पारा चढ़ा दिया, क्योंकि ये वीडियो जमुई का है और जमुई में पहले चरण में मतदान होगा, और इसी लिए तेजस्वी आदव ने जमुई में कई रहलियां की और उन्हीं रहलियों में एक पर विवाद हो गया, आरोब लगा कि तेजस्वी ने चिराक के परिवार को अपशब्द बोले जाने के मामले की अंदेखी किया। क्योंकि रामविलास पासवान ने दो शादियां की थी, उनकी पहली पत्नी का नाम राजकुमारी देवी था और दूसरी पत्नी का नाम है रीना पासवान, चिराग पासवान और निशा भारती रीना पासवान और रामविलास पासवान की दो बेटियां हैं आशा और उशा और कहते हैं कि दोनों सोतेली बहनों से चिराग पासवान के रिष्टे अच्छे नहीं है और उन्होंने उनसे दूरी बनाये रखी लेकिन अपनी सगी बहन निशा भारती के पती अरुन भारती को चिराग ने वो सीट दे दी जिस सीट पर वो 2014 और 2019 में चुनाव लड़े थे लेकिन इस बार चिराग पासवान बिहार के हाजीपुर से चुनाव लड़ेंगे और इसके लिए चिराग पासवान ने अपने चाचा पशुपती पारस तक से लड़ाई कर ली थी और जीत उनकी हुई थी इसके बाद चिराग ने अलान किया था कि जमुई में उनके जीजा यानी अरुन भारती चुनाव लड़ेंगे और उन्होंने अरुन भारती के लिए वहाँ धुआ धार चुनाव प्रचार भी किया और इसलिए वो यहां बाहरी प्रत्याशी वाली सियासत भी कर रही है और इस सीट पर पहली बार आरजेडी को जीत दिलाने की कोशिश कर रही है क्योंकि 2009 से अस्तित्व में आई जमुई सीट पर लगातार NDA का कबजा रहा लेकिन इस बार इस होट सीट पर नजर है क्योंकि चिराग चुनाव नहीं लड़ रहे है और उन्होंने अपने जीजा को मैदान में उता रहा है और आरजेडी प्रत्याशी उन्हें बाहरी बता रही है वैसे पहले चरण में बिहार की जिन चार सीटों पर मतदान होगा उन सीटों पर 2019 में NDA की ही जीत हुई थी और बीजेपी दक्षन बिहार की इन चारों सीटों पर 2024 में भी खबजा बनाए रखना चाहती है क्योंकि इन चार सीटों में दो पर यानि गया और जमुई में BJP की सहयोगी पार्टियां चुनाव लड़ रही है गया में H.A.M. के जितनराम माजी मैदान में है और जमुई में रामिलास पासवान के दामाद और चिराक पासवान के जीजा अरुन भारती इसलिए प्रधान मंत्री ने इन सीटों पर रैलियां की और बिहार में NDA का फलडा महागटबंधन पर भारी करने की कोशिश की थी क्योंकि RJD की ओर से तेजस्वी ने भी गया और जमुई में धुआधार रैलियां की थी और उनकी कोशिश थी कि बिहार की इन चारों सीटों पर NDA को कड़ी टकर दी जाए जमुई में तो उन्होंने दो दिन पहले तक रैली की थी उदर BJP ने सोशल मीडिया पर कई वीडियो पोस्ट कर पश्चमंगाल में राम नौमी के जलूस पर हमला होने का दावा किया BJP ने इस हमले के लिए पश्चमंगाल की मुख्यमंत्री ममताब एनरजी को जिम्मेदार ठहराते हुए उन पर लोगों को उकसाने का आरोब लगाया क्योंकि BJP ने जो वीडियो पोस्ट किये उनमें कुछ लोग घरों की छटों से पत्थर और बम बरसाते नज़र आये के लिए लोगों को उकसाया जाता है और उकसाता कौन है इसी राज्य की मुख्यमंत्री आलकि TMC ने BJP को जवाब देने में देर नहीं लगाई एक रोज पहले राम नौमी के मौके पर पश्चमंगाल के कई हिस्सों में शोभायात्रा निकाली गई BJP ने आरोब लगाया कि इसी दोरान कई जगों पर शोपायात्रा पर हमले किये गए और BJP के मुताबिक मुर्शिदाबाद में भी पत्थर बाजी की घटना हुई जिसमें कई लोगों के घायल होने का दावा किया गया और उन्हीं घायलों से मिलने पहुँचे कांग्रेस नेता अधीरंजन चौधरी को लोगों के विरोध का सामना करना पड़ा और गुसाए लोगों ने उन्हें देखते ही नारे लगाने शुरू कर दिये मुर्शिदाबाद के बहरमपुर में मेडिकल कॉलेज पहुचे अधीरंजन चौधरी को घायलों से मिलने से पहले भारी विरोध का सामना करना पड़ा इस दोरान भीड में मौझूद एक आदमी तो उनसे भढ़ने तक को तयार हो गया इसके बाद वो किसी तरह अस्पताल के अंदर गए और गायलों से उनका हाल जाना अधीरंजन चौधरी बहरमपुर से मौझूदा सांसत हैं और बहरमपुर लोकसवा सीट मौशिदाबाद जिले में ही आती है कॉंग्रेस ने इस बार भी अधीरंजन चौधरी को ही बहरमपुर से टिकेट दी है जारकन के लोडगा में राम नौमी की शोभा यात्रा के दौरान बेकाबू हुई एक गाड़ी ने दो लोगों की जान ले लिए और 24 से जादा लोग बुरी तरह घायल हो गए वहां राम नौमी के मौके पर शोभा यात्रा निकाली गई और ढोल निगाड़े के साथ भक्त राम नाम की धुन पर जूम रहे थे लेकिन तभी दर्दनाक हाथसा हो गया क्योंकि उस गाड़ी ने शोभा यात्रा में शामिल हुए लोगों को एक जटके में रौन दिया वहां वो गाड़ी सड़क पर चलती भीड को बिल्कुल कुछलती हुई दिखाई दिया ये इतनी जल्दी हुआ कि लोगों को उस गाड़ी से दूर भागने का मौका ही नहीं मिल पाया वीडियो में कुछ देर पहले तक सब सामान ने नजर आया राम नामी के मौके पर शोभा यात्रा में शामिल हुए लोग जूमते काते दिखाई दिये कुछ लोग ढोल बजाते भी दिखे राम नाम की भक्ती में डूबे लोग हाथों में भगवा जंडे लेकर सड़क पर आगे बढ़ते दिखाई दिये तभी अचानक सफेद रंग की वो गाड़ी दोड़ती हुई वहां आई और एक साथ कई लोगों के ऊपर चड़ती हुई आगे बढ़ गई इसके बाद तो चीख फुकार मजगे राम नामी का उतसव एकदम मातब में बदल गया जब तक ड्राइवर ने उस गाड़ी को रोका तब तक वो कई मीटर तक आगे बढ़ चुकी थी और शोभा यात्रा में शामिल कई लोग इसकी चपेट में आ गए आनन्फानन में उन लोगों को अस्पताल ले जाए गया लेकिन अस्पताल ले जाने के दौरान उन में दो लोगों की जान चली गई जबकि 24 से ज़ादा लोगों की हालत गंभीर बताए गई गया क्योंकि शोभा यात्रा के बीच घुसी वो गाड़ी कहर बनका तूट पड़ी जो हादसे से कुछ देर पहले तक वहाँ लोगों के ठीक पीछे चल रही थी उस गाड़ी को शोभा यात्रा में इस्तमाल करने के लिए बुलाया गया उसमें साउंड सिस्टम और भगवा जंडे लगाए गया लेकिन वो गाड़ी शोभा यात्रा के लिए काल साबित हो गई लोहर दगा जिले में हुए भीशन हादसे के बाद आरोपी ड्राइवर को ग्रफतार करिया गया वहां राम नौमी के अगले दिन इलाके में सन्नाटा पसरा नजर आया लोगों ने बाजार बंद करवा दिये और हादसे के खिलाब अपना घुसा जाहर किया इस बीच जारकन के मंतरी डॉक्टर रामेश्वर उनाओ अस्पताल पहुंचे और गायलों से मुलाकात की उदर पश्चे मंगाल के राजजपाल के खिलाव ममता बेनर्जी की पार्टी टीमसी चुनाव आयोग पहुंच गई टीमसी ने पश्चे मंगाल के राजपाल सीवी आनन बोस के खिलाव चुनाव आयोग में शिकायत दर्च करवाई ममतब एनर्जी की पार्टी ने राजजपाल पर लोगसबा चुनाव में हस्तक्षेप करने का आरोप लगाया बिहार में RJD के पूर्व सांसद बुलो मंडल J.D.U. में शामिल हो गए भागलपूर से सांसद रह चुके बुलो मंडल इसी सीट से फिर चुनाव लड़ना चाहते थे लेकिन महागटबंधन की सीट शेरिंग में भागलपूर सीट कॉंग्रेस को मिलने के बाद वो पार्टी से नाराज चल रहे थे आम आदमी पार्टी ने मेरपत के लिए महेश कीची और टिपटी मेरपत के लिए रविंद्र भार्दवाज को उम्मीदवार बनाया है दिल्ली में 26 अपरेल को मेर और टिपटी मेर के चुनाव होंगे इधर पहले चरण के चुनाव में उत्तप्रदेश में बीजेपी और आरेलडी गटबंधन का इम्तिहान होगा, यूपी में पहले चरण में आठ सीटों पर मतदान होगा और 2019 में इनमें पांच बीजेपी हार गई थी, बीजेपी और आरेलडी पिछले चुनाव में अलग- गलड़ी थी, आरेलडी समाजबादी पार्टी और बीजेपी के साथ थी, लेकिन इस बार बीजेपी और आरेलडी का गटबंधन हुआ, और इसलिए कहा जा रहा है कि पहले चरण के चुनाव में उत्तप्रदेश में बीजेपी और आरेलडी गटबंधन की परीक्षा होग क्योंकि इस गटबंधन की वज़े से पश्चिमी यूपी में सियासी समीकरण बदल गए और कहा गया कि बीजेपी का प्रदर्शन पिछली बार से बहतर हो सकता है क्योंकि जैन चौधरी के बीजेपी के साथ आने की वज़े से जाड समुदाय के मतदाता बीजेपी के साथ सकते हैं और पश्चिमी यूपी की इन पांच सीटु पर बीजेपी को फाइदा हो सकता है जिन पर बीजेपी पिछली हार गई थी क्योंकि पहले चरण में पश्चिमी यूपी की 8 सीटों पर वोट डाले जाएंगे और इन 8 सीटों में 5 पर पिछली बार बीजेपी हार गई थी लेकिन इस बार सियासी समीकरण बदल गए हैं क्योंकि जो जयन चौधरी 2019 में मायवती और अखिलेश के साथ थे वो जयन चौध इस बार बीजेपी के साथ यहीं नहीं बीस पी और एसपी भी अलग-अलग लड़ रहे हैं इसी वजह से पश्चिमी यूपी में बीजेपी बड़े उलट फेर की उम्मीद कर रही हैं क्योंकि पश्चिमी यूपी में इस बार सियासी समीकरण बदल गए हैं पहले चरण मे यूपी की होट सीट बन चुकी नगीना में भी मतदान होगा। यूपी की नगीना सीट इसलिए होट सीट कई जा रही है। क्योंकि इस सीट पर आजाद समाज पार्टी कांशी राम के चंदरशेखर आजाद ने बीएसपी और समाजवादी पार्टी को सीधी चुनोती दिये। और यूपी के नगीना में चुनावी लड़ाई का सारा सियासी समीकरण ही पलटने की कोशिश की। यूपी का विकल्प बनने की भी कोशिश में यानि नगीना में दो नहीं चार फ्रिक्तियाशों के बीच कड़ी ठकर हो सकती है। क्योंकि बीजेपी के ओम कुमार, एसपी के मनोज कुमार और बीएसपी के सुरेंदर पाल के अलावा चंदरशेकर आजाद ने भी नगीना में खुब पसीना बहाया और नगीना की लड़ाई में ट्विस्ट ला दिया। इसके लावा पस्चिमी यूपी की मुरादाबाद सीट पर भी नजर है, पहले चरण में यहां भी मतदान होगा क्योंकि इस बार के चुनाम में वहां समाजवादी पार्टी ने जिस तरह से टिकेट का बटवारा किया उसकी खूग चर्चा हुई और यूपी की मुरादाबाद सीट से अपना उम्मीदवार बदल दिया और रूची वीरा को टिकेट दे दी, रूची वीरा को आजम खां के खेमे का माना जाता है और उन्हें टिकेट मिलने से स्टी हसन नाराज हो गय था, उनके समर्थकों ने गुस्सा भी दिखाया था, कि मुरादाबाद में बीजेपी के सर्वेज सिंग को इसका फायदा हो सकता, और उत्तरप्रदेश के होट सीट रामपूर भी समाजवादी पार्टी की अंदूरू निकले की वज़े से ही चर्चा में रही, खबराई की जेल में बंद आजम खां चाहते थे कि रामपूर से अखिलेश यादव चुनाव लड़ें लेकिन अखिलेश यादव ने इंकार कर दिया था, और रामपूर से एमाम मौलाना मोहिबुला नदवी को प्रत्याशी बना दिया था, इस वज़े से नाराज आजम खां के समर्थकों ने चुनाव का बहिशकार करने का अलान कर दिय रामपूर में समाजवादी पार्टी की खींचतान का आलम ये हो गया कि अखिलेश यादव वहां चुनाव प्रचार तक नहीं करने गए, जबकि इस से पहले मुलायम सिंग यादव और अखिलेश यादव चुनाव प्रचार के लिए रामपूर आते थे, लेकिन इस बार अखिलेश ने वहां प्रचार ही नहीं किया और चुनाव आ गया, और का गया कि ये सब इसले हुआ क्योंकि आजम समर्थकों ने चुनाव के बहिशकार का एलान कर दिया था, जबकि बीजेपी ने रामपूर से अपने प्रत्याशी घंचाम सिंग लोधी के लिए चुनाव प्रचार करने के लिए अपड़ना यादव को भेजा, यानि मुलायम सिंग यादव की बहु ने बीजेपी के लिए वहां चुनाव प्रचार किया, लेकिन मुलायम सिंग यादव के बेटे प्रचार में गये ही नहीं, और समाजवादी पार्टी की इसी खींस्तान की सीट बन गए, क्योंकि इस बार बीजेपी के टिकेट पर वरुन गांधी पीली बीट से चुनाव नहीं लड़ रहे हैं, बीजेपी ने जब तक ये ऐलान नहीं किया था, तब तक कई अटकलें लगी थी, का जा रहा था कि वरुन गांधी को सुल्तानपूर से और मेनका गा गांधी नहीं आये थे, यानि पीली भीत में इस बार ना मिनका गांधी हैं ना वरुन गांधी, पार्टी ने जितिन प्रिसाद पर दाओं खेला है, और इसलिए ये सीट हॉट सीट बन गए, इसके लावा पहले चरण के चुनाव में उत्त्रप्रदेश की हॉट सीट सहार सहारनपूर में एक भी चुनाव नहीं जीता, कॉंग्रेस ने वहाँ उन्हें अपना उम्मीदवार बनाया, और प्रचार के आखरी दिन खुद प्रियंका गांधी ने उनके लिए वहाँ रोडशो किया, यही नहीं बीस पी ने भी अपने मौजुदा सांसद हाजी फजु तो रह्मान की टिकेट काट कर एक दूसरे मुस्लिम उमीदवार माजिद अली को सहारनपूर से टिकेट दे दी। साथ ही कोट ने मनीश सोधिया समेथ सभी आरोपियों को उन दस्तावेजों की लिस्ट दिने का निर्देश दिया, जिनकी जांच पूरी नहीं हुई है। सुप्रीम कोट ने EVM और VVPAT परचियों की 100% मिलान वाली आचिकाप पर सुनवाई के बाद पैसला सुरक्षित रख लिया। इस दोरान चुनाव आयोग ने EVM को पूरी तरह सुरक्षित बताया तो बाद में कोट ने भी इस पर टिपनी की कि हर चीज़ पर अविश्वास नहीं जिता जा सकता। गुजिरात के वडोदरा में भीशन गर्मी से बचाने के लिए ट्राफिक पुलिस ने अपने कर्मियों को AC वाले हेलमेट दिये। पानी जंग भी जारी है। कंगना के पपु और बाप दादा वाले बयान के बाद अब विक्रमदित्य सिंग का एक बयान भी चर्चा में है। कॉंग्रेस के उम्मीदवार विक्रमदित्य सिंग ने कंगना को बरसाती मेंधक बता दिया। मैडम और कल चले जाएंगी बरसाती मेंडक है तो इनको मैं क्या बोसर है अलाकि विक्रमदित सिंग के सामने ताल ठोक रहीं कंगना रणौत भी अपने अलग अंदाज से उन्हें पछाडने में जुटी है कभी वो लोगों के बीच पहुँच कर डांस करने लगती हैं तो कभी खुद चाय बनाती हुँ भी दिखती हैं इतना ही नहीं मंडी की जंग में उतरते ही उन्होंने अपने तीखे तेवर दिखा दिये थे बड़ा पपू है दिल्ली में लेकिन हमारे यहां पे भी एक छोटा पपू है कंगना ननोत ने अपने प्रचार के दोरान विक्रमदित सिंग के राजपरिवार से होने पर भी तंस किया था मंडी हिमाचल प्रदेश की चार लोकसवा सीथों में एक है जहां आखरी चरण में मत्तदान होगा इजबी 36 गड़ के कांकेर में सुरक्षा बल के अधिकारियों ने दावा किया कि नकसली कमांडर शंकर राव की अगवाई में नकसलीयों का एक दल लोकसवा चुनाव में गरबड़ी फैलाने के लिए अबू जमाड के जंगल में जमा हुए तो दिन पहले सुरक्षा बल के जमानों ने अबू जमाड के जंगल में एक ऑपरेशन चला कर 29 नकसलीयों को धेर कर दिया था क्योंकि सुरक्षाबल के अधिकारियों को ये खबर मिली थी कि कांकेर में चुनाव रोकने के लिए नकसली पोलिंग पार्टी पर हमला करने वाले हैं इस operation की अगवाई कर रहे सुरक्षाबल के अधिकारी लक्षमन केवट के मुताबिक इसकी सूचना मिलने के बाद नकसलियों के खिलाफ operation चुरू कर दिया गया था इंकाउंटर स्पेशलिस के नाम से मशूर लक्षमन केवट ने जानकारी दी कि 15 अपरेल को उन्हें नकसलियों के इस खतरनाक प्लान का पता चला था इसके बाद 16 अपरेल को करीब 400 जवान नकसलियों को घेर ने उनके गढ़ में घुज गये लेकिन नकसलियों को उनके आने की सूचना पहले ही मिल गई थी इसलिए नकसलियों ने जंगल में बम लगा दिये थे नजदीक पहुँचते ही उन्होंने फाइरिंग शुरू कर दी थे जंगल में करीब 50 नकसलियों का जमावडा था और वो लगातार फाइरिंग कर रहे थे इसी वज़े से सुरक्षाबल के जवानों ने भी उन पर गोलियां चलानी शुरू की जिसमें 25 लाग के इनामी नकसली कमांडर शंकर राव समेथ 29 नकसली धेर हो गए थे और 36 गड़ के कांकेर में नकसलियों के खिलाब सुरक्षाबल के ऑपरेशन पर कॉंग्रेस नेता सुप्रिया श्रनेत ने विवादास पत बयान दे दिया उनके बयान पर बीजेपी भड़क गई और उसने उन पर जमानों के अपमान कारोप लगा दिया लोग सबाचुनाव के ठीक तीन दिन पहले यानी 16 अपरेल को सुरक्षाबल ने अबूज मार के जंगल में एक साथ उन्तीस नकसलियों को मार गिराया था लेकिन नकसलियों के खिलाब सुरक्षाबल के इस उपरेशन पर सियासी घमसान मच गया क्योंकि कॉंग्रेस की नेता सुप्रिया श्रनेत ने इस आपरेशन की जांच की मांग करते हुए मारे गए नकसलियों पर विवादास पत बयान दे दिया उनके इस बयान के सामने आने के बाद बीजेपी उन पर भड़क गई बीजेपी ने कॉंग्रेस पर सेना और सुरक्षा बलके जवानों के अपमान कारोप मर दिया नक्सली में आपको शहीद नजर आता है और जो सेना के हमारे शूर्वीर है उनमें सडक का गुंड़ा याद आता है बीजेपी ने इस मुद्धे पर कॉंग्रेस को इसलिए भी घेरा क्यूंकि मई 2013 में 36 गड़ में ही नक्सली हमले में कॉंग्रेस के बड़े नेता नंद कुमार पटेल और पूर्व केंदुरी मंत्री विद्या चरण शुक्ल समेथ 30 से जादा लोग मारे गए थे इदर यूपी की अमेठी लोगसवा सीट पर उस वक्त एक बड़ा ड्रामा हुआ जब कॉंग्रेस के नेता विकास अग्रहरी के बीजेपी में शामिल होने की खबर आई विकास अगरहरी यूपी कॉंग्रेस के सियोजक है और अमेठी में कॉंग्रेस के सीनियर नेताओं में है लेकिन थोड़ी ही देर बाद विकास अगरहरी मीडिया के सामने आये और बीजेपी में शामिल होने की खबरों को आधार हीन बता दिया और यहां तक की भगवा रंग का अंगवस्तर पैनाय जाने वाले वीडियो पर भी सवाल उठाए इससे कुछ देर पहले विकास अग्रहरी का अमेठी की सांसर स्मृती इरानी के साथ एक वीडियो भी सामने आया थी वीडियो में विकास अग्रहरी के दाई और स्मृती इरानी खड़ी दिखी थी जबकि एक व्यक्ति विकास को भगवा अंगवस्तर पैनाता दिखा दावा किया गया कि विकास अग्रहरी ने कॉंग्रेस छोड़कर बीजेपी जॉइन कर लिए सोशल मीडिया से लेकर टीवी चैनलों और वेबसाइटों तक पर कॉंग्रेस को अमेठी में बड़ा जटका लगने की बात की जाने लिगए लेकिन विकास अग्रहरी ने दावा कर दिया कि वो तो केवल इलाके की समस्याओं पर बात करने के लिए सांसत से मिलने गए थे शिष्टा चार के नाते उनका स्वागत करते हुए अंगवस्तर पहनाया गया था लेकिन उस वीडियो के जरीए लोगों को ब्रहमित किया गया विकास अग्रहरी के मताबिक वो कॉंग्रेस के समर्पित कारे करता है और पार्टी छोड़ने के बारे में सोच भी नहीं सकते इस भी जुत्तर प्रदेश के हापुड में खराब चटनी की वज़े से ऐसी मार्पीट हुई कि इसका वीडियो देखने वाले लोगों ने भी अपने सिर पकड़ लिया वहाँ एक रेस्टरांट में दो लोग दोसा खाने पहुंचे थे लेकिन बताया गया कि दोसे के साथ जो चटनी परोसी गई वो खराब थी इसलिए चटनी का सुआद चकते ही वो दोनों लोग भड़क गए और इसके बाद तो मानो जंग छिड़ गए वहाँ एक आदमी टेबल स्टैंड उठाकर फिंकता नजर आया फिर वो वहाँ पड़ी कुरसी भी उठाता दिखाई दिया इसके बाद तो उस रेस्टांट का एक दूसरा करमचारी वहाँ रखा एक गमला उस लड़के के ऊपर फिंकता दिखा मतलब जिसके हाथ जो सामान आया वो उससे हमला करता रहा उस रेस्टांट में खाना खाने पहुंचे वो दोनों लोग और वहाँ के करमचारी जम कर गाली गलोज करते सुनाई दिये उस रेस्टांट के बार काफी देर मारपीट चलती रही और बड़ी संख्या में मौझूद लोग ये जड़ब देखते नजर आए मारपीट के दौरान वहाँ सारा सामान बिखर गया सजावट के लिए लगाये गए गुबारे भी इधर उदर विखर गया बताया गया कि उस रेस्टांट में उन दोनों लोगों को दोसे के साथ खराब चटनी परोसी गई थी इसी वज़े से वो लोग आग बबूला हो गए और जम कर मारपीट की उदर दुबाई में भारी बारिश के बाद फसे भारतिय यात्रियों को वहां से निकालने की कोशिशें तेज कर दी गई पशिमेश्या के देश UAE के दुबई शहर में हुई भीषन बारिश के बाद वहां फसे भारतिय यात्रियों को लेकर दुबई में मौझूद भारतिय दूतावास का बयान सामने आया भारतिये दूतवास के मुताबिक फसे हुए उन यात्रियों को निकालने की कोशिश की जा रही है इसके साथ सभी यात्रियों तक हर संभब मदद भी पहुचाए जा रही है जेंदरी ग्रेह मंत्री अमिट शाने गुजरात के गांधी नगर में रोड शुक किया इस दोरान न्यूज 18 से बात करते हुए उन्होंने एक बार फिर एंडिये को 400 सीटे मिलने का दावाद दोर आया हर्याना के लिए पहली लिस्ट जारी करते हुए पार्टी ने तीन सीटों पर उमिद्वारों के नाम का एलान किया गुरुक्षेत्र के अलावा हिसार से सुनैना चोटाला को तो अंबाला सीट से गुरप्रीत सिंग को टिकेट दी गई इधर चंडीगड लोगसबा सीट से पूर्व केंद्रिय मंत्री मनीश दिवारी को उम्मीदबार बनाय जाने पर चंडीगड कॉंग्रेस में मचे घमासान के बाद पार्टी में सब कुछ ठीक होने का दावा किया गया और ये दावा कॉंग्रेस नेता राजीव शुकल ने किया जो चंडीगड में पवन बनसल से मिलने पहुंचे क्योंकि 2019 में कॉंग्रेस की टिकट पर चंडीगड सीट से चुनाव लड़ने वाले पवन बनसल नाराज बताय जा रहे हैं वो इस सीट से एक बार फिर दावेदारी ठोक रहे थे लेकिन पार्टी ने उनकी जगा मनीश दिवारी को पत्याशी बना दिया और इसके बाद तो चंडीगड कॉंग्रेस की कलहत खुल कर सामने आ गए पवन बनसल के समर्थन में करीब सौ कारेकरताओं ने अपने पद से स्तीफा दे दिया माना जा रहा है कि इसी के बाद कॉंग्रेस नेता राजीव शुक्ल चंडीगड में पवन बनसल के घर पहुंच गए जै टंडन को उम्मीदवार बनाया तो कॉंग्रेस ने पवन बनसल की जगा मनीश दिवारी को माधान में उतार दिया उदर हर्याना के कुरुक्षेतर में चुनाव प्रचार करने निकले बीजेपी प्रित्याशी नवीन जिंदल ने बोरियां उठाकर ट्रक में लोड की नवीन जिंदल दो बार कुरुक्षेतर से सांसद रह चुके हैं लेकिन तब वो कॉंग्रेस की टिकट पर चुनाव लड़े थे इस बार वो बीजेपी की टिकट पर चुनाव लड़ रहे हैं और कुरुक्षेतर की एक अनाज मंडी में गेहूं की बोरियां ट्रक में लोड करते नजर आए नवीन जिंदल को इस तरह मंडी में कंधे पर बोरी लिए देखकर लोगों ने तालियां बजाई और जब उन्होंने बोरी ट्रक में लोड कर दी तो उनके समर्थन में नारे लगाए गए वैसे कुरुक्षेतर में नवीन जिंदल के परिवार का दबदबा माना जाता है वो 2004 और 2009 में वहां से सांसत भी रह चुके हैं लेकिन इस बार उन्होंने पार्टी बदल ली और बीजेपी की ओर से कुरुक्षेतर के चुनावी मैदान में उतरे नवीन जिंदल से पहले उनकी माँ और देश की सबसे अमीर महिला सावित्री जिंदल बीजेपी का हिस्सा बनी थी इसके कुछी दिन बाद नवीन जिंदल भी बीजेपी का हिस्सा बन गए थे और अब वो बीजेपी की टिकट पर कुरुक्षेतर से चुनाव लड़ रहे हैं के समर्थकों ने भी यही किया क्योंकि आम आदमी पार्टी के नेता और कुरुक्षेतर से विपक्षी गडबंधन के उम्मीदवार सुशील गुपता बिना हिच के खेतों में गए और फसल काट कर रखनी शुरू कर दी हर्याना की 10 सीटों पर कॉंग्रेस और आम आदमी प कुरुक्षेतर से लड़ने से इंकार कर दिया और तभी से कॉंग्रेस के पास इस सीट के लिए मजबूत उम्मीदवार नहीं था खबर है कि इसी वज़े से हर्याना में आम आदमी पार्टी के साथ गडबंधन होते ही उसने कुरुक्षेतर सीट उसे दे दी और आम आदमी की तरीके से भिड़ गए कि पूरे इलाके में देश्चत मच गई वहाँ एक लड़का अपनी मोटर साइकल से गुजर रहा था इस वीच सामने से आ रही है गाड़ी से उसकी मोटर साइकल टकरा गई इसी बात पर दोनों पक्ष के लोगों के भी जड़ब हो गई लेकिन उन लोगों को वहाँ से खदेडने के लिए छट से लोग लगातार पत्तर फिंकते रहे वहाँ बच्चे महिलाएं और पुरोष सब उस घर के अंदर गुसने पर आमादा दिखे तभी छट से एक लड़के ने उनके ऊपर इट गिरा दी इसके बाद तो कुछ लोग भागते दिखाए दिये जबकि जड़ब देख रहे दूसरे लोग पत्राव ना करने की अपील करते नजर आए वहाँ हुई इस इंसक जड़ब में कई लोग घायल हो गया बताया कि उन दो गाडियों के बीच हुई टकर की वज़ए से दोनों पक्षों में मार पीट हुई हालनकि पुलिस ने इस मामले में केस दर्च कर लिया इस भी जम्मू कश्मीर में आतंकियों की घुसपैट की खबर मिलते ही सुरक्षा एजनसियां अलर्ट हो गई खबरें की जम्मू कश्मीर में सीमा पार से आतंकियों ने घुसपैट कर चुनाव में खलल डालने का प्लान बनाया है इसे देखते हुए खुफिया एजंसियों ने सुरक्षा बल को अलर्ट कर दिया और इस लिस्ट में भारतिय पहलमान साक्षी मलिक, अक्ट्रस आलिया भट और माइक्रोसोफ्ट के सीओ सत्या नडेला को शामिल किया गया इसके साथ ही रूसी राष्टपती पुटिन के विरोधी रहे अलेक्सी नवालनी की पत्नी यूलिया नवालनिया को भी इस लिस्ट में शामिल किया गया मालदीव में संसदिय चुनाव से पहले वहां के राष्टपती मौम्मद मुईजू मुश्किलों में गिर गया मुहम्मद मुईजू पर लगे कथित ब्रस्टाचार के आरोब की रिपोर्ट लीक होने के बाद विपक्षी नेताओं ने उनके खिलाफ महावयोग चलाने की मांग कर दी 2018 में उन पर पैसों के लेंदेन को लेकर ब्रस्टाचार के आरोब लगे थे इधर उत्तराघंड के उत्तरकाशी में मतदाताओं को जागरूग करने के लिए गड़वाली भाषा में बनाया गया गाना सुर्खियों में आ गया पिछली लोगसवा चुनाव में उत्तरकाशी के 50 से जादा मतदान केंदरों पर 50 पतिछत से भी कम मतदान हुआ था और इसलिए इस बार चुनाव आयोग ने वहां के लोगों को जागरूग करने के लिए कई अभियान चला है और गड़वाली भाशा में बनाया गया ये गाना भी उनी में एक है इस गाने के बोल और संगीत दोनों ही लोगों का ध्यान खीचते हैं और इसलिए ये वाइरल हो गया ये गाना जीडी प्रिसाद ने बनाया जो पेशे से तो वैग्यानिक हैं लेकिन मतताताओं को जागरूग करने के लिए चुनाव आयोग के अभियान का हिस्सा बन गया और गड़वाली भाशा में ये गाना बना डाला उत्तरा खण की सभी पांच लोगसबा सीटों पर पहले चरण में मततान होगा और इससे पहले चुनाव आयोग उत्तरकाशी में इस गाने के ज़रिये लोगों को जागरूग करने में जुड़ गया उत्तरकाशी उत्तरा सीटों पर NCP का कोई जादा असर नहीं है यानि महराश के पूर्वी इससे के तहट आने वाले विधर्ब इलाके में कॉंग्रेस और BJP के बीच चक करें दोनों बाटियों ने पूरी ताकत जोंक दिये क्योंकि विधर्ब में कॉंग्रेस अपना वजूद बचाने में जुटी है जबकि BJP के लिए सभी सीटों पर जीत हासिल करना नक का सवाल बन गया है हलांकि पूरे विधर्ब इलाके में कुल 10 लोग सबा सीटे आती हैं लेकिन पहले चरण में उनमें सिर्फ 5 सीट नातपुर, रामटेक, भंडारा गोंदिया, चंदरपुर और गडचिरोली चिमूर में मतदान होगा इन सभी लोग सबा सीटों की सीमा एक दूसरे से जुड़ी है विधर्ब वो इलाका है जहां हमेशा सूखे की मार पढ़ती है किसानों के आत्मत्या करने की वज़े से भी ये इलाका हमेशा सुर्खियों मेरा इसके लावा विधर्ब के तहट आने वाली गडचिरोली और चंदरपुर लोगसबा सीट नकसलियों का गड़ मानी जाती है इसलिए इन दोनों सीटों पर शान्ती पूर्ण मतदान करना एक बड़ी चुनोती इस बार विधर्ब की इन पांच सीटों पर बीजेपी विकास के नाम पर कॉंग्रेस का सफाय करने का दम भर रही है जबकि कॉंग्रेस किसी तरह खुद को जिन्दा रखने की कोशिश में जुटी है इनमें नागपुर लोगसबा सीट होट सीट है क्योंकि इस सीट से केंदरिय मंतरी नितिन गटकरी बीजेपी से तीसरी बार चुनावी मैदान में जबकि उनके सामने कॉंग्रेस ने विकास ठाकरे को अपना उम्मीदवार बनाया इस भीज महाराश की बारामती सीट पर पवार परिवार के दो सदस्यों की टक करता है हो गई क्योंकि बारामती में सुप्रिया सुले और अजीत पवार की पत्नी सुनेत्रा पवार दोनों ने नामांकन दाखिल कर दिया और ननंत भावी की लडाई ने बारामती को होट सीट बना दिया शरत पवार की बेटी सुप्रिया सुले और अजीत पवार की पत्नी सुनेतरा पवार दोनों ने बारामती में नामांकन दाखिल कर दिया। सुनेत्रा पवार के नामांकन से कुछ दिन पहले अजीत पवार ने बारामती के लोगों को संदेश भेजा था और अपनी पत्नी सुनेत्रा पवार के लिए समर्थन मांगा था उन्होंने इस सीट पर सुप्रिया सुले की जीत का जिक्र किया था और लोगों से अपील की थी क इस बार वो बारामती में पवार परिवार की बहु को जिताएं यानि बारामती में पवार परिवार की बेटी और बहु की लडाई होगी और इसी लिए महराष्ट की इस होट सीट पर नज़र रहेगी इधर एक्ट्रिस शिल्पा शेट्टी के पती राज कुंद्रा की करोडों की संपत्ती एडी ने जब्द कर ली E.D. ने बिटकोईन फॉन्जी गोटाले के आरोप में एक्ट्रिस शिल्पा शेटी के पती राज गुंद्रा की खरीब 98 करोड की संपत्ती जब्त कर ली जब्त की गई संपत्ती में जुहू का एक फ्लाट, पुणे का एक बंगला और राज कुंद्रा के नाम से कई शेयर भी शामिल है इडी ने महराष्ट पुलिस और दिल्ली पुलिस की ओर से दर्च की गई FIR के आधार पर जान शुरू की थी और इसके बाद ये कारवाई की अंत्रिक्ष पर रिसरच करने वाली संस्था इसरो अगले हफते गगन्यान मिशन के तहट एक एहम परीक्षन करेगी इसरो के अध्यक्ष S. सोमनात के मुताबिक 24 अपरेल को अंत्रिक्ष में एक मानव रहित मिशन का परीक्षन किया जाएगा पता गया कि इसके बाद अगले साल इसी तरह के दो और परीक्षन किये जाएगे और सब कुछ ठीक रहा तो अगले साल के अंग तक इनसान को अंत्रिक्ष में भेजा जाएगा उस्ट्रेलिया ने अपनी राष्ट्रियस रक्षा रणनीती जारी करते हुए भारत को रक्षा क्षेत्र में बेहत एहम सयोगी बताया उसने भारत के अलावा जापान के साथ भी सयोग बढ़ाने पर जोड दिया इसके अलावा चीन से तनाव को देखते हुए उस्ट्रेलिया अपना रक्षा बजट बढ़ाने की भी योज़ना बना रहा है इधर लोगसबा चुनाव के पहले चरण में राजिस्थान की जिन 12 सीटों पर मददान होना है वहां मैयदान में उतरे मोधी सरकार के दो मंतریयों की साख़दाव़ पर है राजिस्थान की कुल 25 लोगसबा सीटों पर दो चरणों में मददान होगा दूसरे चरण में राजिस्तान की 13 सीटों पर वोटिंग 26 अप्रेल को होगी लेकिन राजिस्तान में होनेवाले पहले चरण के चुनाम में ही मोदी सरकार में शामिल दो केंदरीय मंतरीया के किसमत का फैसला होगा पीकानेर सीट पर केंद्रिय मंतरी अरजुन राम मेगभाल मैदान में हैं जबकि अलवर लोगसबा सीट पर भुपेंद्रियादव चुनाव लड़ रहे हैं। राजिस्थान में पहले चरण की बारा सीटों में दस पर बीजेपी का मुकाबला कॉंग्रेस से है जबकि दो सीटों पर मुकाबला कॉंग्रेस के सयोगी तलों से इन में नागोर सीट पर हनुमान बेनिवाल की पार्टी आरल पी और सीकर लोगसबा सीट पर CPIM का उम्मीदव पिष्ली बार इन सभी सीटों पर मोदी मैजिक दिखा था और सारी सीटें एंडिये के खाते में गई थी पात साल पहले हुए चुनाव में हनुमान बेनिवाल की पार्टी का गरबंदन बीजेपी के साथ था लेकिन इस बार हनुमान बेनिवाल विपक्षी खेमे में शामि साल पहले थे पहले चरण की कुल 12 में 8 सीटें ऐसी हैं जहां एक ही जाती के उम्मीदवारों के बीच सीधी टक्कर है और इन सीटों पर जिस जाती के उम्मीदवार को बीजेपी ने टिकट दी कॉंग्रेस ने भी उसी जाती के पत्याशी परताओं लगाती है लेकिन राजिस्तान में पहले चरण की वोटिंग में जिस हॉट सीट पर सबकी नजरे हैं वो है चुरू लोग सबा सीट क्योंकि बीजेपी चोड़कर कॉंग्रेस में आये राहुल कस्वा का सीधा मकाबला वहां बीजेपी से ही है अर्याणा की सीमा से लगने वाली ये लोग सबा सीट कॉंग्रेस उम्मीदवार राहुल कस्वा के लिए नाक का सवाल बन गई है तो बीजेपी भी किसी भी कीमत पर ये सीट अपने हाथ से फिसलने नहीं देना चाहती और इसलिए दोनों पार्टियों ने वहां चुनाव प्रचार के दोरान पूरी ताकत जूंक दी थे कॉंग्रेस के उम्मीदवार राहुल कस्वान चुरू से मौजूदा सांसत है 2019 में उन्होंने बीजेपी की टिकट पर चुनाव जीता थे पीसे टिकट कटने के बाद राहुल कस्वान चुरू में जीत को अपनी नाक का सवाल बना लिया जिफकि वहां जीत हासल करना बीजेपी के लिए प्रतिष्टा का सवाल बन गया क्योंकि 25 साल से चुरू लोगसबा सीट बीजेपी का अभेद्य पिला है मतलब वहां बीजेपी उम्मीनदवार को 25 साल से कभी हार का मूँ नहीं देखना पड़ा इस भी यूपी के नोयडा में ड्रग्स बनाने की एक बड़ी फैक्टरी का भंडा फोड़ कर दिया गया दिल्ली के नजदीक उत्तरपुदेश के नोयडा में पुलिस ने एक ड्रग्स फैक्टरी का भंडा फोड़ करने का दावा किया पुलिस ने यहां से करीब 100 करोड रुपए के ड्रग्स के साथ नाइजेरिया के दो नागरिकों को ग्रफतार कर लिया पुलिस के मताबिक यह लोग नोयडा के एक फ्लाट में ड्रग्स बनाते थे दिल्ली शराब घोटाले से जुड़े मनी लॉंडरिंग मामले में एडी ने दस्तावेज की जांच से जुड़ी स्टेटस रिपोर्ट राउज एविन्यों को पूर्ट को सौंप दी इडी की तरफ से पेश वकीलों ने कोर्ट को बताया कि इन दस्तावेजों की जांच में एक महीने का समय और लगेगा चीन में सैंउक्तुराष्ट के प्रतुनिदी सिधार चेटर जी ने शुनि से भी नीचे के तापमान में योग किया खास बात ये कि उन्होंने बीजिंग में शिर्टलेस होकर योग के कई आसन किये जिसका वीडियो सोशल मीडिया पर वाइरल हो गया सिधार चेटर जी को 2020 में चीन में सैंउक्तुराष्ट के प्रतुनिदी के रूप में न्यूक्त किया गया था इधर महिला पहलवानों से चेटर चाड के मामले में 26 अपरेल को फैसला आएगा चेटर चाड कारोपी बीजेपी के सांसद ब्रिजभूशन शरंड सिंग पर है कैसरगन सीट पर पांश में चरण में यानी 20 मई को वोट डाले जाएंगे और उनके लिए नॉमिनेशन के आखरी तारीख 3 मई है ब्रजभूशन शरंड सिंग ने टिकेट से जुड़े सवाल का जवाब भी भगवान पर छोड़ दिया महिला पहलवान से छेड़ चाड के केस में ब्रजभूशन की तरव से एक नई आचिका दी गई और का गया कि शिकायत करने वाली महिला के बयान में विरोध हवास है ये भी बताया गया कि जिस वक्त की शिकायत महिला पहलवान ने की उस वक्त वो देश से बाहर थे अपनी दलील के समर्थन में उन्होंने पासपोर्ट की कॉपी भी कोट को दी रजभूशन शरण सिंग ने मामले की फिर से जांच कराने की मांग की जिसके बाद कोट ने 26 अप्रेल को मामले की अगली तारीक तै कर दी इस बीच DRDO ने क्रूज मिसाइल का सफल परीक्षन कर एक और बड़ी काम्याबी आसिल कर ली सेना के लिए रिसर्च करने वाली संस्ता DRDO ने ओडिशा के चांदिपूर में स्वदेशी तक्नीक से बनी निर्भः क्रूज मिसाइल का सफल परीक्षन किया DRDO के मुताविक ये घातक मिसाइल 300 किलो तक विस्फु तक लेकर वार कर सकती है और इसकी रेंज 1500 किलोमीटर है खास बात ये कि कम उचाई से भी इस मिसाइल से हमला किया जा सकता है चिन्नाई सुपर किंग्स के बलेबाज डेवन कॉनवे चोट की वज़े से IPL से बाहर हो गए इसके बाद चिन्नाई सुपर किंग्स ने इंग्लिंड के तेज गेंबाज रिचर्ड ग्लीसन को उनकी जगा टीम में शामिल कर लिया पंजाब के तरन तारण में पाकिस्तान सीमा के नस्दीक B.S.F. ने एक पाकिस्तानी ड्रोन बरामत करने का दावा किया B.S.F. के तलाशी अभ्यान के दौरान इस ड्रोन को जब्त किया गया B.S.F. के मताबिक ये ड्रोन चीन में बना दो उदर खबरे की पश्चिमेशिया में तनाव के बाद एर रूट में बदलाव की वज़े से हवाई किराया बढ़ सकता है खबरे की आने वाले दिनों में अमेरिका और कैनेडा समेथ यॉरप के देशों में जाने के लिए हवाई किराया महंगा हो सकता है क्योंकि पश्चिमेशिया में जारी तनाव की वज़े से सभी एरलाइन कमपनिया एरान की एर स्पेस से बच रही हैं लेकिन इससे उन्हें लंबा रास्ता थै करना पड़ रहा है खबरे की रूट में बदलाव की वज़े से एर इंडिया, इंडिको और विस्तारा समेथ दूसरी एरलाइन कमपनिया किराया पढ़ाने की तैयारी में रॉटर्स ने दावा किया कि एलेक्ट्रिक कार बनाने वाली दुनिया की सबसे बड़ी कमपनी टेसला के मालिक इलॉन मस्क भारत में 300 करोड डॉलर यानि भारते रुपयों में करीब 25,000 करोड का निवेश कर सकते हैं इलॉन मस्क इसी महीने भारत की आत्रा पराने वाले हैं दावा किया गया कि वो टेसला की फैक्ट्री लगाने के अलावा भारत में दूसरे कारोबार की भी योज़ना बना रहे है सहिंक तुराश्ट ने गाजा और वेस्ट बैंक में सहायता पहुंचाने के लिए 281 करोड डॉलर यानि भारते रुपयों में करीब 24,000 करोड रुपय की मांग की सहिंक तुराश्ट के मुताबिक गाजा के 30 लाग फिलिस्तीनियों के पास खाना और स्वच पानी की कमी है और अगर उन्हें जल्द मदद नहीं पहुचाए गई तो वहां के हालाद बद से बत्तर हो सकते हैं इधर लोगसभा चुनाव के पहले चरण के तहित उत्तराखंड की सभी पांच सीटों पर वोट डाले जाएंगे मतलब पहले ही चरण में उत्तराखंड में लोगसभा के चुनाव निपड जाएंगे लेकिन राज्यक की दो सीटे हरिद्वार और पौड़ी गडवाल सीट पर सबकी नजरे टिकी हैं कर समोसे भी तले इसी वजय से हरिद्वार लोगसभा सीट होट सीट मानी जा रही हरिद्वार की तरह पौड़ी गडवाल सीट पर भी लोगों की निगाः ठीकी है य। कि इस सीट से बीजेपी ने राज्यसभा सांसत अनिल बुलूनी को मैदान में उता रहा है और कांग् अक्टर नवाजुत्दीन सिद्यकी को उत्तरप्रदेश के मुझफर नगर की विशेश पॉक्सो कोट से बड़ी रहत मिल गई। कोट ने चेरचार के मामले में उन्हें क्लीन चिट देने वाली पुलिस की क्लोजर रिपोर्ट को मंजूर कर लिया। अक्टर नवाजुत्दीन सिद्यकी की पत्नी आलिया ने उनके खलाब छेरचार का मामला दर्च कराया था। खबर है कि रूस के एक आदमी ने अपने आठ महीने के बच्चे को खाना खिलाने के बजाए धूद की रौशनी से जिन्दा रखना चाहा जिससे उसके बच्चे की भूख से मौत हो गई। आरोफ है कि वो आदमी अपने बच्चे को उसकी मां का दूद पीने से भी रोकता था ताकि उसके बेटे को सूर्य की रौशनी से दिव्य शक्तियां आहां से लो सके। बाद में वहां की कोट ने उस आरोफी को आठ साल कैद की सजा सुनाई। बारतिये शत्रंच खिलाडी ग्रैंड मास्टर विदिद गुजराती को कैंडिडेट्स टॉर्णमेंट के ग्यारवे राउंड में हार का सामना करना पड़ा। उन्हें रूस के खिलाडी इएन निबुमिशी ने हरा दिया। उदर ब्राजिल के रियोडी जिनेरो में लोन लेने के लिए एक शव को बैंक ले जाने की खबर से संसनी फैल गई। ऐसे में वहां मौझूद बैंक कर्मियों को उस पर शक हुआ लेकिन वो जल्द से जल्द उन कागजों पर साइन करवाना चाहती थी। इसलिए वो उससे ऐसे बात कर रही थी जमानों वो एक जीता जाकता इंसान हो। लेकिन उस महिला की तमाम कोशिश के बावजूद जब बैंक कर्मियों का शक दूर नहीं हुआ तो उन्होंने पुलिस को इसकी जानकारी दी और पुलिस ने वहां पहुँचकर उस महिला को गिरफतार कर दिया। जांच में सामने आया कि उस बुजूर की कई घंटों पहले ही मौत हो चुकी थी। लेकिन परीब तीन लाग का लोन लेने के लिए वो उस शव को वीलचेर पर बैठा कर बैंक टक ले आई। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविन केजरिवाल पर E.D. के अधिकारीयों ने बड़ा आरोप लगाया और दावा किया कि वो जान बूज कर अपने शुगर लेवल बढ़ाने वाला खाना खा रहे हैं। पीडी के अधिकारियों ने दलील दी कि अर्विन केजरिवाल अपनी जमानत की दलीलों को मजबूत करने के लिए ऐसा कर रहा है। घर से आने वाला खाना डॉक्टर के बना ऐसी डायट चार्ट के आधार पर तयार होता है। इस चार्ट के दूसरे कॉलम में तारीख लिखिये और आखरी कॉलम में डिनर में मिलने वाला खाना। चार्ट के मुताबिक उनके डिनर में रोटी कम या जादा हो सकती है, सबजियां बदल सकती हैं लेकिन किसी भी दिन उनके डिनर से स्वीट यानी मिठाई कम नहीं की जाती। यहां तक कि डॉक्टर ने उनके डायट चार्ट में आलू पूरी तक जोड़ी है। जबकि एडी के वकीलों ने कोट में दावा किया कि डियाबिटीज के किसी भी मरीज को इस तरह के खाने और खासतोर पर मिठाई खाने की सलाग कोई डॉक्टर नहीं दे सकता। इसलिए कोट में हुई सुनवाई के बाद अर्विन केजरिवाल की सेहत पर नई बहस शुरू हो कोट में एडी के वकील ने बताया कि तिहार जेल से केजरिवाल के खाने और दवाओं की जानकारी मांगने पर उनके डायेट का पता चला। जबकि केजरिवाल के वकील ने कोट को बताया कि एडी के वकील सिर्फ मीडिया की वज़े से इस तरह के आरोप लगा रहे हैं। य जानकारी तब सामने आई जब अर्विंद केजरिवाल ने विडियो कॉन्फरेंसिंग के जरिये डॉक्टर से मेडिकल कंसल्टेशन की मांग की जानकारी के मताबिक जेल में बंद अर्विंद केजरिवाल का दिन सुबर साड़े चे बजे शुरू होता है और उसी वक्त उन्हें नाश्ता दिया जाता नाश्ते में उन्हें चाय और अंडों के अलावा फल या कुछ और हलका खाना भी दिया जाता लगभग 11 बजे उनके लंच का समय होता है लंच में उन्हें डाल, सब्जी, रोटी, चावल और फल दिये जाते हैं और lesson के मिन्द का मिन्नना प्लय बजे ही इन्हें डिनर दिया जाता है इस जाणकारी के सामने आते यही सियासी बवाल मचने में भी देर नहीं लगी बीजेपी ने आम आदमी पार्टी और अर्विन केजरिवाल पर तीके हमले शुरू कर दिये और पीजेपी सांसद मनोश तिवारी ने तो उन्हें गाजियाबाद की डासना जेल में शिफ्ट करने की सलह दे दी दूसरी तरफ अर्विन केजरिवाल के डायट चार्ट में अंडों का जिक्र देखकर बीजेपी ने नया हमला शुरू कर दिया हाना कि आम आदमी पार्टी ने साजिश का रोप लगाया ये अर्विन केजरिवाल जी की जान लेने की साजिश है डायट पर कोट में हुए विवात के बाद अर्विन केजरिवाल ने याचिका वापस ले ली और नए सिरे से याचिका डालने का एलान किया इस बीच बेंगलूरू में एक महिला ने स्कूटर पर सफर के दौरान अपने बच्चे की जान खत्रे में डाल दी मेंगलूरू में एक बच्चे को स्कूटर के फुटरेस्ट पर खड़ा करके सफर कराने का एक वीडियो वायरल हुआ आरोपै के स्कूटर पर सवार एक महिला उस बच्चे को फुटरेस्ट पर खड़ा करवाकर सफर करा रही थी जबकि एक दूसरा आत्मियों स्कूटर को चला रहा था कैनडा में हुई वहां की सबसे बड़ी सोने की चोरी के मामले में वहां की पुलिस ने पांच आरोपियों को गरफतार करने का दावा किया पुलिस के मताबिक पिशले साल तोरोंटो एरपोर्ट पर 6600 सोने की चड़ों की चोरी हो गई थी इनकी क्रीमत एक करोड़ चालीस लाख डॉलर यानि भारती रुपों में करीब 110 करोड रुपए थी बेंगलूरू एरपोर्ट पर 24 घंटे से जादा समय बिताने का दावा करने वाले यूट्यूबर विकास गौड़ा को गिरफतार कर लिया गया उस पर आरोफ है कि वो साथ अपरेल को 24 घंटे से जादा समय तक एरपोर्ट पड़ रहा और उसने सुरक्षा के अंदेखी करते हुए वीडियो बनाये थे इसके बाद उसने इस वीडियो को यूट्यूब पर अपलोड कर दिया था उदर लोगसबा चुनाव के पहले चरण में मद्यप्रदेश में कॉंग्रेस के गढ़ चिंदवाडा समेथ 6 लोगसबा सीटों पर भी वोटिंग होगी चिंदवाडा कॉंग्रेस की वो सीट है जहां बीजेपी को कभी कामयाबी नहीं मिली इस सीट से कॉंग्रेस के सबसे भरोसे मन नेताओं में एक कमलनाथ के बेटे नकुलनाथ चुनावी मैदान में है और इसलिए ये होट सीट मानी जा रही है क्योंकि पिछले 44 साल से चिंदवाडा सीट पर कॉंग्रेस ने कभी हार कामों नहीं देखा इस बार भी इस सीट पर नकुलनाथ कॉंग्रेस के उम्मीदवार हैं और उन्हें चुनाथी देने के लिए बीजेपी ने उनके सामने विवेक बंटी साहू को मैदान में उता रहा है चिंदवाडा समेथ पहले चरण के तहट आने वाली सभी छे सीटें राज्य के पूर्वी हिस्से में मौझूद हैं सिर्फ चिंदवाडा पर कॉंग्रेस का कभजा है जबकि बाकी की सभी सीटों पर बीजेपी का परचम लेरा रहा है इस बीश लोगसबाड चुनाव के पहले चरण में दक्षण भारत के सबसे बड़े राज्य तमिलनाड की सभी 49 सीटों पर चुनाव होगा चुनाव आयोग ने तमिलनाड में एक ही चरण में मतदान कराने का फैसला किया था 400 लोगसबाड सीट जीतने का लक्ष लेकर मैदान में उत्री बीजेपी की कोशिश तमिलनाड में बड़ी काम्याबी आसल करने की है लेकिन वहाँ उसकी रहा इतनी आसान नहीं होने वाली क्योंकि वहाँ इस बार के लोगसबाड चुनाब में तीन गडबन्धन मैदान में बीजेपी ने इस मुद्दे को तमिलनाड में भुनाने की कोशिश की। प्रधान मंतरी के साथ तमिलनाड में बीजेपी के अध्यक्ष अन्ना मलाई ने अपनी हर रैली और जन सभा में इसे जोर शोर से उठाया। अन्ना मलाई तमिलनाडू की सबसे चचे सी कोयमबतूर से मैदान में हैं। और अन्ना मलाई के चुनावी मैदान में उतरने से कोयमबतूर सीट तमिलनाड की सबसे होट सीट बन गए। लोगसभा चुनाव में बीजेपी यहां नंबर दो की पार्टी है। क्योंकि पिछले दो लोग सबाद चुनाव में कोईमबतूर सीट पर बीजेपी ने उम्मीद से बढ़कर प्रदेशन किया थे बीजेपी के उम्मीदवार यहां दोनों बार दूसरे नंबर पर थे और बीजेपी को इस बार उम्मीद है कि अन्नमलाई इस बार कोईमबतूर में बड़ी जीत दच कर लेंगे इधर मद्धिप्रदेश के मुरेना में तीन बदमाशों ने सरयाम फाइरिंग कर ऐसी दहशत मचाए कि कि वहां खड़े लोगों की सांसे अटक नहीं क्योंकि एक मोटर साइकल पर सवार होकर वो बदमाश एक दुकान के बाहर पहुँचे और गोलियों की बॉचार कर दिए और बेखौफ होकर तीनों बदमाश एक एक कर उस दुकान की तरफ गोलियां दाखते दिखाई दिये उनमें एक बदमाश उस मोटर साइकल पर सवार नजर आया और उसके दो साथी सड़क किनारे खड़े होकर फाइरिंग करते नजर आये इस बीच वो लोग कुछ देर रुके और फिर फाइरिंग शुरू कर दी वारदात वाली जगह पर कुछ लोग एक गाड़ी में सवार दिखे लेकिन लगातार हो रही गोली बारी के वज़े से वो गाड़ी वहीं खड़ी रही जिफकी वहां से कुछ दूरी पर बड़ी संख्या में दूसरे लोग मौजूद दिखाई दिये लेकिन उनमें कोई भी उन बदमाशों को रोकने की हिम्मत नहीं जुटा पाया और काफी देर तक गोलियां बरसाने के बाद उस बदमाश का एक साथी मोटरसाइकल पर सवार हो गया लेकिन उसका दूसरा साथी भागने के दौरान फिर फाइरिंग करता दिखे आरोब लगा कि पैसों के लेंदेन पर उन्होंने किराने की उस दुकान पर गोलियां चलाई बता गया कि उस वक्त दुकान का मालिक भी दुकान में मौजूद था हलाकि इस वारदात के बाद पुलिस ने केस दर्च कर लिया इस बीच भारत को सुरक्षा परिशत का स्थाई सदस्तिता को लेकर इलॉन मस्क के बयान पर अमेरिका की प्रतिक्रिया सामनी आई वहां के विदेश वंत्राले ने साफ कर दिया कि अमेरिका सुरक्षा परिशद समेट सेयुक्तराष्ट के दूसरे संस्थानों में सुधार का समर्थन करता है यही नहीं अमेरिका ने इन संस्थानों में बदलाव की वकालत भी की इससे पहले एलॉन मस्क ने सुरक्षा परिशद में भारत को स्थाई सदस्ता न देने को बेतुका पताया था दिकज आईटी कंपनी इंफिसिस के कर्मचारियों की संख्या पिछले 23 साल में पहली बार घट गए कंपनी के मताबिक पिछले वित्तवर्ष के मुकाबले 2023-24 में इंफिसिस के करीब 26,000 करमचारियों की नौकरी चली गए भारतिय शेयर बाजार लगातार चौते दिन लाल निशान पर बंद हुआ इस दोरान जबसे ज़्यादा गिरावट फार्मा, एफिम सीजी, ओइल और गैस, आटो और एनरजी सेक्टर के शेरों में रही बैंकिंग शेरों पर भी भारी तबाव रहा जिससे बॉम्बे सॉक एक्षेंज का सेंसेक्स 454 अंक गिरकर 22,488 पर बंद हुआ तो निफ्टी 152 अंकों की गिरावट के साथ 21,995 की स्थर पर आ गया पहले चरण के मतदान से पहले बिहार की होट सीट जमुई में तेजस्वी की सबा के दोरान चिराग पासवान के परिवार को गालियां देने का एक वीडियो वारल हो गया और इस वीडियो पर बवाल मच गया वीडियो दो दिन पहले का बताया गया इसे एंडिये के साथ मिलकर चुनाव लड़ रहे इंदुस्तानी हवाम मोर्चा के अध्यक जितनरा माजी ने भी शेयर किया और इसमें तेजस्वी के मंच के सामने से एक आदमी चिराख पासवान और उनके परिवार को गालियां देता सुनाई दिया इस पूरे वीडियो में गालियां देने वाले इंसान का चेहरा नजर नहीं आया और शोर गूल के बीच केवल उसकी आवाज और गालियां सुनाई दिया इस पूरे वीडियो में तेजस्वी के आवाज कहीं सुनाई नहीं दिया सुनाई दिया तो केवल शोर और इस दोरान चिराख पासवान के लिए बोले जा रहे अब शब्द वीडियो में तेजस्वी आदव माइक से बोलते दिखाई दिये और उनके ठीक बगल में जमुई से आरजेडी की प्रत्याशी अर्चना रविदास खड़ी दिखाई दिये और उनके ठीक सामने से किसी आदमी ने चिराख पासवान और उनके परिवार को उल्टा सीधा बोला बताय गया कि वीडियो दो दिन पहले जमुई में हुई तेजस्वी की सभाका है ये वीडियो पहले चरण के मतदान से ठीक पहले वारल हुआ और वीडियो वाइरल होने के बाद सियासी बबाद चिड़ गया, चिराग पासवान तो भढ़क गया, उन्होंने सीधा तेजस्वी आदफ से सवाल पूछा, उन्होंने दो टुक बोल दिया कि अगर इस तरह की घटना उनके सामने हुई होती तो वो मूँ तोड जवाब देत और उसी वक्त उस आदमी को सबक सिखाते, ये बोलते हुए चिराग घुस्स में दिखे, तेजस्वी की सभा में गालियों वाले वीडियो के बारे में सवाल पूछे जाने पर चिराग खुद को रोक नहीं पाए, और तेजस्वी आदफ पर भढ़क गया, और कोई उनके प पहन की तरह इज़त करते हैं। पहले चरण के चुनाव से पहले वाइरल हुए इस वीडियो ने बिहार का सियासी पारा चड़ा दिया, त्यूकि ये वीडियो जमुई का है और जमुई में पहले चरण में मतदान होगा। ये सीट, होट सीट इसलिए बन गई क्योंकि जमुई में इस बार दो बार के सांसद रहे चिराग पासवान के जीजा अरुन भारती चुनाव लड़ रहे हैं। वो चिराग पासवान की सगी बहन निशा भारती के पती हैं। निशा भारती के अलावा चिराग पासवान की दो सौतेली बहने भी हैं। क्योंकि रामविलास पासवान ने दो शादियां की थी। उनकी पहली पत्नी का नाम राजकुमारी देवी था और दूसरी पत्नी का नाम है रीना पासवान। चिराग पासवान और निशा भारती रीना पासवान और रामविलास पासवान के बच्चे हैं। और राजकुमारी देवी और रामिलास पासवान की दो बेटियां हैं आशा और उशा और कहते हैं कि दोनों सो तेली बहनों से चिराग पासवान के रिष्टे अच्छे नहीं हैं और उन्होंने उनसे दूरी बनाये रखी लेकिन अपनी सगी बहन निशा भारती के पती अरुण भारती को चिराग ने वो सीट दे दी जिस सीट पर वो 2014 और 2019 में चुनाव लड़े थे लेकिन इस बार चिराग पासवान बिहार के हाजीपुर से चुनाव लड़ेंगे और इसके लिए चिराग पासवान ने अपने चाचा पचुपति पारस तक से लड़ाई कर ली थी और जीत उनकी हुई थी इसके बाद चिराग ने ऐलान किया था कि जमुई में उनके जीजा यानी अरुन भारती चुनाव लड़ेंगे और उन्होंने अरुन भारती के लिए वहाँ धुआ धार चुनाव प्रचार भी किया और इसलिए वो यहां बाहरी प्रत्याशी वाली सियासत भी कर रही है और इस सीट पर पहली बार आरजेडी को जीत दिलाने की कोशिश कर रही है क्योंकि 2009 से अस्तित्व में आई जमुई सीट पर लगातार NDA का कबजा रहा लेकिन इस बार इस होट सीट पर नजर है क्योंकि चिराग चुनाव नहीं लड़ रहे है और उन्होंने अपने जीजा को मैदान में उता रहा है और आरजेडी प्रत्याशी उन्हें बाहरी बता रही है और बीजेपी दक्षण बिहार की इन चारों सीटों पर 2024 में भी खब्जा बनाये रखना चाहती है क्योंकि इन चार सीटों में दो पर यानि गया और जमुई में बीजेपी की सहयोगी पार्टियां चुनाव लड़ रही है गया में हेम के जीतनराम माजी मैदान में हैं और जमुई में रामिलास पासवान के दामाद और चिराक पासवान के जीजा अरुण भारती इसलिए प्रधान मंत्री ने इन सीटों पर रैलियां की और बिहार में NDA का पलड़ा महागटबंधन पर भारी करने की कोशिश की थी योगि आरजेडी की ओर से तेजस्वी ने भी गया और जमुई में धुआधार रैलियां की थी और उनकी कोशिश थी कि बिहार की इन चारों सीटों पर NDA को कड़ी टकर दी जाए जमुई में तो उन्होंने दो दिन पहले तक रैलिय की थी उदर बीजेपी ने सोशल मीडिया पर कई वीडियो पोस्ट कर पश्चमंगाल में राम नौमी के जलूस पर हमला होने का दावा किया बीजेपी ने इस हमले के लिए पश्चमंगाल की मुख्यमंतरी ममता बेनर्जी को जिम्मेदार ठहराते हुए उन पर लोगों को उकसाने का आरोप लगाया क्योंकि बीजेपी ने जो वीडियो पोस्ट किये उनमें कुछ लोग घरों की छटों से पत्थर और बंबर साते नजर आये लगातार हो रही बंबारी की वज़े से वहां भगदड मच गए पूरा इलाका धमाकों की आवाज से गुझ उठा बीजेपी ने ये वीडियो पोस्ट कर आरोप लगाया कि एक रोज पहले मुर्शिदाबाद और मेदनिपूर में निकाले गए राम नौमी के जलूस के दौरान पत्थर बाजी की गई इसके साथ ही बीजेपी ने आरोप लगाया कि पश्च मंगाल की मुक्यमंतरी ममता बेनर्ट जी नहीं इसके लिए लोगों को उकसाया आलकि टीमसी ने बीजेपी को जवाब देने में देर नहीं लगाई एक रोज पहले राम नौमी के मौके पर पश्च मंगाल के कई हिस्सों में शोभा यात्रा निकाली गई बीजेपी ने आरोप लगाया कि इसी दौरान कई जगों पर शोभा यात्रा पर हमले किये गए और बीजेपी के मुताबिक मुर्शिदाबाद में भी पत्थर बाजी की घटना हुई जिसमें कई लोगों के घायल होने का दावात किया गया इस दौरान भीड में मौझूद एक आदमी तो उनसे भीड़ने तक को तयार हो गया इसके बाद वो किसी तरह अस्पताल के अंदर गए और घायलों से उनका हाल जाना अधीरंजन चौदरी बहरामपूर से मौझूदा सांसद हैं और बहरामपूर लोकसवा सीट मौशितबाद जिले में ही आती है कॉंग्रेस ने इस बार भी अधीरंजन चौदरी को ही बहरामपूर से टिकेट दी है जारकन के लोडगा में राम नामी की शोभा यात्रा के दौरान बेकाबू हुई एक गाड़ी ने दो लोगों की जान ले लिये और 24 से जादा लोग बुरी तरह घायलो गए वहां राम नामी के मौके पर शोभा यात्रा निकाली गई और धोल निगाड़े के साथ राम भक्त राम नाम की धुन पर जूम रहे थे लेकिन तभी दर्दनाक हाद्सा हो गया क्योंकि उस गाड़ी ने शोभा यात्रा में शामिल हुए लोगों को एक जटके में रौन दिया वहां वो गाड़ी सड़क पर चलती भीड को बिल्कुल कुछलती हुई दिखाई दिये ये इतनी जल्दी हुआ कि लोगों को उस गाड़ी से दूर भागने का मौका ही नहीं मिल पाया वीडियो में कुछ देर पहले तक सब सामान्य नजर आया राम नामी के मौके पर शोभा यात्रा में शामिल हुए लोग जूमते काते दिखाई दिये कुछ लोग ढोल बजाते भी दिखे राम नाम की भक्ती में डूबे लोग हाथों में भगवा जंडे लेकर सड़क पर आगे बढ़ते दिखाई दिखाई दिये तभी अचानक सफेद रंकी वो गाड़ी दोड़ती हुई वहाँ आई और एक साथ कई लोगों के ऊपर चड़ती हुई आगे बढ़ गए इसके बाद तो चीख पुकार मजगे राम नामी का उतसब एकदम मातब में बदल गया जब तक ड्राइवर ने उस गाड़ी को रोका तब तक वो कई मीटर तक आगे बढ़ चुकी थी और शोभा यात्रा में शामिल कई लोग इसकी चपेट में आ गया आनन फानन में उन लोगों को अस्पताल ले जाया गया लेकिन अस्पताल ले जाने के दोरान उन में दो लोगों की जान चली गए जबकि 24 से ज़्यादा लोगों की हालत गंभीर बताए गए क्योंकि शोभा यात्रा के बीच घुसी वो गाड़ी कहर बनका तूट पड़ी जो हादसे से कुछ देर पहले तक महां लोगों के ठीक पीछे चल रही थी उस गाड़ी को शोभा यात्रा में इस्तमाल करने के लिए बुलाया गया उसमें साउंड सिस्टम और भगवा जंडे लगाए गए लेकिन वो गाड़ी शोभा यात्रा के लिए काल साबित हो गए लोहर दगा जिले में हुए भीशन हादसे के बाद आरोपी ड्राइवर को ग्रफतार करिया गया वहां राम नौमी के अगले दिन इलाके में सननाटा पसरा नजर आया लोगों ने बाजार बंद करवा दिये और हादसे के खिलाब अपना घुसा जाहिर किया इस वीच जारकन के मंतरी डॉक्टर रामेश्वर उनाओ अस्पताल पहुँचे और घायलों से मुलाकात की इस दोनान लोहर दगा से बीजे पी के प्रिक्तियाशी समीर उनाओ भी वहां मौझूद रहे उन्होंने राज्य सरकार से मृतक के परिवार वालों को 20 लाग रुपए की साहेता देने की मांग की इसके साथ ही गायलों को भी 10 लाग रुपए की आर्थिक मदद देने की अपील की गई उदर पश्चे मंगाल के राजजपाल के खलाव ममता बेनर्जी की पार्टी टीमसी चुनाव आयोग पहुंच गई टीमसी ने पश्चे मंगाल के राजपाल सीवी आनन बोस के खलाव चुनाव आयोग में शिकायत दर्च करवाई ममतब एनरजी की पार्टी ने राजजपाल पर लोगसभा चुनाव में हस्तक्षेप करने का आरोप लगाया बिहार में RJD के पूर्व सांसद बुलो मंडल जे डियू में शामिल हो गए भागलपूर से सांसद रह चुके बुलो मंडल इसी सीट से फिर चुनाव लड़ना चाते थे लेकिन महागटबंधन की सीट शेरिंग में भागलपूर सीट कॉंग्रेस को मिलने के बाद वो पार्टी से नाराज चल रहे थे अम आदमी पार्टी ने मेयर पद के लिए महेश कीची और टिपटी मेयर पद के लिए रविंदर भारदवाज को उम्मीद वार बनाया है इधर पहले चरण के चुनाव में उत्तपडेश में BJP और अरल्डी गटबंधन का इंटिहान होगा है पहले चरण में 8 सीटों पर मतदान होगा और 2019 में इन में 5 BJP हार गई थी BJP और RLD पिछले चुनाम में अलग-अलग लड़ी थी RLD समाजबादी पार्टी और BSP के साथ थी लेकिन इस बार BJP और RLD का गटबंधन हुआ और इसलिए का जा रहा है कि पहले चरण के चुनाम में उत्तो प्रदेश में BJP और RLD गटबंधन की परीक्षा होगी क्योंकि इस गटबंधन की वज़े से पश्चिमी UP में सियासी समीकरण बदल गए और कहा गया कि BJP का प्रदर्शन पिछली बार से बहतर हो सकता है क्योंकि जैन चौधरी के BJP के साथ आने की वज़े से जाड समुदाय के मतदाता BJP के साथ आ सकते हैं और पश्चिमी UP की इन 5 सीटों पर BJP को फाइदा हो सकता है जिन पर BJP पिछली बार हार गई थी क्योंकि पहले चरण में पश्चिमी UP की 8 सीटों पर वोट डाले जाएंगे और इन 8 सीटों में 5 पर पिछली बार BJP हार गई थी लेकिन इस बार सियासी समीकरण बदल गए है क्योंकि जो जयन चौधरी 2019 में मायवती और अखिलेश के साथ थे वो जयन चौधरी इस बार BJP के साथ है यही नहीं BSP और SP भी अलग-अलग लड़ रहे हैं इसी वज़े से पश्चिमी UP में BJP बड़े उलट फेर की उम्मीद कर रही है क्योंकि पश्चिमी UP में इस बार सियासी समीकरण बदल गए है पहले चरण में UP की होट सीट बन चुकी नगीना में भी मतदान होगा UP की नगीना सीट इसलिए होट सीट कही जा रही है क्योंकि इस सीट पर आजाद समाज पार्टी कांशी राम के चंदरशेखर आजाद ने BSP और समाजवादी पार्टी को सीधी चुनोती दी और युपी के नगीना में चुनावी लड़ाई का सारा सियासी समीकरण ही पलटने की कोशिश की क्योंकि इस सीट पर BSP का दबदबा माना जाता है मायावती के भतीजे आकाश आनन तो यहीं से प्रचार अभियान में कुदे लेकिन चंदरशेखर आजाद ने दावा किया कि वहां BSP ने जान बूज कर कमजोर उम्मीदवार मैदान में उता रहा क्योंकि इस से उनका फायदा हो सकता है चंदरशेखर आजाद नगीना में धुआधार प्रचार कर रहा है आजाद समाज पार्टी कांशी राम के चंदरशेखर आजाद नगीना से लड़ने के लिए समाजवादी पार्टी के खिलाफ हो गए थे बड़ी बात ये कि वो बीएसपी का विकल्प बनने की भी कोशिश में है यानि नगीना में दो नहीं चार फ्रत्याशों के बीच कड़ी टक्कर हो सकती है क्योंकि बीजेपी के ओम कुमार, एसपी के मनोज कुमार और बीएसपी के सुरेंदर पाल के अलावा चंदर शेकर आजाद ने भी नगीना में खुब पसीना बहाया और नगीना की लडाई में ट्विस्ट ला दिया इसके लावा पश्चिमी यूपी की मुरादाबाद सीट पर भी नजर है पहले चरण में यहां भी मतदान होगा क्योंकि इस बार के चुनाम में महां समाजवादी पाटी ने जिस तरह से टिकेट का बटवारा किया उसकी खूग चर्चा हुई और यूपी की मुरादाबाद सीट होट सीट बन गए क्योंकि समाजवादी पार्टी ने मुरादाबाद में पहले स्टी हसन को उम्मीदवार मनाया था लेकिन नामांकन से पहले खबर आई थी कि समाजवादी पार्टी ने मुरादाबाद सीट से अपना उम्मीदवार बदल दिया और रुची वीरा को टिकेट दे दी यानि मुरादाबाद में समाजवादी पार्टी की उम्मीदवार के लिए उसी के समर्थकों ने मुसीबत खड़ी कर दी और माना जा रहा है कि मुरादाबाद में बीजेपी के सर्वेज सिंग को इसका फायदा हो सकता और उत्तरप्रदेश के ओड़ सीट रामपूर भी समाजवादी पार्टी की अंदरूनी कले की वज़े से ही चर्चा में रही खबर आई कि जेल में बंद आजम खान चाते थे कि रामपूर से अखिलेश यादव चुनाव लड़ें लेकिन अखिलेश यादव ने इंकार कर दिया था और रामपूर से इमाम मौलाना मोहिबुला नदवी को प्रत्याशी बना दिया था इस वज़े से नाराज आजम खान के समर्थकों ने चुनाव का बहिशकार करने का अलान कर दिया था रामपूर में समाजवादी पार्टी की खींस्तान का आलम ये हो गया कि अखिलेश यादव वहां चुनाव प्रचार तक नहीं करने गए जोकि बीजेपी ने रामपूर से अपने प्रत्याशी घंशाम सिंग लोधी के लिए चुनाव प्रचार करने के लिए अपड़ना यादव को भेजा यानि मुलायम सिंग यादव की बहु ने बीजेपी के लिए वहां चुनाव प्रचार किया लेकिन मुलायम सिंग यादव के बेटे प्रचार में गए ही ने और समाजवादी पार्टी की इसी खींस्तान की वज़े से यूपी की रामपूर भी हॉट सीट बन गए उतर पहले चरण के चुनाव में यूपी के हॉट सीट पीली भीत में भी वोट डाले जाएंगे पीली भीत सीट से वरुन गांधी 2019 में चुनाव जीते थे लेकिन 2024 के चुनाव में बीजे पी जो ने टिकेट ही नहीं दी और ये सीट यूपी के हॉट सीट बन गए क्योंकि इस बार BJP की टिकेट पर वरुन गांधी पीली बीट से चुनाव नहीं लड़ रहे हैं BJP ने जब तक ये ऐलान नहीं किया था तब तक कई अटकलें लगी थी का जा रहा था कि वरुन गांधी को सुल्तानपूर से और मेनका गांधी को पीली भीट से टिकेट मिल सकती है लेकिन जब ऐलान हुआ तो पता चला कि मेनका गांधी को तो सुल्तानपूर से टिकेट मिल गई लेकिन वरुन गांधी को तो टिकेट ही नहीं मिली क्योंकि पीली भीत से बीजेपी ने जितिन प्रिसाद को टिकेट दे थी प्रधान मंतरी ने पीली भीत में जितिन प्रिसाद के समर्थन में वहां प्रचार भी किया था और उस सभा में वरुन गांधी नहीं आये थी यानि पीली भीत में इस बार ना मिनका गांधी है ना वरुन गांधी पार्टी ने जितिन प्रियंका गांधी ने वहाँ चुडा प्रचार किया था और इसलिए सहारनपुर सीट यूपी की होट सीट बन गई क्योंकि जिस इमरान मसूद ने 2014 से लेका 2022 तक सहारनपुर में एक भी चुनाव नहीं जीता कॉंग्रेस ने वहाँ उन्हें अपना उम्मीदवार बनाया और प्रचार के आखरी दिन खुद प्रियंका गांधी ने उ सीट के नतीजों पर नजर रहेगी इदर दिलिी शराब गोटाला मामले में मनीश सूदिया को फिर कोड सराहत नहीं मिली दिल्ली शराब गोटाले से जुड़े मनी लॉंडरिंग मामले में दिल्ली के पूर्व उपुमुख्यमंत्री मनीश्ट सूधिया की नियाईक हिरासत 26 अपरेल तक बढ़ा दी गए दिल्ली की राउजिवन्य कोट इस मामले में 26 अपरेल को सुनवाई करें इस दोरान चुनाव आयोग ने EVM को पूरी तरह सुरक्षित बताया तो बाद में कोट ने भी इस पर टिपनी की कि हर चीज़ पर अविश्वास नहीं जिता जा सकता गुजिरात के वडोदरा में भीशन गर्मी से बचाने के लिए ट्राफिक पुलिस ने अपने कर्मियों को एसी वाले हलमेट दिये इस हलमेट को पहनने के बाद सिर के चारों और ठंडी हवा का जोंका मिलता है इसकी वज़े से लोगों की सिर में गर्मी नहीं लगती उतर हिमाचर पुदेश की मंडी लोगसवा सीट से कॉनगरेस के उमीदवार विक्रमदिति सिख ने वहां से बीजेपी प्त्याशी कंगना रणौथ को बरसाती मेंधग बता दिया कंगना रनौत की एंट्री और विक्रमदत्य सिंग से उनकी टककर की वज़े से मंडी लोकसवा सीट और सीट बन गई और इसी सीट फर पिछले कुछ दिनों से जबानी जंग भी जा री है कंगना के पप्पू और बाप दादा वाले बयान के बाद अब विक्रमदित्य सिंग का एक बयान भी चर्चा में है। कॉंग्रेस के उम्मीदबार विक्रमदित्य सिंग ने कंगना को बरसाती मेंधक बता दिया। अलंकि विक्रमदित सिंग के सामने ताल ठोग रही कंगना रनौत भी अपने अलग अंदाज से उन्हें पछाडने में जुटी हैं कंगना रनौत ने अपने प्रचार के दोरान विक्रमदित सिंग के राज परिवार से होने पर भी तंस किया था मंडी हिमाचल प्रदेश की चार लोगसवा सीटों में एक है जहां आखरी चरण में मत्तदान होगा इस भी 36 गड़ के कांकेर में सुरक्षा बल के अधिकारियों ने दावा किया कि नकसली कमांडर शंकर राव की अगवाई में नकसलीयों का एक दल लोगसवा चुनाव में गड़बडी फैलाने के लिए अबू जुमाड के जंगल में जमा हुए क्योंकि सुरक्षा बल के अधिकारियों को ये खबर मिली थी कि कांकेर में चुनाव रोकने के लिए नकसली पोलिंग पार्टी पर हमला करने वाले हैं इस operation की अगवाई कर रहे सुरक्षाबल के अधिकारी लक्षमन केवट के मुताबिक इसकी सूचना मिलने के बाद नकसलियों के खिलाफ operation चुरू कर दिया गया था इनकाउंटर स्पेशलिस के नाम से मशूर लक्षमन केवट ने जानकारी दी कि 15 अपरेल को उन्हें नकसलियों के इस खतरनाक प्लान का पता चला था इसके बाद 16 अपरेल को करीब 400 जवान नकसलियों को घेर ने उनके गढ़ में घुज गए लेकिन नकसलियों को उनके आने की सूचना पहले ही मिल गई थी इसलिए नकसलियों ने जंगल में बम लगा दिये थे नजदीक पहुंचते ही उन्होंने फाइरिंग शुरू कर दी थे जंगल में करीब 50 नकसलियों का जमावडा था और वो लगातार फाइरिंग कर रहे थे इसी वज़े से सुरक्षा बल के जवानों ने भी उन पर गोलियां चलानी शुरू की जिसमें 25 लाग के इनामी नकसली कमांडर शंकर राओ समेथ 29 नकसली धेर हो गए थे और 36 गड़ के कांकेर में नकसलीयों के खिलाब सुरक्षा बल के ऑपरेशन पर कांगरेस नेता सुप्रिया श्रिनेत ने विवादास पत बयान दे दिया उनके बयान पर बीजेपी भड़क गई और उसने उन पर जमानों के अपमान कारोप लगा दिया लोगसबा चुनाब के ठीक तीन दिन पहले यानी 16 अपरेल को सुरक्षा बल ने अबूज मार के जंगल में 17-29 नकसलीयों को मार गिराया था लेकिन नकसलीयों के खिलाब सुरक्षा बल के इस ऑपरेशन पर सियासी घमासान मच गया क्योंकि कॉंग्रेस की नेता सुप्रिया श्रिनेत ने इस ऑपरेशन की जांच की मांग करते हुए मारे गए नकसलीयों पर विवादास पत बयान दे दिया उनके इस बयान के सामने आने के बाद बीजेपी उन पर भड़क दे बीजेपी ने कॉंग्रेस पर सेना और सुरक्षा बलके जवानों के अपमान कारोप मर दिया नकसली में आपको शहीद नजर आता है और जो सेना के हमारे शूरवीर है उनमें सडक का गुंड़ा याद आता है बीजेपी ने इस मुद्धे पर कॉंग्रेस को इसलिए भी घेरा क्योंकि मई 2013 में 36 गड़ में ही नकसली हमले में कॉंग्रेस के बड़े नेता नंद कुमार पटेल और पूर्व केंदुरिय मंतरी विद्या चरण शुक्ल समेथ 30 से जादा लोग मारे गए थे इदर यूपी की अमेठी लोगसवा सीट पर उस वक्त एक बड़ा ड्रामा हुआ जब कॉंग्रेस के नेता विकास अग्रहरी के बीजेपी में शामिल होने की खबर आई विकास अगरहरी यूपी कॉंग्रेस के संयोजक है और अमेठी में कॉंग्रेस के सीनियर नेताओं में है लेकिन थोड़ी ही देर बाद विकास अगरहरी मीडिया के सामने आये और बीजेपी में शामिल होने की खबरों को आधार हीन बता दिया और यहां तक की भगवा रंग का अंगवस्तर पैनाये जाने वाले वीडियो पर भी सवाल उठाए इससे कुछ देर पहले विकास अगरहरी का अमेठी की सांसर स्मृति इरानी के साथ एक वीडियो भी सामने आया था वीडियो में विकास अग्रहरी के दाई और स्मिती इरानी खड़ी दिखी थी जब कि एक विक्ती विकास को भगवा अंगवस्त पहनाता दिखा दावा किया गया कि विकास अग्रहरी ने कॉंग्रेस छोड़कर बीजेपी जॉइन कर लिए सोशल मीडिया से लेकर टीवी चैनलों और वेबसाइटों तक पर कॉंग्रेस को अमेठी में बड़ा जटका लगने की बात की जाने लिगी लेकिन विकास अग्रहरी ने दावा कर दिया कि वो तो केवल इलाके की समस्याओं पर बात करने के लिए सांसत से मिलने गये थे शिष्टाचार के नाते उनका स्वागत करते हुए अंगवस्तर पहनाया गया था लेकिन उस वीडियो के जरीए लोगों को ब्रहमित किया गया विकास अग्रहरी के मताबिक वो कॉंग्रेस के समर्पित कारे करता है और पार्टी छोड़ने के बारे में सोच भी नहीं सकते इस भी जुत्तर प्रदेश के हापुड में खराब चटनी की वज़े से ऐसी मार्पीट हुई कि इसका वीडियो देखने वाले लोगों ने भी अपने सिर पकड़ लिया महां एक रेस्टरांट में दो लोग दोसा खाने पहुंचे थे लेकिन बताया गया कि दोसे के साथ जो चटनी परोसी गई वो खराब थी इसलिए चटनी का सुआज चकते ही वो दोनों लोग भढ़क गए और इसके बाद तो मानो जंग छिड़ गए महां एक आदमी टेबल स्टैन उठाकर फिंकता नज़र आया फिर वो वहां पड़ी कुरसी भी उठाता दिखाई दिया कुछ देर में तो उसने बांस की कुरसी उठाकर उस रेस्टरांट के करमचारी के उपर फिंक दिया महां वो करमचारी उनका मुकाबला करते हुए लाल टी-शट पहने एक लड़के से भिढ़ गया लेकिन लाल टी-शट वाले लड़के ने भी टेबल स्टैन उठाकर जोर से हमला कर दिया इसके बाद तो उस रेस्टरांट का एक दूसरा करमचारी वहां रखा एक गमला उस लड़के के उपर फिंकता दिखा मतलब जिसके हाथ जो सामान आया वो उससे हमला करता रहा उस रेस्टरांट में खाना खाने पहुंचे वो दोनों लोग और वहां के करमचारी जम कर गाली गलोज करते सुनाई दिये उस रेस्टरांट के बाहर काफी देर मारपीट चलती रही और बड़ी संख्या में मौजूद लोग ये जड़ब देखते नजर आये मारपीट के दौरान वहां सारा सामान बिखर गया सजावट के लिए लगाय गए गुबारे भी इधर उदर बिखर गया बताय गया कि उस रेस्टरांट में उन दोनों लोगों को दोसे के साथ खराब चटनी परोसी गई थी इसी वज़े से वो लोग आग बबूला हो गए और जम कर मारपीट की उदर दुबई में भारी बारिश के बाद फसे भारतिये यात्रियों को वहां से निकालने की कोशिशन तेज कर दी गई पशिमेशया के देश UAE के दुबई शेहर में हुई भीशन बारिश के बाद वहां फसे भारतिये यात्रियों को लेकर दुबई में मौझूद भारतिये दूतावास का बयान सामने आया भारतिये दूतवास के मुताबिक फसे हुए उन यात्रियों को निकालने की कोशिश की जा रही है इसके साथ सभी यात्रियों तक हर संभब मदद भी पहुचाए जा रही है केंदरी ग्रेह मंत्री अमिट शा ने गुजरात के गांधी नगर में रोड शो किया इस दोरान न्यूज 18 से बात करते हुए उन्होंने एक बार फिर एंडिये को 400 सीटे मिलने का दावाद दोर आया ओप्रकाश चोटाला की पार्टी आएनलडी यानि इंडियन नैशनल लोगदल ने अभे चोटाला को हर्याना की कुरुक्षेत्र लोगसबा सीट से अपना उम्मीदवार बना दिया हर्याना के लिए पहली लिस्ट जारी करते हुए पार्टी ने तीन सीटों पर उम्मीदवारों के नाम का एलान किया कुरुक्षेत्र के अलावा हिसार से सुनैना चोटाला को तो अंबाला सीट से गुरप्रीत सिंग को टिकेट दी गई इधर चंडीगड लोगसबा सीट से पूर्व केंद्रिय मंत्री मनीश तिवारी को उम्मीदवार बनाय जाने पर चंडीगड कॉंग्रेस में मचे घमासान के बाद पार्टी में सब कुछ ठीक होने का दावा किया गया और ये दावा कॉंग्रेस नेता राजीव शुक्ल ने किया जो चंडीगड में पवन बनसल से मिलने पहुँचे क्योंकि 2019 में कॉंग्रेस की टिकेट पर चंडीगड सीट से चुनाव लड़ने वाले पवन बनसल नाराज बताय जा रहे हैं वो इस सीट से एक बार फिर दावेदारी ठोक रहे थे लेकिन पाटी ने उनकी जगा मनीश दिवारी को पत्याशी बना दिया और इसके बाद तो चंडीगड कॉंग्रेस की कलहत खुल कर सामने आ गई पवन बनसल के समर्थन में करीब सौ कारे करताओं ने अपने पद से स्तीफा दे दिया माना जा रहा है कि इसी के बाद कॉंग्रेस नेता राजीव शुकल चंडीगड में पवन बनसल के घर पहुंच गए कउंग्रेस दोनों ने ही उम्मीदवार बदल दिये किरनखेर की टिकेट काड़कर बीजेपी ने संजेट अंडन को उम्मीदवार बनाया तो कॉंग्रेस ने पवन बनसल की जगा मनीश दिवारी को माधान में उतार दिये उदर हर्याणा के कुरुक्षेतर में चुनाब प्रिशार करने निकले बीजेपी पृत्याशी नवीन जिंदल ने बोरियां उठाकर ट्रक में लोड की नवीन जिंदल दो बार कुरुक्षेत्र से सांसद रह चुके हैं लेकिन तब वो कॉंग्रेस की टिकट पर चुनाव लड़े थे इस बार वो बीजेपी की टिकट पर चुनाव लड़ रहे हैं करीब 10 साल तक सियासत से दूर रहे नवीन जिंदल कुछ दिन पहले ही बीजेपी का हिस्सा बने पार्टी से टिकट मिलने के बाद उन्होंने प्रचार में खुब पसीना बहा है और कुरुक्षेत्र की एक अनाज मंडी में गेहूं की बोरियां ट्रक में लोड करते नजर आए नवीन जिंदल को इस तरह मंडी में कंधे पर बोरी लिए देखकर लोगों ने तालियां बजाई और जब उन्होंने बोरी ट्रक में लोड कर दी तो उनके समर्थन में नारे लगाए गए वैसे कुरुक्षेत्र में नवीन जिंदल के परिवार का दबदबा माना जाता है वो 2004 और 2009 में वहां से सांसद भी रह चुके हैं लेकिन इस बार उन्होंने पार्टी बदल ली और बीजेपी की ओर से कुरुक्षेत्र के चुनावी मैदान में उतरे नवीन जिंदल से पहले उनकी माँ और देश की सबसे अमीर महिला सावित्री जिंदल बीजेपी का हिस्सा बनी थी इसके कुछी दिन बाद नवीन जिंदल भी बीजेपी का हिस्सा बन गए थे और अब वो बीजेपी की टिकट पर कुरुक्षेत्र से चुनाव लड़ रहे हैं और उनका मुकाबला कुरुक्षेत्र में विपक्षी कट बन्धन के उमीदवार और आम आदमी पार्टी के नेता सुशील गुपता से होगा नवीन जिंदल की तरह सुशील गुपता ने भी परचार में पूरी ताक़ जंगी वो किसानों के बीच पहुँचे और खेतों में फसल काटी यानि सुशील गुपता ने भी चुनाव परचार में कोई कसर नहीं छोड़ी और हाथों में हसिया लेकर खेतों में पहुँच गए और एक किसान की तरह गेहूं की फसल काटी ये देखकर उनके साथ आये उनके समर्थकों ने भी यही किया क्योंकि आम आदमी पार्टी के नेता और कुरुक्षित्र से विपक्षी गटबंधन के उम्मीदवार सुशील गुपता बिना हिच के खेतों में गए और फसल काट कर रखनी शुरू कर दी हर्याना की 10 सीटों पर कॉंग्रेस और आम आदमी पार्टी के बीच गटबंधन हुआ था और इस गटबंधन के तहट आम आदमी पार्टी को हर्याना की जो एक सीट मिली वहां उसने सुशील गुपता को उम्मीदवार बना दिया अटकले लगीं कि इससे कॉंग्रेस ने एक तीर से दो निशाने साधे थे क्योंकि 2014 के चुनाव में हारने के बाद 2019 में नवीन जिंदल ने कॉंग्रेस की ओर से कुरुकशेत्र से लड़ने से इनकार कर दिया था और तभी से कॉंग्रेस के पास इस सीट के लिए मजबूत उम्मीदवार नहीं था खबर है कि इसी वज़े से हर्याना में आम आदमी पार्टी के साथ गटबंधन होते ही उसने कुरुकशेत्र सीट उसे दे दी और आम आदमी पार्टी ने हर्याना में पार्टी के अध्यक्ष सुशील गुप्ता को वहाँ से टिकेट दे दी लेकिन बीजेपी ने कॉंग्रेस के नहले पर दहला तब चल दिया जब उसने कुरुकशेत्र से नवीन जिंदल को प्रत्याशी बना दिया इधर उत्तर प्रदेश के बिजनौर में दो गाड़ियों की टकर के बाद लोग इतनी बुरी तरीके से भिड़ गए कि पूरे इलाके में दहशत मच गई वहाँ एक लड़का अपनी मोटरसाइकल से गुजर रहा था इस बीच सामने से आ रहे है एक गाड़ी से उसकी मोटरसाइकल टकरा गई इसी बात पर दोनों पक्ष के लोगों की भी जड़ब हो गई और कुछी देर में लोगों ने वहाँ पत्थरों की बरसात कर दी लगातार पत्तर फिंकते रहे हैं वहाँ बच्चे महिलाएं और पुरोष सब उस घर के अंदर गुसने पर आमादा दिखे तभी छट से एक लड़के ने उनके उपर इट गिरा दी इसके बाद तो कुछ लोग भागते दिखाए दिये जबकि जड़ब देख रहे हैं दूसरे लोग पत्राव ना करने की अपील करते नज़र आए वहाँ हुई इस इंसक्ट जड़ब में कई लोग घायल हो गया बताया गया कि उन दो गाड़ियों के बीच हुई टकर की वज़े से दोनों पक्षों में मार पीट हुई हालां कि फुलिस ने इस मामले में केस दर्च कर लिया इस भी जम्मू कश्मीर में आतंकियों की घुसपैट की खबर मिलते ही सुरक्षा एजनसिया अलर्ट हो गई खबरे की जम्मू कश्मीर में सीमा पार से आतंकियों ने घुसपैट कर चुनाव में खलल डालने का प्लैन बनाया है इससे देखते हुए खुफिया एजंसियों ने सुरक्षा बल को अलर्ट कर दिया इसके बाद राजोरी समेत कई जिलों में सर्च ओपरेशन तेज कर दिया गया इस काम में ग्राम रक्षा समिती के सदस्यों को भी लगाया गया ताकि आतंक्यों की साजिश नाकाम की जा सके अमेरिका की टाइम मैगजीन ने 2024 के सौ प्रभावशाली लोगों की लिस्ट जारी की और इस लिस्ट में भारतिय पहलमान साक्षी मलिक, एक्ट्रस आलिया भट और माइक्रोसोफ्ट के सीओ सत्या नडेला को शामिल किया गया इसके साथ ही रूसी राष्टपती पुतिन के विरोधी रहे अलेक्सी नवालनी की पत्नी यूलिया नवालनया को भी इस लिस्ट में शामिल किया गया मालदीव में संसधिय चुनाव से पहले वहां के राष्टपती महम्मद मुईजु मुश्किलों में गिर गये मुहम्मद मुईजू पर लगे कथित ब्रस्टाचार के आरोब की रिपोर्ट लीक होने के बाद विपक्षी नेताओं ने उनके खिलाफ महावयोग चलाने की मांग कर दी 2018 में उन पर पैसों के लेंदेन को लेकर ब्रस्टाचार के आरोब लगे थे इधर उत्तराखंड के उत्तरकाशी में मतदाताओं को जागरूग करने के लिए गड़वाली भाषा में बनाया गया गाना सुर्खियों में आ गया पिछली लोगसवा चुनाव में उत्तरकाशी के 50 से ज़ादा मतदान केंदरों पर 50 पतिशत से भी कम मतदान हुआ था इसलिए इस बार चुनाव आयोग ने वहां के लोगों को जागरूग करने के लिए कई अभियान चला है और गड़वाली भाषा में बनाया गया ये गाना भी उनी में एक है इस गाने के बोल और संगीत दोनों ही लोगों का ध्यान खीचते हैं और इसलिए ये वाइरल हो गया ये गाना जीडी प्रिसाद ने बनाया जो पेशे से तो वैग्यानिक हैं और इससे पहले चुनाव आयोग उत्तरकाशी में इस गाने के जरीए लोगों को जागरूग करने में जुड़ गया उत्तरकाशी उत्तराखंड की टीहरी कड़वाल लोगसभा सीट का इससा है उधर लोगसभा चुनाव के पहले चरण के तहट महाराश्ट के विधर्व इलाके की पांच सीटों पर वोटिंग होगी ये इलाका किसानों के आद मत्या की वज़े से हमेशा चर्चा में रहा है और इस इलाके में सीधी लड़ाई कॉंग्रेस और बीजेपी के बीच है क्योंकि इन 500 सीटों पर NCP का कोई ज़ादा असर नहीं है यानि महाराश्ट के पूरवी इससे के तहट आने वाले विधर्व इलाके में कॉंग्रेस और बीजेपी के बीच चक्कर है दोनों बार्टियों ने पूरी ताकत जोंक दी क्योंकि विधर्व में कॉंग्रेस अपना वजूद बचाने में जुटी है जबकि बीजेपी के लिए सभी सीटों पर जीत हासिल करना नक का सवाल बन गया है हालांकि पूरे विधर्व इलाके में कुल 10 लोगसवा सीटे आती है लेकिन पहले चरण में उनमें सिर्फ 5 सीट नातपुर, रामटेक, भंडारा गोंदिया, चंदरपुर और गडचिरोली चिमूर में मतदान हो इन सभी लोगसवा सीटों की सीमा एक दूसरे से जुड़ी है विधर्व वो इलाका है जहां हमेशा सूखे की मार पड़ती है किसानों के आत्मत्या करने की वज़े से भी ये इलाका हमेशा सुर्खियों में रहा इसके लावा विधर्व के तहट आने वाली गडचिरोली और चंदरपुर लोगसवा सीट नकसलियों का गड़ मानी जाती है इसलिए इन दोनों सीटों पर शांती पूर्ण मतदान करना एक बड़ी चुनौती है इस बार विधर्व की इन पांच सीटों पर बीजेपी विकास के नाम पर कॉंग्रेस का सफाय करने का दम भर रही है जबकि कॉंग्रेस किसी तरह खुद को जिंदा रखने की कोशिच में जुटी इन में नागपुर लोगसबा सीट होट सीट है क्योंकि इस सीट से केंदरिय मंत्री नितिन गटकरी बीजेपी से तीसरी बार चुनावी मैदान में जबकि उनके सामने कॉंग्रेस ने विकास ठाकरे को अपना उम्मीदवार बनाया इस बीज महाराज की बारा मती सीट पर पवार परिवार के दो सदस्यों की टक करता है हो गई क्योंकि बारा मती में सुप्रिया सुले और अजीत पवार की पत्नी सुनेत्रा पवार दोनों ने नामांकन दाखिल कर दिया और ननन्द भावी की लडाई ने बारा मती को होट सीट बना दिया शरत पवार की बेटी सुप्रिया सुले और अजीत पवार की पत्नी सुनेतरा पवार दोनों ने बारा मती में नामांकन दाखिल कर दिया सुनेत्रा पवार के नामांकन से कुछ दिन पहले अजीत पवार ने बारामती के लोगों को संदेश भेजा था और अपनी पत्नी सुनेत्रा पवार के लिए समर्थन मांगा था उन्होंने सीट पर सुप्रिया सुले की जीत का जिक्र किया था और लोगों से अपील की थी कि इस बार वो बारामती में पवार परिवार की बहु को जिताएं पुणे का एक बंगला और राजगुंद्रा के नाम से कई शेयर भी शामिल है E.D. ने महराश्ट पुलिस और दिल्ली पुलिस की ओर से दर्च की गई F.I.R. के आधार पर जान शुरू की थी और इसके बाद ये कारवाई की अंतरिक्ष पर रिसरच करने वाली संस्था इसरो अगले हफते गगन्यान मिशन के तहट एक एहम परीक्षन करेगी इसरो के अध्यक्ष S. सोमनात के मुताबिक 24 अप्रेल को अंतरिक्ष में एक मानव रहित मिशन का परीक्षन किया जाएगा पता गया कि इसके बाद अगले साल इसी तरह के दो और परीक्षन किये जाएगे और सब कुछ ठीक रहा तो अगले साल के अंग तक इंसान को अंतरिक्ष में भेजा जाएगा औस्टरेलिया ने अपनी राश्टिय सुरक्षा रंण नीती जारी करते हुए भारत को रक्षक शेत्र में बेहत एहम सयोगी बताया उसने भारत के अलावा जापान के साथ भी सयोग बढ़ाने पर जोर दिया इसके लाबा चीन से तनाव को देखते हुए औस्ट्रेलिया अपना रक्षा बजट बढ़ाने की भी योज़ना बना रहा है इधर लोगसभा चुनाव के पहले चरण में राजिस्थान की जिन 12 सीटों पर मतदान होना है लेकिन राजिस्थान में होने वाले पहले चरण के चुनाव में ही मोधी सरकार में शामिल दो केंद्रिय मंत्रियों के किस्मत का फैसला होगा पीकानेर सीट पर केंद्रिय मंत्री अरजुनराम मेगवाल मैदान में हैं जबकि अलवर लोगसबा सीट पर भुपेंद्रियादव चुनाव लड़ रहे हैं। राजिस्थान में पहले चरण की 12 सीटों में 10 पर बीजेपी का मुकाबला कॉंग्रेस से है जबकि दो सीटों पर मुकाबला कॉंग्रेस के सयोगी तलों से इन में नागौर सीट पर हनुमान बेनिवाल की पार्टी आरेलपी और सीकर लोगसबा सीट पर CPIM का उम्मीदवार च 2019 में नागौर सीट पर हनुमान बेनिवाल से हारने वाली कॉंग्रेस की जोती मिर्दा इस बार बीजेपी की उम्मीदवार है मतलब दोनों प्रत्याशियों ने पाला भले ही बदल लिया हो लेकिन इस मुकाबले के दोनों खिलाड़ी वही हैं जो बान साल पहले थे पहले चरण की कुल 12 में 8 सीटें ऐसी हैं जहां एक ही जाती के उम्मीदवारों के बीच सीधी टकर है और इन सीटों पर जिस जाती के उम्मीदवार को बीजेपी ने टिकेट दी कॉंग्रेस ने भी उसी जाती के प्रत्याशी बरताओं लगा दिया लेकिन राजिस्तान में पहले चरण की वोटिंग में जिस हाट सीट पर सबकी नजरे हैं वो है चुरू लोग सबा सीट क्योंकि बीजेपी चोड़कर कॉंग्रेस में आये राहुल कस्वा का सीधा मुकाबला वहां बीजेपी से ही है अर्याणा की सीमा से लगने वाली ये लोग सबा सीट कॉंग्रेस उम्मीदवार राहुल कस्वा के लिए नाक का सवाल बन गई है तो बीजेपी भी किसी भी कीमत पर ये सीट अपने हाथ से फिसलने नहीं देना चाहती और इसलिए दोनों पार्टियों ने वहां चुनाव प्रचार के दौरान पूरी ताकट जोंक दी थी कॉंग्रेस के उम्मीदवार राहुल कस्वान चुरू से मौजूदा सांसत है 2019 में उन्होंने बीजेपी की टिकट पर चुनाव जीता थी बीजेपी से ठिकेट कटने के बाद राहुल कस्वान चुरू में जीत को अपनी नाक का सवाल बना लिया जिफकि वहां जीत हासल करना बीजेपी के लिए प्रतिष्टा का सवाल बन गया क्योंकि पचीस साल से चुरू लोग सभा सीट बीजेपी का अभेध्य पिला मतलब बीजेपी उम्मीनदवार को 25 साल से कभी हार का मूह नहीं देखना पड़ा इस भी UP के नोयडा में ड्रग्स बनाने की एक बड़ी फैक्टरी का भंडा फोर्ड कर दिया गया दिल्ली के नजदीक उत्तरपुदेश के नोयडा में पुलिस ने एक ड्रग्स फैक्टरी का भंडा फोर्ड करने का दावा किया पुलिस ने यहां से करीब 100 करोड रुपए के ड्रग्स के साथ नाइजीरिया के दो नागरिकों को ग्रफतार कर लिया पुलिस के मुताबिक यह लोग नोयडा के एक फ्लाट में ड्रग्स बनाते थे दिल्ली शराब घोटाले से जुड़े मनी लॉंडरिंग मामले में एडी ने दस्तावेज की जांच से जुड़ी स्टेटस रिपोर्ट राउज एविन्यों कोर्ट को सौंप दी एडी की तरफ से पेश वकीलों ने कोर्ट को बताया कि इन दस्तावेजों की जांच में एक महीने का समय और लगेगा चीन में से उक्तुराष्ट के प्रतनिती सिधार चेटर जी ने शूननी से भी नीचे के तापमान में योग किया खास बात ये कि उन्होंने बीजिंग में शिर्टलेस होकर योग के कई आसन किये जिसका वीडियो सोशल मीडिया पर वाइरल हो गया सिधार चेटर जी को 2020 में चीन में सेयुक्तुराष्ट के प्रतनिती के रूप में न्यूक्त किया गया था इधर महिला पहलवानों से चेट चाड के मामले में 26 अपरेल को फैसला आएगा चेट चाड का रोपी बीजेपी के सांसद ब्रिजभूशन शरंड सिंग पर है कैसर गन सीट पर पांश में चरण में यानी 20 मई को वोट डाले जाएंगे और उनके लिए नॉमिनेशन के आखरी तारीख 3 मई है ब्रजभूशन शरंड सिंग ने टिकेट से जुड़े सवाल का जवाब भी भगवान पर छोड़ दिया महिला पहलवान से छेड़चाड के केस में ब्रजभूशन की तरव से एक नई आचिका दी गई और कहा गया कि शिकायत करने वाली महिला के बयान में विरोध हवास है ये भी बताया गया कि जिस वक्त की शिकायत महिला पहलवान ने की उस वक्त वो देश से बाहर थे अपनी दलील के समर्थन में उन्होंने पासपोर्ट की कॉपी भी कोट को दी रजभूशन शरन सिंग ने मामले की फिर से जांच कराने की मांग की जिसके बाद कोट ने 26 अप्रेल को मामले की अगली तारीख तै कर दी इस बीच DRDO ने क्रूज मिसाइल का सफल परीक्षण कर एक और बड़ी काम्याबी आसिल कर ली सेना के लिए रिसरच करने वाली संस्ता DRDO ने ओडिशा के चांदिपूर में स्वदेशी तक्नीक से बनी निर्भः क्रूज मिसाइल का सफल परीक्षण किया DRDO के मुताविक ये घातक मिसाइल 300 किलो तक विस्फुटक लेकर वार कर सकती है और इसकी रेंज 1500 किलोमीटर खास बातिये की कम उचाई से भी इस मिसाइल से हमला किया जा सकता है चिन्नाई सुपर किंग्स के बलेबाज डेवन कॉनवे चोट की वज़े से IPL से बाहर हो गए इसके बाद चिन्नाई सुपर किंग्स ने इंग्लिंड के तेज गेंबाज रिचर्ट क्लीसन को उनकी जगा टीम में शामिल कर लिया मजब के तरन तारण में पाकिस्तान सीमा के नस्दीक B.S.F. ने एक पाकिस्तानी ड्रोन बरामत करने का दावा किया B.S.F. के तलाशी अभ्यान के दौरान इस ड्रोन को जब्त किया गया B.S.F. के मताबिक ये ड्रोन चीन में बना दो उदर खबरे की पश्चिमेशिया में तनाव के बाद एर रूट में बदलाव की वज़े से हवाई किराया बढ़ सकता है खबरे की आने वाले दिनों में अमेरिका और कैनेडा समेथ योरप के देशों में जाने के लिए हवाई किराया महंगा हो सकता है क्योंकि पश्चिमेशिया में जारी तनाव की वज़े से सभी एरलाइन कमपनिया इरान की एर स्पेस से बच रही है लेकिन इससे उन्हें लंबा रास्ता थै करना पड़ रहा है खबरे की रूट में बदलाव की वज़े से एर इंडिया, इंडिगो और विस्तारा समेथ दूसरी एरलाइन कमपनिया किराया पढ़ाने की तैयारी में रॉटर्स ने दावा किया कि एलेक्ट्रिक कार बनाने वाली दुनिया की सबसे बड़ी कमपनी टेसला के मालिक इलॉन मस्क भारत में 300 करोड डॉलर यानि भारते रुपयों में करीब 25,000 करोड का निवेश कर सकते हैं इलॉन मस्क इसी महीने भारत की आतरा पराने वाले हैं दावा किया गया कि वो टेसला की फैक्ट्री लगाने के अलावा भारत में दूसरे कारोबार की भी योज़ना बना रहे हैं सेउक्तराश्ट ने गाजा और वेस्ट बैंक में सहायता पहुचाने के लिए 281 करोड डॉलर यानि भारते रुपयों में करीब 24,000 करोड रुपय की मांग की सेउक्तराश्ट के मताबिक गाजा के 30,000 लाग फिलिस्तीनियों के पास खाना और स्वच पानी की कमी है और अगर उन्हें जल्द मदद नहीं पहुचाए गई तो वहां के हालाद बद से बत्तर हो सकते हैं इधर लोगसभा चुनाव के पहले चरण के तहद उत्तराखंड की सभी पांच सीटों पर वोट डाले जाएंगे मतलब पहले ही चरण में उत्तराखंड में लोगसभा के चुनाव निपड जाएंगे लेकिन राज्यक की दो सीटे हरिद्वार और पौड़ी गड़वाल सीट पर सब की नजरे ठिकी हैं क्योंकि हरिद्वार लोगसभा सीट से उत्तराखंड के पूर्व मुख्यमंतरी और कॉंग्रेस के कत्दावर नेता हरीश रावत के बेटे विरेंद्र रावत चुनावी मैदान में ताल ठोक रहे हैं क्योंकि उनके सामने बीजेपी ने पूर्व मुख्यमंतरी त्रिवेंद्र सिंग रावत को उतारा है मतलब हरिद्वार लोगसभा सीट पर लड़ाई रावत वर्सेज रावत की है एक तरफ विरेंद्र रावत दूसरी तरफ त्रिवेंद्र सिंग रावत जीत का सहरा किसके सिर बंदेगा ये चार जुन को पता चलेगा लेकिन अपने बेटे विरेंद रावत को चुनाव जितवाने के लिए हरीश रावत ने जम कर प्रचार किया। यहां तक कि उन्होंने दुकान पर खड़े होकर समोसे भी तले। इसी वज़े से हरिदवार लोगसबा सीट होट सीट मानी जा रही हरिदवार की तरह पौड़ी कड़वाल सीट पर भी लोगों की निगाठी की है क्योंकि इस सीट से बीजेपी ने राज्जे सबा सांसत अनिल बुलूनी को मैदान में उता रहा है और कॉंग्रेस ने गडेश गोडियाल पर अपना भरोसा जिता है हालनकि पिछले दो लोगसबा चुनावज से राज्जे की सभी सीटों पर बीजेपी का ही कमल खिल रहा है इस बीज आक्टर नवाजद्दीन सिद्यकी के खिलाब चेरचाड के मामले को खत्म करने पर कोट ने मोहर लगा दी आक्टर नवाजद्दीन सिद्यकी को उत्तर प्रदेश के मजफर नगर की विशेश पॉक्सो कोट से बड़ी रहात मिल गई कोट ने चेरचार के मामले में उन्हें क्लीन चिट देने वाली पुलिस की क्लोजर रिपोर्ट को मंजूर कर लिया एक्टर नमाज उत्लीन सिद्धी की पत्नी आलिया ने उनके खलाब चेरचार का मामला दर्च कराया था खबर है कि रूस के एक आदमी ने अपने आठ महीने के बच्चे को खाना खिलाने के बजाए धूत की रौशनी से जिन्दा रखना चाहा जिससे उसके बच्चे की भूख से मौत हो गई आरोफ है कि वो आदमी अपने बच्चे को उसकी मां का दूद पीने से भी रूखता था ताकि उसके बेटे को सूर्य की रौशनी से दिव्य शक्तियां अहां से लो सके बाद में वहां की कोट ने उस आरोफी को आठ साल कैद की सजा सुनाई बारतिये शत्रंच खिलाडी ग्रैंड मास्टर विदिद गुजराती को कैंडिडेट्स टॉर्णमेंट के ग्यारवे राउंड में हार का सामना करना पड़ा उन्हें रूस के खिलाडी इयन निबुमिशी ने हरा दिया उस आदमी के शव को वील्चेर पर बैठा कर उस बैंक तक ले गई और बैंक कर्मियों को उस पर शक न हो इसके लिए वो लगातार उससे बात करती रही लोन के कागजों पर साइन करवाने के लिए उसने उस शव के हाथ में एक पैन भी थमाया लेकिन वो उसे ठीक से पकड़ी नहीं पाया इस दोरान जब बार बार उसका सिर आगे की तरफ जुक रहा था तो वो उसे समालती नजर आई ऐसे में वहां मौझूद बैंक कर्मियों को उस पर शक हुआ लेकिन वो जल्द से जल्द उन कागजों पर साइन करवाना चाहती थी इसलिए वो उससे ऐसे बात कर रही थी जमानो वो एक जीता जाकता इंसान हो लेकिन उस महिला की तमाम कोशिश के बावजूद जब बैंक कर्मियों का शक दूर नहीं हुआ तो उन्होंने पुलिस को इसकी जानकारी दी और पुलिस ने वहां पहुँचकर उस महिला को गिरफतार कर दिया जांच में सामने आया कि उस बुजूर की कई घंटों पहले ही मौत हो चुकी थी लेकिन परीब टीन लाग का लोन लेने के लिए वो उस शव को वीलचेर पर बैठा कर बैंक टक ले आई दिल्ली के मुक्खी मंतरी अरविन केजरिवाल पर E.D के अधिकारियों ने बड़ा आरोप लगाया और दाबा किया कि वो जान बूझकर अपने शुगर लेवल बढ़ाने वाला खाना खार रहा है E.D. के अधिकारियों ने दलील दी कि अर्विन केजरिवाल अपनी जमानत की दलीलों को मजबूत करने के लिए ऐसा कर रहा है जिसके बाद अर्विन केजरिवाल पर सियासी हमले तो तेज हो ही गए तेहार जेल में उनके डायेट चार्ट की तस्वीरे में सामने आगे 18 दिन से तेहार जेल में बंद अर्विन केजरिवाल को टाइप 2 डायबिटीज है लेकिन उनके डायेट चार्ट में हर दिन के खाने में स्वीट यानि मिठाई जरूर मौझूद है जेल में अर्विन केजरिवाल को रोजाना अलग खाना दिया जा रहा है और ये वही खाना है जो उनके घर से बन कर आता है अदालत ने इसके लिए उन्हें अलग से इजाज़त दी है लेकिन घर से आने वाला खाना डॉक्टर के बनाए इसी डायेट चार्ट के आधार पर तयार होता है इस चार्ट के दूसरे कॉलम में तारीक लिखिये और आखरी कॉलम में डिनर में मिलने वाला खाना चार्ट के मताबिक उनके डिनर में रोटी कम या जादा हो सकती है सबजियां बदल सकती हैं लेकिन किसी भी दिन उनके डिनर से स्वीट यानी मिठाई कम नहीं की जाती यहां तक कि डॉक्टर ने उनके डायट चार्ट में आलू पूरी तक जोड़ी है जबकि एडी के वकीलों ने कोट में दावा किया कि डियाबिटीज के किसी भी मरीज को इस तरह के खाने और खासतोर पर मिठाई खाने की सला कोई डॉक्टर नहीं दे सकता तकि अदालत को ये बताय जा सके कि जेल में रहने की वज़े से उनका शुगर लेवल बढ़ रहा कोट में एडी के वकील ने बताया कि तिहार जेल से केजरिवाल के खाने और दवाओं की जानकारी मांगने पर उनके डायट का पता चला जिबकि केजरिवाल के वकील ने कोट को बताया कि एडी के वकील सिर्फ मीडिया की वज़े से इस तरह के आरोप लगा रहा है यह जानकारी तब सामने आई जब अर्विंद केजरिवाल ने विडियो कॉन्फरेंसिंग के जरिये डॉक्टर से मेडिकल कंसल्टेशन की मांग की और इसके लिए कोट में याचिका डाली गई जिसके बाद यह जानकारी सामने आई अठारा दिनों से तिहार जेल में मौझूद अर्विंद केजरिवाल की खराब सेहत के कारण कोट ने उन्हें घर का खाना खाने की इजाज़त दी हुई है और जेल में उनके खाने का वक्त भी तै जानकारी के मुताबिक जेल में बंद अर्विंद केजरिवाल का दिन सुबह साड़े चे बजे शुरू होता है और उसी वक्त उन्हें नाश्ता दिया जाता नाश्ते में उन्हें चाय और अंडों के अलावा फल या कुछ और हलका खाना भी दिया जाता लगभग 11 बजे उनके लंच का समय होता है लंच में उन्हें डाल, सबजी, रोटी, चावल और फल दिये जाते हैं अलागे हर दिन का मेन्यू अलग रखा जाता है और शाम साड़े 5 बजे ही उन्हें डिनर दिया जाता है डिनर में भी उनके लिए हर दिन का मेन्यू अलग होता है जिसमें फल और मिठाई भी रखी जाती है। ED का आरोप यह है कि दिल्ली के CM जान बूच कर हाई शुगर और हाई काब डायट ले रहे हैं ताकि उनका ब्लड शुगर लेवल पढ़ जाए। और उन्हें समानत मिलना आसान हो जाए। इस जानकारी के सामने आते ही सियासी बवाल मचने में भी देर नहीं लगी। बीजेपी ने आम आदमी पार्टी और अर्विंद केजरिवाल पर तीके हमले शुरू कर दिये। के आम आदमी पार्टी ने साजिश का रोफ लगाया। ये अर्विंद केजरिवाल जी की जान लेने की साजिश है। केनडा में हुई वहां की सबसे बड़ी सोने की चोरी के मामले में वहां की पुलिस ने पांच आरोफियों को गिरफतार करने का दावा किया। पुलिस के मताबिक पिशले साल तोरोंटो एरपोर्ट पर 6600 सोने की चड़ों की चोरी हो गई थी। इनकी कीमत 1 करोड 40 लाख डॉलर यानी भारती रुपों में करीब 110 करोड रुपए थी। बेंगलूरू एरपोर्ट पर 24 घंटे से जादा समय बिताने का दावा करने वाले यूट्यूबर विकास गौडा को गिरफतार कर लिया गया। उस पर आरोप है कि वो 7 अपरेल को 24 घंटे से जादा समय तक एरपोर्ट पड़ रहा और उसने सुरक्षा के अंदेखी करते हुए वीडियो बनाये थे। इसके बाद उसने इस वीडियो को यूट्यूब पर अपलोड कर दिया था। उदर लोगसबा चुनाव के पहले चरण में मद्यप्रदेश में कॉंग्रेस के गढ़ चिंदवाडा समेथ 6 लोगसबा सीटों पर भी वोटिंग होगी। चिंदवाडा कॉंग्रेस की वो सीट है जहां बीजेपी को कभी काम्याबी नहीं मिली। इस सीट से कॉंग्रेस के सबसे भरोसे मन नेताओं में एक कमलनाथ के बेटे नकुलनाथ चुनावी मैदान में है। देने के लिए बीजेपी ने उनके सामने विवेक बंटी साहू को मैदान में उता रहा। चिंदवाडा समेथ पहले चरण के तहट आने वाली सभी 6 सीटें राज्य के पूरवी हिस्से में मौझूद है। चिंदवाडा पर कॉंग्रेस का कब्जा है जबकि बाकी की सभी सीटों पर बीजेपी का परचम लेरा रहा। इस बीश लोगसबाड चुनाव के पहले चरण में दक्षन भारत के सबसे बड़े राज्य तमिलनाड की सभी 49 सीटों पर चुनाव होगा। चुनाव आयोग ने तमिलनाड में एक ही चरण में मतदान कराने का फैसला किया था। चार सो लोगसबाड सीट जीतने का लक्ष लेकर मैदान में उत्री बीजेपी की कोशिश तमिलनाड में बड़ी काम्याबी आसल करने किये। लेकिन वहाँ उसकी रहा इतनी आसान नहीं होने वाली क्योंकि वहाँ इस बार के लोगसबाड चुनाव में तीन गड़ बंधन मैदान में बीजेपी ने इस मुद्दे को तमिलनाड में बं़नाने की कोशिश की। प्रिधान मंतृी के साथ तमिलनाड में बीजेपी के अध्यक्ष अन्नमलाई ने अपनी हर रैली और जन सभा में इसे जोर सोर से उठाया। अन्ना मलाई तमिलनाडू की सबसे चचे सी कोयमबतूर से मैदान में हैं। और अन्ना मलाई के चुनावी मैदान में उतरने से कोयमबतूर सीट तमिलनाड की सबसे होट सीट बन गए। लोगसभा चुनाव में बीजेपी यहां नंबर दो की पार्टी है। क्योंकि पिछले दो लोग सबा चुनाव में कोईमबतूर सीट पर बीजेपी ने उम्मीद से बढ़कर प्रदशन किया थे। बीजेपी के उम्मीदवार यहां दोनों बार दूसरे नंबर पर थे। और बीजेपी को इस बार उम्मीद है कि अन्नमलाई इस बार कोईमबतूर में बड़ी जीत दच कर लेंगे। रुके और फिर फाइरिंग शुरू कर दी। वारदात वाली जगह पर कुछ लोग एक गाड़ी में सवार दिखे लेकिन लगातार हो रही गोली बारी के वज़े से वो गाड़ी वहीं खड़ी रही। जिफकी वहाँ से कुछ दूरी पर बड़ी संख्या में दूसरे लोग मौजूद दिखाई दिये। लेकिन उनमें कोई भी उन बदमाशों को रोकने की हिम्मत नहीं जुटा पाया। और काफी देर तक गोलियां बरसाने के बाद उस बदमाश का एक साथी मोटर साइकल पर सवार हो गया। लेकिन उसका दूसरा साथी भागने के दौरान फिर फाइरिंग करता दिखा। आरोब लगा कि पैसों के लेंदेन पर उन्होंने किराने की उस दुकान पर गोलियां चलाइं। बता गया कि उस वक्त दुकान का मालिक भी दुकान में मौजूद था। हलाकि इस वारदात के बाद पुलिस ने केस दर्च कर लिया। इस बीच भारत को सुरक्षा परिशत का स्थाई सदस्ते बनाने के पक्ष में अमेरिका भी उतर गया। कर्मचारियों की संख्या पिछले 23 साल में पहली बार घट गए। कंपनी के मुताबिक पिछले वित्तवर्ष के मुकाबले 2023-2024 में इंफिसिस के करीब 26,000 कर्मचारियों की नौकरी चली गए। पहले चरण के मतदान से पहले बिहार की होट सीट जमुई में तेजस्वी की त्रभा के दौरान चिराग पासवान के परिवार को गालियां देने का एक वीडियो वारल हो गया और इस वीडियो पर बवाल मच गया। वीडियो दो दिन पहले का बताया गया इसे एंडिये के साथ मिलकर चुनाव लड़ रहे इंदुस्तानी अवाम मोर्चा के अध्यक जितनराम माजी ने भी शेयर किया। और इसमें तेजस्वी के मंच के सामने से एक आदमी चिराख पासवान और उनके परिवार को गालियां देता सुनाई दिया। पासवान के लिए बोले जा रहे अपशब्द. वीडियो में तेजस्वी आदव माइक से बोलते दिखाई दिये और उनके ठीक बगल में जमुई से RGD की प्रत्याशी अर्चना रविदास खड़ी दिखाई दिये। और उनके ठीक सामने से किसी आदमी ने चिराग पास्वान और उनके परिवार को उल्टा सीधा बोला बता गया कि वीडियो दो दिन पहले जमुई में हुई तेजस्वी की सभाका है ये वीडियो पहले चरण के मतदान से ठीक पहले वारल हुआ और वीडियो वाइरल होने के बाद सियासी बबाद चिड़ गया, चिराग पासवान तो भढ़क गया, उन्होंने सीधा तेजस्वी आदव से सवाल पूछा, उन्होंने दो टुक बोल दिया कि अगर इस तरह की घटना उनके सामने हुई होती तो वो मूह तोड जवाब देते और उसी वक्त उस आदमी को सबक सिखाते, ये बोलते हुए चिराग घुस्स में दिखे, तेजस्वी की सभा में गालियों वाले वीडियो के बारे में सवाल पूछे जाने पर चिराग खुद को रोक नहीं पाए, और तेजस्वी आदव पर भढ़क गया, और कोई उनके प चिराग पास्वान भले ही तेजस्वी से नाराज हों, लेकिन तेजस्वी ने सफाई दी कि उन्हें इस बात की जानकारी ही नहीं थी, कि मंच के सामने से चिराग के परिवार को गालियां दी गें तेजस्वी भले ही सफाई दें, लेकिन पहले चरण के चुनाव से पहले वाइरल हुए इस वीडियो ने विहार का सियासी पारा चड़ा दिया, क्योंकि ये वीडियो जमुई का है और जमुई में पहले चरण में मतदान होगा और इसलिए तेजस्वी आदव ने जमुई में कई रैलियां की और उन्हीं रैलियों में एक पर विवाद हो गया आरोब लगा कि तेजस्वी ने चिराग के परिवार को अपशब्द बोले जाने के मामले की अंदेखी की और इसी मुद्दे पर तेजस्वी आदव और चिराग पास्वान अमने सामने आ गए इन दोनों नेताओं ने बिहार की होट सीट जमुई में जीत के लिए जमीन आस्वान एक कर दिया इस सीट पर नजर इसलिए है या यूँ कहें कि ये सीट होट सीट इसलिए बन गई क्योंकि जमुई में इस बार दो बार के सांसद रहे चिराग पासवान के जीजा अरुन भारती चुनाव लड़ रहे हैं वो चिराग पासवान की सगी बहन निशा भारती के पती हैं निशा भारती के अलावा चिराग पासवान की दो सोतेली बहने भी हैं क्योंकि रामविलास पासवान ने दो शादियां की थी उनकी पहली पत्नी का नाम राजकुमारी देवी था और दूसरी पत्नी का नाम है रीना पासवान चिराग पासवान और निशा भारती रीना पासवान और रामविलास पासवान के बच्चे हैं और राजकुमारी देवी और रामिलास पासवान की दो बेटियां हैं आशा और उशा और कहते हैं कि दोनों सौतेली बहनों से चिराग पासवान के रिष्टे अच्छे नहीं हैं और उन्होंने उनसे दूरी बनाये रखी लेकिन अपनी सगी बहन निशा भारती के पती अरुण भारती को चिराग ने वो सीट दे दी जिस सीट पर वो 2014 और 2019 में चुनाव लड़े थे लेकिन इस बार चिराग पासवान बिहार के हाजीपुर से चुनाव लड़ेंगे और इसके लिए चिराग पासवान ने अपने चाचा पचुपती पारस तक से लड़ाई कर ली थी और जीत उनकी हुई थी इसके बाद चिराग ने ऐलान किया था कि जमुई में उनके जीजा यानी अरुन भारती चुनाव लड़ेंगे और उन्होंने अरुन भारती के लिए वहां धुआ धार चुनाव प्रचार भी किया और इसलिए वो यहां बाहरी प्रत्याशी वाली सियासत भी कर रही है और इस सीट पर पहली बार आर्जेडी को जीत दिलाने की कोशिश कर रही है क्योंकि 2009 से अस्तित्व में आई जमुई सीट पर लगातार NDA का कबजा रहा लेकिन इस बार इस होट सीट पर नजर है क्योंकि चिराग चुनाव नहीं लड़ रहे है और उन्होंने अपने जीजा को मैदान में उता रहा है और आर्जेडी प्रत्याशी उन्हें बाहरी बता रही है और बीजेपी दक्षण बिहार की इन चारों सीटों पर 2024 में भी खब्जा बनाये रखना चाहती है क्योंकि इन चार सीटों में दो पर यानि गया और जमुई में बीजेपी की सहयोगी पार्टियां चुनाव लड़ रही है गया में हेम के जीतनराम माजी मैदान में हैं और जमुई में रामिलास पासवान के दामाद और चिराक पासवान के जीजा अरुण भारती इसलिए प्रधान मंत्री ने इन सीटों पर रैलियां की और बिहार में एनदिये का पलड़ा महागटबंधन पर भारी करने की कोशिश की थी क्योंकि आरज़ेडी की ओर से तेजस्वी ने भी गया और जमुई में धुआधार रैलियां की थी और उनकी कोशिश थी कि बिहार की इन चारों सीटों पर NDA को कड़ी टकर दी जाए। जमुई में तो उन्होंने दो दिन पहले तक रेली की थी। उदर बीजेपी ने सोशल मीडिया पर कई वीडियो पोस्ट कर पश्चे मंगाल में राम नौमी के जलूस पर हमला होने का दावा किया। बीजेपी ने इस हमले के लिए पश्चे मंगाल की मुख्य मंतरी ममताब एनरजी को जिम्मेदार ठहराते हुए उन पर लोगों को उकसाने का आरोब लगाया। के लिए लोगों को उकसाया जाता है और उकसाता कौन है इसी राज्य की मुख्य मंतरी। आलगि टी-मसी ने बीजेपी को जवाब देने में देर नहीं लगाई। एक रोज पहले राम नौमी के मौके पर पश्च मंगाल के कई हिस्सों में शोभा यात्रा निकाली गई। और बीजेपी के मुताबिक मुर्शिदाबाद में भी पत्थर बाजी की घटना हुई जिसमें कई लोगों के घायल होने का दावा किया गया और उन्हीं घायलों से मिलने पहुँचे कॉंग्रेस नेता अधीर रंजन चौधरी को लोगों के विरोध का सामना करना और गुसाए लोगों ने उन्हें देखते ही नारे लगाने शुरू कर दिये। पर दगा में राम नामी की शोभा यात्रा के दोरान बेकाबू हुई एक गाड़ी ने दो लोगों की जान ले लिये और 24 से जादा लोग बुरी तरह घायलो गए। वहां राम नामी के मौके पर शोभा यात्रा निकाली गई और ढोल निगाड़े के साथ राम भक्त राम नाम की धुन पर जूम रहे थे। लेकिन तभी दर्दनाक हादसा हो गया। क्योंकि उस गाड़ी ने शोभा यात्रा में शामिल हुए लोगों को एक जटके में रौन दिया। एक साथ कई लोगों के ऊपर चड़ती हुई आगे बढ़ गई। इसके बाद तो चीख पुकार मज़ गए। राम नामी का उतसब एकदम मातब में बदल गया। जब तक ड्राइवर ने उस गाड़ी को रोका तब तक वो कई मीटर तक आगे बढ़ चुकी थे। और शोभ शोभा यात्रा के बीच घुसी वो गाड़ी कहर बनका तूट पड़ी जो हादसे से कुछ देर पहले तक वहाँ लोगों के ठीक पीछे चल रही थी। उस गाड़ी को शोभा यात्रा में इस्तमाल करने के लिए बुलाया गया। उसमें साउंड सिस्टम और भगवा जंडे लगाए गया। लेकिन वो गाड़ी शोभा यात्रा के लिए काल साबित हो गई। लोहर दगा जिले में हुए भीशन हादसे के बाद आरोपी ड्राइवर को ग्रफतार करिया गया। वहां राम नौमी के अगले दिन इलाके में सननाटा पसरा नजर आया। लोगों ने जेपी के प्रत्याशी समीर उराओं भी वहां मौजूद रहे। उन्होंने राज्य सरकार से मृतक के परिवार वालों को 20 लाग रुपए की साहेता देने की मांग की। इसके साथ ही गायलों को भी 10 लाग रुपए की आर्थिक मदद देने की अपील की गई। उदर पाल पर लोगसबा चुनाव में हस्तक्षेप करने का आरोप लगाया। बिहार में RJD के पूर्व सांसद बुलो मंडल जेडियू में शामिल हो गए। भागलपूर से सांसद रह चुके बुलो मंडल इसी सीट से फिर चुनाव लड़ना चाते थे लेकिन महागडबंधन की सीट शेरिंग में भागलपूर सीट कॉंग्रेस को मिलने के बाद वो पार्टी से नाराज चल रहे थे। बुलो मंडल ने 2014 लोगसबा चुनाव में भागलपूर सीट से बीजेपी प्रत्याशी शानवाज हुसेन को हराया था। बंधन का इम्तिहान होगा है। यूपी में पहले चरण में आठ सीटों पर मतदान होगा और 2019 में इन में पांच बीजेपी हार गई थी। बीजेपी और आरेलडी पिछले चुनाव में अलग-अलग लड़ी थी। आरेलडी समाजबादी पार्टी और बीएसपी के साथ थ और कहा गया कि बीजेपी का प्रदर्शन पिछली बार से बहतर हो सकता है क्योंकि जयन चौधरी के बीजेपी के साथ आने की वज़े से जाड समुदाय के मतदाता बीजेपी के साथ आ सकते हैं। बीजेपी के साथ है। यही नहीं बीएसपी और एसपी भी अलग-अलग लड़ रहे हैं। इसी वज़े से पश्चिमी यूपी में बीजेपी बड़े उलट फेर क्युम्मीत कर रही है। क्योंकि इस सीट पर बीएसपी का दबदबा माना जाता है। चंदरशेखर आजाद नगीना में धुआधार प्रचार कर रहे हैं। आजाद समाज पार्टी कांशी राम के चंदरशेखर आजाद नगीना से लड़ने के लिए समाजवादी पार्टी के खिलाफ हो गए थे। बड़ी बात ये कि वो बीएसपी का विकल्ब बनने की भी कोशिश में हैं। यानि नगीना में दो नहीं चार फ्रत्याशों के बीच कड़ी टक्कर हो सकती है। क्योंकि बीजेपी के ओम कुमार, एसपी के मनोज कुमार और बीएसपी के सुरेंदर पाल के अलावा चंदर शेकर आजाद ने भी नगीना में खुब पसीना बहाया और नगीना की लडाई में ट्विस्ट ला दिया। इसके लावा पश्चिमी यूपी की मुरादाबाद सीट पर भी नजर है पहले चरण में यहां भी मतदान होगा क्योंकि इस बार के चुनाम में महां समाजबादी पार्टी ने जिस तरह से टिकट का बठवारा किया उसकी खुब चरण हुई और यूपी की मुरादाबाद सीट हॉट सीट बन गए। क्योंकि समाजवादी पार्टी ने मुरादाबाद में पहले स्टी हसन को उम्मीदवार मनाया था लेकिन नामांकन से पहले खबर आई थी कि समाजवादी पार्टी ने मुरादाबाद सीट से अपना उम्मीदवार बदल दिया और रुची वीरा को टिकेट दे दी यहनी मुरादबाद में समाजबादी पार्टी की उमीदवार के लिए उसी के समर्तकों ने मुसीबत खड़ी कर दी और मानना जा रहा है कि मुरादबाद में बीजेपी के सर्वेज सिंग को इसका फायदा हो सकता और उत्तरप्रदेश की ओर्ट सीट रामपूर भी समाजवादी पार्टी की अंदूरूनी कले की वज़े से ही चर्चा में रही खबर आई की जेल में बंद आजम खांच आते थे की रामपूर से अखिलेश यादव चुनाव लड़ें लेकिन अखिलेश यादव ने इंकार कर दिया था जबकि इस से पहले मुलाइम सिंग यादव और अखिलेश यादव चुनाव प्रचार के लिए रामपूर आते थे लेकिन इस बार अखिलेश ने वहाँ प्रचार ही नहीं किया और चुनाव आ गया और का गया कि ये सब इसले हुआ क्योंकि आजम समर्थकों ने चुनाव के बहिशकार का एलान कर दिया था जोकि बीजेपी ने रामपूर से अपने प्रत्याशी घंशाम सिंग लोधी के लिए चुनाव प्रचार करने के लिए अपड़ना यादव को भेजा यानि मुलायम सिंग यादव की बहु ने बीजेपी के लिए वहाँ चुनाव प्रचार किया लेकिन मुलायम सिंग यादव के बेटे प्रचार में गए ही नहीं और समाजवादी पार्टी की इसी खींस्तान की वज़े से यूपी की रामपूर भी हॉट सीट बन गई तक ये ऐलान नहीं किया था तब तक कई अटकलें लगी थी का जा रहा था कि वरुन गांधी को सुल्तानपूर से और मेनका गांधी को पीली भीट से टिकेट मिल सकती है और उस सभा में वरुन गांधी नहीं आये थे यानि पीली भीत में इस बार ना मिनका गांधी है ना वरुन गांधी पार्टी ने जितन प्रिशाद पर दाओं खेला है और इसलिए ये सीट हॉट सीट बन गए इसके अलावा पहले चरण के चुनाव में उत्तरप्रदेश की हॉट सीट सहारनपूर में भी मददान होगा इस सीट पर कॉंग्रेस ने इमरान मसूद को टिकेट दी और इनके लिए प्रियंका गांधी ने वहाँ चुनाव प्रचार किया था और इसलिए सहारनपूर सीट यूपी की हॉट सीट बन गई क्योंकि जिस इमरान मसूद ने 2014 से लेका 2022 तक सहारनपूर में एक भी चुनाव नहीं जीता कॉंग्रेस ने वहाँ उन्हें अपना उम्मीदवार बनाया और प्रचार के आखरी दिन खुद प्रियंका गांधी ने उनके लिए वहाँ रोडशो किया और कॉंग्रेस के इमरान मसूद की रहा मुश्किल कर दी क्योंकि सहारनपूर में मुकाबला त्रिकोणियों हो गया दिल्ली के पूर्व उपमुख्यमंतुरी मनीश्य सोधिया की नियाईक हिरासत 26 अपरेल तक बढ़ा दी गए दिल्ली की राउजवन्य कोट इस मामले में 26 अपरेल को सुनवाई करेगी इस दोरान चुनाव आयोग ने EVM को पूरी तरह सुरक्षित बताया तो बाद में कोट ने भी इस पर टिपनी की कि हर चीज़ पर अविश्वास नहीं जिता जा सकता गुजिरात के वडोदरा में भीशन गर्मी से बचाने के लिए ट्राफिक पुलिस ने अपने कर्मियों को एसी वाले हेलमेट दिये इस हेलमेट को पहनने के बाद सिर के चारों और ठंडी हवा का जोंका मिलता है इसकी वज़े से लोगों की सिर में गर्मी नहीं लगती कुछ दिनों से जबानी जंग भी जारी है कंगना के पपू और बाप दादा वाले बयान के बाद अब विक्रमदित्य सिंग का एक बयान भी चर्चा में कॉंग्रेस के उम्मीदबार विक्रमदित्य सिंग ने कंगना को बरसाती मेंधक बता दिया मेडम और कल चले जाएंगी बरसाती मेंड़क है इनको मैं क्या बहुत है अलांकि विक्रमदित सिंग के सामने ताल ठोग रही कंगना रनौत भी अपने अलग अंदाज से उन्हें पछाडने में जुटी हैं कभी वो लोगों के बीच महुंच कर डांस करने लगती हैं तो कभी खुद चाय बनाती हुई दिखती इतना ही नहीं मंडी की जंग में उतरते ही उन्होंने अपने तीखे तेवर दिखा दिये थे मंडी हिमाचल प्रदेश की चार लोगसवा सीटों में एक है जहां आखरी चरण में मत्तदान होगा इस भी 36 गड़ के कांकेर में सुरक्षा बल के अधिकारियों ने दावा किया कि नकसली कमांडर शंकर राव की अगवाई में नकसलीयों का एक दल लोगसवा चुनाव में गड़बडी फैलाने के लिए अबू जुमाड के जंगल में जमा हुए तो दिन पहले सुरक्षा बल के जवानों ने अबू जुमाड के जंगल में एक ऑपरेशन चला कर 29 नकसलीयों को धेर कर दिया था क्योंकि सुरक्षा बल के अधिकारियों को ये खबर मिली थी कि कांकेर में चुनाव रोकने के लिए नकसली पोलिंग पार्टी पर हमला करने वाले हैं इस operation की अगवाई कर रहे सुरक्षाबल के अधिकारी लक्षमन केवट के मुताबिक इसकी सूचना मिलने के बाद नकसलियों के खिलाफ operation शुरू कर दिया गया था। इंकाउंटर स्पेशलिस के नाम ज़े मशूर लक्षमन केवट ने जानकारी दी कि 15 अपरेल को उन्हें नकसलियों के इस खतरनाक प्लान का पता चला था। इसके बाद 16 अपरेल को करीब 400 जवान नकसलियों को घेरने उनके गढ़ में घुज गए। लेकिन नकसलियों को उनके आने की सूचना पहले ही मिल गई थी। इसलिए नकसलियों ने जंगल में बम लगा दिये थे। नस्दीक पहुंचते ही उन्होंने फारिंग शुरू कर और 34 गढ़ के कांकेर में नकसलियों के खिलाब सुरक्षाबल के आपरेशन पर कॉंगरेस नेता सुप्रिया श्रिनेत ने विवादास्पत बयान दे दिया। उनके बयान पर बीजेपी भड़क गई और उसने उन पर जमानों के अपमान कारोप लगा दिया। लोग सबाच इसकी नेता सुप्रिया श्रिनेत ने इस ऑपरेशन की जांच की मांग करते हुए मारे गए नकसलियों पर विवादास्पत बयान दे दिया। लोग जो शहीद हुए हमारे सुरक्षा कर्मी भी कुछ खायल हुए उन सब को हमारी समवेदनाए है। उनके इस बयान के सामने आने के बाद बीजेपी उन पर भड़क गई। बीजेपी ने कॉंग्रेस पर सेना और सुरक्षा बलके जवानों के अपमान कारोप मर दिया। नकसली में आपको शहीद नजर आता है और जो सेना के हमारे सुरवीर है उनमें सडक का गुंड़ा याद आता है। विकास अग्रहरी यूपी कॉंग्रेस के संयोजक है और अमेठी में कॉंग्रेस के सीनियर नेताओं में हैं लेकिन थोड़ी यी देर बाद विकास अग्रहरी मीडिया के सामने आये और बीजेपी में शामिल होने की खबरों को आधार हीन बता दिया। और यहां तक की भगवा रंग का अंगवस्तर पैनाये जाने वाले वीडियो पर भी सवाल उठाए। इससे कुछ देर पहले विकास अग्रहरी का अमेठी की सांसर स्मृति इरानी के साथ एक वीडियो भी सामने आया था। वीडियो में विकास अग्रहरी के दाई और स्मृती इरानी खड़ी दिखी थी जब कि एक विक्ती विकास को भगवा अंगवस्त तुर पहनाता दिखा। डावा किया गया कि विकास अग्रहरी ने कॉंग्रेस छोड़कर बीजेपी जॉइन कर ली। सोशल मीडिया से लेकर टीवी चैनलों और वेबसाइटों तक पर कॉंग्रेस को अमेठी में बड़ा जटका लगने की बात की जाने लेगी। लेकिन विकास अग्रहरी ने दावा कर दिया कि वो तो केवल इलाके की समस्याओं पर बात करने के लिए सांसत से मिलने गए थे। शिष्टाचार के नाते उनका स्वागत करते हुए अंगवस्त तुर पहनाया गया था। लेकिन उस वीडियो के जरीए लोगों को ब्रहमित किया गया। और इसके बाद तो मानो जंक छिड़ गए। वहाँ एक आदमी टेबल स्टैन उठाकर फिंकता नजर आया। फिर वो वहाँ पड़ी कुरसी भी उठाता दिखाई दिया। कुछ देर में तो उसने बांस की कुरसी उठाकर उस रेस्टांट के करमचारी के उपर फिंक दिया। वहाँ वो करमचारी उनका मुकाबला करते हुए लाल टी-शर्ट पहने एक लड़के से भिढ़ गया। लेकिन लाल टी-शर्ट वाले लड़के ने भी टेबल स्टैन उठाकर जोर से हमला कर दिया। इसके बाद तो उस रेस्टांट का एक दूसरा करमचारी वहाँ रखा एक गमला उस लड़के के उपर फिंकता दिखा। मतलब जिसके हाथ जो सामान आया वो उससे हमला करता रहा। उस रेस्टांट में खाना खाने पहुंचे वो दोनों लोग और वहाँ के करमचारी जम कर गाली गलोज करते सुनाई दिये। उस रेस्टांट के बाहर काफी देर मारपीट चलती रही और बड़ी संख्या में मौजूद लोग ये जड़ब देखते नजर आये। मारपीट के दोरान वहाँ सारा सामान बिखर गया। सजावट के लिए लगाये गए गुबारे भी इधर उदर बिखर गये। बता गया कि उस रेस्टांट में उन दोनों लोगों को दोसे के साथ खराब चटनी परोसी गई थी इसी वज़े से वो लोग आग बबूला हो गए और जम कर मारपीट की। केंद्री ग्रेह मंत्री अमिच्छा ने गुजरात के गांधी नगर में रोडशो किया। इस दोरान न्यूज 18 से बात करते हुए उन्होंने एक बार फिर एंडिये को 400 सीटे मिलने का दावा दोर आया। पूरुक्षेत्र के अलावा हिसार से सुनैना चोटाला को तो अंबाला सीट से गुरुपरीत सिंग को टिकेट दी गई। इधर चंडिगड लोगसबा सीट से पूर्व केंद्रिय मंत्री मनीश तिवारी को उम्मीदबार बनाय जाने पर चंडिगड कॉंग्रेस में मचे घमासान के बाद पार्टी में सब कुछ ठीक होने का दावा किया गया। और ये दावा कॉंग्रेस नेता राजीव शुक्ल ने किया जो चंडिगड में पवन बनसल से मिलने पहुँचे। दोनों के बीज घर के अंदर क्या बात हुई इसकी जानकारी तो नहीं मिल पाई लेकिन राजीव शुक्ल ने ये जरूर बता दिया कि सब कुछ ठीक है। उदर हर्याना के कुरुक्षेत्र में चुनाव प्रचार करने निकले बीजेपी प्रत्याशी नवीन जिंदल ने बोरियां उठा कर ट्रक में लोड की। नवीन जिंदल दो बार कुरुक्षेत्र से सांसद रह चुके हैं लेकिन तब वो कॉंग्रेस की टिकट पर चुनाव लड़े थे। इस बार वो बीजेपी की टिकट पर चुनाव लड़ रहे हैं। करीब 10 साल तक सियासत से दूर रहे नवीन जिंदल कुछ दिन पहले ही बीजेपी का हिस्सा बने। पार्टी से टिकट मिलने के बाद उन्होंने प्रचार में खुब पसीना बहा है। और कुरुक्षेत्र की एक अनाज मंडी में गेहूं की बोरियां ट्रक में लोड करते नजर आए। अमीर महिला सावित्री जिंदल बीजेपी का हिस्सा बनी थी। इसके कुछी दिन बाद नवीन जिंदल भी बीजेपी का हिस्सा बन गए थे। और अब वो बीजेपी की टिकट पर कुरुक्षेत्र से चुनाव लड़ रहे हैं। और उनका मुकाबला कुरुक्षेत्र में विपक्षी कट बन्धन के उम्मीदवार और आम आदमी पार्टी के नेता सुशील गुपता से होगा। नवीन जिंदल की तरह सुशील गुपता ने भी परचार में पूरी ताक़ जंगी। वो किसानों के बीच पहुँचे और खेतों में फसल काटी यानि सुशील गुपता ने भी चुनाव परचार में कोई कसर नहीं छोड़ी। और हाथों में हरसिया लेकर खेतों में पहुँच गए। और एक किसान की तरह गेहूं की फसल काटी। ये देखकर उनके साथ आये उनके समर्थकों ने भी यही किया। कॉंग्रेस की ओर से कुरुक्षेत्र से लड़ने से इनकार कर दिया था। और तभी से कॉंग्रेस के पास इस सीट के लिए मजबूत उम्मीदवार नहीं था। खबर है कि इसी वज़े से हर्याना में आम आदमी पार्टी के साथ गटबंधन होते ही उसने कुरुक्षेत्र सीट उसे दे दी। और आम आदमी पार्टी ने हर्याना में पार्टी के अध्यक्ष सुशील गुप्ता को वहाँ से टिकेट दे दी। लेकिन बीजेपी ने कॉंग्रेस के नहले पर दहला तब चल दिया जब उसने कुरुक्षेत्र से नवीन जिंदल को प्रत्याशी बना दिया। इधर उत्तर प्रदेश के भिजनौर में दो गाड़ियों की टकर के बाद लोग इतनी बुरी तरीके से भिड़ गए कि पूरे इलाके में दहशत मज़ गई। क्योंकि कई लोग अपने हाथों में डंडे लेकर दर्वाजे के बाहर हंगामा करते रहें। लेकिन उन लोगों को वहां से खदेडने के लिए छट से लोग लगातार पत्तर फिंकते रहें। पीठ हुई हालाकि पुलिस ने इस मामले में केस दर्च कर लिया। इस भी जम्मू कश्मीर में आतंकियों की घुसपैट की खबर मिलते ही सुरक्षा एजनसिया अलर्ट हो गई। खबरें की जम्मू कश्मीर में सीमा पार से आतंकियों ने घुसपैट कर चुनाव में खलल डालने का प्लान बनाया। इससे देखते हुए खुफिया एजनसियों ने सुरक्षा बल को अलर्ट कर दिया। इसके बाद राजोरी समेथ कई जिलों में सर्च ओपरेशन तेज कर दिया गया। इस काम में ग्राम रक्षा समिती के सदस्यों को भी लगाया गया ताकि आतंकियों की साजिश नाकाम की जा सके। अमेरिका की टाइम मैगजीन ने 2024 के सौ प्रभावशाली लोगों की लिस्ट जारी की और इस लिस्ट में भारतिय पहलमान साक्षी मलिक, एक्टरस आलिया भट और माक्रोसॉफ्ट के सीओ सत्या नडेला को शामिल किया गया। इसके साथ ही रूसी राष्टपती पुतिन के विरोधी रहे अलेक्सी नवालनी की पत्नी यूलिया नवालनिया को भी इस लिस्ट में शामिल किया गया। इस लिए इस बार चुनावायोग ने वहां के लोगों को जागरूप करने के लिए कई अभियान चला है। चुनावायोग के अभियान का हिस्सा बन गया। और गडवाली भाशा में ये गाना बना डाला। उत्तराखंड की सभी पांच लोगसबा सीटों पर पहले चरण में मतदान होगा। और इससे पहले चुनावायोग उत्तरकाशी में इस गाने के जरीए लोगों को जागरूप करने में जुड़ गया। उत्तरकाशी उत्तराखंड की टीहरी कडवाल लोगसबा सीट का इससा है। उत्तर लोगसबा चुनाव के पहले चरण के तहट महाराश्ट के विधर्व इलाके की पांच सीटों पर वोटिंग होगी। यानि महाराश्ट के पूरवी इससे के तहट आने वाले विधर्व इलाके में कॉंग्रेस और बीजेपी के बीच चक्कर है। विधर्व वो इलाका है जहां हमेशा सूखे की मार पड़ती है। किसानों के आत्मत्या करने की वज़े से भी ये इलाका हमेशा सुर्खियों मेरा। इसके लावा विधर्व के तहट आने वाली गड़ चिरॉली और चंदरपूर लोगसबा सीट नकसलियों का गण मानी जाती है। इसलिए इन दोनों सीटों पर शांती पूर्ण मतदान करना एक बड़ी चुनोती है। इस बार विधर्व की इन पांच सीटों पर बीजेपी विकास के नाम पर कॉंग्रेस का सफाय करने का दम भर रही है। जबकि कॉंग्रेस किसी तरह खुद को जिंदा रखने की कोशिच में जुटी है। इन में नागपूर लोगसबा सीट होट सीट है क्योंकि इस सीट से केंदरिय मंत्री नितिन गटकरी बीजेपी से तीसरी बार चुनावी मैदान में। जबकि उनके सामने कॉंग्रेस ने विकास ठाकरे को अपना उम्मीदवार बनाया। पवार के लिए समर्थन मांगा था। उन्होंने सीट पर सुप्रिया सुले की जीत का जिक्र किया था और लोगों से अपील की थी कि इस बार वो बारामती में पवार परिवार की बेटी और बहु की लड़ाई होगी और इसलिए महराष्ट की इस होट सीट पर नज़र रहे जब्त की गई समपत्ती में जुहू का एक फ्लाट, पुणे का एक बंगला और राजगुंद्रा के नाम से कई शेयर भी शामिल है। तो अगले साल के अंग तक इंसान को अंत्रिक्ष में भेजा जाएगा। दूसरे चरण में राजिस्तान की 13 सीटों पर वोटिंग 26 अपरेल को होगी। लेकिन राजिस्तान में होने वाले पहले चरण के चुनाम में ही मोधी सरकार में शामिल दो केंद्रिय मंत्रियों के किस्मत का फैसला होगा। पीकानेर सीट पर केंद्रिय मंत्री अरजुनराम मेगवाल मैदान में हैं जबकि अलवर लोगसबा सीट पर भुपेंद्रियादव चुनाम लड़ रहे हैं। दस पर बीजेपी का मुकाबला कॉंग्रेस से है जबकि दो सीटों पर मुकाबला कॉंग्रेस के सयोगी तलों से इन में नागौर सीट पर हनुमान बेनिवाल की पार्टी आरेलपी और सीकर लोगसबा सीट पर CPIM का उम्मीदवार चुनाम मैदान में पिछली बार इन सभी स सीट पर हनुमान बेनिवाल से हारने वाली कॉंग्रेस की जोती मिर्दा इस बार बीजेपी की उम्मीदवार है मतलब दोनों प्रत्याशियों ने पाला भले ही बदल लिया हो लेकिन इस मुकाबले के दोनों खिलाड़ी वहीं है जो बान साल पहले थे पहले चरण की कुल 12 म सबकी नजरे हैं वो है चुरू लोकसवा सीट क्योंकि बीजेपी चोड़कर कॉंग्रेस में आये राहुल कस्वा का सीधा मुकाबला वहां बीजेपी से ही है अर्याणा की सीमा से लगने वाली ये लोकसवासीट कॉंग्रेस उम्मीदवार राहुल कस्वा के लिए नाक का स 2019 में उन्होंने बीजेपी की टिकेट पर चुनाव जीता था लेकिन 2024 के चुनाव से पहले माहौल बदल गया बीजेपी ने उनकी टिकेट काटकर पूरू पैरलिंपिक खिलाडी देवेंदर जहजरिया को ठुमा दी टिकेट कटने के बाद राहूल कस्वान नाराज हो गए थ फिर मैदान में उतरने का ऐलान करते हुए कॉंग्रेस का हाथ थाम लिया था और कॉंग्रेस ने भी उन्हें बिना देर किये चुरू लोगसबा सीट से ही अपना उम्मीद्वार बना दिया बीजेपी से टिकेट कटने के बाद राहूल कस्वाने चुरू में जीत को अपनी दिल्ली के नजदीक उत्तरपुदेश के नॉयडा में पुलिस ने एक ड्रग्स फैक्टरी का भंडा फोर्ड करने का दावा किया पुलिस ने यहां से करीब 100 करोड रुपए के ड्रग्स के साथ नाइजीरिया के दो नागरिकों को ग्रफतार कर लिया पुलिस के मताबिक य नाच में एक महीने का समय और लगेगा जीन में सेयुक्त राष्ट के प्रतनिती सिधार चेटर जी ने शूननी से भी नीचे के तापमान में योग किया खास बात ये कि उन्होंने बीजिंग में शर्टलेस होकर योग के कई आसन किये जिसका वीडियो सोशल मीडिया पर वा ब्रजबूशन शर्ण सिंग यूपी की कैसरगन सीट से सांसद है और बीजेपी ने उनकी सीट से अब तक उम्मीदवार का एलान नहीं किया है और माना जा रहा है कि कोर्ट के फैसले के बाद ब्रजबूशन सिंग की उम्मीदवारी पर फैसला लिया जाएगा कैसरगन सीट पर पांश में चरण में यानी 20 मई को वोट डाले जाएंगे और उनके लिए नॉमिनेशन के आखरी तारीख 3 मई है ब्रजबूशन चरण सिंग ने टिकेट से जुड़े सवाल का जवाब भी भगवान पर छोड़ दिया महिला पहलवान से छेड़शार के केस में ब्रजबूशन की तरव से एक नई आचिका दी गई और कागया की शिकायत करने वाली महिला के बयान में विरोध हवास है ये भी बताय गया कि जिस वक्त की शिकायत महिला पहलवान ने की उस वक्त वो देश से बाहर थे अपनी दलील के समर्थन में उन्होंने पासपोर्ट की कॉपी भी कोट को दी रजभूशन शरण सिंग ने मामले की फिर से जांच कराने की मांग की जिसके बाद कोट ने 26 अपरेल को मामले की अगली तारीख तै कर दी इस बीच DRDO ने क्रूज मिसाइल का सफल परीक्षण कर एक और बड़ी कामयावी आसिल कर ली सेना के लिए रिसरच करने वाली संस्ता DRDO ने ओडिशा के चांदिपूर में स्वदेशी तक्नीक से बनी निर्भः क्रूज मिसाइल का सफल परीक्षण किया DRDO के मुताविक ये घातक मिसाइल 300 किलो तक विस्फुटक लेकर वार कर सकती है और इसकी रेंज 1500 किलोमीटर है खास बातिये की कम उचाई से भी इस मिसाइल से हमला किया जा सकता है चिन्नाई सुपर किंग्स के बलेबाज डेवन कॉनवे चोट की वज़े से IPL से बाहर हो गए इसके बाद चिन्नाई सुपर किंग्स ने इंग्लिंड के तेज गेंबाज रिचर्ट ग्लीसन को उनकी जगा टीम में शामिल कर लिया पज़ाब के तरन तारण में पाकिस्तान सीमा के नस्दीक B.S.F. ने एक पाकिस्तानी ड्रोन बरामत करने का तावा किया B.S.F. के तलाशी अभ्यान के दोरान इस ड्रोन को जब्त किया गया B.S.F. के मताबिक ये ड्रोन चीन में बना दो उदर खबरे की पश्चिमेशिया में तनाव के बाद एर रूट में बदलाव की वज़े से हवाई किराया बढ़ सकता है खबरे की आने वाले दिनों में अमेरिका और कैनेडा समेथ यॉरप के देशों में जाने के लिए हवाई किराया महंगा हो सकता है क्योंकि पश्चिमेशिया में जारी तनाव की वज़े से सभी एरलाइन कमपनिया इरान की एर स्वेस से बच रही हैं लेकिन इससे उन्हें लंबा रास्ता थै करना पड़ रहा है खबरे की रूट में बदलाव की वज़े से एर इंडिया, इंडिको और विस्तारा समेथ दूसरी एरलाइन कमपनिया किराया पढ़ाने की तैयारी में रॉटर्स ने दावा किया कि एलेक्ट्रिक कार बनाने वाली दुनिया की सबसे बड़ी कमपनी टेसला के मालिक इलॉन मस्क भारत में 300 करोड डॉलर यानि भारते रुपयों में करीब 25,000 करोड का निवेश कर सकते हैं इलॉन मस्क इसी महीने भारत की आत्रा पराने वाले हैं दावा किया गया कि वो टेसला की फैक्ट्री लगाने के अलावा भारत में दूसरे कारोबार की भी योज़ना बना रहे है सेंउक्तराश्ट ने गाजा और वेस्ट बैंक में सहायता पहुंचाने के लिए 281 करोड डॉलर यानि भारते रुपयों में करीब 24,000 करोड रुपय की मांग की सेंउक्तराश्ट के मताबिक गाजा के 30 लाग फिलिस्तीनियों के पास खाना और स्वच्छ पानी की कमी है और अगर उन्हें जल्द मदद नहीं पहुचाए गई तो वहां के हालाद बद से बत्तर हो सकते हैं इधर लोगसभा चुनाव के पहले चरण के तहित उत्तराखंड की सभी पांच सीटों पर वोट डाले जाएंगे मतलब पहले ही चरण में उत्तराखंड में लोगसभा के चुनाव निपड जाएंगे क्योंकि हरिद्वार लोगसभा सीट से उत्तराखंड के पूर्व मुख्यमंतरी और कॉंग्रेस के कददावर नेता हरीश रावत के बेटे विरेंद्र रावत चुनावी मैदान में ताल ठोक रहे हैं क्योंकि उनके सामने बीजेपी ने पूर्व मुख्यमंतरी त्रिवेंद्र सिंग रावत को उतारा मतलब हरिद्वार लोगसभा सीट पर लड़ाई रावत वर्सेज रावत की है एक तरफ विरेंद्र रावत दूसरी तरफ त्रिवेंद्र सिंग रावत जीत का सहरा किसके स वाल सीट पर भी लोगों की निगाठी की है क्योंकि इस सीट से बीजे पी ने राज्य सभा सांसत अनिल बुलूनी को मैदान में उता रहा है और कॉंग्रेस ने गणेश गोदियाल पर अपना भरोसा जता है हालांकि पिछले दो लोग सभा चुनावर से राज्य की सभी सीटो एक्टर नमाजद्दीन सिद्यकी को उत्तर प्रदेश के मजफर नगर की विशेश पॉक्सो कोट से बड़ी राहत मिल गई कोट ने चेरचाड के मामले में उन्हें क्लीन चिट देने वाली बुलिस की क्लोजर रिपोर्ट को मनजूर कर लिया एक्टर नमाजद्दीन सिद्यकी की पत्नी आलिया ने उनके खलाब छेरचाड का मामला दर्च कराया था खबर है कि रूस के एक आदमी ने अपने आठ महीने के बच्चे को खाना खिलाने के बजाए धूत की रोशनी से जिन्दा रखना चाहा बारतिये शत्रंच खिलाडी ग्रैंड मास्टर विदिद गुजराती को कैंडिडेट्स टॉर्णमेंट के ग्यारवे राउंड में हार का सामना करना पड़ा उन्हें रूस के खिलाडी इएन निबुमिशी ने हरा दिया उस आदमी के शव को वील्चेर पर बैठातर उस बैंक तक ले गए और बैंक कर्मियों को उस पर शक न हो इसके लिए वो लगातार उससे बात करती रही लोन के कागजों पर साइन करवाने के लिए उसने उस शव के हाथ में एक पैन भी थमाया लेकिन वो उसे ठीक से पकड़ी नहीं पाया इस दोरान जब बार बार उसका सिर आगे की तरफ जुक रहा था तो वो उसे समालती नजर आई ऐसे में वहां मौझूद बैंक कर्मियों को उस पर शक हुआ लेकिन वो जल्द से जल्द उन कागजों पर साइन करवाना चाहती थी इसलिए वो उससे ऐसे बात कर रही थी जमानो वो एक जीता जाकता इंसान हो लेकिन उस महिला की तमाम कोशिश के बावजूद जब बैंक कर्मियों का शक दूर नहीं हुआ तो उन्होंने पुलिस को इसकी जानकारी दी और पुलिस ने वहां पहुँच कर उस महिला को गिरफतार कर दिया जांच में सामने आया कि उस बुजूर की कई घंटों पहले ही मौत हो चुकी थी लेकिन परीब टीन लाग का लोन लेने के लिए वो उस शव को वीलचेर पर बैठा कर बैंक टक ले आई दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविन केजरिवाल पर E.D. के अधिकारियों ने बड़ा आरोप लगाया और दावा किया कि वो जान बूज कर अपने शुगर लेवल बढ़ाने वाला खाना खा रही है पीडी के अधिकारियों ने दलील दी कि अर्विन केजरिवाल अपनी जमानत की दलीलों को मजबूत करने के लिए ऐसा कर रहा है जिसके बाद अर्विन केजरिवाल पर सियासी हमले तो तेज हो ही गए तेहार जेल में उनके डायट चार्ट की तस्वीरे में सामने आगे 18 दिन से तेहार जेल में बंद अर्विन केजरिवाल को टाइप 2 डायबिटीज है लेकिन उनके डायट चार्ट में हर दिन के खाने में स्वीट यानि मिठाई जरूर मौझूद है जेल में अर्विन केजरिवाल को रोजाना अलग खाना दिया जा रहा है और यह वही खाना है जो घर से बन कर आता है. अधालत ने इसके लिए उन्हें अलग से इजाज़त दी है। लेकिन घर से आने वाला खाना डॉक्टर के बनाए इसी डायट चार्ट के आधार पर तयार होता है। इस चार्ट के दूसरे कॉलम में तारीख लिखिए और आखरी कॉलम में डिनर में मिलने वाला खाना चार्ट के मुताबिक उनके डिनर में रोटी कम या जादा हो सकती है सबसियां बदल सकती है लेकिन किसी भी दिन उनके डिनर से स्वीट यानि मिठाई कम नहीं की जाती यहां तक कि डॉक्टर ने उनके डायट चार्ट में आलू पूरी तक जोड़ी है जबकि ED के वकीलों ने कोट में दावा किया कि डाविटीज के किसी भी मरीज को इस तरह के खाने और खासतोर पर मिठाई खाने की सला कोई डॉक्टर नहीं दे सकता तकि अदालत को ये बताया जा सके कि जेल में रहने की वज़े से उनका शुगर लेवल बढ़ रहा कोट में ED के वकील ने बताया कि तिहार जेल से केजरिवाल के खाने और दौवाओं की जानकारी मांगने पर उनके डायट का पता चला जबकि केजरिवाल के वकील ने कोट को बताया कि ED के वकील सिर्फ मीडिया की वज़े से इस तरह के आरोप लगा रहे हैं यह जानकारी तब सामने आई जब अर्विंद केजरिवाल ने विडियो कॉन्फरेंसिंग के जरीए डॉक्टर से मेडिकल कंसल्टेशन की मांग की और इसके लिए कोट में याचिका डाली गई याचिका पर सुनवाई शुरू हुई तो अर्विंद केजरिवाल के वकील ने कोट को उनकी सेहत के बारे में बताया और ये जानकारी दी कि अर्विंद केजरिवाल का बलड शुकर लेवल तेजी से उपर नीचे हो रहा जिससे उनकी बीमारी बढ़ने का खत्रा इसी के बाद एडी के वकीलों ने अर्विंद केजरिवाल के डायट चार्ट की जाच शुरू कर दी जिसके बाद ये जानकारी सामने आई अठारा दिनों से तिहार जेल में मौझूद अर्विंद केजरिवाल की खराब सेहत के कारण कोट ने उन्हें घर का खाना खाने की इजाज़त दी हुई है और जेल में उनके खाने का वक्त भी तै जानकारी के मुताबिक जेल में बंद अर्विंद केजरिवाल का दिन सुबह साड़े चे बजे शुरू होता है और उसी वक्त उन्हें नाश्ता दिया जाता नाश्ते में उन्हें चाय और अंडों के अलावा फल या कुछ और हलका खाना भी दिया जाता लगभग 11 बजे उनके लंच का समय होता है लंच में उन्हें डाल, सबसी, रोटी, चावल और फल दिये जाते हैं अलाएंकि हर दिन का मेन्यू अलग रखा जाता और शाम साड़े 5 बजे ही उन्हें डिनर दिया जाता डिनर में भी उनके लिए हर दिन का मेन्यू अलग होता है जिसमें फल और मिठाई भी रखी जाती है ED का आरोप यह है कि दिल्ली के CM जान बूच कर हाई शुगर और हाई काब डायट ले रहे हैं ताकि उनका ब्लड शुगर लेवल बढ़ जाए और उन्हें समानत मिलना आसान हो जाए इस जानकारी के सामने आते ही सियासी बवाल मचने में भी देर नहीं लगी बीजेपी ने आम आदमी पार्टी और अर्विन केजरिवाल पर तीके हमले शुरू कर दिये और बीजेपी सांसद मनोश तिवारी ने तो उन्हें गाजियाबाद की डासना जेल में शिफ्ट करने की सलह दे दी दूसरी तरफ अर्विन केजरिवाल के डाएट चार्ट में अंडों का जिक्र देखकर बीजेपी ने नया हमला शुरू कर दिया जब तीसरा नवरातरा था उसे दिन शिरिमान जी अंडे खा रहे हैं आनके आम आदमी पार्टी ने साजिश का रोप लगाया ये अर्विन केजरिवाल जी की जान लेने की साजिश है डायेट पर कोट में हुए विवात के बाद अर्विन केजरिवाल ने याचिका वापस ले ली और नए सिरे से याचिका डालने का एलान किया इस बीच बेंगलूरू में एक महिला ने स्कूटर पर सफर के दौरान अपने बच्चे की जान खत्रे में डाल दी मेंगलूरू में एक बच्चे को स्कूटर के फुटरेस्ट पर खड़ा करके सफर कराने का एक वीडियो वायरल हुआ आरोपै के स्कूटर पर सवार एक महिला उस बच्चे को फुटरेस्ट पर खड़ा करवाकर सफर करा रही थी जबकि एक दूसरा आद्मियों स्कूटर को चला रहा था कैनडा में हुई वहां की सबसे बड़ी सोने की चोरी के मामले में वहां की पुलिस ने पांच आरोपियों को गिरफतार करने का दावा किया पुलिस के मताबिक पिशले साल तोरोंटो एरपोर्ट पर 6600 सोने की चड़ों की चोरी हो गई थी इनकी क्रीमत एक करोड़ चालीस लाख डॉलर यानि भारती रुपव में करीब 110 करोड रुपए थी बेंगलूरू एरपोर्ट पर 24 घंटे से जादा समय बिताने का दावा करने वाले यूट्यूबर विकास गौड़ा को गिरफतार कर लिया गया उस पर आरोफ है कि वो 7 अपरेल को 24 घंटे से जादा समय तक एरपोर्ट पड़ रहा और उसने सुरक्षा के अंदेखी करते हुए वीडियो बनाये थे इसके बाद उसने इस वीडियो को यूट्यूब पर अप्लोड कर दिया था उदर लोगसबा चुनाव के पहले चरण में मद्यप्रदेश में कॉंग्रेस के गढ़ चिंदवाडा समेथ 6 लोगसबा सीटों पर भी वोटिंग होगी चिंदवाडा कॉंग्रेस की वो सीट है जहां बीजेपी को कभी काम्याबी नहीं मिली इस सीट से कॉंग्रेस के सबसे भरोसे मन नेताओं में एक कमलनाथ के बेटे नकुलनाथ चुनावी मैदान में है और इसलिए ये होट सीट मानी जा रही है क्योंकि पिछले 44 साल से चिंदवाडा सीट पर कॉंग्रेस ने कभी हार का मों नहीं देखा इस बार भी इस सीट पर नकुलनाथ कॉंग्रेस के उम्मीदवार हैं और उन्हें चुनाथी देने के लिए बीजेपी ने उनके सामने विवेक बंटी साहू को मैदान में उता रहा है चिंदवाडा समेथ पहले चरण के तहट आने वाली सभी 6 सीटें राज्य के पूर्वी हिस्से में मौझूद हैं सिर्फ चिंदवाडा पर कॉंग्रेस का कभजा है जबकि बाकी की सभी सीटों पर बीजेपी का परचम लेरा रहा है इस बीश लोगसभा चुनाव के पहले चरण में दक्षिंद भारत के सबसे बड़े राज्य तमिलनाड की सभी 49 सीटों पर चुनाव होगा चुनाव आयोग ने तमिलनाड में एक ही चरण में मतदान कराने का फैसला किया था चार सो लोगसभा सीट जीतने का लक्ष लेकर मैदान में उत्री बीजेपी की कोशिश तमिलनाड में बड़ी काम्याबी आसल करने की है लेकिन वहाँ उसकी रहा इतनी आसान नहीं होने वाली क्योंकि वहाँ इजबार के लोगसभा चुनाव में तीन गड़ बंधन मैदान में बीजेपी ने इस मुद्दे को तमिलनाड में भुणाने की कोशिश की प्रधान मंतरी के साथ तमिलनाड में बीजेपी के अध्यक्ष अन्ना मलाई ने अपनी हर रैली और जन सभा में इसे जोर शोर से उठाया अन्नामलाई तमिलनाडो की सबसे चचेसी कोयमबदूर से मैदान में हैं. अन्ना मलाई के चुनावी मैदान में उतरने से कोयम्बतूर सीट तमिलनाड की सबसे होट सीट बन गए। लोगसभा चुनाव में बीजेपी यहां नमबर दो की पार्टी है क्योंकि पिछले दो लोगसभा चुनाव में कोईमबतूर सीट पर बीजेपी ने उम्मीद से बढ़कर प्रदशन किया थे। बीजेपी के उम्मीदवार यहां दोनों बार दूसरे नमबर पर थे और बीजेपी को इस बार उम्मीद है कि अन्नमलाई इस बार कोईमबतूर में बड़ी जीत दच कर लेंगे। इस बीज वो लोग कुछ देर रुके और फिर फाइरिंग शुरू कर दी। बता गया कि उस वक्त दुकान का मालिक भी दुकान में मौजूद था हलाकि इस वारदात के बाद पुलिस ने केस दर्च कर लिया। सयुक्तराष्ट सुरक्षा परिशद में भारत की स्थाई सदस्ता को लेकर इलॉन मस्क के बयान पर अमेरिका की प्रतुक्रिया सामनी आई। वहां के विदेश वंत्राले ने साफ कर दिया कि अमेरिका सुरक्षा परिशद समेथ सयुक्तराष्ट के दूसरे संस्थानों में सुधार का समर्थन करता है। यही नहीं अमेरिका ने इन संस्थानों में बड़लाव की वकालत भी की। इससे पहले एलॉन मस्क ने सुरक्षा परिशद में भारत को स्थाई सदस्ता न देने को बेतुका पताया था। दिकज आईटी कंपनी इंफिसिस के कर्मचारियों की संख्या पिछले 23 साल में पहली बार घट गई। कंपनी के मताबिक पिछले वित्तवर्ष के मुकाबले 2023-2024 में इंफिसिस के करीब 26,000 करमचारियों की नौकरी चली गए। किहार की होट सीट जमुई में तेजस्वी की सबा के दौरान चिराख पासवान के परिवार को गालियां देने का एक वीडियो वायरल हो गया और इस वीडियो पर बवाल मच गया। वीडियो दो दिन पहले का बताया गया। इसे एंडिये के साथ मिलकर चुनाव लड़ रहे इंदुस्तानी हवाम मोर्चा के अध्यक जितनराम माजी ने भी शेयर किया। और इसमें तेजस्वी के मंच के सामने से एक आदमी चिराख पासवान और उनके परिवार को गालियां देता सुनाई दिया। पासवान के लिए बोले जा रहे अब शब्दुस्तानी है। पासवान में हुई तेजस्वी की सभा का है। ये वीडियो पहले चरण के मतदान से ठीक पहले वारल हुआ। और वीडियो वारल होने के बाद सियासी बबाद चड़ गया। चिराख पासवान तो भड़क गये। उन्होंने सीधा तेजस्वी आदव से सवाल पूछा। उन्होंने दो टुक बोल दिया कि अगर इस तरह की घटना उनके सामने हुई होती तो वो मूँ तोड जवाब देते। और उसी वक्त उस आदमी को सबक सिखाते। ये बोलते हुए चिराख घुस्च में दिखे। चिराख पास्वान भले ही तेजस्वी से नाराज हों लेकिन तेजस्वी ने सफाई दी कि उन्हें इस बात की जानकारी ही नहीं थी कि मंच के सामने से चिराख के परिवार को गालियां दी गें। तेजस्वी भले ही सफाई दें लेकिन पहले चरण के चुनाव से पहले वारल हुए इस वीडियो ने बिहार का सियासी पारा चड़ा दिया। क्योंकि ये वीडियो जमुई का है और जमुई में पहले चरण में मतदान होगा। और इसलिए तेजस्वी आदव ने जमुई में कई रैलियां की और उन्हीं रैलियों में एक पर विवाद हो गया। आरोब लगा कि तेजस्वी ने चिराग के परिवार को अपशब्द बोले जाने के मामले की अंदेखी की। और इसी मुद्डे पर तेजस्वी आदव और चिराग पासवान आमने सामने आ गए। इन दोनों नेताओं ने बिहार की होट सीट जमुई में जीत के लिए जमीन आस्वान एक कर दिया। चिराग पासवान और निशा भारती रीना पासवान और रामविलास पासवान के बच्चे हैं। और राजकुमारी देवी और रामिलास पासवान की दो बेटियां हैं आशा और उशा और कहते हैं कि दोनों सो तेली बहनों से चिराग पासवान के रिष्टे अच्छे नहीं हैं और उन्होंने उनसे दूरी बनाये रखी लेकिन अपनी सगी बहन निशा भारती के पती अरुण भारती को चिराग ने वो सीट दे दी जिस सीट पर वो 2014 और 2019 में चुनाव लड़े थे लेकिन इस बार चिराग पासवान बिहार के हाजीपुर से चुनाव लड़ेंगे और इसके लिए चिराग पासवान ने अपने चाचा पचुपती पारस तक से लड़ाई कर ली थी और जीत उनकी हुई थी इसके बाद चिराग ने अलान किया था कि जमुई में उनके जीजा यानी अरुन भारती चुनाव लड़ेंगे और उन्होंने अरुन भारती के लिए वहां धुआ धार चुनाव प्रचार भी किया और इसलिए वो यहां बाहरी प्रत्याशी वाली सियासत भी कर रही है और इस सीट पर पहली बार आर्जेडी को जीत दिलाने की कोशिश कर रही है क्योंकि 2009 से अस्तित्व में आई जमुई सीट पर लगातार NDA का कबजा रहा लेकिन इस बार इस होट सीट पर नजर है क्योंकि चिराग चुनाव नहीं लड़ रहे है और उन्होंने अपने जीजा को मैदान में उता रहा है और आर्जेडी प्रत्याशी उन्हें बाहरी बता रही है और बीजेपी दक्षण बिहार की इन चारों सीटों पर 2024 में भी खब्जा बनाये रखना चाती है क्योंकि इन चार सीटों में दो पर यानि गया और जमुई में बीजेपी की सहयोगी पार्टियां चुनाव लड़ रही है गया में हैम के जीतनराम माजी मैदान में है बीजेपी ने सोशल मीडिया पर कई वीडियो पोस्ट कर पश्चमंगाल में राम नौमी के जलूस पर हमला होने का दावा किया बीजेपी ने इस हमले के लिए पश्चमंगाल की मुख्यमंत्री ममता बेनर्जी को जिम्मेदार ठहराते हुए उन पर लोगों को उकसाने का आरोप लगाया क्योंकि बीजेपी ने जो वीडियो पोस्ट किये उनमें कुछ लोग घरों की छटों से पत्थर और बंबर साते नजर आये लगातार हो रही बंबारी की वज़े से वहां भगदड मच गए पूरा इलाका धमाकों की आवाज से गुझ उठा बीजेपी ने ये वीडियो पोस्ट कर आरोप लगाया कि एक रोज पहले मुर्शिदाबाद और मेदनीपूर में निकाले गए राम नौमी के जलूस के दौरान पत्थर बाजी की गई इसके साथ ही बीजेपी ने आरोप लगाया कि पश्च मंगाल की मुक्यमंत्री ममता बेनर्ट जी नहीं इसके लिए लोगों को उकसाया आलकि टीमसी ने बीजेपी को जवाब देने में देर नहीं लगाई राम नौमी के मौके पर पश्च मंगाल के कई हिस्सों में शोभा यात्रा निकाली गई बीजेपी ने आरोप लगाया कि इसी दौरान कई जगों पर शोभा यात्रा पर हमले किये गए और बीजेपी के मुताबिक मुर्शिदाबाद में भी पत्थर बाजी की घटना हुई जिसमें कई लोगों के घायल होने का दावा किया गया और उन्हीं घायलों से मिलने पहुँचे कांग्रेस नेता अधीरंजन चौधरी को लोगों के विरोध का सामना करना पड़ा और गुसाए लोगों ने उन्हें देखते ही नारे लगाने शुरू कर दिये अधीरंजन चौधरी बहरामपूर से मौजूता सांसत है और बहरामपूर लोगसवा सीट मुर्षितबाद जिले में ही आती है कांग्रेस ने इस बार भी अधीरंजन चौधरी को ही बहरामपूर से टिकेट दिये जारकन के लोडगा में राम नॉमी की शोभा यात्रा के दौरान बेकाबू हुई एक गाड़ी ने दो लोगों की जान ले लिये और 24 से जादा लोग बुरी तरह घायल हो गए वहां राम नॉमी के मौके पर शोभा यात्रा निकाली गई और ढोल निगाड़े के साथ राम भक्त राम नाम की धुन पर जूम रहे थे लेकिन तभी दर्दनाक हाद्सा हो गया क्योंकि उस गाड़ी ने शोभा यात्रा में शामिल हुए लोगों को एक जटके में रौन दिया वहां वो गाड़ी सड़क पर चलती भीड को बिल्कुल कुछलती हुई दिखाई दिये ये इतनी जल्दी हुआ कि लोगों को उस गाड़ी से दूर भागने का मौका ही नहीं मिल पाया वीडियो में कुछ देर पहले तक सब सामान ने नजर आया राम नामी के मौके पर शोभा यात्रा में शामिल हुए लोग जूमते काते दिखाई दिये कुछ लोग ढोल बजाते भी दिखे राम नाम की भक्ती में डूबे लोग हाथों में भगवा जंडे लेकर सड़क पर आगे बढ़ते दिखाई दिये तभी अचानक सफेद रंग की वो गाड़ी दोड़ती हुई वहां आई और एक साथ कई लोगों के ऊपर चड़ती हुई आगे बढ़ गई इसके बाद तो चीख पुकार मजगे राम नामी का उतसव एकदम मातब में बदल गया जब तक ड्राइवर ने उस गाड़ी को रोका तब तक वो कई मीटर तक आगे बढ़ चुकी थी और शोभा यात्रा में शामिल कई लोग इसकी चपेट में आ गए आनन फानन में उन लोगों को अस्पताल ले जाए गया लेकिन अस्पताल ले जाने के दोरान उन में दो लोगों की जान चली गए जबकि 24 से ज़्यादा लोगों की हालत गंभीर बताए गए क्योंकि शोभा यात्रा के बीच घुसी वो गाड़ी कहर बनका तूट पड़ी जो हादसे से कुछ देर पहले तक वहां लोगों के ठीक पीछे चल रही थी उस गाड़ी को शोभा यात्रा में इस्तमाल करने के लिए बुलाया गया उसमें साउंड सिस्टम और भगवा जंडे लगाए गया लेकिन वो गाड़ी शोभा यात्रा के लिए काल साबित हो गई लोहर दगा जिले में हुए भीशन हादसे के बाद आरोपी ड्राइवर को ग्रफतार करिया गया वहां राम नौमी के अगले दिन इलाके में सननाटा पसरा नजर आया लोगों ने बाजार बंद करवा दिये और हादसे के खिलाब अपना घुसा जाहिर किया इस वीच जारकन के मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उनाओ अस्पताल पहुँचे और घायलों से मुलाकात की इस दोरान लोहर दगा से बीजे पी के प्रत्याशी समीर उनाओ भी वहां मौझूद रहे उन्होंने राज्जी सरकार से मृतक के परिवार वालों को 20 लाग रुपए की साहयता देने की मांग की इसके साथ ही गायलों को भी 10 लाग रुपए की आर्थिक मदद देने के अपील की गई उदर पश्चे मंगाल के राजजपाल के खलाव ममता बेनर्जी की पार्टी टीमसी चुनाव आयोग पहुंच गई टीमसी ने पश्चे मंगाल के राजपाल सीवी आनन बोस के खलाव चुनाव आयोग में शिकायत दर्च करवाई ममतब एनरजी की पार्टी ने राजजपाल पर लोगसभा चुनाव में हस्तक्षेप करने का आरोप लगाया बिहार में RJD के पूर्व सांसद बुलो मंडल जे डियू में शामिल हो गए भागलपूर से सांसद रह चुके बुलो मंडल इसी सीट से फिर चुनाव लड़ना चाते थे लेकिन महागटबंधन की सीट शेरिंग में भागलपूर सीट कॉंग्रेस को मिलने के बाद वो पार्टी से नाराज चल रहे थे आम आदमी पार्टी ने मेयर पत के लिए महेश कीची और टिप्टी मेयर पत के लिए रविंद्र भार्दवाज को उम्मीदवार बनाया है दिल्ली में 26 अपरेल को मेयर और टिप्टी मेयर के चुनाव होंगे इधर पहले चरण के चुनाव में उत्तपरदेश में बीजेपी और आरेलडी गटबंधन का इम्तिहान होगा, यूपी में पहले चरण में आठ सीटों पर मतदान होगा और 2019 में इनमें पाँच बीजेपी हार गई थी, बीजेपी और आरेलडी पिछले चुनाव में अलग- और इसलिए का जा रहा है कि पहले चरण के चुनाम में उत्तो प्रदेश में बीजेपी और आरलडी गटबंधन की परीक्षा होगी क्योंकि इस गटबंधन की वजए से पस्चिमी यूपी में सियासी समीकरण बदल गए और कहा गया कि बीजेपी का प्रदर्शन पिछली बार से बहतर हो सकता है क्योंकि जैन चौधरी के बीजेपी के साथ आने की वज़े से जाड समुदाय के मतदाता बीजेपी के साथ आ सकते हैं और पश्चिमी यूपी की इन 5 सीटों पर BJP को फाइदा हो सकता है। पहले चरण में यूपी की होट सीट बन चुकी नगीना में भी मतदान होगा। बीएसपी ने जान बूज कर कमजोर उम्मीदवार मैदान में उतारा क्योंकि इससे उनका फाइदा हो सकता है। चंदरशेखर आजाद नगीना में दुआधार प्रचार कर रहा है। आजाद समाज पार्टी कांशी राम के चंदरशेखर आजाद नगीना से लड़ने के लिए समाजवादी पार्टी के खिलाफ हो गए थे। बड़ी बात ये कि वो बीएसपी का विकल्प बनने की भी कोशिश में है। यानि नगीना में दो नहीं चार फ्रत्याशों के बीच कड़ी टक्कर हो सकती है। क्योंकि बीजेपी के ओम कुमार, एसपी के मनोज कुमार और बीएसपी के सुरेंदर पाल के अलावा चंदर शेकर आजाद ने भी नगीना में खुब पसीना बहाया और नगीना की लडाई में ट्विस्ट ला दिया। इसके लावा पश्चिमी यूपी की मुरादाबाद सीट पर भी नजर है पहले चरण में यहां भी मतदान होगा क्योंकि इस बार के चुनाम में महां समाजवादी पार्टी ने जिस तरह से टिकेट का बटवारा किया उसकी खूग चर्चा हुई और यूपी की मुरादाबाद सीट हॉट सीट बन गए क्योंकि समाजवादी पार्टी ने मुरादाबाद में पहले स्टी हसन को उम्मीदवार मनाया था लेकिन नामांकन से पहले खबर आई थी कि समाजवादी पार्टी ने मुरादाबाद सीट से अपना उम्मीदवार बदल दिया और रुची वीरा को टिकेट दे दी यानी मुरादाबाद में समाजबादी पार्टी की उम्मीद्वार के लिए उसी के समर्थकों ने मुसिवत खड़ी कर दी और माना जा रहा है कि मुरादाबाद में बीजेपी के सरवेश सिंग को इसका फायदा हो सकता और उत्तरप्रदेश के ओर्ट सीट रामपूर भी समाजवादी पार्टी की अंदरूनी कले की वज़े से ही चर्चा में रही खबर आई की जेल में बंद आजम खांच आते थे की रामपूर से अखिलेश यादव चुनाव लड़ें लेकिन अखिलेश यादव ने इंकार कर दिया था और रामपूर से इमाम मौलाना मोहिबुला नद्वी को प्रत्याशी बना दिया था इस वज़े से नाराज आजम खांच के समर्थकों ने चुनाव का बहिशकार करने का अलान कर दिया था रामपूर में समाजवादी पार्टी की खींस्तान का आलम ये हो गया कि अखिलेश यादव वहां चुनाव प्रचार तक नहीं करने गए जोकि बीजेपी ने रामपूर से अपने प्रत्याशी घंशाम सिंग लोधी के लिए चुनाव प्रचार करने के लिए अपड़ना यादव को भेजा यानि मुलायम सिंग यादव की बहु ने बीजेपी के लिए वहां चुनाव प्रचार किया लेकिन मुलायम सिंग यादव के बेटे प्रचार में गए ही ने और समाजवादी पार्टी की इसी खींस्तान की वज़े से यूपी की रामपूर भी होट सीट बन गए उतर पहले चरण के चुनाव में यूपी के होट सीट पीली भीत में भी वोट डाले जाएंगे पीली भीत सीट से वरुण गांधी 2019 में चुनाव जीते थे लेकिन 2024 के चुनाव में BJP जोंने टिकेट ही नहीं दी और ये सीट यूपी के होट सीट बन गए क bladder गया ये इस बार BJP के टिकेट पर वरुण गांधी पीली भीत से चुनाव नहीं लड़ रहे हैं बीजेपी ने जब तक ये ऐलान ने किया था तब तक कई अटकलें लगी थी, कहा जा रहा था कि वरुन गांधी को सुल्तानपूर से और मेनका गांधी को पिली भीट से टिकेट मिल सकती है। इसके लावा पहले चरण के चुनाव में उत्त्रप्रदेश की होट सीट सहारनपूर में भी मददान होगा इस सीट पर कॉंग्रेस ने इम्रान मसूद को टिकेट दी और इनके लिए प्रियंका गांधी ने वहाँ चुनाव प्रचार किया था रह्मान की टिकेट काट कर एक दूसरे मुस्लिम उमीदवार माजिद अली को सहारनपूर से टिकेट दे दी और कॉंग्रेस के इम्रान मसूद की राहा मुश्किल कर दी क्योंकि सहारनपूर में मुकाबला त्रिकोणियों हो गया और प्रियंका के रोडशो के बाद तो इस 26 अपरेल तक बढ़ा दी गए दिल्ली की राउजिवन्य कोट इस मामले में 26 अपरेल को सुनवाई करेगी इसके साथ ही कोट ने मनीश सी सोधिया समेथ सभी आरोपियों को उन दस्तावेजों की लिस्ट दिने का निर्देश दिया जिनकी जांच पूरी नहीं हुई है सुप्रीम कोट ने EVM और VVPAT परचियों की 100 प्रतिशत मिलान वाली आचिकाप पर सुनवाई के बाद फैसला सुरक्षित रख लिया इस दोरान चुनाव आयोग ने EVM को पूरी तरह सुरक्षित बताया तो बाद में कोट ने भी इस पर टिपनी की कि हर चीज़ पर अविश्वास नहीं जिता जा सकता गुजिरात के वडोद्रा में भीशन गर्मी से बचाने के लिए ट्राफिक पुलिस ने अपने कर्मियों को एसी वाले हेलमेट दिये इस हेलमेट को पहनने के बाद सिर के चारों और धंडी हवा का जोंका मिलता है इसकी वज़े से लोगों की सिर में गर्मी नहीं लगती उदर हमाचर पुदेश की मंडी लोगसवा सीट से कांगरेज के उम्मीदवार विक्रमदित्य सिंध ने वहाँ से बीजेपी प्रत्याशी कंगना रणोत को बरसाती मेंढख बता दिया कंगना रनौत की एंट्री और विक्रमदित्य सिंग से उनकी टकर की वज़े से मंडी लोकसवा सीट ओड सीट बन गई और इसी सीट पर पिछले कुछ दिनों से जबानी जंग भी जारी है कंगना के पप्पू और बाप दादा वाले बयान के बाद अब विक्रमदित्य सिंग का एक बयान भी चर्चा में है कॉंग्रेस के उम्मीदबार विक्रमदित्य सिंग ने कंगना को बरसाती मेंधक बता दिया मैडम और कल चले जाएंगी बरसाती मेंड़क है तो इनको मैं क्या बोसर है अलाकि विक्रमदित सिंग के सामने ताल ठोक रहीं कंगना रनौत भी अपने अलग अंदाज से उन्हें पछाडने में जुटी हैं कंगना रनौत ने अपने प्रचार के दोरान विक्रमदित सिंग के राज परिवार से होने पर भी तंस किया था मंडी हिमाचल प्रदेश की चार लोकसवा सीटों में एक है जहां आखरी चरण में मत्तदान होगा इस भी 36 गड़ के कांकेर में सुरक्षा बल के अधिकारियों ने दावा किया कि नकसली कमांडर शंकर राओ की अगवाई में नकसलीयों का एक दल लोकसवा चुनाव में गड़बडी फैलाने के लिए अबू जमाड के जंगल में जमा हुए दो दिन पहले सुरक्षा बल के जमानों ने अबू जमाड के जंगल में एक operation चला कर 29 नकसलीयों को डहर कर दिया था क्योंकि सुरक्षाबल के अधिकारियों को ये खबर मिली थी कि कांकेर में चुनाव रोकने के लिए नकसली पोलिंग पार्टी पर हमला करने वाले हैं इस operation की अगवाई कर रहा है सुरक्षाबल के अधिकारी लक्षमन केवट के मुताबिक इसकी सूचना मिलने के बाद नकसलियों के खिलाफ operation शुरू कर दिया गया था। इंकाउंटर स्पेशलिस के नाम से मशूर लक्षमन केवट ने जानकारी दी कि 15 अपरेल को उन्हें नकसलियों के इस खतरनाक प्लान का पता चला था। इसके बाद 16 अपरेल को करीब 400 जवान नकसलियों को घेर ने उनके गढ़ में घुज गया। लेकिन नकसलियों को उनके आने की सूचना पहले ही मिल गई थी। इसलिए नकसलियों ने जंगल में बम लगा दिये थे। नस्दीक पहुँचते ही उन्होंने फाइरिंग शुरू कर दी थे। जंगल में करीब 50 नकसलियों का जमावडा था और वो लगातार फाइरिंग कर रहे थे। ठीक तीन दिन पहले यानि 16 अपरेल को सुरक्षा बल ने अबूज माण के जंगल में एक साथ उन्तीस नकसलियों को मार गिराया था। लेकिन नकसलियों के खिलाब सुरक्षा बलके इस ऑपरेशन पर सियासी घमासान मच गया। क्योंकि कॉंग्रेस की नेता सुप्रिया श्रनेत ने इस ऑपरेशन की जांच की मांग करते हुए मारे गए नकसलियों पर विवादासवत बयान दे दिया उनके इस बयान के सामने आने के बाद बीजेपी उन पर भड़क दे बीजेपी ने कॉंग्रेस पर सेना और सुरक्षा बलके जवानों के अपमान कारोप मर दिया नकसली में आपको शहीद नजर आता है और जो सेना के हमारे शूरवीर है उनमें सडक का गुंड़ा याद आता है बीजेपी ने इस मुद्धे पर कॉंग्रेस को इसलिए भी घेरा क्योंकि मई 2013 में 36 गड़ में ही नकसली हमले में कॉंग्रेस के बड़े नेता नंद कुमार पटेल और पूर्व केंदुरी मंत्री विद्या चरण शुक्ल समेथ 30 से जादा लोग मारे गए थे इधर यूपी की अमेठी लोगसवा सीट पर उस वक्त एक बड़ा ड़ामा हुआ जब गांग्रेस के नेता विकास अग्रहरी के बीजेपी में शामिल होने की खबर आई विकास अगरहरी यूपी कॉंग्रेस के संयोजक है और अमेठी में कॉंग्रेस के सीनियर नेताओं में है लेकिन थोड़ी ही देर बाद विकास अगरहरी मीडिया के सामने आये और बीजेपी में शामिल होने की खबरों को आधार हीन बता दिया और यहां तक की भगवा रंग का अंग वस्तर पहिनाये जाने वाले वीडियो पर भी सवाल उठाए इससे कुछ देर पहले विकास अगरहरी का अमेठी की सानसल स्मिन्ती इरानी के साथ एक वीडियो भी सामने आया थी वीडियो में विकास अग्रहरी के दाई और स्मृति इरानी खड़ी दिखी थी जबकि एक व्यक्ति विकास को भगवा अंगवस्त पहनाता दिखा। दावा किया गया कि विकास अग्रहरी ने कॉंग्रेस छोड़कर बीजेपी जॉइन कर ली। सोशल मीडिया से लेकर टीवी चैनलों और वेबसाइटों तक पर कॉंग्रेस को अमेठी में बड़ा जटका लगने की बात की जाने लेगी। लेकिन विकास अग्रहरी ने दावा कर दिया कि वो तो केवल इलाके की समस्याओं पर बात करने के लिए सांसत से मिलने गए थे। शिष्ठाचार के नाते उनका स्वागत करते हुए अंगवस्त पहनाया गया था। लेकिन उस वीडियो के जरीए लोगों को ब्रहमित किया गया। दोनों लोग भड़क गए। वो उससे हमला करता रहा। उस रेस्टाउंट में खाना खाने पहुंचे वो दोनों लोग और वहां के कर्मशारी जम कर गाली गलोज करते सुनाई दिये। उस रेस्टाउंट के बार काफी देर मारपीट चलती रही और बड़ी संख्या में मौझूद लोग ये जड़ब देखते नजर आए। मारपीट के दोरान वहां सारा सामान बिखर गया। सजावट के लिए लगाये गए गुबारे भी इधर उदर बिखर गये। यात्रियों को निकालने की कोशिश की जा रही है। इसके साथ सभी यात्रियों तक हर संभव मदद भी पहुचाए जा रही है। केंद्री ग्रेह मंत्री अमिच्छा ने गुजरात के गांधी नगर में रोडशो किया। इस दोरान न्यूज 18 से बात करते हुए उन्होंने एक बार फिर एंडिये को 400 सीटे मिलने का दावा दोर आया। प्रकाश चोटाला की पार्टी INLD यानी इंडियन नैशनल लोगदल ने अभय चोटाला को हर्याना की गुरुक्षेत्र लोगसबा सीट से अपना उम्मीद्वार बना दिया। हरयाना के लिए पहली लिस्ट जारी करते हुए पार्टी ने तीन सीटों पर उम्मीद्वारों के नाम का एलान किया। गुरुक्षेत्र के अलावा हिसार से सुनैना चोटाला को तो अंबाला सीट से गुरुप्रीत सिंग को टिकेट दी गई। इधर चंडीगड लोगसबा सीट से पूर्व केंद्रिय मंत्री मनीश तिवारी को उम्मीद्वार बनाय जाने पर चंडीगड कॉंग्रेस में मचे घमासान के बाद पार्टी में सब कुछ ठीक होने का दावा किया गया। और ये दावा कॉंग्रेस नेता राजीव शुक्ल ने किया जो चंडीगड में पवन बनसल से मिलने पहुँचे। दोनों के बीज घर के अंदर क्या बात हुई इसकी जानकारी तो नहीं मिल पाई लेकिन राजीव शुक्ल ने ये जरूर बता दिया कि सब कुछ ठीक है। उदर हर्याना के कुरुक्षेत्र में चुनाव प्रचार करने निकले बीजेपी प्रत्याशी नवीन जिंदल ने बोरियां उठा कर ट्रक में लोड की। नवीन जिंदल दो बार कुरुक्षेत्र से सांसद रह चुके हैं लेकिन तब वो कॉंग्रेस की टिकट पर चुनाव लड़े थे। इस बार वो बीजेपी की टिकट पर चुनाव लड़ रहे हैं। करीब 10 साल तक सियासत से दूर रहे नवीन जिंदल कुछ दिन पहले ही बीजेपी का हिस्सा बने। पार्टी से टिकट मिलने के बाद उन्हें प्रचार में खुब पसीना बहा है। और कुरुक्षेत्र की एक अनाज मंडी में गेहूं की बोरियां ट्रक में लोड करते नजर आए। नवीन जिंदल को इस तरह मंडी में कंधे पर बोरी लिए देखकर लोगों ने तालियां बजाई। और जब उन्होंने बोरी ट्रक में लोड कर दी तो उनके समर्थन में नारे लगाए गए। कुरुक्षेत्र में विपक्षी कटबंधन के उम्मीदवार और आम आदमी पार्टी के नेता सुशील गुपता से होगा। नवीन जिंदल की तरह सुशील गुपता ने भी प्रचार में पूरी ताकट जोंगी। किसानों के बीच पहुंचे और खेतों में फसल काटी यानि सुशील गुपता ने भी चुनाफ प्रचार में कोई कसर नहीं छोड़ी। और हाथों में हसिया लेकर खेतों में पहुंच गए और एक किसान की तरह गेहूं की फसल काटी। ये देखकर उनके साथ आये उनके समर्थकों ने भी यही किया। क्योंकि आम आदमी पार्टी के नेता और कुरुक्षेत्र से विपक्षी गडबंधन के उम्मीदवार सुशील गुपता बिना हिच के खेतों में गये। और फसल काट कर रखनी शुरू कर दी। हर्याना की 10 सीटों पर कॉंग्रेस और आम आदमी पार्टी के बीच गडबंधन हुआ था और इस गडबंधन के तहत आम आदमी पार्टी को हर्याना की जो एक सीट मिली वहां उसने सुशील गुपता को उम्मीदवार बना दिया। और तभी से कॉंग्रेस के पास इस सीट के लिए मजबूत उम्मीदवार नहीं था। खबर है कि इसी वज़े से हर्याना में आम आदमी पार्टी के साथ गडबंधन होते ही उसने कुरुक्षेत्र सीट उसे दे दी। और आम आदमी पार्टी ने हर्याना में पार्टी के अध्यक्ष सुशील गुपता को वहां से टिकेट दे दी। लेकिन बीजेपी ने कॉंग्रेस के नहले पर दहला तब चल दिया जब उसने कुरुक्षेत्र से नवीन जिंदल को प्रत्याशी बना दिया। इधर उत्तर प्रदेश के बिजनौर में दो गाड़ियों की टकर के बाद लोग इतनी बुरी तरीके से भिड़ गए कि पूरे इलाके में दहशत मच गई। वहाँ एक लड़का अपनी मोटरसाइकल से गुजर रहा था इस भी सामने से आ रही है गाड़ी से उसकी मोटरसाइकल टकरा गई। इसी बात पर दोनों पक्ष के लोगों के भी जड़ब हो गई। क्योंकि कई लोग अपने हाथों में डंडे लेकर दर्वाजे के बाहर हंगामा करते रहें। लेकिन उन लोगों को वहाँ से ख़देडने के लिए छट से लोग लगातार पत्तर फिंकते रहें। वहाँ बच्चे, महिलाएं और पुरुष सब उस घर के अंदर गुसने पर आमादा दिखें। तभी छट से एक लड़के ने उनके ऊपर इट गिरा दी। इसके बाद तो कुछ लोग भागते दिखाए दिये। वहाँ हुई इस इंसक जड़प में कई लोग घायल हो गया। बताया गया कि उन दो गाडियों के बीच हुई टक्कर की वज़े से दोनों पक्षों में मार पीट हुई। आलंकि पुलिस ने इस मामले में केस दर्च कर लिया। इस भी जम्मू कश्मीर में आतंकियों की घुसपैट की खबर मिलते ही सुरक्षा एजनसियां अलर्ट हो गई। साक्षी मलिक, एक्ट्रस आलिया भट और मायक्रोसॉट के सीओ सत्या नडेला को शामिल किया गया। इसके साथ ही रूसी राष्टपती पुतिन के विरोधी रहे अलेक्सी नवालनी की पत्नी यूलिया नवालनिया को भी इस लिस्ट में शामिल किया गया। मालदीव में संसदिय चुनाव से पहले वहां के राष्टपती मुहम्मद मुईजू मुश्किलों में गिर गये। मुहम्मद मुईजू पर लगे कथिज ब्रस्टाचार के आरोब की रिपोर्ट लीक होने के बाद विपक्षी नेताओं ने उनके खिलाफ महावयोग चलाने की मांग कर दी। 2018 में उन पर पैसों के लेंदेन को लेकर ब्रस्टाचार के आरोब लगे थे। इधर उत्तरागंड के उत्तरकाशी में मतदाताओं को जागरूग करने के लिए गड़वाली भाषा में बनाया गया गाना सुर्खियों में आ गया। पिछली लोगसवा चुनाव में उत्तरकाशी के 50 से जादा मतदान केंद्रों पर 50 पतिछत से भी कम मतदान हुआ था। इसलिए इस बार चुनाव आयोग ने वहां के लोगों को जागरूग करने के लिए कई अभियान चला है। और गड़वाली भाशा में बनाया गया ये गाना भी उनी में एक है। इस गाने के बोल और संगीत दोनों ही लोगों का ध्यान खींचते हैं और इसलिए ये वाइरल हो गया। ये गाना जीडी प्रिसाद ने बनाया जो पेशे से तो वैग्यानिक हैं लेकिन मतदाताओं को जागरूग करने के लिए चुनाव आयोग के अभियान का हिस्सा बन गया। और गड़वाली भाशा में ये गाना बना डाला। उत्तराखंड की सभी पांच लोगसबा सीटों पर पहले चरण में मतदान होगा। और इससे पहले चुनाव आयोग उत्तरकाशी में इस गाने के जरीए लोगों को जागरूग करने में जुड़ गया। उत्तरकाशी उत्तराखंड की टीहरी गड़वाल लोगसबा सीट का इससा है। चाने में जुटी है जब की बीजेपी के लिए सभी सीटों पर जीत हासिल करना नाक का सवाल बन गया है। हलांके पूरे विदर्ब इलाके में कुल 10 लोगसबा सीटे आती हैं लेकिन पहले चरण में उनमें सिर्फ 5 सीट नातपुर, रामटेक, भंडारा गोंदिया, चंदरपुर और गडचिरोली चिमूर में मतदान होगा। इन सभी लोगसबा सीटों की सीमा एक दूसरे से जुड़ी है। विदर्ब वो इलाका है जहां हमेशा सूखे की मार पड़ती है। किसानों की आत्मत्या करने की वज़े से भी ये इलाका हमेशा सुर्खियों मेरा है। इसके लावा विधर्ब के तहट आने वाली गडचिरोली और चंद्रफुर लोगसबा सीट नकसलियों का गड़ मानी जाती है। इस भीज महाराज की बारामती सीट पर पवार परिवार के दो सदस्यों की टक करता है हो गई क्योंकि बारामती में सुप्रिया सुले और अजीत पवार की पत्नी सुनेत्रा पवार दोनों ने नामांकन दाखिल कर दिया। सुले की जीत का जिक्र किया था और लोगों से अपील की थी कि इस बार वो बारामती में पवार परिवार की बहु को जिताएं। और इसी लिए महराष्ट की इस होट सीट पर नजर रहेगी। इधर एक्ट्रस शिल्पा शेट्टी के पती राज कुंद्रा की करोडों की संपत्ती एडी ने जब्द कर ली। इडी ने बिटकोईन फॉंजी गोटाले के आरोप में एक्ट्रस शिल्पा शेट्टी के पती राज कुंद्रा की परीब 98 करोड की संपत्ती जब्द की गई संपत्ती में जुहू का एक फ्लाट, पुणे का एक बंगला और राज कुंद्रा के नाम से कई शेयर भी शामिल ह इडी ने महराश्ट पुलिस और दिल्ली पुलिस की ओर से दर्च की गई FIR के आधार पर जान शुरू की थी और इसके बाद ये कारवाई की अंत्रिक्ष पर रिसरच करने वाली संस्था इसरो अगले हफते गगन्यान मिशन के तहट एक एहम परीक्षन करेगी इसरो के अध्यक्ष एस सोमनात के मताविक 24 अपरेल को अंत्रिक्ष में एक मानव रहित मिशन का परीक्षन किया जाएगा पता गया कि इसके बाद अगले साल इसी तरह के दो और परीक्षन किये जाएगे और सब कुछ ठीक रहा तो अगले साल के अंग तक इनसान को अंत्रिक्ष में भेजा जाएगा उस्ट्रेलिया ने अपनी राष्ट्रिय सुरक्षा रणनीती जारी करते हुए भारत को रक्षा क्षेत्र में बेहत एहम सयोगी बताया उसने भारत के अलावा जापान के साथ भी सयोग बढ़ाने पर जोड दिया इसके अलावा चीन से तनाव को देखते हुए उस्ट्रेलिया अपना रक्षा बजट बढ़ाने की भी योज़ना बना रहा है इधर लोगसबा चुनाव के पहले चरण में राजिस्थान की जिन 12 सीटों पर मत्दान होना है वहां मैदान में उतरे मोधी सरकार के दो मंत्रियों की साखदाओं पर है राजिस्थान की कुल 25 लोगसबा सीटों पर दो चरणों में मत्दान होगा दूसरे चरण में राजिस्तान की 13 सीटों पर वोटिंग 26 अपरैल को होगी लेकिन राजिस्तान में होने वाले पहले चरण के चुनाव में ही मोधी सरकार में शामिल दो केंदरिय मंतरी अरजुनराम मेगवाल मैदान में हैं की अलवर लोगसबा सीट पर भुपेंद्र रियादव चुनाव लड़ रहे हैं राजिस्थान में पहले चरण की बारा सीटों में दस पर बीजेपी का मुकाबला कॉंग्रेस से है जबकि दो सीटों पर मुकाबला कॉंग्रेस के सयोगी तलों से इन में नागोर सीट पर हनु हनुमान बेनिवाल की पार्टी का गड़बंदन बीजेपी के साथ था लेकिन इस बार हनुमान बेनिवाल विपक्ची खेमे में शामिल हो गए जिबकि 2019 में नागोर सीट पर हनुमान बेनिवाल से हारने वाली कॉंग्रेस की जोती मिर्दा इस बार बीजेपी की उमीदवार है मतलब दोनों प्रत्याशियों ने पाला भले ही बदल लिया हो लेकिन इस मुकाबले के दोनों खिलाडी वही हैं जो बान साल पहले थे पहले चरण की कुल बारा में आठ सीटें ऐसी हैं जहां एक ही जाती के उमीदवारों के बीच सीधी टकर है और इन सीटों पर जिस जाती के उमीदवार को बीजेपी ने टिकेट दी कॉंग्रेस ने भी उसी जाती के प्रत्याशी बरताओं लगा दिया लेकिन राजिस्तान में पहले चरण की वोटिंग में जिस होट सीट पर सबकी नजरे हैं वो है चुरू लोग सबा सीट क्योंकि बीजेपी चोड़कर कॉंग्रेस में आये राहुल कस्वा का सीधा मुकाबला वहां बीजेपी से ही है अर्याणा की सीमा से लगने वाली ये लोग सबा सीट कॉंग्रेस उम्मीदवार राहुल कस्वा के लिए नाक का सवाल बन गई है तो बीजेपी भी किसी भी कीमत पर ये सीट अपने हाथ से फिसलने नहीं देना चाहती है और इसलिए दोनों पार्टियों ने वहां चुनाव प्रचार के दौरान पूरी ताकट जूंक दी थी कॉंग्रेस के उम्मीदवार राहुल कस्वान चुरू से मौजूदा सांसत है 2019 में उन्होंने बीजेपी की टिकट पर चुनाव जीता था लेकिन 2024 के चुनाव से पहले माहौल बदल गया बीजेपी ने उनकी टिकेट काटकर पूरू पैरलिंपिक खिलाडी देवेंदर जहजरिया को थमा दी थी टिकेट कटने के बाद राहुल कस्वान नाराज हो गय थी जिफकी वहां जीत हासल करना बीजेपी के लिए प्रतिष्टा का सवाल बन गया क्योंकि 25 साल से चुरू लोगसबा सीट बीजेपी का अभेद दिफ्किला है मतलब वहां बीजेपी उम्मीनवार को 25 साल से कभी हार का मूँ नहीं देखना पड़ा दिल्ली शराब घोटाले से जुड़े मनी लॉंडरिंग मामले में ED ने दस्तावेज की जांच से जुड़ी स्टेटस रिपोर्ट राउज एविन्यों कोर्ट को सौंप दी ED की तरफ से पेश वकीलों ने कोर्ट को बताया कि इन दस्तावेजों की जांच में एक महीने का समय और लगेगा चीन में सैंउक्तराष्ट के प्रतनिदी सिधार चेटर जी ने शुननी से भी नीचे के तापमान में योग किया खास बात ये कि उन्होंने बीजिंग में शुर्टलेस होकर योग के कई आसन किये जिसका वीडियो सोशल मीडिया पर वाइरल हो गया सिधार चेटर जी को 2020 में चीन में सैंउक्तराष्ट के प्रतनिदी के रूप में न्यूक्त किया गया था इधर महिला पहलवानों से चेट चाड के मामले में 26 अपरेल को फैसला आएगा चेट चाड का रोपी बीजेपी के सांसद ब्रिजभूशन शरंड सिंग पर है कैसरगन सीट पर पांश में चरण में यानी 20 मई को वोट डाले जाएंगे और उनके लिए नॉमिनेशन के आखरी तारीख 3 मई है ब्रजभूशन शरंड सिंग ने टिकेट से जुड़े सवाल का जवाब भी भगवान पर छोड़ दिया महिला पहलवान से छेड़ चाड़ के केस में ब्रजभूशन की तरव से एक नई आचिका दी गई और कहा गया कि शिकायत करने वाली महिला के बयान में विरोध हवास है ये भी बताया गया कि जिस वक्त की शिकायत महिला पहलवान ने की उस वक्त वो देश से बाहर थे अपनी दलील के समर्थन में उन्होंने पासपोर्ट की कॉपी भी कोट को दी रजभूशन शरंड सिंग ने मामले की फिर से जांच कराने की मांग की जिसके बाद कोट ने 26 अपरेल को मामले की अगली तारीख तै कर दी इस बीच डियाडियो ने क्रूज मिसाइल का सफल परीक्षण कर एक और बड़ी कामयाबी आसिल कर ली सेना के लिए रिसर्च करने वाली संस्ता डियाडियो ने ओडिशा के चांदिपूर में स्वदेशी तक्नीक से बनी निर्भः क्रूज मिसाइल का सफल परीक्षण किया डियाडियो के मताविक ये घातक मिसाइल 300 किलो तक विस्फु तक लेकर वार कर सकती है और इसकी रेंज 1500 किलो मीटर है खास बातिये की कम उचाई से भी इस मिसाइल से हमला किया जा सकता है चिन्नई सुपर किंग्स के बलेबाज डेवन कॉनवे चोट की वज़े से IPL से बाहर हो गए इसके बाद चिन्नई सुपर किंग्स ने इंग्लिंड के तेज गेंबाज रिचर्ट गीसन को उनकी जगा टीम में शामिल कर लिया पंजाब के तरन तारण में पाकिस्तान सीमा के नस्दीग बीएसेफ ने एक पाकिस्तानी ड्रोन बरामत करने का दावा किया बीएसेफ के तलाशी अभ्यान के दौरान इस ड्रोन को जब्त किया गया बीएसेफ के मताबिक ये ड्रोन चीन में बना थे उदर खबरे की पश्चिमेशिया में तनाव के बाद एर रूट में बदलाव की वज़े से हवाई किराया बढ़ सकता है खबरे की आने वाले दिनों में अमेरिका और कैनेडा समेथ यॉरप के देशों में जाने के लिए हवाई किराया महंगा हो सकता है क्योंकि पश्चिमेशिया में जारी तनाव की वज़े से सभी एरलाइन कंपनिया इरान की एर स्पेस से बच नहीं लेकिन इससे उन्हें लंबा रास्ता थै करना पड़ रहा है खबरे की रूट में बदलाव की वज़े से एर इंडिया, इंडिगो और विस्तारा समेथ दूसरी एरलाइन कंपनिया किराया बढ़ाने की तैयारी में रॉटर्स ने दावा किया कि एलेक्ट्रिक कार बनाने वाली दुनिया की सबसे बड़ी कंपनी टेसला के मालिक इलॉन मस्क भारत में 300 करोड डॉलर यानि भारते रुपयों में करीब 25,000 करोड का निवेश कर सकते हैं इलॉन मस्क इसी महीने भारत की आत्रा पराने वाले हैं दावा किया गया कि वो टेसला की फैक्ट्री लगाने के अलावा भारत में दूसरे कारोबार की भी योज़ना बना रहे है सेउक्तराश्ट ने गाजा और वेस्ट बैंक में सहायता पहुचाने के लिए 281 करोड डॉलर यानि भारते रुपयों में करीब 24,000 करोड रुपय की मांग की सेउक्तराश्ट के मताबिक गाजा के 30,000 लाग फिलिस्तीनियों के पास खाना और स्वच पानी की कमी है और अगर उन्हें जल्द मदद नहीं पहुचाए गई तो वहां के हालाद बद से बत्तर हो सकते हैं इधर लोगसभा चुनाव के पहले चरण के तहद उत्तराखंड की सभी पांच सीटों पर वोट डाले जाएंगे मतलब पहले ही चरण में उत्तराखंड में लोगसभा के चुनाव निपड जाएंगे लेकिन राज्य की दो सीटे हरिद्वार और पौड़ी गड़वाल सीट पर सब की नजरे टिकी हैं क्योंकि हरिद्वार लोगसभा सीट से उत्तराखंड के पूर्व मुख्यमंतरी और कॉंग्रेस के कत्दावर नेता हरीश रावत के बेटे विरेंद्र रावत चुनावी मैदान में ताल ठोक रहे हैं क्योंकि उनके सामने बीजेपी ने पूर्व मुख्यमंतरी त्रिवेंद्र सिंग रावत को उतारा मतलब हरिद्वार लोगसभा सीट पर लड़ाई रावत वर्सेज रावत की है एक तरफ विरेंद्र रावत दूसरी तरफ त्रिवेंद्र सिंग रावत जीत का सहरा किसके सिर बंदेगा ये चार जुन को पता चलेगा लेकिन अपने बेटे विरेंद रावत को चुनाव जितवाने के लिए हरीश रावत ने जम कर प्रचार किया यहां तक कि उन्होंने दुकान पर खड़े होकर समोसे भी तले इसी वज़े से हरिदवार लोगसबा सीट होट सीट मानी जा रही हरिदवार की तरह पौड़ी कड़वाल सीट पर भी लोगों की निगाठी की क्योंकि इस सीट से बीजेपी ने राज्य सबा सांसत अनिल बुलूनी को मैदान में उता रहा और कॉंग्रेस ने गड़ेश गोदियाल पर अपना भरोसा जिता है हालनकि पिछले दो लोगसबा चुनावर से राज्य की सभी सीटों पर बीजेपी का ही कमल खिल रहा है इस बीज आक्टर नवाजद्दीन सिद्ध्यकी के खिलाव छेर चाड के मामले को खत्म करने पर कोट ने मौर लगा दी आक्टर नवाजद्ध्दीन सिद्ध्ध्यकी को उत्रपुदेश के मुझफर नगर की विशेश वाकसो कोट से बड़ी रहत मिल गी कोट ने चेरचार के मामले में उन्हें क्लीन चिट देने वाली पुलिस की क्लोजर रिपोर्ट को मंजूर कर लिया एक्टर नमाज उत्नीन सिद्धी की पत्नी आलिया ने उनके खलाब चेरचार का मामला दर्च कराया था खबर है कि रूस के एक आदमी ने अपने आठ महीने के बच्चे को खाना खिलाने के बजाए धूत की रोशनी से जिन्दा रखना चाहा जिससे उसके बच्चे की भूख से मौत हो गई आरोफ है कि वो आदमी अपने बच्चे को उसकी मां का दूद पीने से भी रोकता था ताकि उसके बेटे को सूर्य की रोष्टनी से दिव्य शक्तियां अहां से लो सके बाद में वहां की कोट ने उस आरोफी को आठ साल कैद की सजा सुनाई बारतिये शत्रंच खिलाडी ग्रैंड मास्टर विदिद गुजराती को कैंडिडेट्स टॉर्णमेंट के ग्यारवे राउंड में हार का सामना करना पड़ा उन्हें रूस के खिलाडी इएन निबुमिशी ने हरा दिया उस आदमी के शव को वील्चेर पर बैठा कर उस बैंक तक ले गई और बैंक कर्मियों को उस पर शक न हो इसके लिए वो लगातार उससे बात करती रही लोन के कागजों पर साइन करवाने के लिए उसने उस शव के हाथ में एक पैन भी थमाया लेकिन वो उसे ठीक से पकड़ी नहीं पाया इस दोरान जब बार बार उसका सिर आगे की तरफ जुक रहा था तो वो उसे समालती नजर आई ऐसे में वहां मौझूद बैंक कर्मियों को उस पर शक हुआ लेकिन वो जल्द से जल्द उन कागजों पर साइन करवाना चाहती थी इसलिए वो उससे ऐसे बात कर रही थी जमानो वो एक जीता जाकता इंसान हो लेकिन उस महिला की तमाम कोशिश के बावजूद जब बैंक कर्मियों का शक दूर नहीं हुआ तो उन्होंने पुलिस को इसकी जानकारी दी और पुलिस ने वहां पहुँचकर उस महिला को गिरफतार कर दिया जांच में सामने आया कि उस बुजूर की कई घंटों पहले ही मौत हो चुकी थी लेकिन परीब टीन लाग का लोन लेने के लिए वो उस शव को वीलचेर पर बैठा कर बैंक टक ले आई दिल्ली के मुख्यमंतरी अरन केजरिवाल पर एडी के अथिकारियों ने बड़ा आरोब लगाया और दावा किया कि वो जान बूज कर अपने शुगर लेवल बढ़ाने वाला खाना खा रहे हैं E.D. के अधिकारियों ने दलील दी कि अर्विन केजरिवाल अपनी जमानत की दलीलों को मजबूत करने के लिए ऐसा कर रहे है जिसके बाद अर्विन केजरिवाल पर सियासी हमले तो तेज हो ही गए तिहार जेल में उनके डायेट चार्ट की तस्वीरे में सामने आगे 18 दिन से तिहार जेल में बन्द अर्विन केजरिवाल को टॉइब ट्याज़त दी है लेकिन घर से आने वाला खाना डॉक्टर के बनाएं सी डायेट चार्ट के आधार पर तयार होता ए इस चार्ट के दूसरे कॉलम में तारीक लिखिये और आखरी कॉलम में डिनर में मिलने वाला खाना चार्ट के मुताबिक उनके डिनर में रोटी कम या जादा हो सकती है, सबजियां बदल सकती है लेकिन किसी भी दिन उनके डिनर से स्वीट यानी मिठाई कम नहीं की जाती। यहां तक कि डॉक्टर ने उनके डायट चार्ट में आलू पूरी तक जोड़ी है। जबकि एडी के वकीलों ने कोट में दावा किया कि डियाबिटीज के किसी भी मरीज को इस तरह के खाने और खासतोर पर मिठाई खाने की सला कोई डॉक्टर नहीं दे सकता। इसलिए कोट में हुई सुनवाई के बाद अर्विन केजरिवाल की सेहत पर नई बहस शुरू हो गई। जानकारी तब सामने आई जब अर्विन केजरिवाल ने विडियो कॉन्फरेंसिंग के जरिये डॉक्टर से मेडिकल कंसल्टेशन की मांग की। कोट ने उन्हें घर का खाना खाने की इजाज़त दी हुई है। और जेल में उनके खाने का वक्त भीत है। जानकारी के मुताबिक जेल में बंद अर्विन केजरिवाल का दिन सुबह साड़े चे बजे शुरू होता है और उसी वक्त उन्हें नाश्ता दिया जाता। नाश्ते में उन्हें चाय और अंडों के अलावा फल या कुछ और हलका खाना भी दिया जाता है। लगभग 11 बजे उनके लंच का समय होता है। लंच में उन्हें डाल, सबजी, रोटी, चावल और फल दिये जाते हैं। अलागे हर दिन का मेन्यू अलग रखा जाता है। और शाम साड़े 5 बजे ही उन्हें डिनर दिया जाता है। डिनर में भी उनके लिए हर दिन का मेन्यू अलग होता है जिसमें फल और मिठाई भी रखी जाती है। ED का आरोप यह है कि दिल्ली के CM जान बूच कर हाई शुगर और हाई काब डायट ले रहे हैं ताकि उनका ब्लड शुगर लेवल बढ़ जाए। और उन्हें समानत मिलना आसान हो जाए। इस जानकारी के सामने आते ही सियासी बवाल मचने में भी देर नहीं लगी। बीजेपी ने आम आदमी पार्टी और अर्विंद केजरिवाल पर तीके हमले शुरू कर दिये। और बीजेपी सांसद मनोश तिवारी ने तो उन्हें गाजियाबाद की डासना जेल में शिफ्ट करने की सलह दे दी। दूसरी तरफ अर्विंद केजरिवाल के डाएट चार्ट में अंडों का जिक्र देखकर बीजेपी ने नया हमला शुरू कर दिया। गैरत तारिक जब तीसरा नवरातरा था उसे दिन शिरिमान जी अंडे खा रहे हैं। इस बीज बेंगलूरू में एक महिला ने स्कूटर पर सफर के दौरान अपने बच्चे की जान खत्रे में डाल दी। मेंगलूरू में एक बच्चे को स्कूटर के फुटरेस्ट पर खड़ा करके सफर कराने का एक वीडियो वारल हुआ। आरोप है के स्कूटर पर सवार एक महिला उस बच्चे को फुटरेस्ट पर खड़ा करवाकर सफर करा रही थी। कैनडा में हुई वहां की सबसे बड़ी सोने की चोरी के मामले में वहां की पुलिस ने पांच आरोपियों को गिरफतार करने का दावा किया। पुलिस के मताबिक पिशले साल तोरोंटो एरपोर्ट पर 6600 सोने की चड़ों की चोरी हो गई थी। इनकी क्रीमत एक करोड चालीस लाख डॉलर यानि भारती रुपों में करीब 110 करोड रुपए थी। बेंगलूरू एरपोर्ट पर 24 घंटे से जादा समय बिताने का दावा करने वाले यूट्यूबर विकास गौडा को गिरफतार कर लिया गया। उस पर आरोफ है कि वो 7 अपरेल को 24 घंटे से जादा समय तक एरपोर्ट पड़ रहा और उसने सुरक्षा के अंदेखी करते हुए वीडियो बनाये थे। इसके बाद उसने इस वीडियो को यूट्यूब पर अपलोड कर दिया था। उदर लोगसबा चुनाव के पहले चरण में मद्यप्रदेश में कॉंग्रेस के गढ़ चिंदवाडा समेथ 6 लोगसबा सीटों पर भी वोटिंग होगी। मतलब चिंदवाडा ही मद्यप्रदेश की एक ऐसी सीट है जहां बीजेपी अपना कमल कमलनाथ की वज़े से नहीं खिला सकी। इस बार भी इस सीट पर नकुलनाथ कॉंग्रेस के उम्मीदवार हैं और उन्हें चुनाथी देने के लिए बीजेपी ने उनके सामने विवेक बंटी साहू को मैदान में उता रहा है। चिंदवारा समेथ पहले चरण के तहट आने वाली सभी छे सीटें राज्य के पूर्वी हिस्से में मौझूद है। सिर्फ चिंदवारा पर कॉंग्रेस का कब्जा है जबकि बाकी की सभी सीटों पर बीजेपी का पर्चम लेरा रहा है। इस बीश लोगसबा चुनाव के पहले चरण में दक्षिन भारत के सबसे बड़े राज्य तमिलनाड की सभी 49 सीटों पर चुनाव होगा। चुनाव आयोग ने तमिलनाड में एक ही चरण में मतदान कराने का फैसला किया था। चार सो लोगसबा सीट जीतने का लक्ष लेकर मैदान में उत्री बीजेपी की कोशिश तमिलनाड में बड़ी काम्याबी आसल करने किये। लेकिन वहाँ उसकी रहा इतनी आसान नहीं होने वाली क्योंकि वहाँ इस वार के लोगसबा चुनाव में तीन गड़ बंधन मैदान में बीजेपी ने इस मुद्टे को तमिलनाड में बुदाने की कोशिश की। पृधान मंतरी के साथ तमिलनाड में बीजेपी के अध्यक्ष अन्ना मलाई ने अपनी हर रैली और जन्सभा में इसे जोरशोर से उठाया। अन्ना मलाई तमिलनाडों की सबसे चचे सी कोयमबतूर से मैदान में हैं। लोगों की सांसे अठक नहीं क्योंकि एक मोटरसाइकल पर सवार होकर वो बदमाश एक दुकान के बाहर पहुंचे और गोलियों की बॉचार कर दी। और बेखौफ होकर तीनों बदमाश एक एक कर उस दुकान की तरफ गोलियां दाखते दिखाई दिये। उनमें एक बदमाश उस मोटरसाइकल पर सवार नजर आया और उसके दो साथी सडक किनारे खड़े होकर फाइरिंग करते नजर आये। इस बीच वो लोग कुछ देर रुके और फिर फाइरिंग शुरू कर दी। वारदात वाली जगह पर कुछ लोग एक गाड़ी में सवार दिखे लेकिन लगातार हो रही गोली बारी के वज़े से वो गाड़ी वहीं खड़ी रही जिफकी वहां से कुछ दूरी पर बड़ी संख्या में दूसरे लोग मौजूद दिखाई दिये। लेकिन उनमें कोई भी उन बदमाशों को रोकने की हिम्मत नहीं जुटा पाया और काफी देर तक गोलियां बरसाने के बाद उस बदमाश का एक साथी मोटर साइकल पर सवार हो गया लेकिन उसका दूसरा साथी भागने के दौरान फिर फाइरिंग करता दिखे आरोब लग सथाई सदस्ता को लेकर इलॉन मस्क के बयान पर अमेरिका की प्रतिक्रिया सामनी आई वहांके विदेश मंतराले ने साफ कर दिया कि अमेरिका सुरक्षा परिशत समेथ सेयुक्त राष्ट के दूसरे संस्थानों में सुधार का समर्थन करता है यही नहीं अमेरिका ने इन प्तवर्ष के मुकाबले 2023-2024 में इंफिसिस के करीब 26,000 कर्मचारियों की नौकरी चली गए। पहले चरण के मतदान से पहले बिहार की होट सीट जमुई में तेजस्वी की त्रभा के दोरान चिराग पासवान के परिवार को गालियां देने का एक वीडियो वारल हो गया और इस वीडियो पर बवाल मच गया। वीडियो दो दिन पहले का बताया गया इसे अंडिये के साथ मिलकर चुनाव लड़ रहे इंदुस्तानी अवाम मोर्चा के अध्यक जितनराम माजी ने भी शेयर किया। और इसमें तेजस्वी के मंच के सामने से एक आदमी चिराख पासवान और उनके परिवार को गालियां देता सुनाई दिया। चिराख पासवान के लिए बोले जा रहे अब शब्द। वीडियो में तेजस्वी आदव माइक से बोलते दिखाई दिये और उनके ठीक बगल में जमुई से आरजेडी की प्रत्याशी अर्चना रविदास खड़ी दिखाई दिखाई दिए। और उनके ठीक सामने से किसी आदमी ने चिराख पासवान और उनके परिवार को उल्टा सीधा बोला। बता गया कि वीडियो दो दिन पहले जमुई में हुई तेजस्वी की सभागा है। ये वीडियो पहले चरण के मतदान से ठीक पहले वारल हुआ। चिराख यहीं नहीं रुके। उन्होंने दो टुक बोल दिया कि सियासत अपनी जगा है और परिवार अपनी जगा क्योंकि वो राबडी देवी या मीसा भारती की अपनी मां और बहन की तरह इज़त करते हैं। चिराख पास्वान भले ही तेजस्वी से नाराज हों लेकिन तेजस्वी ने सफाई दी कि उन्हें इस बात की जानकारी ही नहीं थी कि मंच के सामने से चिराख के परिवार को गालियां दी गए। तेजस्वी भले ही सफाई दें लेकिन पहले चरण के चुनाव से पहले वाइरल हुए इस वीडियो ने बिहार का सियासी पारा चड़ा दिया त्यूकि ये वीडियो जमुई का है और जमुई में पहले चरण में मतदान होगा। और इसलिए तेजस्वी आदव ने जमुई में कई रैलियां की और उन्ही रैलियों में एक पर विवाद हो गया। वो चिराग पासवान की सगी बहन निशा भारती के पती हैं। निशा भारती के अलावा चिराग पासवान की दो सौतेली बहने भी हैं। क्योंकि रामविलास पासवान ने दो शादियां की थी। उनकी पहली पत्नी का नाम राजकुमारी देवी था और दूसरी पत्नी का नाम है रीना पासवान चिराग पासवान और निशा भारती रीना पासवान और रामविलास पासवान के बच्चे हैं और राजकुमारी देवी और रामिलास पासवान की दो बेटियां हैं आशा और उशा और कहते हैं कि दोनों सौतेली बहनों से चिराग पासवान के रिष्टे अच्छे नहीं हैं और उन्होंने उनसे दूरी बनाये रखी लेकिन अपनी सगी बहन निशा भारती के पती अरुण भारती को चिराग ने वो सीट दे दी जिस सीट पर वो 2014 और 2019 में चुनाव लड़े थे लेकिन इस बार चिराग पासवान बिहार के हाजीपुर से चुनाव लड़ेंगे और इसके लिए चिराग पासवान ने अपने चाचा पशुपती पारस तक से लड़ाई कर ली थी और जीत उनकी हुई थी इसके बाद चिराग ने एलान किया था कि जमुई में उनके जीजा यानी अरुन भारती चुनाव लड़ेंगे और उन्होंने अरुन भारती के लिए वहाँ धुआ धार चुनाव प्रचार भी किया और इसलिए वो यहां बाहरी प्रत्याशी वाली सियासत भी कर रही है और इस सीट पर पहली बार आरजेडी को जीत दिलाने की कोशिश कर रही है क्योंकि 2009 से अस्तित्व में आई जमुई सीट पर लगातार NDA का कबजा रहा लेकिन इस बार इस होट सीट पर नजर है क्योंकि चिराग चुनाव नहीं लड़ रहे है और उन्होंने अपने जीजा को मैदान में उता रहा है और आरजेडी प्रत्याशी उन्हें बाहरी बता रही है वैसे पहले चरण में बिहार की जिन चार सीटों पर मतदान होगा उन सीटों पर 2019 में NDA की ही जीत हुई थी और बीजेपी दक्षण बिहार की इन चारों सीटों पर 2024 में भी खबजा बनाए रखना चाती है क्योंकि इन चार सीटों में दो पर यानि गया और जमुई में BJP की सहयोगी पार्टियां चुनाव लड़ रही है गया में H.A.M. के जितनराम माजी मैदान में है और जमुई में रामिलास पासवान के दामाद और चिराक पासवान के जीजा अरुन भारती इसलिए प्रधान मंत्री ने इन सीटों पर रैलियां की और बिहार में NDA का पलडा महागटबंधन पर भारी करने की कोशिश की थी क्योंकि RJD की ओर से तेजस्वी ने भी गया और जमुई में धुआधार रैलियां की थी और उनकी कोशिश थी कि बिहार की इन चारों सीटों पर NDA को कड़ी टकर दी जाए जमुई में तो उन्होंने दो दिन पहले तक रैली की थी उदर BJP ने सोशल मीडिया पर कई वीडियो पोस्ट कर पश्चमंगाल में राम नौमी के जलूस पर हमला होने का दावा किया BJP ने इस हमले के लिए पश्चमंगाल की मुख्यमंत्री ममताब एनरजी को जिम्मेदार ठहराते हुए उन पर लोगों को उकसाने का आरोब लगाया क्योंकि BJP ने जो वीडियो पोस्ट किये उनमें कुछ लोग घरों की छटों से पत्थर और बम बरसाते नज़र आये के लिए लोगों को उकसाया जाता है और उकसाता कौन है इसी राज्य की मुख्यमंत्री आलकि TMC ने BJP को जवाब देने में देर नहीं लगाई एक रोज पहले राम नौमी के मौके पर पश्चमंगाल के कई हिस्सों में शुभायात्रा निकाली गई BJP ने आरोब लगाया कि इसी दोरान कई जगों पर शुपायात्रा पर हमले किये गए और BJP के मताबिक मुर्शिदाबाद में भी पत्थर बाजी की घटना हुई जिसमें कई लोगों के घायल होने का दावा किया गया और उन्हीं घायलों से मिलने पहुँचे कांग्रेस नेता अधीरंजन चौधरी को लोगों के विरोध का सामना करना पड़ा और गुसाए लोगों ने उन्हें देखते ही नारे लगाने शुरू कर दिये अधीरंजन चौधरी बहरामपूर से मौजूता सांसत हैं और बहरामपूर लोगसवा सीट मौशिदबाद जिले में ही आती है कांग्रेस ने इस बार भी अधीरंजन चौधरी को ही बहरामपूर से टिकेट दिये जारकन के लोरदगा में राम नौमी की शोभा यात्रा के दौरान बेकाबू हुई एक गाड़ी ने दो लोगों की जान ले लिए और 24 से जादा लोग बुरी तरह घायल हो गए। वहां राम नौमी के मौके पर शोभा यात्रा निकाली गई और ढोल निगाड़े के साथ राम नाम की धुन पर जूम रहे थे। लेकिन तभी दर्दनाक हादसा हो गया। क्योंकि उस गाड़ी ने शोभा यात्रा में शामिल हुए लोगों को एक जटके में रौन दिया। एक साथ कई लोगों के ऊपर चड़ती हुई आगे बढ़ गई। इसके बाद तो चीख फुकार मज़ गए। राम नौमी का उत्सव एकदम मातब में बदल गया। जब तक ड्राइवर ने उस गाड़ी को रोका तब तक वो कई मीटर तक आगे बढ़ चुकी थी। पीछे चल रही थी। उस गाड़ी को शोभा यात्रा में इस्तमाल करने के लिए बुलाया गया। उसमें साउंड सिस्टम और भगवा जंडे लगाए गया। लेकिन वो गाड़ी शोभा यात्रा के लिए काल साबित हो गई। लोहर्दगा जिले में हुए भीशन हादसे के बाद आरोपी ड्राइवर को गरफतार करिया गया। वहां राम नौमी के अगले दिन इलाके में सननाटा पसरा नजर आया। लोगों ने बाजार बंद करवा दिये और हादसे के खिलाब अपना घुसा जाहिर किया। इस बीच जारकन के मंतरी डॉक्टर रामेश्वर उनाओ अस्पताल पहुंचे और घायलों से मुलाकात की। इस दोरान लोहर्दगा से बीजे पी के प्रत्याशी समीर उनाओ भी वहां मौझूद रहे। उन्होंने राज्य सरकार से मृतक के परिवार वालों को 20 लाग रुपए की साहिता देने की मांग की। इसके साथ ही गायलों को भी 10 लाग रुपए की आर्थिक मदद देने की अपील की गई। उदर पश्चे मंगाल के राजजपाल के खिलाव ममता बेनर्जी की पार्टी टीमसी चुनाव आयोग पहुंच गई। इसे नाराज चल रहे थे। बुलो मंडल ने 2014 लोगसबा चुनाव में भागलफूर सीट से बीजेपी प्रत्याशी शानवाज हुसेन को हराया था। MCD यानी दिल्ली नगर निगम में मेयर और डिप्टी मेयर के चुनाव के लिए आम आदमी पार्टी के उम्मीदवारों ने नामांकन कर दिया। और डिप्टी मेयर पत के लिए रविंद्र भार्दवाज को उम्मीदवार बनाया है। दिल्ली में 26 अपरेल को मेयर और डिप्टी मेयर के चुनाव होंगे। प्रदर्शन पिशली बार से बहतर हो सकता है क्योंकि जयन चौधरी के बीजेपी के साथ आने की वज़े से जाट समुदाय के मतदाता बीजेपी के साथ आ सकते हैं। और पश्चिमी यूपी की इन पांच सीटों पर बीजेपी को फाइदा हो सकता है। जिन पर बीजेपी पिशली बार हार गई थी क्योंकि पहले चरण में पश्चिमी यूपी की आठ सीटों पर बोट डाले जाएंगे और इन आठ सीटों में पांच पर पिशली बार बीजेपी हार गई थी। लेकिन इस बार सियासी समीकरण बदल गए हैं क्योंकि जो जयन चौधरी 2019 में मायवती और अखिलेश के साथ थे वो जयन चौधरी इस बार बीजेपी के साथ है। यही नहीं बीएसपी और एसपी भी अलग-अलग लड़ रहे हैं। इसी वज़े से पश्चिमी यूपी में बीजेपी बड़े उलट फेर की उम्मीद कर रही है। क्योंकि इस सीट पर बीएसपी का दब-दबा माना जाता है। मायवती के भतीजे आकाश आनन्द तो यहीं से प्रचार अभियान में कुदे। लेकिन चंदरशेखर आजाद ने दावा किया कि वहां बीएसपी ने जानबूज कर कमजोर उम्मीदवार मैदान में उता रहा क्योंकि इस से उनका फायदा हो सकता है। चंदरशेखर आजाद नगीना में धुआधार प्रचार कर रहा है। मुरादाबाद सीट पर भी नजर है पहले चरण में यहां भी मतदान होगा क्योंकि इस बार के चुनाम में वहां समाजवादी पार्टी ने जिस तरह से टिकेट का बटवारा किया उसकी खूंग चर्चा हुई और यूपी की मुरादाबाद सीट होट सीट बन गए। क्योंकि समाजवादी पार्टी ने मुरादाबाद में पहले स्टी हसन को उम्मीदवार बनाया था। कर दी। और रही सही कसर बीयस पी ने मुरादाबाद में मुस्लिम उमीदवार उतार कर पूरी कर दी। और माना जा रहा है कि मुरादाबाद में बीजेपी के सर्वेज सिंग को इसका फायदा हो सकता। और उत्तरप्रदेश की ओर्ट सीट रामपूर भी समाजवादी पार्टी की अंदूरू निकले की वज़े से ही चर्चा में रही। खबर आई कि जेल में बंद आजम खांच आते थे कि रामपूर से अखिलेश यादव चुनाव लड़ें लेकिन अखिलेश यादव ने इंकार कर दिया था। आ गया कि ये सब इसले हुआ क्योंकि आजम समर्थकों ने चुनाव के बहिशकार का एलान कर दिया था। थे लेकिन 2024 के चुनाव में बीजेपी जोने टिकेट ही नहीं दी। लेकिन जब ऐलान हुआ तो पता चला कि मेंका गांधी को तो सुल्तानपूर से टिकेट मिल गई लेकिन वरुन गांधी को तो टिकेट ही नहीं मिली। क्योंकि पीली भीट से बीजेपी ने जितन प्रिसाद को टिकेट दे थी। प्रिधान मंत्री ने पीली भीट में जितन प्रिसाद के समर्थन में वहां प्रचार भी किया था। और उस सभा में वरुन गांधी नहीं आये थी। यानि पीली भीट में इस बार ना मिनका गांधी है ना वरुन गांधी। पार्टी ने जितन प्रिसाद पर दाओं खेला है और इसलिए ये सीट हॉट सीट बन गए। इसके लावा पहले चरण के चुनाव में उत्त्रप्रदेश की हॉट सीट सहारनपूर में भी मददान होगा। इस सीट पर कॉंग्रेस ने इमरान मसूद को टिकेट दी और इनके लिए प्रियंका गांधी ने वहां चुनाव प्रचार किया था। और इसलिए सहारनपूर सीट यूपी की हॉट सीट बन गई। नतीजों पर नजर रहेगी। इधर दिल्ली शराब गोटाला मामले में मनीश्च सोधिया को फिर कोट से राध नहीं मिली। दिल्ली शराब गोटाले से जुड़े मनी लॉंडरिंग मामले में दिल्ली के पूर्व उपमुख्य मंतुरी मनीश्च सोधिया की नियाईक हिरासत 26 अपरेल तक बढ़ा दी गए दिल्ली की राउजविन्य कोट इस मामले में 26 अपरेल को सुनवाई करेगी इस दोरान चुनाव आयोग ने EVM को पूरी तरह सुरक्षित बताया तो बाद में कोट ने भी इस पर टिपनी की कि हर चीज़ पर अविश्वास नहीं जिता जा सकता गुजिरात के वडोद्रा में भीशन गर्मी से बचाने के लिए ट्राफिक पुलिस ने अपने कर्मियों को एसी वाले हेलमेट दिये इस हेलमेट को पहनने के बाद सिर के चारों और धंडी हवा का जोंका मिलता है इसकी वज़े से लोगों की सिर में गर्मी नहीं लगती उदर हिमाचरपुदेश की मन्डी लोगसबा सीट से कॉंग्रेस के उम्मीदवार विक्रमदित्य सिंग ने वहां से बीजेपी पृत्याशी कंगना रणोत को बर्साती मेंधग बता दिया कंगना रनोथ की एंट्री और विक्रमदित्य सिंग से उनकी टक्कर की वज़े से मंडी लोकसवा सीट ओर शीट बन गई और इसी सीट पर पिछले कुछ दिनों से जबानी जंग भी जा रही है कंगना के पप्पू और बाप दादा वाले बयान के बाद अब विक्रमदित्य सिंग का एक बयान भी चर्चा में है कॉंग्रेस के उम्मीदवार विक्रमदित्य सिंग ने कंगना को बरसाती मेंधक बता दिया मैडम और कल चले जाएंगी बरसाती मेंडक है तो इनको मैं क्या बोसर है हाला कि विक्रमदित सिंग के सामने ताल ठोक रहीं कंगना रनौत भी अपने अलग अंदाज से उन्हें पछाडने में जुटी है कभी वो लोगों के बीच पहुँच कर डांस करने लगती हैं तो कभी खुद चाय बनाती हूँ भी दिखती हैं इतना ही नहीं मंडी की जंग में उतरते ही उन्होंने अपने तीखे तेवर दिखा दिये थे कंगना ननोत ने अपने प्रचार के दोरान विक्रमदित सिंग के राजपरिवार से होने पर भी तंस किया था मंडी हिमाचल प्रदेश की चार लोगसवा सीटों में एक है जहां आखरी चरण में मत्तदान होगा इस भी 36 गड़ के कांकेर में सुरक्षा बल के अधिकारियों ने दावा किया कि नकसली कमांडर शंकर राओ की अगवाई में नकसलीयों का एक दल लोगसवा चुनाव में गड़बडी फैलाने के लिए अबू जमाड के जंगल में जमा हुए दो दिन पहले शुरक्षा बल के जमानों ने अबू जमाड के जंगल में एक ओपरेशन चलाकर 99 नकसलीयों को ढ़ेर कर दिया था क्योंकि सुरक्षाबल के अधिकारियों को ये खबर मिली थी कि कांकेर में चुनाव रोकने के लिए नकसली पोलिंग पार्टी पर हमला करने वाले हैं इस operation की अगवाई कर रहा है सुरक्षाबल के अधिकारी लक्षमन केवट के मुताबिक इसकी सूचना मिलने के बाद नकसलियों के खिलाफ operation चुरू कर दिया गया था। इंकाउंटर स्पेशलिस के नाम से मशूर लक्षमन केवट ने जानकारी दी कि 15 अपरेल को उन्हें नकसलियों के इस खतरनाक प्लान का पता चला था। इसके बाद 16 अपरेल को करीब 400 जवान नकसलियों को घेर ने उनके गढ़ में घुज गये। लेकिन नकसलियों को उनके आने की सूचना पहले ही मिल गई थी। इसलिए नकसलियों ने जंगल में बम लगा दिये थे। नस्दीक पहुँचते ही उन्होंने फारिंग शुरू कर दी थे। जंगल में करीब 50 नकसलियों का जमावडा था और वो लगातार फारिंग कर रहे थे। इसी वज़े से सुरक्षाबल के जवानों ने भी उन पर गोलियां चलानी शुरू की जिसमें 25 लाग के इनामी नकसली कमांडर शंकर राओ समेथ 29 नकसली धेर हो गए थे। और 36 गड़ के कांकेर में नकसलियों के खिलाब सुरक्षाबल के ऑपरेशन पर कॉंगरेस नेता सुप्रिया श्रनेत ने विवादास पत बयान दे दिया। उनके बयान पर बीजेपी भड़क गई और उसने उन पर जमानों के अपमान कारोप लगा दिया। लोगसबा चुनाब के ठीक तीन दिन पहले यानि 16 अपरेल को सुरक्षाबल ने अबूज मार के जंगल में एक साथ उन्तीस नकसलियों को मार गिराया था। लेकिन नकसलियों के खिलाब सुरक्षाबल के इस ऑपरेशन पर सियासी घमासान बच गया। क्योंकि कॉंग्रेस की नेता सुप्रिया श्रनेत ने इस ऑपरेशन की जांच की मांग करते हुए मारे गए नकसलियों पर विवादास बद बयान दे दिया। उनके इस बयान के सामने आने के बाद बीजेपी उन पर भड़क गई। बीजेपी ने कॉंग्रेस पर सेना और सुरक्षा बलके जवानों के अपमान कारोप मर दिया। इदर यूपी की अमेठी लोगसवा सीट पर उस वक्त एक बड़ा ड्रामा हुआ जब कॉंग्रेस के नेता विकास अग्रहरी के बीजेपी में शामिल होने की ख़बर आई। लेकिन थोड़ी ही देर बाद विकास अग्रहरी मीडिया के सामने आये और बीजेपी में शामिल होने की ख़बरों को आधार हीन बता दिया। और यहां तक की भगवा रंग का अंगवस्त्र पैनाये जाने वाले वीडियो पर भी सवाल उठाए। इससे कुछ देर पहले विकास अग्रहरी का अमेठी की सांसर स्मृति इरानी के साथ एक वीडियो भी सामने आया थी। वीडियो में विकास अग्रहरी के दाई और स्मृति इरानी खड़ी दिखी थी जबकि एक व्यक्ति विकास को भगवा अंगवस्त पैनाता दिखा। दावा किया गया कि विकास अग्रहरी ने कॉंग्रेस छोड़कर बीजेपी जॉइन कर ली। सोशल मीडिया से लेकर टीवी चैनलों और वेबसाइटों तक पर कॉंग्रेस को अमेठी में बड़ा जटका लगने की बात की जाने लिगी। लेकिन विकास अग्रहरी ने दावा कर दिया कि वो तो केवल इलाके की समस्याओं पर बात करने के लिए सांसत से मिलने गए थे। शिष्टा चार के नाते उनका स्वागत करते हुए अंगवस्त पहनाय गया था। लेकिन उस वीडियो के जरीए लोगों को ब्रहमित किया गया। विकास अग्रहरी के मताबिक वो कॉंग्रेस के समर्पित कारे करता है और पार्टी छोड़ने के बारे में सोच भी नहीं सकते। इस भी जुत्तरप्रदेश के हापुड में खराब चटनी की वज़े से ऐसी मार्पीट हुई कि इसका वीडियो देखने वाले लोगों ने भी अपने सिर पकड़ लिया। महाँ वो करमचारी उनका मुकाबला करते हुए लाल टी-शट पहने एक लड़के से भिढ़ गया। लेकिन लाल टी-शट वाले लड़के ने भी टेबल स्टैंड उठाकर जोर से हमला कर दिया। इसके बाद तो उस रेस्टांट का एक दूसरा करमचारी वहां रखा एक गमला उस लड़के के ऊपर फिंकता दिखा। मतलब जिसके हाथ जो सामान आया वो उससे हमला करता रहा। उस रेस्टांट में खाना खाने पहुंचे वो दोनों लोग और वहां के करमचारी जम कर गाली गलोज करते सुनाई दिये। उस रेस्टांट के बार काफी देर मारपीट चलती रही और बड़ी संख्या में मौझूद लोग ये जड़ब देखते नजर आये। मारपीट के दौरान वहां सारा सामान विखर गया। सजावट के लिए लगाये गए गुबारे भी इधर उदर विखर गये। बता गया कि उस रेस्टांट में उन दोनों लोगों को दोसे के साथ खराब चटनी परोसी गई थी। इसी वज़े से वो लोग आग बबूला हो गए और जम कर मारपीट की। उदर दुबई में भारी बारिश के बाद फसे भारतिये यात्रियों को वहां से निकालने की कोशिशें तेज कर दी गई। फिर एंडिये को 400 सीटे मिलने का दावा दोर आया। केंद्रिय मंत्री मनीश दिवारी को उम्मीदबार बनाय जाने पर चंडिगड कॉंग्रेस में मचे घमासान के बाद पार्टी में सब कुछ ठीक होने का दावा किया गया। और ये दावा कॉंग्रेस नेता राजीव शुक्ल ने किया जो चंडिगड में पवन बनसल से मिलने पहुँचे। क्योंकि 2019 में कॉंग्रेस की टिकट पर चंडिगड सीट से चुनाव लड़ने वाले पवन बनसल नाराज बताय जा रहे हैं। वो इस सीट से एक बार फिर दावेदारी ठोक रहे थे लेकिन पार्टी ने उनकी जगा मनीश दिवारी को पत्याशी बना दिया। और इसके बाद तो चंडिगड कॉंग्रेस की कलहत खुल कर सामने आ गए। पवन बनसल के समर्थन में करीब सौ कारेकरताओं ने अपने पद से स्तीफा दे दिया। माना जा रहा है कि इसी के बाद कॉंग्रेस नेता राजीव शुकल चंडिगड में पवन मनसल के घर पहुंच गए। दोनों के बीज घर के अंदर क्या बात हुई इसकी जानकारी तो नहीं मिल पाई लेकिन राजीव शुकली ने ये जरूर बता दिया कि सब कुछ ठीक है। पर हर्याना के कुरुक्षेत्र में चुनाव प्रचार करने निकले बीजेपी प्रत्याशी नवीन जिंदल ने बोरियां उठाकर ट्रक में लोड की। पर बोरी लिए देखकर लोगोंने तालियां बजाई और जब उन्होंने बोरी ट्रक में लोड कर दी तो उनके समर्थन में नारे लगाये गए। वैसे कुरुक्षेत्र में नवीन जिंदल के परिवार का दबदबा माना जाता है। सुशील गुपता से होगा। नवीन जिंदल की तरह सुशील गुपता ने भी प्रचार में पूरी ताकत जोंगी। वो किसानों के बीच पहुचे और खेतों में फसल काटी। और हाथों में हसिया लेकर खेतों में पहुच गए। और एक किसान की तरह गेहूं की फसल काटी। ये देखकर उनके साथ आये उनके समर्थकों ने भी यही किया। क्योंकि आम आदमी पार्टी के नेता और कुरुक्षेत्र से विपक्षी गडबंधन के उम्मीदवार सुशील गुपता बिना हिच के खेतों में गए और फसल काट कर रखनी शुरू कर दी। हर्याना की 10 सीटों पर कॉंग्रेस और आम आदमी पार्टी के बीच गडबंधन हुआ था और इस गडबंधन के तहट आम आदमी पार्टी को हर्याना की जो एक सीट मिली वहां उसने सुशील गुपता को उम्मीदवार बना दिया। और तभी से कॉंग्रेस के पास इस सीट के लिए मजबूत उम्मीदवार नहीं था। खबर है कि इसी वज़े से हर्याना में आम आदमी पार्टी के साथ गडबंधन होते ही उसने कुरुक्षेत्र सीट उसे दे दी। और आम आदमी पार्टी ने हर्याना में पार्टी के अध्यक्ष सुशील गुप्ता को वहाँ से टिकेट दे दी लेकिन बीजेपी ने कॉंग्रेस के नहले पर दहला तब चल दिया जब उसने कुरुकशेतर से नवीन जिंदल को प्रत्यासी बना दिया इधर उत्तर प्रदेश के बिजनौर में दो गाड़ियों की टकर के बाद लोग इतनी बुरी तरीके से भिड़ गए कि पूरे इलाके में दहशत मच गई वहाँ एक लड़का अपनी मोटरसाइकल से गुजर रहा था इस भी सामने से आ रही है गाड़ी से उसकी मोटरसाइकल टकरा गई इसी बात पर दोनों पक्ष के लोगों के भी जड़ब हो गई और कुछी देर में लोगों ने वहाँ पत्थरों की बरसात कर दी बड़ी संक्या में भीड एक गली में दोड़ती नजर आई जबकि दूसरे पक्ष के लोग एक घर की छत के उपर खड़े होकर पत्तराव करते दिखाए दिए इस दोरान ऐसा लगा मानों गली में मौझूद भीड उस घर का में गेट तोड़ कर वहाँ धावा बोल देगी क्योंकि कई लोग अपने हाथों में डंडे लेकर दरवाजे के बाहर हंगामा करते रहे लेकिन उन लोगों को वहाँ से खडेडने के लिए छट से लोग लगातार पत्तर फिंकते रहे वहाँ बच्चे, महिलाएं और पुरोष सब उस घर के अंदर गुसने पर आमादा दिखे तभी छट से एक लड़के ने उनके उपर इट गिरा दी इसके बाद तो कुछ लोग भागते दिखाए दिये जबकि जड़ब देख रहे दूसरे लोग पत्राव न करने की अपील करते नजर आए वहाँ हुई इस इंसक जड़ब में कई लोग घायल हो गया बताया गया कि उन दो गाड़ियों के बीच हुई टकर की वज़े से दोनों पक्षों में मार पीट हुई हालनकि पुलिस ने इस मामले में केस दर्च कर लिया इस भी जम्मू कश्मीर में आतंकियों की घुसपैट की खबर मिलते ही सुरक्षा एजनसियां अलर्ट हो गई खबरें की जम्मू कश्मीर में सीमा पार से आतंकियों ने घुसपैट कर चुनाव में खलल डालने का प्लैन बनाया है इससे देखते हुए खुफिया एजंसियों ने सुरक्षा बलको अलर्ट कर दिया इसके बाद राजोरी समेत कई जिलों में सर्च ओपरेशन तेज कर दिया गया इस काम में ग्राम रक्षा समिती के सदस्यों को भी लगाया गया ताकि आतंक्यों की साजिश नाकाम की जा सके अमेरिका की टाइम मैगजीन ने 2024 के 100 प्रभावशाली लोगों की लिस्ट जारी की और इस लिस्ट में भारतिय पहलमान साक्षी मलिक, अक्ट्रस आलिया भट और माइक्रोसोफ्ट के सीओ सत्या नडेला को शामिल किया गया इसके साथ ही रूसी राष्टपती पुतिन के विरोधी रहे अलेक्सी नवालनी की पत्नी यूलिया नवालनिया को भी इस लिस्ट में शामिल किया गया मालदीव में संसदिय चुनाव से पहले वहांके राष्टपती मुहमध मुईजु मुष्चिलों में गिर गये मुहम्मद मुईजू पर लगे कथिज ब्रस्टाचार के आरोब की रिपोर्ट लीक होने के बाद विपक्षी नेताओं ने उनके खिलाफ महावयोग चलाने की मांग कर दी 2018 में उन पर पैसों के लेंदेन को लेकर ब्रस्टाचार के आरोब लगे थे इधर उत्तरागंड के उत्तरकाशी में मतदाताओं को जागरूग करने के लिए गड़वाली भाषा में बनाया गया गाना सुर्खियों में आ गया इस गाने के बोल और संगीत दोनों ही लोगों का ध्यान खीचते हैं और इसलिए ये वाइरल हो गया ये गाना जीडी प्रिसाद ने बनाया जो पेशे से तो वैग्यानिक हैं लेकिन मतदाताओं को जागरूग करने के लिए चुनाव आयोग के अभ्यान का हिस्सा बन गया और गड़वाली भाषा में ये गाना बना डाला उत्तराखंड की सभी पांच लोगसबा सीटों पर पहले चरण में मतदान होगा और इससे पहले चुनाव आयोग उत्रकाशी में इस गाने के जरिए लोगों को जागरूग करने में जुड़ गया उत्तरकाशी उत्तराखंड की टीहरी कड़वा लोगसबा सीट का इसा है उदर लोगसबा चुनाव के पहले चरण के तहट महाराष्ट के विधर्ब इलाके की पांच सीटों पर वोटिंग होगी जूद बचाने में जुटी है जबकि बीजेपी के लिए सभी सीटों पर जीत हासिल करना नाक का सवाल बन गया है हालांकि पूरे विधर्ब इलाके में कुल दस लोगसबा सीटे आती हैं लेकिन पहले चरण में उनमें सिर्फ पांच सीट नातपूर, राम्टेक, भंडारा गोंदिया, चंदरपूर और गडचिरोली चिमूर में मतदान होगा इन सभी लोगसबा सीटों की सीमा एक दूसरे से जुड़ी है विधर्ब वो इलाका है जहां हमेशा सूखे की मार पढ़ती है किसानों की आत्मत्या करने की वज़े से भी ये इलाका हमेशा सुर्खियों मेरा इसके लावा विधर्ब के तहट आने वाली गडचिरोली और चंदरपूर लोगसबा सीट नकसलियों का गड़ मानी जाती है इसलिए इन दोनों सीटों पर शांती पूर्ण मतदान करना एक बड़ी चुनोती इस बार विधर्ब की इन पांच सीटों पर बीजेपी विकास के नाम पर कॉंग्रेस का सफाय करने का दम भर रही है जबकि कॉंग्रेस किसी तरह खुद को जिंदा रखने की कोशिश में जुटी है इनमें नागपूर लोगसबा सीट होट सीट है क्योंकि इस सीट से केंदरिय मंतरी नितिन गटकरी बीजेपी से तीसरी बार चुनावी मैदान में जबकि उनके सामने कॉंग्रेस ने विकास ठाकरे को अपना उम्मीदवार बनाया इस भीज महाराश की बारामती सीट पर पवार परिवार के दो सदस्यों की टक करता है हो गई और अपनी सुनेत्रा पवार के बारामती के लोगों को संदेश भेजा था और अपनी पत्नी सुनेत्रा पवार के लिए समर्थन मांगा था उन्होंने सीट पर सुप्रिया सुले की जीत का जिकर किया था लोगों से अपील की थी कि इस बार वो 12 मती में पवार परिवार की बहू को जिताय, यानि 12 मती में पवार परिवार की बेटी और बहू की लड़ाई होगी और इसी लिए महराष्ट की इस हॉट सीट पर नजर रहे गे इधर एक्ट्रेस शिल्पा शेट्टी के पती राज कुंद्रा की करोडों की संपत्ती एडी ने जब्द कर ली E.D. ने बिटकोईन फॉन्जी गोटाले के आरोप में एक्ट्रिस शिल्पा शेटी के पती राज गुंद्रा की परीब 98 करोड की संपत्ती जब्त कर ली जब्त की गई संपत्ती में चुहु का एक फ्लाट, पुणे का एक बंगला और राज गुंद्रा के नाम से कई शेयर भी शामिल है इडी ने महराष्ट पुलिस और दिल्ली पुलिस की ओर से दर्च की गई एफाईयार के आधार पर जान शुरू की थी और इसके बाद ये कारवाई की अंत्रिक्ष पर रिसरच करने वाली संस्था इसरो अगले हफते गगन्यान मिशन के तहट एक एहम परीक्षन करेगी इसरो के अध्यक्ष S. सोमनात के मुताबिक 24 अप्रेल को अंत्रिक्ष में एक मानव रहित मिशन का परीक्षन किया जाएगा पता गया कि इसके बाद अगले साल इसी तरह के दो और परीक्षन किये जाएगे और सब कुछ ठीक रहा तो अगले साल के अंग तक इनसान को अंत्रिक्ष में भेजा जाएगा औस्टेलिया ने अपनी राष्ट्रिय सुरक्षा रणनीती जारी करते हुए भारत को रख्षक शेत्र में बेहत एहम सयोगी बताया उसने भारत के अलावा जापान के साथ भी सयोग बढ़ाने पर जोड दिया इसके लावा चीन से तनाव को देखते हुए उस्टेलिया अपना रक्षा बजट बढ़ाने की भी योज़ना बना रहा है इधर लोगसबा चुनाव के पहले चरण में राजिस्थान की जिन 12 सीटों पर मतदान होना है लेकिन राजिस्थान में होने वाले पहले चरण के चुनाव में ही मोधी सरकार में शामिल दो केंद्रिय मंत्रियों के किस्मत का फैसला होगा पीकानेर सीट पर केंद्रिय मंतरी अरजुन राम मेगवाल मैदान में हैं जबकि अलवर लोगसबा सीट पर भुपेंद्रियादव चुनाव लड़ रहे हैं। राजिस्थान में पहले चरण की 12 सीटों में 10 पर बीजेपी का मुकाबला कॉंग्रेस से है जबकि दो सीटों पर मुकाबला कॉंग्रेस के सयोगी तलों से इन में नागोर सीट पर हनुमान बेनिवाल की पार्टी आरेल पी और सीकर लोगसबा सीट पर CPIM का उम्मीदवार पात साल पहले हुए चुनाव में हनुमान बेनिवाल की पार्टी का गरबंदन बीजेपी के साथ था लेकिन इस बार हनुमान बेनिवाल विपक्षी खेमे में शामिल हो गए जिबकि 2019 में नागौर सीट पर हनुमान बेनिवाल से हरने वाली कॉंग्रेस की जोती मिर्दा इस बार बीजेपी की उम्मीदवार है मतलब दोनों प्रत्याशियों ने पाला भले ही बदल लिया हो लेकिन इस मुकाबले के दोनों खिलाडी वही हैं जो पान साल पहले थे पहले चरण की कुल बारा में आठ सीटें ऐसी हैं जहां एक ही जाती के उम्मीदवारों के बीच सीधी टकर है और इन सीटों पर जिस जाती के उम्मीदवार को बीजेपी ने टिकेट दी कॉंग्रेस ने भी उसी जाती के प्रत्याशी बरताओं लगा दिया लेकिन राजिस्तान में पहले चरण की वोटिंग में जिस हॉट सीट पर सबकी नजरे हैं वो है चुरू लोग सबा सीट क्योंकि बीजेपी चोड़कर कॉंग्रेस में आये राहुल कस्वा का सीधा मुकाबला वहां बीजेपी से ही है अर्याणा की सीमा से लगने वाली ये लोग सबा सीट कॉंग्रेस उम्मीदवार राहुल कस्वा के लिए नाक का सवाल बन गई है बीजेपी भी किसी भी कीमत पर ये सीट अपने हाथ से फिसलने नहीं देना चाहती है और इसलिए दोनों पार्टियों ने वहाँ चुनाव प्रचार के दौरान पूरी ताकट जोंक दी थी कॉंग्रेस के उम्मीदवार राहुल कस्वान चुरू से मौजूदा सांसत है 2019 में उन्होंने बीजेपी की टिकट पर चुनाव जीता था लेकिन 2024 के चुनाव से पहले माहौल बदल गया बीजेपी ने उनकी टिकेट काट कर पूरू पैरलिंपिक खिलाडी देवेंदर जहजरिया को थमा दी थी टिकेट कटने के बाद राहुल कस्वान नाराज हो गय थी जिफकी वहां जीत हासल करना बीजेपी के लिए प्रतिष्टा का सवाल बन गया क्योंकि 25 साल से चुरू लोगसबा सीट बीजेपी का अभेद्य पिला है मतलब वहां बीजेपी उम्मीनदवार को 25 साल से कभी हार का मून नहीं देखना पड़ा इस भी यूपी के नोयडा में ड्रग्स बनाने की एक बड़ी फैक्टरी का भंडा फोर कर दिया गया दिल्ली के नजदीक उत्तरपुदेश के नोयडा में पुलिस ने एक ड्रग्स फैक्टरी का भंडा फोर करने का दावा किया पुलिस ने यहां से करीब 100 करोड रुपए के ड्रग्स के साथ नाइजेरिया के दो नागरिकों को ग्रिफतार कर लिया पुलिस के मताबिक ये लोग नोएडा के एक फ्लाट में ड्रग्स बनाते थे दिल्ली शराब घोटाले से जुड़े मनी लॉंडरिंग मामले में इडी ने दस्तावेज की जांच से जुड़ी स्टेटस रिपोर्ट राउज एविन्यों कोट को सौंप दी इडी की तरफ से पेश वकीलों ने कोट को बताया कि इन दस्तावेजों की जांच में एक महीने का समय और लगेगा चीन में से उक्तराष्ट के प्रतनिदी सिधार चेटर जी ने शुन्नी से भी नीचे के तापमान में योग किया खास बात ये कि उन्होंने बीजिंग में शर्टलेस होकर योग के कई आसन किये जिसका वीडियो सोशल मीडिया पर वाइरल हो गया सिधार चेटर जी को 2020 में चीन में से उक्तराष्ट के प्रतनिदी के रूप में न्यूक्त किया गया था इधर महिला पहलवानों से चेटर चाड के मामले में 26 अपरेल को फैसला आएगा चेटर चाड का रोपी BJP के सांसद ब्रिजभूशन शरंण सिंग पर है ब्रिजभूशन शरंण सिंग यूपी की कैसर गन सीट से सांसद है और बीजएपी ने उनकी सीट से अब तक उम्मीदवार का एलान नहीं किया है और माना जा रहा है कि कोट के फैसले के बाद ब्रजबूशन सिंग की उम्मीदवारी पर फैसला लिया जाएगा कैसरगन सीट पर पांश में चरण में यानि 20 मई को वोट डाले जाएंगे और उनके लिए नॉमिनेशन के आखरी तारीख 3 मई है ब्रजबूशन शरण सिंग ने टिकेट से जुड़े सवाल का जवाब भी भगवान पर छोड़ दिया महिला पहलवान से छेड़चाड के केस में ब्रजबूशन की तरव से एक नई आचिका दी गई और का गया कि शिकायत करने वाली महिला के बयान में विरोध हवास है इस बीच DRDO ने क्रूज मिसाइल का सफल परीक्षन कर एक और बड़ी काम्याबी आसिल कर ली सेना के लिए रिसर्च करने वाली संस्ता DRDO ने ओडिशा के चांदिपूर में स्वदेशी तकनीक से बनी निर्भः क्रूज मिसाइल का सफल परीक्षन किया DRDO के मुताविक ये घातक मिसाइल 300 किलो तक विस्फु तक लेकर वार कर सकती है और इसकी रेंज 1500 किलोमीटर है खास बात ये कि कम उचाई से भी इस मिसाइल से हमला किया जा सकता है चिन्नाई सुपर किंग्स के बलेबाज डेवन कॉनवे चोट की वज़े से IPL से बाहर हो गए इसके बाद चिन्नाई सुपर किंग्स ने इंग्लिंड के तेज गेंबाज रिचर्ड ग्लीसन को उनकी जगा टीम में शामिल कर लिया पंजाब के तरन तारण में पाकिस्तान सीमा के नस्दीक B.S.F. ने एक पाकिस्तानी ड्रोन बरामत करने का तावा किया B.S.F. के तलाशी अभिहान के दौरान इस ड्रोन को जब्द किया गया B.S.F. के मताबिक ये ड्रोन चीन में बना दो उदर खबर है की पश्ची मेशिया में तनाव के बाद एर रूट में बदलाव की वज़े से हवाई किराया बढ़ सकता है खबर है के आने वाले दिनों में अमेरिका और कैनिडा समेट यॉरप के देशों में जाने के लिए हवाई किराया महंगा हो सकता है क्योंकि पश्चिमेशिया में जारी तनाव की वज़े से सभी एरलाइन कंपनिया एरान की एर स्वेस से बच रही हैं लेकिन इससे उन्हें लंबा रास्ता थै करना पड़ रहा है खबरे की रूट में बदलाव की वज़े से एर इंडिया, इंडिगो और विस्तारा समेथ दूसरी एरलाइन कंपनिया किराया पढ़ाने की तैयारी में रॉटर्स ने दावा किया कि इलेक्ट्रिक कार बनाने वाली दुनिया की सबसे बड़ी कंपनी टेसला के मालिक इलॉन मस्क भारत में 300 करोड डॉलर यानि भारते रुपयों में करीब 25,000 करोड का निवेश कर सकते हैं इलॉन मस्क इसी महीने भारत की आत्रा पराने वाले हैं दावा किया गया कि वो टेसला की फैक्टरी लगाने के अलावा भारत में दूसरे कारोबार की भी योज़ना बना रहे है सेंउक्तराश्ट ने गाजा और वेस्ट बैंक में सहायता पहुंचाने के लिए 281 करोड डॉलर यानि भारते रुपयों में करीब 24,000 करोड रुपय की मांग की सेंउक्तराश्ट के मताबिक गाजा के 30 लाग फिलिस्तीनियों के पास खाना और स्वच पानी की कमी है और अगर उन्हें जल्द मदद नहीं पहुँचाए गई तो वहां के हालाद बद से बत्तर हो सकते हैं इधर लोगसभा चुनाव के पहले चरण के तहद उत्तराखन की सभी पांच सीटों पर वोट डाले जाएंगे मतलब पहले ही चरण में उत्तराखन में लोगसभा के चुनाव निपड जाएंगे लेकिन राज्यकी दो सीटे हरिद्वार और पौड़ी गड़वाल सीट पर सब की नजरे टिकी हैं क्योंकि हरिद्वार लोगसभा सीट से उत्तराखन के पूर्व मुख्यमंत्री और कॉंग्रेस के कद्दावर नेता हरीश रावत के बेटे विरेंद्र रावत चुनावी मैदान में ताल ठोक रहे हैं जबकि उनके सामने बीजेपी ने पूर्व मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंग रावत को उतारा मतलब हरिद्वार लोगसभा सीट पर लड़ाई रावत वर्सेज रावत की है एक तरफ विरेंद्र रावत दूसरी तरफ द्रिवेंद्र सिंग रावत जीत का सहरा किसके सिर बंदेगा ये चार जुन को पता चलेगा लेकिन अपने बेटे विरेंद्र रावत को चुनाव जितवाने के लिए हरीश रावत ने जम कर प्रचार किया यहां तक कि उन्होंने दुकान पर खड़े होकर समोसे भी तले इसी वज़े से हरिद्वार लोगसबा सीट होट सीट मानी जा रही हरिद्वार की तरह पौडी कड़वाल सीट पर भी लोगों की निगाठी की है तो कि इस सीट से बीज़े पी ने राज़े सबा सांसत अनिल बुलूनी को मैदान में उता रहा है और कॉंग्रेस ने गणेश गोद्याल पर अपना भरोसा जिता है हाला कि पिछले दो लोग सबा चुनावसे राज़े की सभी सीटों पर बीजे पी का ही कमल खिल रहा है इस बीज आक्टर नवाजद्दीन सिद्धिकी के खिलाब छेड़चार के मामले को खत्म करने पर कोट ने मोहर लगा दी एक्टर नमाजुद्दीन सिद्यकी को उत्तरप्रदेश के मुझफर नगर की विशेश फॉक्सो कोट से बड़ी रहात मिल गई कोट ने चेरचार के मामले में उन्हें क्लीन चिट देने वाली पुलिस की क्लोजर रिपोर्ट को मंजूर कर लिया एक्टर नमाजुद्दीन सिद्यकी की पत्नी आलिया ने उनके खलाब छेरचार का मामला दर्च कराया था खबरे की रूस के एक आदमी ने अपने आठ महीने के बच्चे को खाना खिलाने के बजाए धूत की रोशनी से जिन्दा रखना चाहा जिससे उसके बच्चे की भूख से मौत हो गई आरोफ है कि वो आदमी अपने बच्चे को उसकी मां का दूद पीने से भी रोखता था ताकि उसके बेटे को सूर्य की रोशनी से दिव्य शक्तियां आहां से लो सके बाद में वहां की कोट ने उस आरोफी को आठ साल कैद की सजा सुनाई बारतिये शत्रंच खिलाडी ग्रैंड मास्टर विदिद गुजराती को कैंडिडेट्स टॉर्णमेंट के ग्यारवे राउंड में हार का सामना करना पड़ा उन्हें रूस के खिलाडी एन निबुमिशी ने हरा दिया इस जीत के बाद एन निबुमिशी इस टॉर्नमेंट की रैंकिंग में पहले स्थान पर पहुँच गए उदर ब्राजिल के रियोडी जिनेरों में लोन लेने के लिए एक शव को बैंक ले जाने की खबर से संसनी फैल गई आरोफ है कि करीब तीन लाग रुपए का लोन लेने के लिए वो मैला उस आदमी के शव को वीलचेयर पर बैठाकर उस बैंक तक ले गई और बैंक कर्मियों को उस पर शक न हो इसके लिए वो लगातार उससे बात करती रही लोन के कागजों पर साइन करवाने के लिए उसने उस शव के हाथ में एक पैन भी थमाया लेकिन वो उसे ठीक से पकड़ी नहीं पाया इस दोरान जब बार बार उसका सिर आगे की तरफ जुक रहा था तो वो उसे समालती नजर आई ऐसे में वहां मौझूद बैंक कर्मियों को उस पर शक हुआ लेकिन वो जल से जल उन कागजों पर साइन करवाना चाहती थी इसलिए वो उससे ऐसे बात कर रही थी जमानो वो एक जीता जाकता इंसान हो लेकिन उस महिला की तमाम कोशिश के बावजूद जब बैंक कर्मियों का शक दूर नहीं हुआ तो उन्होंने पुलिस को इसकी जानकारी दी और पुलिस ने वहां पहुँचकर उस महिला को गिरफतार कर दिया जांच में सामने आया कि उस बुजूर की कई घंटों पहले ही मौत हो चुकी थी लेकिन परीद तीन लाग का लोन लेने के लिए वो उस शव को वीलचेर पर बैठा कर बैंक टक ले आई दिली के मुक्किमंत्री अर्विन केजरिवाल पर I.D. के अधिकारीयों ने बड़ा आरोब लगाया और दावा किया कि वो जान बूज कर अपने शुगर लेवल बढ़ाने वाला खाना कहा रहे है ओठारा दिन से तेहार जेल में बंद अर्विन केजरिवाल को टाइब 2 डा जेल में अर्विन केजरिवाल को रोजाना अलग खाना दिया जा रहा है और ये वही खाना है जो उनके घर से बनकर आता है अदालत ने इसके लिए उन्हें अलग से इजाज़त दी है लेकिन घर से आने वाला खाना डॉक्टर के बना ऐसी डायट चार्ट के आधार पर तयार ह होता है इस चार्ट के दूसरे कॉलम में तारीक लिखिये और आखरी कॉलम में डिनर में मिलने वाला खाना चार्ट के मताबिक उनके डिनर में रोटी कम या जादा हो सकती है सबजियां बदल सकती हैं लेकिन किसी भी दिन उनके डिनर से स्वीट यानि मिठाई कम नहीं की ज क्योंकि दावा किया जाने लगा कि दिल्ली के मुख्यमंत्री अपनी जमाना दर्जी के लिए मजबूत दलीले तैयार कर रहे हैं इसलिए वो जान बूचकर अपनी शुगर लेवल को ऊपर ले जाने की कोशिश में है ताकि अदालत को ये बताय जा सके कि जेल में रहने की वज़े से उनका शुगर लेवल बढ़ रहा कोट में ED के वकील ने बताया कि तिहार जेल से केजरिवाल के खाने और दवाओं की जानकारी मांगने पर उनके डायेट का पता चला जबकि केजरिवाल के वकील ने कोर्ट को बताया कि ED के वकील सिर्फ मीडिया की वज़े से इस तरह के आरोब लगा रहे हैं जानकारी तब सामने आई जब अर्विंद केजरिवाल ने विडियो कॉन्फरेंसिंग के जरिये डॉक्टर से मेडिकल कंसल्टेशन की मांग की जानकारी के मुताबिक जेल में बंद अर्विंद केजरिवाल का दिन सुबह साड़े चे बजे शुरू होता है और उसी वक्त उन्हें नाष्टा दिया जाता नाष्टे में उन्हें चाय और अंडों के अलावा फल या कुछ और हलका खाना भी दिया जाता है लगभग 11 बजे उनके लंच का समय होता है लंच में उन्हें दाल, सबजी, रोटी, चावल और फल दिये जाते हैं अलागि हर दिन का मेन्यू अलग रखा जाता है और शाम साड़े 5 बजे ही उन्हें डिनर दिया जाता है डिनर में भी उनके लिए हर दिन का मेन्यू अलग होता है जिसमें फल और मिठाई भी रखी ज और बीजेपी सांसद मनोश तिवारी ने तो उन्हें घाजियाबाद की डासना जेल में शिफ्ट करने की सलह दे दी दूसरी तरफ अरविंद केजरिवाल के डाइट चार्ट में अंडों का जिक्र देखकर बीजेपी ने नया हमला शुरू कर दिया अरविंद केजरिवाल जी की जान लेने की सासिश है डाइट पर कोट में हुए विबात के बाद अरविंद केजरिवाल ने याचिका वापस ले ली और नए सिरे से याचिका डालने का एलान किया इस बीच बेंगलूरू में एक महिला ने स्कूटर पर सफर के दौरान अपने बच्चे की जान खत्रे में डाल दी बेंगलूरू में एक बच्चे को स्कूटर के फुटरेस्ट पर खड़ा करके सफर कराने का एक वीडियो वायरल हुआ आरोपय के स्कूटर पर सवार एक महिला उस बच्चे को फुटरेस्ट पर खड़ा करवा कर सफर करा रही थी जबकि एक दूसरा आत्मी उस्कूटर को चला रहा था कैनडा में हुई वहां की सबसे बड़ी सोने की चोरी के मामले में वहां की पुलिस ने पांच आरोपयों को गिरफतार करने का दावा किया पुलिस के मुताबिक पिछले साल त्रोंटो एरपोर्ट पर 6600 सोने की चड़ों की चोरी हो गई थी इनकी क्रीमत एक करोड़ चालीस लाख डॉलर यानि भारती रुपव में करीब 110 करोड़ रुपई थी बेंगलूर्य एरपोर्ट पर 24 घंटे से जादा समय बिताने का दावा करने वाले यूट्यूबर विकास गौड़ा को गिरफतार कर लिया गया उस पर आरोप है कि वो 7 अपरेल को 24 घंटे से जादा समय तक एरपोर्ट पड़ रहा और उसने सुरक्षा की अंदेखी करते हुए वीडियो बनाये थे इसके बाद उसने इस वीडियो को यूट्यूब पर अप्लोड कर दिया था उदर लोगसभा चुनाव के पहले चरण में मद्धिप्रदेश में कॉंग्रेस के घड़ चिंदवाडा समेथ 6 लोगसभा सीटों पर भी वोटिंग होगी चिंदवाडा कॉंग्रेस की वो सीट है जहां बीजेपी को कभी काम्यावी नहीं मिली इस सीट से कॉंग्रेस के सबसे भरोसे मन नेताओं में एक कमलनाथ के बेटे नकुलनाथ चुनावी मैदान में है और इसलिए ये होट सीट बानी जा रही है क्योंकि पिछले 44 साल से चिंदवाडा सीट पर कॉंग्रेस ने कभी हार का मों नहीं देखा इस बार भी इस सीट पर नकुलनाथ कॉंग्रेस के उम्मीदवार हैं और उन्हें चुनाथी देने के लिए बीजेपी ने उनके सामने विवेक बंटी साहू को मैदान में उता रहा चिंदवाडा समेथ पहले चरण के तहट आने वाली सभी 6 सीटें राज्य के पूरवी हिस्से में मौझूद हैं सिर्फ चिंदवाडा पर कॉंग्रेस का कभजा है जबकि बाकी की सभी सीटों पर बीजेपी का परचम लेरा रहा इस बीश लोगसभा चुनाव के पहले चरण में दक्षिंद भारत के सबसे बड़े राज्य तमिलनाड की सभी 49 सीटों पर चुनाव होगा चुनाव आयोग ने तमिलनाड में एक ही चरण में मतदान कराने का फैसला किया था 400 लोगसभा सीट जीतने का लक्ष लेकर मैदान में उत्री बीजेपी की कोशिश तमिलनाड में बड़ी काम्याबी आसल करने किये लेकिन वहां उसकी रहा इतनी आसान नहीं होने वाली क्योंकि वहां इस बार के लोगसभा चुनाव में तीन गटबंधन मैदान में बीजेपी की अग्वाईवाला NDA, DMK और कॉंग्रेस की अग्वाईवाला विपकशी कटमंधन और AIA DMK की अग्वाईवाला तमिलनाड का विपकशी कटमंधन एक दूसरे को टक कर दे रहे हैं लोगसभा चुनाव से ठीक पहले कच्चा तीवू मुद्दे ने वहां की सियासत को करमा दिया था। बीजेपी ने इस मुद्दे को तमिलनाड में भुणाने की कोशिश की। पृधान मंतरी के साथ तमिलनाड में बीजेपी के अध्यक्ष अन्ना मलाई ने अपनी हर रैली और जन सभा में इसे जोरशोर से उठाया। इधर मुद्दे प्रदेश के मुरेना में तीन बदमाशों ने सर्याम फाइरिंग कर ऐसी देश्चत मचाए कि महां खड़े लोगों की सांसे अटग नहीं क्योंकि एक मोटरसाइकल पर सवार होकर वो बदमाश एक दुकान के बाहर पहुंचे और गोलियों की बौचार कर और बेखौफ होकर तीनों बदमाश एक एक कर उस दुकान की तरफ गोलियां दाखते दिखाई दिये। इस देर तक गोलियां बरसाने के बाद उस बदमाश का एक साथी मोटरसाइकल पर सवार हो गया। लेकिन उसका दूसरा साथी भागने के दौरान फिर फाइरिंग करता दिखाई आरोब लगा कि पैसों के लेंदेन पर उन्होंने किराने के उस दुकान पर गोलियां चलाई बता गया कि उस वक्त दुकान का मालिक भी दुकान में मौजूद था हलाकि इस वारदात के बाद पुलिस ने केस दर्च कर लिया। भारत को स्थाई सदस्ता न देने को बे दुका पताया था। दिखज आईटी कंपनी इंफिसिस के करमचारियों की संक्या पिछले 23 साल में पहली बार घट गए। कंपनी के मुताबिक पिछले वित्तवर्ष के मुकाबले 2023-24 में इंफिसिस के करीब 26,000 करमचारियों की नौकरी चली गए। भारतिय शेर बाजार लगातार चौते दिन लाल निशान पर बंद हुआ इस दोरान जबसे ज़्यादा गिरावट पार्मा, एफिम सीजी, ओलन गैस, आटो और एनरजी सेक्टर के शेरों में रही। बैंकिंग शेरों पर भी भारी तबाव रहा, जिससे बॉंबे सॉक इक्षेंज का सेंसेक्स 454 अंक गिरकर 72,488 पर बंद हुआ, तो निफ्टी 152 अंकों की गिरावट के साथ 21,995 के स्थर पर आ गया। और इसमें तेजस्वी के मंच के सामने से एक आदमी चिराख पासवान और उनके परिवार को गालियां देता सुनाई दिया। और इस दोरान चिराख पासवान के लिए बोले जा रहे अब शब्द। वीडियो में तेजस्वी आदव माइक से बोलते दिखाई दिये और उनके ठीक बगल में जमुई से आरजेडी की प्रत्याशी अर्चना रविदास खड़ी दिखाई दिये। और उनके ठीक सामने से किसी आदमी ने चिराख पासवान और उनके परिवार को उल्टा सीधा बोला। बताय गया कि वीडियो दो दिन पहले जमुई में हुई तेजस्वी की सभा का है। ये वीडियो पहले चरण के मतदान से ठीक पहले वारल हुआ। और वीडियो वारल होने के बाद सियासी बबाद चड़ गया। चिराग पासवान तो भढ़क गया। उन्होंने सीधा तेजस्वी आदफ से सवाल पूछा। उन्होंने दो टुक बोल दिया कि अगर इस तरह की घटना उनके सामने हुई होती तो वो मुद तोड जवाब देते। और उसी वक्त उस आदमी को सबक सिखाते। ये बोलते हुए चिराग घुस्से में दिखे। तेजस्वी की सभा में गालियों वाले वीडियो के बारे में सवाल पूछे जाने पर चिराग खुद को रोक नहीं पाए। और तेजस्वी आदफ पर भढ़क गया। चिराग यहीं नहीं रुके। उन्होंने दो टुक बोल दिया कि सियासत अपनी जगा है और परिवार अपनी जगा। क्योंकि वो राबडी देवी या मीसा भारती की अपनी माँ और बहन की तरह इज़त करते हैं। चिराग पास्वान भले ही तेजस्वी से नाराज हों लेकिन तेजस्वी ने सफाई दी कि उन्हें इस बात की जानकारी ही नहीं थी कि मंच के सामने से चिराग के परिवार को गालियां दी गए। तेजस्वी भले ही सफाई दे लेकिन पहले चरण के चुनाव से पहले वाइरल हुए इस वीडियो ने बिहार का सियासी पारा चड़ा दिया त्यूकि ये वीडियो जमुई का है और जमुई में पहले चरण में मतदान होगा। और इसलिए तेजस्वी आदव ने जमुई में कई रहलियां की और उन्हीं रहलियों में एक पर विवाद हो गया। वो चिराग पासवान की सगी बहन निशा भारती के पती हैं। निशा भारती के अलावा चिराग पासवान की दो सौतेली बहने भी हैं। क्योंकि रामविलास पासवान ने दो शादियां की थी। उनकी पहली पत्नी का नाम राजकुमारी देवी था और दूसरी पत्नी का नाम है रीना पासवान चिराग पासवान और निशा भारती रीना पासवान और रामविलास पासवान के बच्चे हैं और राजकुमारी देवी और रामिलास पासवान की दो बेटियां हैं आशा और उशा और कहते हैं कि दोनों सो तेली बहनों से चिराग पासवान के रिष्टे अच्छे नहीं हैं और उन्होंने उनसे दूरी बनाय रखी लेकिन अपनी सगी बहन निशा भारती के पती अरुन भारती को चिराग ने वो सीट दे दी जिस सीट पर वो 2014 और 2019 में चुनाव लड़े थे लेकिन इस बार चिराग पासवान बिहार के हाजीपुर से चुनाव लड़ेंगे और इसके लिए चिराग पासवान ने अपने चाचा पशुपती पारस तक से लड़ाई कर ली थे और जीत उनकी हुई थी इसके बाद चिराग ने एलान किया था कि जमुई में उनके जीजा यानी अरुन भारती चुनाव लड़ेंगे जमुई में अर्चना रविदास का मायका है और इसलिए वो यहां बाहरी प्रत्याशी वाली सियासत भी कर रही है और इस सीट पर पहली बार आरजेडी को जीत दिलाने की कोशिश कर रही है क्योंकि 2009 से अस्तित्व में आई जमुई सीट पर लगातार NDA का कबजा रहा लेकिन इस बार इस होट सीट पर नजर है क्योंकि चिराग चुनाव नहीं लड़ रहे हैं और उन्होंने अपने जीजा को मैदान में उता रहा है और RJD प्रत्याशी उन्हें बाहर ही बता रही है लेकिन चिराग को उमीद है कि जमुई की लोग उनके जीजा को उनसे ज्यादा वोटों से जिता कर संसत भेजेंगे क्योंकि पहले चरण में बिहार की जमुई सीट पर भी मतदान होगा और BJP दक्षण बिहार की इन चारों सीटों पर 2024 में भी खबजा बनाये रखना चाहती है क्योंकि इन चार सीटों में दो पर यानि गया और जमुई में BJP की सहयोगी पार्टियां चुनाव लड़ रही है गया में H.A.M. के जीतनराम माजी मैदान में हैं और जमुई में रामिलास पासवान के दामाद और चिराक पासवान के जीजा अरुन भारती इसलिए प्रधान मंत्री ने इन सीटों पर रैलियां की और बिहार में NDA का फलडा महागटबंधन पर भारी करने की कोशिश की थी क्योंकि RJD की ओर से तेजस्वी ने भी गया और जमुई में धुआधार रैलियां की थी और उनकी कोशिश थी कि बिहार की इन चारों सीटों पर NDA को कड़ी टकर दी जाए जमुई में तो उन्होंने दो दिन पहले तक रैली की थी उदर BJP ने सोशल मीडिया पर कई वीडियो पोस्ट कर पश्चमंगाल में राम नौमी के जलूस पर हमला होने का दावा किया BJP ने इस हमले के लिए पश्चमंगाल की मुख्यमंत्री ममताब एनरजी को जिम्मेदार ठहराते हुए उन पर लोगों को उकसाने का आरोब लगाया क्योंकि BJP ने जो वीडियो पोस्ट किये उनमें कुछ लोग घरों की छटों से पत्थर और बम बरसाते नज़र आये के लिए लोगों को उकसाया जाता है और उकसाता कौन है इसी राज्य की मुख्यमंत्री आलकि TMC ने BJP को जवाब देने में देर नहीं लगाई एक रोज पहले राम नौमी के मौके पर पश्चमंगाल के कई हिस्सों में शुभायात्रा निकाली गई BJP ने आरोब लगाया कि इसी दोरान कई जगों पर शुपायात्रा पर हमले किये गए और BJP के मुताबिक मुर्शिदाबाद में भी पत्थर बाजी की घटना हुई जिसमें कई लोगों के घायल होने का दावा किया गया और उन्हीं घायलों से मिलने पहुँचे कांग्रेस नेता अधीरंजन चौधरी को लोगों के विरोध का सामना करना पड़ा और गुसाए लोगों ने उन्हें देखते ही नारे लगाने शुरू कर दिये अधीरंजन चौधरी बहरामपूर से मौझूता सांसद हैं और बहरामपूर लोकसबा सीट मुर्शितबाद जिले में ही आती है कांग्रेस ने इस बार भी अधीरंजन चौधरी को ही बहरामपूर से टिकेट दी है जारकन के लोडगा में राम नौमी की शोभा यात्रा के दौरान बेकाबू हुई एक गाड़ी ने दो लोगों की जान ले लिए और 24 से जादा लोग बुरी तरह घायल हो गए वहां राम नौमी के मौके पर शोभा यात्रा निकाली गई और ढोल निगाड़े के साथ राम भक्त राम नाम की धुन पर जूम रहे थे लेकिन तभी दर्दनाक हाद्सा हो गया क्योंकि उस गाड़ी ने शोभा यात्रा में शामिल हुए लोगों को एक जटके में रौन दिया वहां वो गाड़ी सड़क पर चलती भीड को बिल्कुल कुछलती हुई दिखाई दी ये इतनी जल्दी हुआ कि लोगों को उस गाड़ी से दूर भागने का मौका ही नहीं मिल पाया वीडियो में कुछ देर पहले तक सब सामान ने नजर आया राम नामी के मौके पर शोभा यात्रा में शामिल हुए लोग जूमते काते दिखाई दिये कुछ लोग ढोल बजाते भी दिखे राम नाम की भक्ती में डूबे लोग हाथों में भगवा छंडे लेकर सड़क पर आगे बढ़ते दिखाई दिये तभी अचानक सफेद रंग की वो गाड़ी दोड़ती हुई वहां आई और एक साथ कई लोगों के ऊपर चड़ती हुई आगे बढ़ गई इसके बाद तो चीख फुकार मजगे राम नामी का उतसव एकदम मातब में बदल गया जब तक ड्राइवर ने उस गाड़ी को रोका तब तक वो कई मीटर तक आगे बढ़ चुकी थी और शोभा यात्रा में शामिल कई लोग इसकी चपेट में आ गए आनन्फानन में उन लोगों को अस्पताल ले जाए गया लेकिन अस्पताल ले जाने के दौरान उन में दो लोगों की जान चली गई जबकि 24 से ज़ादा लोगों की हालत गंभीर बताए गई क्योंकि शोभा यात्रा के बीच घुसी वो गाड़ी कहर बनका तूट पड़ी जो हादसे से कुछ देर पहले तक वहाँ लोगों के ठीक पीछे चल रही थी उस गाड़ी को शोभा यात्रा में इस्तमाल करने के लिए बुलाया गया उसमें साउंड सिस्टम और भगवा जंडे लगाए गया लेकिन वो गाड़ी शोभा यात्रा के लिए काल साबित हो गई लोहर दगा जिले में हुए भीशन हादसे के बाद आरोपी ड्राइवर को ग्रफतार करिया गया वहां राम नौमी के अगले दिन इलाके में सनाटा पसरा नजर आया लोगों ने बाजार बंद करवा दिये और हादसे के खिलाब अपना घुसा जाहिर किया इस बीच जारकंड के मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उनाओ अस्पताल पहुंचे और घायलों से मुलाकात की इस दोरान लोहर दगा से बीजे पी के प्रत्याशी समीर उनाओ भी वहां मौझूद रहे उन्होंने राज्य सरकार से मृतक के परिवार वालों को 20 लाग रुपे की सहायता देने की मांग की इसके साथ ही गायलों को भी 10 लाग रुपे की आर्थिक मदद देने की अपील की गई उदर पश्चिमंगाल के राजजपाल के खिलाव ममताब एनर्जी की पार्टी टीमसी चुनाव आयोग पहुंच गई टीमसी ने पश्चिमंगाल के राजपाल सीवी आनन बोस के खिलाव चुनाव आयोग में शिकायत दर्च करवाई ममतब एनर्जी की पार्टी ने राजजपाल पर लोगसबा चुनाव में हस्तक्षेप करने का आरोप लगाया बिहार में RJD के पूर्व सांसद बुलो मंडल J.D.U. में शामिल हो गए भागलपूर से सांसद रह चुके बुलो मंडल इसी सीट से फिर चुनाव लड़ना चाहते थे लेकिन महागटबंधन की सीट शेरिंग में भागलपूर सीट कॉंग्रेस को मिलने के बाद वो पार्टी से नाराज चल रहे थे आम आदमी पार्टी ने मेयर पत के लिए महेश कीची और टिप्टी मेयर पत के लिए रविंद्र भार्दवाज को उम्मीदवार बनाया है दिल्ली में 26 अपरेल को मेयर और टिप्टी मेयर के चुनाव होंगे इधर पहले चरण के चुनाव में उत्तप्रदेश में बीजेपी और आरेलडी गटबंधन का इम्तिहान होगा, यूपी में पहले चरण में आठ सीटों पर मतदान होगा और 2019 में इनमें पांच बीजेपी हार गई थी, बीजेपी और आरेलडी पिछले चुनाव में अलग- गलड़ी थी, आरेलडी समाजबादी पार्टी और बीजेपी के साथ थी, लेकिन इस बार बीजेपी और आरेलडी का गटबंधन हुआ, और इसलिए कहा जा रहा है कि पहले चरण के चुनाव में उत्तप्रदेश में बीजेपी और आरेलडी गटबंधन की परीक्षा होग क्योंकि इस गटबंधन की वजए से पश्चिमी यूपी में सियासी समीकरण बदल गए, और कहा गया कि बीजेपी का प्रदर्शन पिछली बार से बहतर हो सकता है क्योंकि जैन चौधरी के बीजेपी के साथ आने की वज़े से जाड समुदाय के मतदाता बीजेपी के साथ सकते हैं, और पश्चिमी यूपी की इन पांच सीटों पर बीजेपी को फाइदा हो सकता है, जिन पर बीजेपी पिछली बार हार गई थी, क्योंकि पहले चरण में पश्चिमी यूपी की आठ सीटों पर बोट डाले जाएंगे, और इन आठ सीटों में पांच पर पिछली उम्मीत कर रही है क्योंकि बश्यमी यूपी में इस बार सियासी समीकरण बदल गए हैं पहले चरण में यूपी की होट सीट बन चुकी नगीना में भी मतदान होगा यूपी की नगीना सीट इसलिए होट सीट कई जा रही है क्योंकि इस सीट पर आजाद समाज पार्टी मायावती के भतीजे आकाश आनंद तो यहीं से प्रचार अभियान में कुदे। लेकिन चंदरशेखर आजाद ने दावा किया कि वहां B.S.P. ने जान बूज कर कमजोर उम्मीदवार मैदान में उता रहा ह। क्योंकि इससे उनका फायदा हो सकता है। कमार, S.P. के मनोज कमार और B.S.P. के सुरेंदर पाल के लावा चंदरशेखर आजाद ने भी नगीना में खुब पसीना बहाया और नगीना की लडाई में ट्विस्ट ला दिया। इसके लावा पश्चिमी यूपी की मुरादाबाद सीट पर भी नजर है पहले चरण में यह पहले खबर आई थी कि समाजबादी पार्टी ने मुरादाबाद सीट से अपना उम्मीदवार बदल दिया और रुची वीरा को टिकेट दी रुची वीरा को आजम खां के खेमे का माना जाता है और उन्हें टिकेट मिलने से स्टी हसन नाराज हो गय था उनके समर्थकों न माना जा रहा है कि मुरादाबाद में बीजेपी के सर्वेज सिंग को इसका फायदा हो सकता और उत्तरप्रदेश के ओड़ सीट रामपूर भी समाजबादी पार्टी की अंदूरू निकले की वज़ए से ही चर्चा में रही खबराई की जेल में बंद आजम खां चाते थे रामपूर में समाजबादी पार्टी की खींचतान का आलम यह हो गया कि अखिलेश यादव वहां चुनाव प्रचार तक नहीं करने गए जबकि इस से पहले मुलायम सिंग यादव और अखिलेश यादव चुनाव प्रचार के लिए रामपूर आते थे सिंग यादव के बेटे प्रचार में गए ही ने और समाजबादी पार्टी की इसी खींचतान की वज़े से यूपी की रामपूर भी होट सीट बन गए उधर पहले चरण के चुनाव में यूपी की होट सीट पीली भीत में भी वोट डाले जाएंगे पीली भीत सीट से वर वरुन गांधी को सुल्तानपूर से और मेंका गांधी को पीली भीत से टिकेट मिल सकती है लेकिन जब एलान हुआ तो पता चला कि मेंका गांधी को तो सुल्तानपूर से टिकेट मिल गई लेकिन वरुन गांधी को तो टिकेट ही नहीं मिली क्योंकि पीली भीत से बीजेपी ने जितिन प्रिसाद को टिकेट दे थी प्रधान मंत्री ने पीली भीत में जितिन प्रिसाद के समर्थन में वहाँ प्रचार भी किया थी और उस सभा में वरुन गांधी नहीं आये थी यानि पीली भीत में इस बार ना मिनका गांधी है ना वरुन गांधी पार्टी ने जितिन प्रिसाद पर दाओं खेला है और इसलिए ये सीट होट सीट बन गए इसके लावा पहले चरण के चुनाव में उत्तरप्रदेश की होट सीट सहारनपूर में भी मददान होगा इस सी कांग्रेस ने वहाँ उन्हें अपना उम्मीदवार बनाया और प्रजार के आखरी दिन खुद प्रियंका गांधी ने उनके लिए वहाँ रोडशो किया यही नहीं बीस पी ने भी अपने मौझूदा सांसद हाजी फजुर रह्मान की टिकेट काट कर एक दूसरे मुस्लिम उमीदवार माजिद अली को सारनपूर से टिकेट दे दी और कॉंग्रेस के इमरान मसूद की रहा मुश्किल कर दी क्योंकि सारनपूर में मुकाबला त्रिकोणियों हो गया और प्रियंका के रोडशो के बाद तो इस सीट के नतीजों पर नजर रहेगी इधर दिल्ली शरा साथी कोट ने मनीश सी सोधिया समेथ सभी आरोपियों को उन दस्तावेजों की लिस्ट दिने का निर्देश दिया जिनकी जांच पूरी नहीं हुई है गुजिरात के वडोद्रा में भीशन गर्मी से बचाने के लिए ट्राफिक पुलिस ने अपने कर्मियों को एसी वाले हेलमेट दिये इस हेलमेट को पहनने के बाद सिर के चारों और धंडी हवा का जोंका मिलता है इसकी वज़े से लोगों की सिर में गर्मी नहीं लगती उदर हिमाचर पुदेश की मंडी लोगसवा सीट से कॉंग्रेस के उम्मीदवार विक्रमदित्य सिंग ने वहां से बीजेपी प्रत्याशी कंगना रनोत को बरसाती मेंधग बता दिया कंगना रनोद की एंट्री और विक्रमदित्य सिंग से उनकी टक्कर की वज़े से मंडी लोगसवा सीट और सीट बन गई और इसी सीट पर पिछले कुछ दिनों से जबानी जंग भी जारी है कंगना के पप्पू और बाप दादा वाले बयान के बाद अब विक्रमदित्य सिंग का एक बयान भी चर्चा में है कॉंग्रेस के उम्मीदवार विक्रमदित्य सिंग ने कंगना को बरसाती मेंधक बता दिया मेडम और कल चले जाएंगी बरसाती मेंडक है तो इनको मैं क्या बोसर है। अलाकि विक्रमदित सिंग के सामने ताल ठोक रहीं कंगना रनौत भी अपने अलग अंदाज से उन्हें पछाडने में जुटी हैं। कभी वो लोगों के बीच पहुँच कर डांस करने लगती हैं तो कभी खुद चाय बनाती हुँ भी दिखती है। इतना ही नहीं मंडी की जंग में उतरते ही उन्होंने अपने तीखे तेवर दिखा दिये थे। बड़ा पपू है दिल्ली में लेकिन हमारे यहां पे भी एक छोटा पपू है। कंग्णा ननौत ने अपने प्रचार के दोरान विक्रमदित सिंग के राजपरिवार से होने पर भी तंस किया था। मंडी हिमाचल प्रदेश की चार लोगसवा सीटों में एक है जहां आखरी चरण में मत्तदान होगा। इजबी 36 गड़ के कांकेर में सुरक्षा बल के अधिकारियों ने दावा किया कि नकसली कमांडर शंकर राव की अगवाई में नकसलीों का एक दल लोगसवा चुनाव में गड़बडी फैलाने के लिए अबू जुमाड के जंगल में जमा हुए। तो दिन पहले सुरक्षा बल के जवानों ने अबू जुमाड के जंगल में एक ऑपरेशन चला कर 29 नकसलीों को धेर कर दिया था। क्योंकि सुरक्षा बल के अधिकारियों को ये खबर मिली थी कि कांकेर में चुनाव रोकने के लिए नकसली पोलिंग पार्टी पर हमला करने वाले हैं। इस operation की अगवाई कर रहा है सुरक्षाबल के अधिकारी लक्षमन केवट के मुताबिक इसकी सूचना मिलने के बाद नकसलियों के खिलाफ operation चुरू कर दिया गया था इंकाउंटर स्पेशलिस के नाम से मशूर लक्षमन केवट ने जानकारी दी कि 15 अपरेल को उन्हें नकसलियों के इस खतरनाक प्लान का पता चला था इसके बाद 16 अपरेल को करीब 400 जवान नकसलियों को घेर ने उनके गढ़ में घुज गये लेकिन नकसलियों को उनके आने की सूचना पहले ही मिल गई थी इसलिए नकसलियों ने जंगल में बम लगा दिये थे नजदीक पहुँचते ही उन्होंने फाइरिंग शुरू कर दी थे जंगल में करीब 50 नकसलियों का जमावडा था और वो लगातार फाइरिंग कर रहे थे इसी वज़े से सुरक्षाबल के जवानों ने भी उन पर गोलियां चलानी शुरू की जिसमें 25 लाग के इनामी नकसली कमांडर शंकर राव समेथ 29 नकसली धेर हो गए थे और 36 गड़ के कांकेर में नकसलियों के खिलाब सुरक्षाबल के ऑपरेशन पर कॉंग्रेस नेता सुप्रिया श्रनेत ने विवादास पत बयान दे दिया उनके बयान पर बीजेपी भड़क गई और उसने उन पर जमानों के अपमान कारोप लगा दिया लोग सबाचुनाव के ठीक तीन दिन पहले यानि 16 अपरेल को सुरक्षाबल ने अबूज मार के जंगल में एक साथ उन्तीस नकसलियों को मार गिराया था लेकिन नकसलियों के खिलाब सुरक्षाबल के इस उपरेशन पर सियासी घमसान मच गया क्योंकि कॉंग्रेस की नेता सुप्रिया श्रनेत ने इस ऑपरेशन की जांच की मांग करते हुए मारे गए नकसलियों पर विवादासवत बयान दे दिया उनके इस बयान के सामने आने के बाद बीजेपी उन पर भढग गई बीजेपी ने कॉंग्रेस पर सेना और सुरक्षा बलके जवानों के अपमान कारोप मर दिया बीजेपी ने इस मुद्धे पर कॉंग्रेस को इसलिए भी घेरा क्योंकि मई 2013 में 36 गड़ में ही नकसली हमले में कॉंग्रेस के बड़े नेता नंद कुमार पटेल और पूर्व केंदुरी मंतरी विद्या चरण शुक्ल समेथ 30 से जादा लोग मारे गए थे इदर यूपी की अमेठी लोगसवा सीट पर उस वक्त एक बड़ा ड्रामा हुआ जब कॉंग्रेस के नेता विकास अग्रहरी के बीजेपी में शामिल होने की खबर आई विकास अग्रहरी यूपी कॉंगरेस के सैयोजक है और अमेठी में कॉंगरेस के सीनियर नेताओं में है लेकिन थोड़ी ही देर बाद विकास अग्रहरी मीडिया के सामने आये और बीजेपी में शामिल होने की खबरों को आधार हीन बता दिया और यहां तक की भगवा रंग का अंगवस्तर पैनाये जाने वाले वीडियो पर भी सवाल उठाए इससे कुछ देर पहले विकास अगरहरी का अमेठी की सांसर स्मृती इरानी के साथ एक वीडियो भी सामने आया थी वीडियो में विकास अग्रहरी के दाई और स्मृति इरानी खड़ी दिखी थी जबकि एक व्यक्ति विकास को भगवा अंगवस्त पहनाता दिखा। दावा किया गया कि विकास अग्रहरी ने कॉंग्रेस छोड़कर बीजेपी जॉइन कर ली। सोशल मीडिया से लेकर टीवी चैनलों और वेबसाइटों तक पर कॉंग्रेस को अमेठी में बड़ा जटका लगने की बात की जाने लेगी। लेकिन विकास अग्रहरी ने दावा कर दिया कि वो तो केवल इलाके की समस्याओं पर बात करने के लिए सांसत से मिलने गए थे। शिष्ठाचार के नाते उनका स्वागत करते हुए अंगवस्त पहनाया गया था। लेकिन उस वीडियो के जरीए लोगों को ब्रहमित किया गया। दोनों लोग भड़क गए। वो उससे हमला करता रहा। उस रेस्टाउंट में खाना खाने पहुंचे वो दोनों लोग और वहां के करमशारी जम कर गाली गलोज करते सुनाई दिये। उस रेस्टाउंट के बार काफी देर मारपीट चलती रही और बड़ी संख्या में मौजूद लोग ये जड़ब देखते नजर आए। मारपीट के दोरान वहां सारा सामान बिखर गया। सजावट के लिए लगाये गए गुबारे भी इधर उदर बिखर गये। यात्रियों को निकालने की कोशिश की जा रही है। इसके साथ सभी यात्रियों तक हर संभव मदद भी पहुचाए जा रही है। केंद्री ग्रेह मंत्री अमिच्छा ने गुजरात के गांधी नगर में रोट शुक किया। इस दोरान न्यूज 18 से बात करते हुए उन्होंने एक बार फिर एंडिये को 400 सीटे मिलने का दावा दोर आया। हर्याना के लिए पहली लिस्ट जारी करते हुए पार्टी ने तीन सीटों पर उमिद्वारों के नाम का एलान किया। गुरुक्षेत्र के अलावा हिसार से सुनैना चोटाला को तो अंबाला सीट से गुरप्रीत सिंग को टिकेट दी गई। इधर चंडीगड लोगसबा सीट से पूर्व केंद्रिय मंत्री मनीश दिवारी को उम्मीदबार बनाय जाने पर चंडीगड कॉंग्रेस में मचे घमासान के बाद पार्टी में सब कुछ ठीक होने का दावा किया गया। और ये दावा कॉंग्रेस नेता राजीव शुक्ल ने किया जो चंडीगड में पवन बनसल से मिलने पहुँचे। क्योंकि 2019 में कॉंग्रेस की टिकट पर चंडीगड सीट से चुनाव लड़ने वाले पवन बनसल नाराज बताय जा रहे हैं। कॉंग्रेस की टिकट पर चंडीगड से लड़े ते दोनों ही बार उन्हें बीजेपी की किरन खेर ने हराया था। किरन खेर की टिकट काड़ कर बीजेपी ने संजे टंडन को उम्मीदवार बनाया तो कॉंग्रेस ने पवन बनसल की जगा मनीश दिवारी को मैदान में उतार दिया। उदर हर्याना के कुरुक्षेतर में चुनाव प्रचार करने निकले बीजेपी प्रत्याशी नवीन जिंदल ने बोरियां उठाकर ट्रक में लोड की। नवीन जिंदल दो बार कुरुक्षेतर से सांसद रह चुके हैं लेकिन तब वो कॉंग्रेस की टिकट पर चुनाव लड़े थे। इस बार वो बीजेपी की टिकट पर चुनाव लड़ रहे हैं। और कुरुक्षेतर की एक अनाज मंडी में गेहूं की बोरियां ट्रक में लोड करते नजर आए। लेकिन इस बार उन्होंने पार्टी बदल ली और बीजेपी की ओर से कुरुक्षेतर के चुनावी मैदान में उतरे। नवीन जिंदल से पहले उनकी माँ और देश की सबसे अमीर महिला सावित्री जिंदल बीजेपी का इस्सा बनी थी। इसके कुछी दिन बाद नवीन जिंदल भी बीजेपी का इस्सा बन गए थे। और अब वो बीजेपी की टिकट पर कुरुक्षेतर से चुनाव लड़ रहे हैं। और उनका मुकाबला कुरुक्षेतर में विपक्षी कट बन्धन के उमीदवार और आम आदमी पार्टी के नेता सुशील गुपता से होगा। नवीन जिंदल की तरह सुशील गुपता ने भी प्रचार में पूरी ताकत जोंगी। वो किसानों के बीच पहुँचे और खेतों में फसल काटी। यानि सुशील गुपता ने भी चुनाव प्रचार में कोई कसर नहीं छोड़ी। और हाथों में हसिया लेकर खेतों में पहुँच गए। और एक किसान की तरह गेहूं की फसल काटी। ये देखकर उनके साथ आये उनके समर्थकों ने भी यही किया। क्योंकि आम आदमी पार्टी के नेता और कुरुक्षित्र से विपक्षी गडबंधन के उम्मीदवार सुशील गुपता बिना हिच के खेतों में गए। और फसल काट कर रखनी शुरू कर दी। हर्याना की 10 सीटों पर कॉंग्रेस और आम आदमी पार्टी के बीच गडबंधन हुआ था और इस गडबंधन के तहत आम आदमी पार्टी को हर्याना की जो एक सीट मिली वहां उसने सुशील गुपता को उम्मीदवार बना दिया। अटकले लगीं कि इससे कॉंग्रेस ने एक तीर से दो निशाने साधे थे। प्रक्षेत्र से नवीन जिंदल को प्रत्याशी बना दिया। उस घर का मेन गेट तोड़कर वहां धावा बोल देगी। क्योंकि कई लोग अपने हाथों में डंडे लेकर दरवाजे के बाहर हंगामा करते रहे। लेकिन उन लोगों को वहां से खदेडने के लिए छट से लोग लगातार पत्तर फिंकते रहे। वहां बच्चे, महिलाएं और पुरोष सब उस घर के अंदर गुसने पर आमादा दिखे। तभी छट से एक लड़के ने उनके उपर इट गिरा दी। इसके बाद तो कुस लोग भागते दिखाए दिये। वहां हुई इस इंसक जड़प में कई लोग घायल हो गया। बताया गया कि उन दो गाड़ियों के बीच हुई टक्कर की वज़े से दोनों पक्षों में मार पीट हुई आलांकि पुलिस ने इस मामले में केस दर्च कर लिया। इस भी जम्मू कश्मीर में आतंकियों की घुसपैट की खबर मिलते ही सुरक्षा एजनसिया अलर्ट हो गई। साक्षी मलिक, एक्ट्रस आलिया भट और माइक्रोसॉफ्ट के सीओ सत्या नडेला को शामिल किया गया। इसके साथ ही रूसी राष्टपती पुतिन के विरोधी रहे अलेक्सी नवालनी की पत्नी यूलिया नवालनिया को भी इस लिस्ट में शामिल किया गया। मालदीव में संसदिय चुनाव से पहले वहां के राष्टपती मुहम्मद मुईजू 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 पर लगे कथित प्रस्टाचार के आरोब की रिपोर्ट लीक होने के बाद विपक्षी नेताओं ने उनके खिलाफ महावयोग चलाने की मांग कर दी। इधर उत्तरागंड के उत्तरकाशी में मतदाताओं को जागरूग करने के लिए गड़वाली भाषा में बनाया गया गाना सुर्खियों में आ गया। ये गाना जीडी प्रिसाद ने बनाया जो पेशे से तो वैग्यानिक हैं लेकिन मतदाताओं को जागरूग करने के लिए चुनाव आयोग के अभ्यान का हिस्सा बन गया। और गड़वाली भाषा में ये गाना बना डाला। उत्तराखंड की सभी पांच लोगसबा सीटों पर पहले चरण में मतदान होगा। और इससे पहले चुनाव आयोग उत्तरकाशी में इस गाने के जरीए लोगों को जागरूग करने में जुड़ गया। उत्तरकाशी उत्तराखंड की टीहरी गड़वाल लोगसबा सीट का इससा है। चाने में जुटी है जफकी बीजेपी के लिए सभी सीटों पर जीत हासिल करना नाक का सवाल बन गया है। पूरे विधर्व इलाके में कुल 10 लोगसबा सीटे आती हैं लेकिन पहले चरण में उनमें सिर्फ 5 सीट नातपुर, रामटेक, भंडारा गोंदिया, चंदरपुर और गडचिरोली चिमूर में मतदान होगा। इन सभी लोगसबा सीटों की सीमा एक दूसरे से जुड़ी है। विधर्व वो इलाका है जहां हमेशा सूखे की मार पड़ती है। किसानों की आत्मत्या करने की वज़े से भी ये इलाका हमेशा सुर्खियों में रहा है। इसके लावा विधर्व के तहट आने वाली गडचिरोली और चंद्रपूर लोगसबा सीट नकसलियों का गड़ मानी जाती है। इसलिए इन दोनों सीटों पर शांती पूर्ण मतदान करना एक बड़ी चुनौती है। इस बार विधर्व की इन पांच सीटों पर बीजेपी विकास के नाम पर कॉंग्रेस का सफाय करने का दम भर रही है। जबकि कॉंग्रेस किसी तरह खुद को जिंदा रखने की कोशिच में जुटी है। इन में नागपुर लोगसबा सीट होट सीट है क्योंकि इस सीट से केंदरिय मंत्री नितिन गटकरी बीजेपी से तीसरी बार चुनावी मैदान में। जबकि उनके सामने कॉंग्रेस ने विकास ठाकरे को अपना उम्मीदवार बनाया। इस बीज महाराज की बारा मती सीट पर पवार परिवार के दो सदस्यों की टक करता है हो गई क्योंकि बारा मती में सुप्रिया सुले और अजीत पवार की पत्नी सुनेत्रा पवार दोनों ने नामांकन दाखिल कर दिया। जीत का जिक्र किया था और लोगों से अपील की थी कि इस बार वो बारा मती में पवार परिवार की बहु को जिताएं यानि बारा मती में पवार परिवार की बेटी और बहु की लडाई होगी और इसी लिए महाराश्ट की इस होट सीट पर नजर रहेगी। के नाम से कई शेयर भी शामिल है एडी ने महाराश्ट पुलिस और दिल्ली पुलिस की ओर से दर्च की गई एफाइयार के आधार पर जांच शुरू की थी और इसके बाद ये कारवाई की अंतरिक्ष पर रिसरज करने वाली संस्था इसरो अगले हफते गगन्यान मिशन के त अब कुछ ठीक रहा तो अगले साल के अंग तक इंसान को अंतरिक्ष में भेजा जाएगा उस्ट्रेलिया ने अपनी राष्ट्रिय सुरक्षा रणनीती जारी करते हुए भारत को रक्षा क्षेत्र में बेहत एहम सयोगी बताया उसने भारत के अलावा जापान के साथ भी स मंत्रियों की सागदाओं पर है राजिस्तान की कुल 25 लोगसबा सीटों पर दो चरणों में मद्दान होगा दूसरे चरण में राजिस्तान की 13 सीटों पर वोटिंग 26 अपरेल को होगी लेकिन राजिस्तान में होने वाले पहले चरण के चुनाम में ही मोधी सरकार में शामि पर मुकाबला कॉंग्रेस के सयोगी तलों से इन में नागौर सीट पर हनुमान बेनिवाल की पार्टी आरेलपी और सीकर लोगसबा सीट पर CPIM का उम्मीदवार चुनाव मैदान में पिछली बार इन सभी सीटों पर मोदी मैजिक दिखा था और सारी सीटें NDA के खाते में प्रत्याशियों ने पाला भले ही बदल लिया हो लेकिन इस मुकाबले के दोनों खिलाडी वही हैं जो पान साल पहले थे पहले चरण की कुल बारा में आठ सीटें ऐसी हैं जहां एक ही जाती के उम्मीदवारों के बीच सीधी टकर है और इन सीटों पर जिस जाती के उम्मीदवार को बीजेपी ने टिकेट दी कॉंग्रेस ने भी उसी जाती के प्रत्याशी बरताओं लगा दिया लेकिन राजिस्तान में पहले चरण की वोटिंग में जिस हाट सीट पर सबकी नजरे हैं वो है चुरू लोग सबा सीट क्योंकि बीजेपी चोड़कर कॉंग्रेस में आये राहुल कस्वा का सीधा मुकाबला वहां बीजेपी से ही है अर्याणा की सीमा से लगने वाली ये लोग सबा सीट कॉंग्रेस उम्मीदवार राहुल कस्वा के लिए नाक का सवाल बन गई है तो बीजेपी भी किसी भी कीमत पर ये सीट अपने हाथ से फिसलने नहीं देना चाहती और इसलिए दोनों पार्टियों ने वहां चुनाव प्रचार के दौरान पूरी ताकट जोंक दी थी कॉंग्रेस के उम्मीदवार राहुल कस्वान चुरू से मौजूदा सांसत है 2019 में उन्होंने बीजेपी की टिकट पर चुनाव जीता थी बीजेपी से टिकट कटने के बाद राहुल कस्वान चुरू में जीत को अपनी नाक का सवाल बना लिया जिफकी वहां जीत हासल करना बीजेपी के लिए प्रतिश्टा का सवाल बन गया क्योंकि पच्चीस साल से चुरू लोगसवा सीट बीजेपी का अभेद्य पिला है मतलब वहां बीजेपी उम्मीनवार को पच्चीस साल से कभी हार का मूह नहीं देखना पड़ा इस भी यूपी के नोयडा में ड्रग्स बनाने की एक बड़ी फैक्टरी का भंडा फोड कर दिया ग मनी लॉंडरिंग मामले में एडी ने दस्तावेज की जांच से जुड़ी स्टेटस रिपोर्ट राउज एविन्यू कोर्ट को सौंप दी एडी की तरफ से पेश वकीलों ने कोर्ट को बताया कि इन दस्तावेजों की जांच में एक महीने का समय और लगेगा इधर महीला पहलबानों से चेर्चाड के मामले में 26 अपरेल को फैसला आएगा चेर्चाड का आरोपी बीजेपी के सांसद ब्रिजभूशन शरंड सिंग पर है ब्रिजभूशन शरंड सिंग यूपी की कैसरगन सीट से सांसद है और बीजेपी ने उनकी सीट से अब तक उम्मीदवार का अलान नहीं किया है और माना जा रहा है कि कोर्ट के फैसले के बाद ब्रिजभूशन सिंग की उम्मीदवारी पर फैसला लिया जाएगा कैसरगन सीट पर पांश में चरण में यानि 20 मई को वोट डाले जाएंगे और उनके लिए नॉमिनेशन के आखरी तारीख 3 मई है ब्रजबूशन शरण सिंग ने टिकेट से जुड़े सवाल का जवाब भी भगवान पर छोड़ दिया महिला पहलवान से छेड़ चाड़ के केस में ब्रजबूशन की तरव से एक नई आचिका दी गई और का गया कि शिकायत करने वाली महिला के बयान में विरोध हवास है ये भी बताया गया कि जिस वक्त की शिकायत महिला पहलवान ने की उस वक्त वो देश से बाहर थे अपनी दलील के समर्थन में उन्होंने पासपोर्ट की कॉपी भी कोट को दी रजभूशन शरन सिंग ने मामले की फिर से जांच कराने की मांग की जिसके बाद कोट ने 26 अप्रेल को मामले की अगली तारीख तै कर दी इस बीच DRDO ने क्रूज मिसाइल का सफल परीक्षण कर एक और बड़ी काम्याबी आसिल कर ली सेना के लिए रिसरच करने वाली संस्ता DRDO ने ओडिशा के चांदिपूर में स्वदेशी तक्नीक से बनी निर्भः क्रूज मिसाइल का सफल परीक्षण किया DRDO के मुताविक ये घातक मिसाइल 300 किलो तक विस्फु तक लेकर वार कर सकती है और इसकी रेंज 1500 किलोमीटर है खास बात ये कि कम उचाई से भी इस मिसाइल से हमला किया जा सकता है चिन्नाई सुपर किंग्स के बलेबाज डेवन कॉनवे चोट की वज़े से IPL से बाहर हो गए इसके बाद चिन्नाई सुपर किंग्स ने इंग्लिंड के तेज गेंबाज रिचर्ट क्लीसन को उनकी जगा टीम में शामिल कर लिया पंजाब के तरन तारण में पाकिस्तान सीमा के नस्दीक B.S.F. ने एक पाकिस्तानी ड्रोन बरामत करने का तावा किया B.S.F. के तलाशी अभिहान के दौरान इस ड्रोन को जब्द किया गया B.S.F. के मताबिक ये ड्रोन चीन में बना दो A.F. कुअधर खबरे की पश्यमेशिया में तनाव के बाद Ayr dispersed में बदलाव की बज़े से हवाई किराया बढ़ सकता है B.S.F. की आने वाले दिनों में अमेरिका और कैनिडा समेट य और Eyeischen ओंडर जाने क लिए हवाई C.F. किक्षिमेशिया intact तनाव की वज़े से सभी एरलाईन कमपनिया इरान की एरश्वेस से बच नहीं लेकिन इससे उन्हें लंबा रास्ता थैकरना पड़ रहा है खबरे की रूट में बदलाव की वज़े से एर-इंडिया इंडिगो और विस्तारा समेथ दूसरी एरलाइन कंपनिया किराया बढ़ाने की तैयारी में रॉइटर्स ने दावा किया कि एलेक्ट्रिक कार बनाने वाली दुनिया की सबसे बड़ी कंपनी टेसला के मालिक इलॉन मस्क भारत में 300 करोड डॉलर यानी भारते रुपयों में करीब 25 जार करोड का निवेश कर सकते हैं इलॉन मस्क इसी महीने भारत की आतरा पराने वाले हैं दावा किया गया कि वो टेसला की फैक्टरी लगाने के अलावा भारत में दूसरे कारोबार की भी योज़ना बना रहे है सेंउक्तराश्ट ने गाजा और वेस्ट बैंक में सहायता पहुंचाने के लिए 280 करोड डॉलर यानी भारते रुपयों में करीब 24 जार करोड रुपय की मांग की सेंउक्तराश्ट के मताबिक गाजा के 30 लाग फिलिस्तीनियों के पास खाना और स्वच पानी की कमी है और अगर उन्हें जल्द मदद नहीं पहुंचाए गई तो वहां के हालाद बद से बत्तर हो सकते हैं इधर लोगसभा चुनाव के पहले चरण के तहद उत्तराखंड की सभी 5 सीटों पर वोट डाले जाएंगे मतलब पहले ही चरण में उत्तराखंड में लोगसभा के चुनाव निपड जाएंगे लेकिन राज्य की दो सीटे हरिद्वार और पौड़ी गड़वाल सीट पर सब की नजरे टिकी हैं क्योंकि हरिद्वार लोगसभा सीट से उत्तराखंड के पूर्व मुख्यमंत्री और कॉंग्रेस के कदावर नेता हरीश रावत के बेटे विरेंद्र रावत चुनावी मैदान में ताल ठोक रहे हैं क्योंके सामने बीजेपी ने पूर्व मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंग रावत को उतारा हैं मतलब हरिद्वार लोगसभा सीट पर लड़ाई रावत वर्सेज रावत की हैं एक तरफ विरेंद्र रावत दूसरी तरफ त्रिवेंद्र सिंग रावत जीत का सहरा किसके सिर बंदेगा ये चार जुन को पता चलेगा लेकिन अपने बेटे विरेंद रावत को चुनाव जितवाने के लिए हरीश रावत ने जम कर प्रचार किया। यहां तक कि उन्होंने दुकान पर खड़े होकर समोसे भी तले। इसी वज़े से हरिदवार लोगसबा सीट होट सीट मानी जा रही हरिदवार की तरह पौड़ी कड़वाल सीट पर भी लोगों की निगाठी की है तक कि इस सीट से बीज़े पी ने राज़े सबा सांसत अनिल बुलूनी को मैदान में उता रहा है और कॉंग्रेस ने गणेश गोद्याल पर अपना भरोसा जिता है अलंकि पिछले दो लोग सबा चुनावर से राज़े की सभी सीटों पर बीजे पी का ही कमल खिल रहा है इस बीज अक्टर नवाजद्दीन सिद्दीकी के खलाब छेड़ चार के मामले को खत्म करने पर कोट ने मोहर लगा दी एक्टर नमाजुद्दीन सिद्यकी को उत्तरप्रदेश के मुझफर नगर की विशेश फॉक्सो कोट से बड़ी रहात मिल गई कोट ने चेरचार के मामले में उन्हें क्लीन चिट देने वाली पुलिस की क्लोजर रिपोर्ट को मंजूर कर लिया एक्टर नमाजुद्दीन सिद्यकी की पत्नी आलिया ने उनके खलाब छेरचार का मामला दर्च कराया था खबरे की रूस के एक आदमी ने अपने आठ महीने के बच्चे को खाना खिलाने के बज़ाए धूत की रोशनी से जिन्दा रखना चाहा जिससे उसके बच्चे की भूख से मौत हो गई आरोफ है कि वो आदमी अपने बच्चे को उसकी मां का दूद पीने से भी रोखता था ताकि उसके बेटे को सूर्य की रोशनी से दिव्य शक्तियां आहां से लो सके बाद में वहाँ की कोट ने उस आरोफी को आठ साल कैद की सजा सुनाई बारतिये शत्रंच खिलाडी ग्रैंड मास्टर विदिद गुजराती को कैंडिडेट्स टॉर्नमेंट के ग्यारवे राउंड में हार का सामना करना पड़ा उन्हें रूस के खिलाडी एन निबुमिशी ने हरा दिया इस जीत के बाद एन निबुमिशी इस टॉर्नमेंट की रैंकिंग में पहले स्थान पर पहुँच गए उदर ब्राजिल के रियोडी जिनेरों में लोन लेने के लिए एक शव को बैंक ले जाने की खबर से संसनी फैल गई आरोफ है कि करीब तीन लाग रुपए का लोन लेने के लिए वो महिला उस आदमी के शव को वीलचेयर पर बैठाकर उस बैंक तक ले गई और बैंक कर्मियों को उस पर शक न हो इसके लिए वो लगातार उससे बात करती रही लोन के कागजों पर साइन करवाने के लिए उसने उस शव के हाथ में एक पैन भी थमाया लेकिन वो उसे ठीक से पकड़ी नहीं पाया इस दोरान जब बार बार उसका सिर आगे की तरफ जुक रहा था तो वो उसे समालती नजर आई ऐसे में वहां मौझूद बैंक कर्मियों को उस पर शक हुआ लेकिन वो जल से जल्द उन कागजों पर साइन करवाना चाहती थी इसलिए वो उससे ऐसे बात कर रही थी जमानो वो एक जीता जाकता इंसान हो लेकिन उस महिला की तमाम कोशिश के बावजूद जब बैंक कर्मियों का शक दूर नहीं हुआ तो उन्होंने पुलिस को इसकी जानकारी दी और पुलिस ने वहाँ पहुँच कर उस महिला को गिरफतार कर दिया जांच में सामने आया कि उस बुजूर्ग की कई घंटों पहले ही मौत हो चुकी थी लेकिन परीब तीन लाग का लोन लेने के लिए वो शव को वीलचेर पर बैठा कर बैंक तक ले आई जिसके बाद अरविन केजरिवाल पर सियासी हमले तो तेज हो ही गए तिहार जेल में उनके डायट चार्ट की तस्वीरे मी सामने आगी 18 दिन से तिहार जेल में बंद अर्विन केजरिवाल को टाइप 2 डाइबिटीज है लेकिन उनके डायेट चार्ट में हर दिन के खाने में स्वीट यानी मिठाई जरूर मौझूद है जेल में अर्विन केजरिवाल को रोजाना अलग खाना दिया जा रहा है और ये वही खाना है जो उनके घर से बन कर आता है अदालत ने इसके लिए उन्हें अलग से इजाज़त दी है लेकिन घर से आने वाला खाना डॉक्टर के बनाए इसी डायेट चार्ट के आधार पर तयार होता है इस चार्ट के दूसरे कॉलम में तारीक लिखिये और आखरी कॉलम में डिनर में मिलने वाला खाना चार्ट के मताबिक उनके डिनर में रोटी कम या जादा हो सकती है सबजियां बदल सकती हैं लेकिन किसी भी दिन उनके डिनर से स्वीट यानी मिठाई कम नहीं की जाती यहां तक कि डॉक्टर ने उनके डायट चार्ट में आलू पूरी तक जोड़ी है जबकि एडी के वकीलों ने कोट में दावा किया कि डाविटीज के किसी भी मरीज को इस तरह के खाने और खासतोर पर मिठाई खाने की सलाग कोई डॉक्टर नहीं दे सकता तकि अदालत को ये बताय जा सके कि जेल में रहने की वज़े से उनका शुगर लेवल बढ़ रहा कोट में एडी के वकील ने बताया कि तिहार जेल से केजरिवाल के खाने और दवाओं की जानकारी मांगने पर उनके डायट का पता चला जबकि केजरिवाल के वकील ने कोट को बताया कि एडी के वकील सिर्फ मीडिया की वज़े से इस तरह के आरोब लगा रहा है यह जानकारी तब सामने आई जब अर्विंद केजरिवाल ने विडियो कॉन्फरेंसिंग के जरिये डॉक्टर से मेडिकल कंसल्टेशन की मांग की और इसके लिए कोट में याचिका डाली गई जिसके बाद यह जानकारी सामने आई अठारा दिनों से तिहार जेल में मौझूद अर्विंद केजरिवाल की खराब सेहत के कारण कोट ने उन्हें घर का खाना खाने की इजाज़त दी हुई है और जेल में उनके खाने का वक्त भी तै जानकारी के मुताबिक जेल में बंद अर्विंद केजरिवाल का दिन सुबह साड़े 6 बजे शुरू होता है और उसी वक्त उन्हें नाश्ता दिया जाता नाश्ते में उन्हें चाय और अंडों के अलावा फल या कुछ और हलका खाना भी दिया जाता लगभग 11 बजे उनके लंच का समय होता है लंच में उन्हें डाल, सबजी, रोटी, चावल और फल दिये जाते हैं अलागे हर दिन का मेन्यू अलग रखा जाता है और शाम साड़े 5 बजे ही उन्हें डिनर दिया जाता है डिनर में भी उनके लिए हर दिन का मेन्यू अलग होता है जिसमें फल और मिठाई भी रखी जाती है। ED का आरोप ये है कि दिल्ली के CM जान बूच कर हाई शुगर और हाई काब डायट ले रहे हैं ताकि उनका ब्लड शुगर लेवल पढ़ जाए। और उन्हें समानत मिलना आसान हो जाए। इस जानकारी के सामने आते ही सियासी बवाल मचने में भी देर नहीं लगी। बीजेपी ने आम आदमी पार्टी और अर्विंद केजरिवाल पर तीखे हमले शुरू कर दिये। और बीजेपी सांसद मनोश तिवारी ने तो उन्हें घाजियाबाद की डासना जेल में शिफ्ट करने की सलह दे दी। तिहार जेल से हटाकर उत्तर प्रदेश के डासना जेल भेजना चाहिए। दूसरी तरफ अर्विंद केजरिवाल के डायट चार्ट में अंडों का जिक्र देखकर बीजेपी ने नया हमला शुरू कर दिया। हाला कि आम आदमी पार्टी ने साजिश का रोब लगाया। ये अर्विंद केजरिवाल जी की जान लेने की साजिश है। डायट पर कोट में हुए विवाद के बाद अर्विंद केजरिवाल ने याचिका वापस ले ली और नय सिरे से याचिका डालने का अईलान किया। इस बीच बेंगलूरू में एक महिला ने स्कूटर पर सफर के दौरान अपने बच्चे की जान खत्रे में डाल दी। पेंगलूरू में एक बच्चे को स्कूटर के फुट्रेस्ट पर खड़ा करके सफर कराने का एक वीडियो वाइरल हुआ। आरोपय के स्कूटर पर सवार एक महिला उस बच्चे को फुट्रेस्ट पर खड़ा करवा कर सफर करा रही थी। जिपकि एक दूसरा आदमी उस स्कूटर को चला रहा था। कैनडा में हुई वहां की सबसे बड़ी सोने की चोरी के मामले में वहां की पुलिस ने पांच आरोपयों को गिरफतार करने का दावा किया। पड़ रहा और उसने सुरक्षा के अंदेखी करते हुए वीडियो बनाये थे। इसके बाद उसने इस वीडियो को यूट्यूब पर अप्लोड कर दिया था। उदर लोगसभा चुनाव के पहले चरण में मद्धिप्रदेश में कॉंग्रेस के घड़ चिंदवाडा समेथ 6 लोगसभा सीटों पर भी वोटिंग होगी। चिंदवाडा कॉंग्रेस की वो सीट है जहां बीजेपी को कभी काम्यावी नहीं मिली। इस सीट से कॉंग्रेस के सबसे भरोसे मन नेताओं में एक कमलनाथ के बेटे नकुलनाथ चुनावी मैदान में है। देने के लिए बीजेपी ने उनके सामने विवेक बंटी साहू को मैदान में उता रहा। चिंदवाडा समेथ पहले चरण के तहट आने वाली सभी 6 सीटें राज्य के पूरवी हिस्से में मौझूद है। चिंदवाडा पर कॉंग्रेस का कब्जा है जबकि बाकी की सभी सीटों पर बीजेपी का परचम लेरा रहा। इस बीश लोगसभा चुनाव के पहले चरण में दक्षिंड भारत के सबसे बड़े राज्य तमिलनाथ की सभी 49 सीटों पर चुनाव होगा। 400 लोगसभा सीट जीतने का लक्ष लेकर मैदान में उत्री बीजेपी की कोशिश तमिलनाड में बड़ी काम्याबी आसिल करने की है। प्रिदान मंतरी के साथ तमिलनाड में बीजेपी के अध्यक्ष अन्ना मलाई ने अपनी हर रैली और जन सभा में जोर शोर शोड उठाया। कर लेंगे इधर मद्धिप्रदेश के मुरेना में तीन बदमाशों ने सर्याम फाइरिंग कर ऐसी देशत मचाई कि महां खड़े लोगों की सांसे अटक गए क्योंकि एक मोटरसाइकल पर सवार होकर वो बदमाश एक दुकान के बाहर पहुँचे और गोलियों की वचार कर द वारदात वाली जगह पर कुछ लोग एक गाड़ी में सवार दिखे लेकिन लगातार हो रही गोली बारी के वज़े से वो गाड़ी वहीं खड़ी रही जिफकी वहां से कुछ दूरी पर बड़ी संख्या में दूसरे लोग मौजूद दिखाई दिये लेकिन उनमें कोई भी उन बदमाशों को रोकने की हिम्मत नहीं जुटा पाया और काफी देर तक गोलियां बरसाने के बाद उस बदमाश का एक साथी मोटरसाइकल पर सवार हो गया लेकिन उसका दूसरा साथी भागने के दौरान फिर फाइरिंग करता दिखा आरोब लग की पैसों के लेंदेन पर उन्होंने किराने की उस दुकान पर गोलियां चलाईं बता गया कि उसवक्त दुकान का मालिक भी दुकान में मौजूद था हलंकि इस वारदात के बाद पुलिस ने केस दर्च कर लिया इस बीच भारत को सुरक्षा परिशत का स्थाई सदस्ता बनाने के पक्ष में अमेरिका भी उतर गया सेयुक्त राष्ट सुरक्षा परिशत में भारत की स्थाई सदस्ता को लेकर इलॉन मस्क के बयान पर अमेरिका की प्रतिक्रिया सामनी आई वहां के विदेश मंतराले ने साफ कर दिया कि अमेरिका सुरक्षा परिशद समेट सेयुक्त राष्ट के दूसरे संस्थानों में सुधार का समर्थन करता है यही नहीं अमेरिका ने इन संस्थानों में बदलाव की वकालत भी की इससे पहले एलॉन मस्क ने सुरक्षा परशद में भारत को 27 सदस्ता न देने को बेतुका पताया था निकज आईटी कंपनी इंफिसिस के करमचारियों की संक्या पिछले 23 साल में पहली बार घट गए कंपनी के मुताबिक पिछले वित्तवर्ष के मुकाबले 23-24 में इंफिसिस के करीब 26,000 करमचारियों की नौकरी चली गए आर्थिय शेहर बाजार लगातार चौथे दिन लाल निशान पर बंद हुआ इस दोरान जबसे ज़्यादा गिरावट फार्मा, एफिम सीजी, ओइल एंड गैस, आटो और एनरजी सेक्टर के शेरों में रही बैंकिंग शेरों पर भी भारी तबाव रहा जिससे बंबे सौक एक्षेंज का सेंसेक्स 454 अंग गिरकर 72,488 पर बंद हुआ तो निफटी 152 अंगों की गिरावट के साथ 21,995 के स्थर पर आ गया पहले चरण के मतदान से पहले बिहार की हॉट सीट जमुई में तेजस्वी की स्रभा के दोरान चिराग पासवान के परिवार को गालियां देने का एक वीडियो वारल हो गया और इस वीडियो पर बवाल मच गया वीडियो दो दिन पहले का बताया गया इसे एंडिये के साथ मिलकर चुनाव लड़ रहे इंदुस्तानी हवाम मोर्चा के अध्यक जितनरा माजी ने भी शेयर किया और इसमें तेजस्वी के मंच के सामने से एक आदमी चिराख पासवान और उनके परिवार को गालियां देता सुनाई दिया इस पूरे वीडियो में गालियां देने वाले इंसान का चेहरा नजर नहीं आया और शोर गूल के बीच केवल उसकी आवाज और गालियां सुनाई दिया इस पूरे वीडियो में तेजस्वी के आवाज कहीं सुनाई नहीं दिया सुनाई दिया तो केवल शोर और इस दोरान चिराख पासवान के लिए बोले जा रहे अब शब्द वीडियो में तेजस्वी आदव माइक से बोलते दिखाई दिये और उनके ठीक बगल में जमुई से आरजेडी की प्रत्याशी अर्चना रविदास खड़ी दिखाई दिये और उनके ठीक सामने से किसी आदमी ने चिराख पासवान और उनके परिवार को उल्टा सीधा बोला बताए गया कि वीडियो दो दिन पहले जमुई में हुई तेजस्वी की सभाका है ये वीडियो पहले चरण के मतदान से ठीक पहले वारल हुआ और वीडियो वाइरल होने के बाद सियासी बबाद चिड़ गया, चिराग पासवान तो भढ़क गये, उन्होंने सीधा तेजस्वी आदव से सवाल पूछा, उन्होंने दो टुक बोल दिया कि अगर इस तरह की घटना उनके सामने हुई होती तो वो मूँ तोड जवाब देत और उसी वक्त उस आदमी को सबक सिखाते, ये बोलते हुए चिराग घुस्च में दिखे, तेजस्वी की सभा में गालियों वाले वीडियो के बारे में सवाल पूछे जाने पर चिराग खुद को रोक नहीं पाए, और तेजस्वी आदव पर भढ़क गये चिराग यहीं नहीं रुके, उन्होंने दो टुक बोल दिया कि सियासत अपनी जगा है और परिवार अपनी जगा है, क्योंकि वो राबडी देवी या मीसा भारती की अपनी माँ और बहन की तरह इज़त करते हैं चिराग पासवान भले ही तेजस्वी से नाराज हो, लेकिन तेजस्वी ने सफाई दी कि उन्हें इस बात की जानकारी ही नहीं थी, कि मंच के सामने से चिराग के परिवार को गालियां दी गए तेजस्वी भले ही सफाई दे, लेकिन पहले चरण के चुनाव से पहले वाइरल हुए इस वीडियो ने बिहार का सियासी पारा चड़ा दिया, क्योंकि ये वीडियो जमुई का है और जमुई में पहले चरण में मतदान होगा और इसलिए तेजस्वी आदव ने जमुई में कई रैलियां की और उन्हीं रैलियों में एक पर विवाद हो गया आरोब लगा कि तेजस्वी ने चिराग के परिवार को अपशब्द बोले जाने के मामले की अंदेखी की और इसी मुद्दे पर तेजस्वी आदव और चिराग पासवान आमने सामने आ गया इन दोनों नेताओं ने बिहार की होट सीट जमुई में जीत के लिए जमीन आसवान एक कर दिया इस सीट पर नजर इसलिए है या यूं कहें कि ये सीट होट सीट इसलिए बन गई पस्वान के जीजा अरुन भारती चुनाव लड़ रहे हैं वो चिराग पासवान की सगी बेहन निशा भारती के पती हैं क्योंकि राम विलास पासवान ने दो शादियां की थी उनकी पहली पत्नी का नाम राजकुमारी देवी था और दूसरी पत्नी का नाम है रीना पासवान चिराग पासवान और निशा भारती रीना पासवान और रामविलास पासवान के बच्चे हैं और राजकुमारी देवी और रामिलास पासवान की दो बेटियां है आशा और उशा और कहते हैं कि दोनों सो तेली बहनों से चिराग पासवान के रिष्टे अच्छे नहीं हैं और उन्होंने उनसे दूरी बनाये रखी लेकिन अपनी सगी बहन निशा भारती के पती अरुण भारती को चिराग ने वो सीट दे दी जिस सीट पर वो 2014 और 2019 में चुनाव लड़े थे लेकिन इस बार चिराग पासवान बिहार के हाजिपूर से चुनाव लड़ेंगे और इसके लिए चिराग पासवान ने अपने चाचा पचुपती पारस तक से लड़ाई कर ली थे और जीत उनकी हुई थी इसके बाद चिराग ने अलान किया था कि जमुई में उनके जीजा यानी अरुन भारती चुनाव लड़ेंगे और उन्होंने अरुन भारती के लिए वहाँ धुआ धार चुनाव प्रचार भी किया और इसलिए वो यहां बाहरी प्रत्याशी वाली सियासत भी कर रही है और इस सीट पर पहली बार आरजेडी को जीत दिलाने की कोशिश कर रही है क्योंकि 2009 से अस्तित्व में आई जमुई सीट पर लगातार NDA का कबजा रहा लेकिन इस बार इस होट सीट पर नजर है क्योंकि चिराग चुनाव नहीं लड़ रहे है और उन्होंने अपने जीजा को मैदान में उता रहा है और आरजेडी प्रत्याशी उन्हें बाहरी बता रही है और बीजेपी दक्षण बिहार की इन चारों सीटों पर 2024 में भी खब्जा बनाये रखना चाहती है क्योंकि इन चार सीटों में दो पर यानि गया और जमुई में बीजेपी की सहयोगी पार्टियां चुनाव लड़ रही है गया में हेम के जीतनराम माजी मैदान में हैं और जमुई में रामिलास पासवान के दामाद और चिराक पासवान के जीजा अरुण भारती इसलिए प्रधान मंत्री ने इन सीटों पर रैलियां की और बिहार में NDA का पलडा महागटबंधन पर भारी करने की कोशिश की थी क्योंकि RJD की ओर से तेजस्वी ने भी गया और जमुई में धुआधार रैलियां की थी और उनकी कोशिश थी कि बिहार की इन चारों सीटों पर NDA को कड़ी टकर दी जाए जमुई में तो उन्होंने दो दिन पहले तक रैलिय की थी उदर BJP ने सोशल मीडिया पर कई वीडियो पोस्ट कर पश्चमंगाल में राम नौमी के जलूस पर हमला होने का दावा किया BJP ने इस हमले के लिए पश्चमंगाल की मुख्यमंत्री ममता बेनर्जी को जिम्मेदार ठहराते हुए उन पर लोगों को उकसाने का आरोप लगाया क्योंकि BJP ने जो वीडियो पोस्ट किये उनमें कुछ लोग घरों की छटों से पत्थर और बम बरसाते नज़र आये इस के लिए लोगों को उकसाया जाता है और उकसाता कौन है इसी राज्य की मुख्यमंत्री आला कि TMC ने BJP को जवाब देने में देर नहीं लगाई एक रोज पहले राम नौमी के मौके पर पश्चमंगाल के कई हिस्सों में शुभायात्रा निकाली गई BJP ने आरोब लगाया कि इसी दोरान कई जगों पर शुपायात्रा पर हमले किये गए और BJP के मुताबिक मुर्शिदाबाद में भी पत्थर बाजी की घटना हुई जिसमें कई लोगों के घायल होने का दावा किया गया और उन्हीं घायलों से मिलने पहुँचे कांग्रेस नेता अधीरंजन चौधरी को लोगों के विरोध का सामना करना पड़ा और गुसाए लोगों ने उन्हें देखते ही नारे लगाने शुरू कर दिये अधीरंजन चौधरी बहरामपूर से मौजूता सांसत हैं और बहरामपूर लोगसवा सीट मौषिदबाद जिले में ही आती है कांग्रेस ने इस वार भी अधीरंजन चौधरी को ही बहरामपूर से टिकेट दी है जारकन के लोडगा में राम नॉमी की शोभा यात्रा के दौरान बेकाबू हुई एक गाड़ी ने दो लोगों की जान ले लिये और 24 से जादा लोग बुरी तरह घायल हो गए वहां राम नॉमी के मौके पर शोभा यात्रा निकाली गई और ढोल निगाड़े के साथ राम भक्त राम नाम की धुन पर जूम रहे थे लेकिन तभी दर्दनाक हाद्सा हो गया क्योंकि उस गाड़ी ने शोभा यात्रा में शामिल हुए लोगों को एक जटके में रौन दिया वहां वो गाड़ी सड़क पर चलती भीड को बिल्कुल कुछलती हुई दिखाई दिये ये इतनी जल्दी हुआ कि लोगों को उस गाड़ी से दूर भागने का मौका ही नहीं मिल पाया वीडियो में कुछ देर पहले तक सब सामान्य नजर आया राम नामी के मौके पर शोभा यात्रा में शामिल हुए लोग जूमते काते दिखाई दिये कुछ लोग ढोल बजाते भी दिखे राम नाम की भक्ती में डूबे लोग हाथों में भगवा जंडे लेकर सड़क पर आगे बढ़ते दिखाई दिये तभी अचानक सफेद रंकी वो गाड़ी दोड़ती हुई वहां आई और एक साथ कई लोगों के ऊपर चड़ती हुई आगे बढ़ गई इसके बाद तो चीख फुकार मजगे राम नामी का उतसब एकदम मातम में बदल गया जब तक ड्राइवर ने उस गाड़ी को रोका तब तक वो कई मीटर तक आगे बढ़ चुकी थी और शोभा यात्रा में शामिल कई लोग इसकी चपेट में आ गए आनन फानन में उन लोगों को अस्पताल ले जाया गया लेकिन अस्पताल ले जाने के दौरान उन में दो लोगों की जान चली गए जबकि 24 से ज़्यादा लोगों की हालत गंभीर बताए गए क्योंकि शोभा यात्रा के बीच घुसी वो गाड़ी कहर बनका तूट पड़ी जो हादसे से कुछ देर पहले तक वहां लोगों के ठीक पीछे चल रही थी उस गाड़ी को शोभा यात्रा में इस्तमाल करने के लिए बुलाया गया उसमें साउंड सिस्टम और भगवा जंडे लगाए गए लेकिन वो गाड़ी शोभा यात्रा के लिए काल साबित हो गई लोहर दगा जिले में हुए भीशन हादसे के बाद आरोपी ड्राइवर को गरफतार करिया गया वहां राम नौमी के अगले दिन इलाके में सननाटा पसरा नजर आया लोगों ने बाजार बंद करवा दिये और हादसे के खिलाफ अपना घुसा जाहर किया इस वीच जारकन के मंतरी डॉक्टर रामेश्वर उनाओ अस्पताल पहुंचे और गायलों से मुलाकात की इस दोरान लोहर दगा से बीजे पी के प्रिक्तियाशी समीर उराओं भी वहां मौझूद रहे उन्होंने राज्य सरकार से मृतक के परिवार वालों को 20 लाग रुपए की साहेता देने की मांग की इसके साथ ही गायलों को भी 10 लाग रुपए की आर्थिक मदद देने की अपील की गई उदर पश्चे मंगाल के राजजपाल के खिलाव ममता बेनर्जी की पार्टी टीमसी चुनाव आयोग पहुंच गई इमसी ने पश्चे मंगाल के राजपाल सीवी आनन बोस के खिलाव चुनाव आयोग में शिकायत दर्च करवाई ममता बेनर्जी की पार्टी ने राजपाल पर लोगसबा चुनाव में हस्तक्षेप करने का आरोप लगाया बिहार में RJD के पूर्व सांसद बुलो मंडल J.D.U. में शामिल हो गए भागलपूर से सांसद रह चुके बुलो मंडल इसी सीट से फिर चुनाव लड़ना चाते थे लेकिन महागटबंधन की सीट शेरिंग में भागलपूर सीट कॉंग्रेस को मिलने के बाद वो पार्टी से नाराज चल रहे थे बुलो मंडल ने 2014 लोगसबा चुनाव में भागलपूर सीट से बीजेपी प्रत्याशी शानवाज हुसैन को हराया था MCD यानी दिल्ली नगर निगम में मेयर और डिप्टी मेयर के चुनाव के लिए आम आदमी पार्टी के उम्मीदवारों ने नामांकन कर दिया आम आदमी पार्टी ने मेयर पत के लिए महेश कीची और टिप्टी मेयर पत के लिए रविंद्र भार्दवाज को उम्मीदवार बनाया है। दिल्ली में 26 अप्रेल को मेयर और टिप्टी मेयर के चुनाव होंगे। इधर पहले चरण के चुनाव में उत्तप्रदेश में बीजेपी और आरेलडी गटबंधन का इम्तिहान होगा यूपी में पहले चरण में आट सीटों पर मतदान होगा और 2019 में इनमें 5 बीजेपी हार गई थी बीजेपी और आरेलडी पिछले चुनाव में अलग-अलग वज़े से पश्चिमी यूपी में सियासी समीकरण बदल गए और कहा गया कि बीजेपी का प्रदर्शन पिछली बार से बहतर हो सकता है क्योंकि जैन चौधरी के बीजेपी के साथ आने की वज़े से जाड समुदाय के मतदाता बीजेपी के साथ आ सकते हैं और पश्चिमी यूपी की इन 5 सीटों पर बीजेपी को फाइदा हो सकता है जिन पर बीजेपी पिछली बार हार गई थी क्योंकि पहले चरण में पश्चिमी यूपी की 8 सीटों पर बोट डाले जाएंगे और इन 8 सीटों में 5 पर पिछली बार बीजेपी हार गई थी लेकिन इस बार सियासी समीकरण बदल गए हैं क्योंकि जो जयन चौधरी 2019 में मायवती और अखिलेश के साथ थे वो जयन चौधरी इस बार BJP के साथ है यही नहीं BSP और SP भी अलग-अलग लड़ रहे हैं इसी वज़े से पश्चिमी UP में BJP बड़े उलट फेर की उम्मीद कर रही है क्योंकि पश्चिमी UP में इस बार सियासी समीकरण बदल गए हैं पहले चरण में UP की होट सीट बन चुकी नगीना में भी मतदान होगा UP की नगीना सीट इसलिए होट सीट कही जा रही है क्योंकि इस सीट पर आजाद समाज पार्टी कांशी राम के चंदरशेखर आजाद न पाकाश आनन्द तो यहीं से प्रचार अभियान में कूदे लेकिन चंदरशेखर आजाद ने दावा किया कि वहां BSP ने जान बूज कर कमजोर उम्मीदवार मैदान में उता रहा है क्योंकि इस से उनका फायदा हो सकता है चंदरशेखर आजाद नगीना में दुआधार प्रचार कर रहा है आजाद समाज पार्टी कांशी राम के चंदरशेखर आजाद नगीना से लड़ने के लिए समाजवादी पार्टी के खिलाप हो गए थे बड़ी बात ये कि वो बीएसपी का विकल्प बनने की भी कोशिश में है यानि नगीना में दो नहीं चार फ्रिक्तियाशियों के बीच कड़ी ठक्कर हो सकती है क्योंकि बीजेपी के ओम कुमार, एसपी के मनोज कुमार और बीएसपी के सुरेंदर पाल के अलावा चंदरशेखर आजाद ने भी नगीना में खुब पसीना बहाया और नगीना की लड़ाई में ट्विस्ट ला दिया इसके लावा पस्चिमी यूपी की मुरादबाद सीट पर भी नजर है पहले चरण में यहां भी मतदान होगा क्योंकि इस बार के चुनाम में वहां समाजवादी पार्टी ने जिस तरह से टिकेट का बटवारा किया उसकी खूँग चर्चा हुई और यूपी की मुरादबाद सीट होट सीट बन गए क्योंकि समाजवादी पार्टी ने मुरादबाद में पहले स्टी हसन को उम्मीदवार बनाया था लेकिन नामांकन से पहले खबर आई थी कि समाजवादी पार्टी ने मुरादाबाद सीट से अपना उम्मीदवार बदल दिया और रुची वीरा को टिकेट दे दी यानि मुरादाबाद में समाजवादी पार्टी की उम्मीदवार के लिए उसी के समर्थकों ने मुसीबत खड़ी कर दी और माना जा रहा है कि मुरादाबाद में बीजेपी के सरवेज सिंग को इसका फायदा हो सकता और उत्तरप्रदेश के ओट सीट रामपूर भी समाजवादी पार्टी की अंदूरू निकले की वज़े से ही चर्चा में रही खबर आई कि जेल में बंद आजम खांच आते थे कि रामपूर से अखिलेश यादव चुनाव लड़ें लेकिन अखिलेश यादव ने इंकार कर दिया था और रामपूर से एमाम मुलाना मोहिबुला नदवी को प्रत्याशी बना दिया था इस वज़े से नाराज आजम खांच के समर्थकों ने चुनाव का बहिशकार करने का आलान कर दिया था रामपूर में समाजवादी पार्टी की खींस्तान का आलम ये हो गया कि अखिलेश यादव वहां चुनाव प्रचार तक नहीं करने गए जबकि इस से पहले मुलायम सिंग यादव और अखिलेश यादव चुनाव प्रचार के लिए रामपूर आते थे लेकिन इस बार अखिलेश ने वहां प्रचार ही नहीं किया और चुनाव आ गया और का गया कि ये सब इसले हुआ क्योंकि आजम समर्थकों ने चुनाव के बहिशकार का एलान कर दिया था जबकि बीजेपी ने रामपूर से अपने प्रत्याशी घंशाम सिंग लोधी के लिए चुनाव प्रचार करने के लिए अपणना यादव को भेजा यानि मुलायम सिंग यादव की बहु ने बीजेपी के लिए वहाँ चुनाव प्रचार किया लेकिन मुलायम सिंग यादव के बेटे प्रचार में गए ही ने और समाजवादी पार्टी की इसी खींचतान की वज़े से यूपी की रामपूर भी हॉट सीट बन गई क्योंकि इस बार बीजेपी की टिकेट पर वरुन गांधी पीली बीट से चुनाव नहीं लड़ रहे हैं बीजेपी ने जब तक ये ऐलान नहीं किया था तब तक कई अटकलें लगी थी का जा रहा था कि वरुन गांधी को सुल्तानपूर से और मेनका गांधी को पीली बीट से टिकेट मिल सकती है लेकिन जब एलान हुआ तो पता चला कि मेनका गांधी को तो सुल्तानपूर से टिकेट मिल गई लेकिन वरुन गांधी को तो टिकेट ही नहीं मिली क्योंकि पीली भीत से बीजेपी ने जितिन प्रिसाद को टिकेट दे थी पुधान मंत्री ने पीली भीत में जितिन प्रिसाद के समर्थन में वहाँ प्रचार भी किया था और उस सभा में वरुन गांधी नहीं आये थी यानि पीली भीत में इस बार ना मिनका गांधी है ना वरुन गांधी पार्टी ने जितिन प्रिशाद पर दाओं खेला है और इसलिए ये सीट हॉट सीट बन गई इस सीट पर कॉंग्रेस ने इमरान मसूद को टिकेट दी और इनके लिए प्रियंका गांधी ने वहाँ चुनाव प्रचार किया था और कॉंग्रेस के इमरान मसूद की रहा मुश्किल कर दी क्योंकि साहरन पूर में मुकाबला त्रिकोनियों हो गया और प्रियंका के रोडशो के बाद तो इस सीट के नतीजों पर नजर रहेगी इदर डिल्ली शराब गोटाले मामले में मनीष स्यूदिया को फिर कोट सराफ नहीं मिली दिल्ली शराब गोटाले से जुड़े मनी लॉंडरिंग मामले में डिल्ली के पूर्व उपमुखे मंतरी मनीष स्यूदिया की नयाईिक हिरासत 26 अपरैल तक बढ़ा दी गए दिल्ली की राउजिवन्य कोट इस मामले में 26 अपरेल को सुनवाई करेगी। इसके साथ ही कोट ने मनीश सी सोधिया समेट सभी आरोपियों को उन दस्तावेजों की लिस्च दिने का निर्देश दिया जिनकी जांच पूरी नहीं हुई है। सुप्रीम कोट ने EVM और VVPAT परचियों की 100% मिलान वाली आचिकाप पर सुनवाई के बाद फैसला सुरक्षित रख लिया। इस दोरान चुनाव आयोग ने EVM को पूरी तरह सुरक्षित बताया तो बाद में कोट ने भी इस पर टिपनी की कि हर चीज़ पर अविश्वास नहीं जिता जा सकता। गुजिरात के वडोद्रा में भीशन गर्मी से बचाने के लिए ट्राफिक पुलिस ने अपने कर्मियों को AC वाले हेलमेट दिये। पानी जंग भी जारी है। गंगणा के पपु और बाप दादा वाले बयान के बाद अब विक्रमदत्य सिंग का एक बयान भी चर्चा में है। कॉंग्रेस के उम्मीदवार विक्रमदत्य सिंग ने कंगणा को बरसाती मेंधग बता दिया। मैडम और कल चले जाएंगी बरसाती मेंड़क है तो इनको मैं क्या बोज़ा है। हाला कि विक्रमदित सिंग के सामने ताल ठोक रहीं कंगना रनौत भी अपने अलग अंदाज से उन्हें पछाडने में जुटी हैं। कभी वो लोगों के बीच पहुँच कर डांस करने लगती हैं तो कभी खुद चाय बनाती हुई भी दिखती हैं। इतना ही नहीं मंडी की जंग में उतरते ही उन्होंने अपने तीखे तेवर दिखा दिये थे। बड़ा पपू है दिल्ली में लेकिन हमारे यहाँ पे भी एक छोटा पपू है। कंग्णा रनोत ने अपने प्रचार के दोरान विक्रमदित सिंग के राजपरिवार से होने पर भी तंस किया था। मंडी हिमाचल प्रदेश की चार लोकसवा सीटों में एक है जहां आकरी चरण में मत्तदान होगा। इस भी 36 गड़ के कांकेर में सुरक्षा बल के अधिकारियों ने दावा किया कि नकसली कमांडर शंकर राव की अगवाई में नकसलीों का एक दल लोकसवा चुनाव में गड़बड़ी फैलाने के लिए अबू जुमाड के जंगल में जमा हुए तो दिन पहले सुरक्षा बल के जवानों ने अबू जुमाड के जंगल में एक ऑपरेशन चला कर 29 नकसलीों को धेर कर दिया था। क्योंकि सुरक्षा बल के अधिकारियों को ये खबर मिली थी कि कांकेर में चुनाव रोकने के लिए नकसली पोलिंग पार्टी पर हमला करने वाले हैं। चार सो जवान नकसलीों को घेर ने उनके गढ़ में घुज गए। लेकिन नकसलीों को उनके आने की सूचना पहले ही मिल गई थी। इसलिए नकसलीों ने जंगल में बम लगा दिये थे। नस्दीक पहुंचते ही उन्होंने फारिंग शुरू कर दी थे। नकसलीों के खिलाब सुरक्षाबल के आपरेशन पर कॉंगरेस नेता सुप्रिया श्रनेत ने विवादास पद बयान दे दिया। उनके बयान पर बीजेपी भड़क गई और उसने उन पर जमानों के अपमान कारोप लगा दिया। लोगसबा चुनाब के ठीक तीन दिन पहले यानी सोला अपरेल को सुरक्षाबल ने अबूज मार के जंगल में एक साथ उन्तीस नकसलीों को मार गिराया था। लेकिन नकसलीों के खिलाब सुरक्षाबल के इस ऑपरेशन पर स्यासी घमासान बच गया। क्योंकि कॉंग्रेस की नेता सुप्रिया श्रिनेत ने इस ऑपरेशन की जांच की मांग करते हुए मारे गए नकसलियों पर विवादास पत बयान दे दिया उनके इस बयान के सामने आने के बाद बीजेपी उन पर भड़क गए बीजेपी ने कॉंग्रेस पर सेना और सुरक्षा बलके जवानों के अपमान कारोप मर दिया नकसली में आपको शहीद नजर आता है और जो सेना के हमारे शूरवीर है उनमें सडक का गुंड़ा याद आता है बीजेपी ने इस मुद्वे पर कॉंग्रेस को इसलिए भी घेरा क्योंकि मई 2013 में 36 गड़ में ही नकसली हमले में कॉंग्रेस के बड़े नेता नंद कुमार पटेल और पूर्व केंदुरिय मंतरी विद्या चरण शुक्ल समेथ 30 से जादा लोग मारे गए थे इदर यूपी की अमेठी लोगसवा सीट पर उस वक्त एक बड़ा ड्रामा हुआ जब कॉंग्रेस के नेता विकास अग्रहरी के बीजेपी में शामिल होने की खबर आई विकास अग्रहरी यूपी कॉंग्रेस के संयोजक है और अमेठी में कॉंग्रेस के सीनियर नेताओं में है लेकिन थोड़ी ही देर बाद विकास अग्रहरी मीडिया के सामने आए और बीजेपी में शामिल होने की खबरों को आधार हीन बता दिया और यहां तक की भगवा रंग का अंगवस्तर पैनाये जाने वाले वीडियो पर भी सवाल उठाए इससे कुछ देर पहले विकास अग्रहरी का अमेठी की सांसर स्मृती इरानी के साथ एक वीडियो भी सामने आया थी वीडियो में विकास अग्रहरी के दाई और स्मृती इरानी खड़ी दिखी थी जब कि एक विक्ती विकास को भगवा अंगबस तुर पहनाता दिखा दावा किया गया कि विकास अग्रहरी ने कॉंग्रेस छोड़कर बीजेपी जॉइन कर ली सोशल मीडिया से लेकर टीवी चैनलों और वेबसाइटों तक पर कॉंग्रेस को अमेठी में बड़ा जटका लगने की बात की जाने लिगा लेकिन विकास अग्रहरी ने दावा कर दिया कि वो तो केवल इलाके की समस्याओं पर बात करने के लिए सांसत से मिलने गये थे शिष्टाचार के नाते उनका स्वागत करते हुए अंगवस्तर पहनाया गया था लेकिन उस वीडियो के जरीए लोगों को ब्रहमित किया गया विकास अग्रहरी के मताबिक वो कॉंग्रेस के समर्पित कारे करता है और पार्टी छोड़ने के बारे में सोच भी नहीं सकते इस भी जुत्तर प्रदेश के हापुड में खराब चटनी की वज़े से ऐसी मार्पीट हुई कि इसका वीडियो देखने वाले लोगों ने भी अपने सिर पकड़ लिया वहाँ एक रेस्टरांट में दो लोग दोसा घाने पहुंचे थे लेकिन बताया गया कि दोसे के साथ जो चटनी परोसी गई वो खराब थी इसलिए चटनी का सुआद चकते ही वो दोनों लोग भढ़क गए और इसके बाद तो मानो जंग छिड़ गए वहाँ एक आदमी टेबल स्टैंड उठाकर फिंकता नजर आया फिर वो वहाँ पड़ी कुरसी भी उठाता दिखाई दिया इसके बाद तो उस रेस्टांट का एक दूसरा करमचारी वहाँ रखा एक गमला उस लड़के के ऊपर फिंकता दिखा मतलब जिसके हाथ जो सामान आया वो उससे हमला करता रहा उस रेस्टांट में खाना खाने पहुंचे वो दोनों लोग और वहाँ के करमचारी जम कर गाली गुलोज करते सुनाई दिये उस रेस्टांट के बाहर काफी देर मारपीट चलती रही और बड़ी संख्या में मौजूद लोग ये जड़ब देखते नजर आये मारपीट के दौरान वहाँ सारा सामान बिखर गया सजावट के लिए लगाये गए गुबारे भी इधर उदर बिखर गये बता गया कि उस रेस्टांट में उन दोनों लोगों को दोसे के साथ खराब चटनी परोसी गई थी इसी वज़े से वो लोग आग बबूला हो गए और जम कर मारपीट की उदर दुबई में भारी बारिश के बाद फसे भारतिये यात्रियों को वहाँ से निकालने की कोशिशें तेज कर दी गई पशिमेशय के देश UAE के दुबाई शहर में हुई भीशन बारिश के बाद वहां फसे भारतिय यात्रियों को लेकर दुबाई में मौझूद भारतिय दूतावास का बयान सामने आया बारतिये दूतावास के मुताबिक फसे हुए उन यात्रियों को निकालने की कोशिश की जा रही है इसके साथ सभी यात्रियों तक हर संभव मदद भी पहुचाए जा रही है केंद्री ग्रेह मंत्री अमिट शा ने गुजरात के गांधी नगर में रोड शुक किया इस दोरान न्यूज 18 से बात करते हुए उन्होंने एक बार फिर एंडिये को 400 सीटे मिलने का दावाद दोर आया हर्याना के लिए पहली लिस्ट जारी करते हुए पार्टी ने तीन सीटों पर उमिद्वारों के नाम का एलान किया कुरुक्षेत्र के अलावा हिसार से सुनैना चोटाला को तो अंबाला सीट से गुरप्रीत सिंग को टिकेट दी गई इधर चंडीगड लोगसबा सीट से पूर्व केंद्रिय मंत्री मनीश तिवारी को उम्मीद बार बनाये जाने पर चंडीगड कॉंग्रेस में मचे घमासान के बाद पार्टी में सब कुछ ठीक होने का दावा किया गया और ये दावा कॉंग्रेस नेता राजीव शुक्ल ने किया जो चंडीगड में पवन बनसल से मिलने पहुँचे क्योंकि 2019 में कॉंग्रेस की टिकट पर चंडीगड सीट से चुनाव लड़ने वाले पवन बनसल नाराज बताय जा रहे हैं वो इस सीट से एक बार फिर दावेदारी ठोक रहे थे लेकिन पार्टी ने उनकी जगा मनीश तिवारी को पत्याशी बना दिया और इसके बाद तो चंडीगड कॉंग्रेस की कलहत खुल कर सामने आ गई पवन बनसल के समर्थन में करीब सौ कारेकरताओं ने अपने पद से स्तीफा दे दिया माना जा रहा है कि इसी के बाद कॉंग्रेस नेता राजीव शुकल चंडीगड में पवन बनसल के घर पहुंच गया दोनों के बीज घर के अंदर क्या बात हुई इसकी जानकारी तो नहीं मिल पाई लेकिन राजीव शुकल ने ये जरूर बता दिया कि सब कुछ ठीक है जै टंडन को उम्मीदवार बनाया तो कॉंग्रेस ने पवन बनसल की जगा मनीश दिवारी को मैदान में उतार दिये उदर हर्याना के कुरुकशेत्र में चुनाव प्रचार करने निकले बीजेपी प्रिक्तियाशी नवीन जिंदल ने बोरियां उठाकर ट्रक में लोड की नवीन जिंदल दो बार कुरुक्षेत्र से सांसद रह चुके हैं लेकिन तब वो कॉंग्रेस की टिकट पर चुनाव लड़े थे इस बार वो बीजेपी की टिकट पर चुनाव लड़ रहे हैं और कुरुक्षेत्र की एक अनाज मंडी में गेहूं की बोरियां ट्रक में लोड़ करते नजर आए नवीन जिंदल को इस तरह मंडी में कंदे पर बोरी लिए देखकर लोगों ने तालियां बजाई और जब उन्होंने बोरी ट्रक में लोड़ कर दी तो उनके समर्थन में नारे लगाए गए वैसे कुरुक्षेत्र में नवीन जिंदल के परिवार का दबदबा माना जाता है वो 2004 और 2009 में वहां से सांसत भी रह चुके हैं लेकिन इस बार उन्होंने पार्टी बदल ली और बीजेपी की ओर से कुरुक्षेत्र के चुनावी मैदान में उतरे नवीन जिंदल से पहले उनकी माँ और देश की सबसे अमीर महिला सावित्री जिंदल बीजेपी का हिस्सा बनी थी इसके कुछी दिन बाद नवीन जिंदल भी बीजेपी का हिस्सा बन गये थे और अब वो बीजेपी की टिकट पर कुरुक्षेत्र से चुनाव लड़ रहे हैं और उनका मुकाबला कुरुक्षेत्र में विपक्षी कटबंधन के उम्मीदवार और आम आदमी पार्टी के नेता सुशील गुपता से होगा नवीन जिंदल की तरह सुशील गुपता ने भी प्रचार में पूरी ताक़ जोंगी वो किसानों के बीच पहुँचे और खेतों में फसल काटी यानि सुशील गुपता ने भी चुनाव प्रचार में कोई कसर नहीं छोड़ी और हाथों में हर्सिया लेकर खेतों में पहुँच गए और एक किसान की तरह गेहूं की फसल काटी ये देखकर उनके साथ आये उनके समर्थकों ने भी यही किया क्योंकि आम आदमी पार्टी के नेता और कुरुक्षित्र से विपक्षी गडबंधन के उम्मीदवार सुशील गुपता बिना हिच के खेतों में गए और फसल काट कर रखनी शुरू कर दी हर्याना की दस सीटों पर कॉंग्रेस और आम आदमी पार्टी के बीच गडबंधन हुआ था और इस गडबंधन के तहट आम आदमी पार्टी को हर्याना की जो एक सीट मिली वहां उसने सुशील गुपता को उम्मीदवार बना दिया अटकले लगीं कि इससे कॉंग्रेस ने एक तीर से दो निशाने साधे थे क्योंकि 2014 के चुनाव में हारने के बाद 2019 में नवीन जिंदल ने कॉंग्रेस की ओर से कुरुकशेत्र से लड़ने से इनकार कर दिया था और तभी से कॉंग्रेस के पास इस सीट के लिए मजबूत उम्मीदवार नहीं था खबर है कि इसी वजए से हरयाना में आम आदमी पार्टी के साथ घटबंधन होते ही उसने खुरुक शेतर सीट उसे दे दिग और आम आदमी पार्टी ने हरयाना में पार्टि के अध्यक्ष सुशील गुप्ता को वहाँ से ठिकेट दे दी लेकिन बीजेपी ने कॉंग्रेस के नहले पर दहला तब चल दिया जब उसने कुरुक शेत्र से नवीन जिंदल को प्रत्याशी बना दिया इधर उत्तर प्रदेश के बिजनौर में दो गाड़ियों की टकर के बाद लोग इतनी बुरी तरीके से भिड़ गए कि पूरे इलाके में दहशत मज़ गई अपनी मोटरसाइकल से गुजर रहा था इस बीच सामने से आ रहे हैं गाड़ी से उसकी मोटरसाइकल टकरा गई इसी बात पर दोनों पक्ष के लोगों के भी जड़ब हो गई लगातार पत्तर फिंकते रहें वहां बच्चे महिलाएं और पुरुष सब उस घर के अंदर गुसने पर आमादा दिखे तभी छट से एक लड़के ने उनके ऊपर इट गिरा दी इसके बाद तो कुछ लोग भागते दिखाए दिए जबकि जड़ब देख रहे दूसरे ल इसके बाद राजोरी समेत कई जिलों में सर्च ऑपरेशन तेज कर दिया गया इसकाम में ग्राम रक्षा समिति के सदस्यों को भी लगाया गया ताकि आतंकियों की साजिश नाकाम की जा सके अमेरिका की टाइम मैगजीन ने 2024 के 100 प्रभावशाली लोगों की लिस्ट जारी की और इस लिस्ट में भारतिय पहलमान साक्षी मलिक, एक्ट्रस आलिया भट और माइक्रोसॉट के सीओ सत्या नडेला को शामिल किया गया इसके साथ ही रूसी राष्टपती पुतिन के विर महावयोग चलाने की मांग कर दी, 2018 में उन पर पैसों के लेंदेन को लेकर भच्टा चार क्या रोब लगे थे इधर उत्तराघंड के उत्तरकाशी में मतदाताओं को जागरूग करने के लिए गड़वाली भाशा में बनाया गया गाना सुर्खियों में आ गया पिछले लोगसभा चुनाव में उत्तरकाशी के 50 से जादा मतदान केंदरों पर 50 पतिशत से भी कम मतदान हुआ था इसलिए इस बार चुनाव आयोग ने वहां के लोगों को जागरूग करने के लिए कई अभ्यान चला है और गड़वाली भाशा में बनाया गया ये गाना भी उनी में एक है इस गाने के बोल और संगीत दोनों ही लोगों का ध्यान खींचते हैं और इसलिए ये वाइरल हो गया ये गाना जीडी प्रिसाद ने बनाया जो पेशे से तो वैग्यानिक हैं लेकिन मतताताओं को जागरूग करने के लिए चुनाव आयोग के अभ्यान का हिस्सा बन गया और गड़वाली भाशा में ये गाना बना डाला उत्तराखंड की सभी पांच लोगसबा सीटों पर पहले चरण में मततान होगा और इससे पहले चुनाव आयोग उत्तरकाशी में इस गाने के जरिये लोगों को जागरूग करने में जुड़ गया उत्तरकाशी उत्तराखंड की टीहरी कड़वाल लोगसबा सीट का इससा है उदर लोगसबा चुनाव के पहले चरण के तहट महाराष्ट के विधर्व इलाके की पांच सीटों पर वोटिंग होगी जूद बचाने में जुटी है जबकि बीजेपी के लिए सभी सीटों पर जीत हासिल करना नाक का सवाल बन गया हालांके पूरे विधर्व इलाके में कुल 10 लोगसबा सीटे आती हैं किसानों के आत्मत्या करने की वज़े से भी ये इलाका हमेशा सुर्खियों मेरा इसके लावा विधर्व के तहट आने वाली गड़ चिरॉली और चंदरपूर लोगसबा सीट नकसलियों का गड़ मानी जाती है इसलिए इन दोनों सीटों पर शांती पूर्ण मतदान करना एक बड़ी चुनोती है इस बार विधर्व की इन पांच सीटों पर बीजेपी विकास के नाम पर कॉंग्रेस का सफाय करने का दम भर रही है जबकि कॉंग्रेस किसी तरह खुद को जिंदा रखने की कोशिश में जुटी है इनमें नागपूर लोगसबा सीट होट सीट है क्योंकि इस सीट से केंदरिय मंतरी नितिन गटकरी बीजेपी से तीसरी बार चुनावी मैदान में जबकि उनके सामने कॉंग्रेस ने विकास ठाकरे को अपना उम्मीदवार बनाया है इस भीज महाराज की बारा मती सीट पर पवार परिवार के दो सदस्यों की टक करता है हो गई क्योंकि बारा मती में सुप्रिया सुले और अजीत पवार की पत्नी सुनेत्रा पवार दोनों ने नामांकन दाखिल कर दिया और ननंत भावी की लडाई ने बारा मती को होट सीट बना दिया शरत पवार की बेटी सुप्रिया सुले और अजीत पवार की पत्नी सुनेत्रा पवार दोनों ने बारामती में नामांकन दाखल कर दिया। सुनित्रा पवार के नामांकन से कुछ दिन पहले अजीत पवार ने बारामती के लोगों को संदेश भेजा था और अपनी पत्नी सुनित्रा पवार के लिए समर्थन मांगा था उन्होंने इस सीट पर सुप्रिया सुले की जीत का जिक्र किया था और लोगों से अपील की थी क इस बार वो बारामती में पवार परिवार की बहु को जिताएं यानि बारामती में पवार परिवार की बेटी और बहु की लडाई होगी और इसी लिए महराष्ट की इस होट सीट पर नजर रहेगी इधर एक्ट्रिस शिल्पा शेट्टी के पती राज कुंद्रा की करोडों की संपत्ती एडी ने जब्द कर ली E.D. ने बिटकोईन पॉंजी गोटाले के आरोप में एक्ट्रिस शिल्पा शेटी के पती राज गुंद्रा की परीब 98 करोर की संपत्ती जब्त कर ली जब्त की गई संपत्ती में जुहू का एक फ्लाट, पुणे का एक बंगला और राज गुंद्रा के नाम से कई शेयर भी शामिल है E.D. ने महराश्ट पुलिस और दिल्ली पुलिस की ओर से दर्च की गई F.I.R. के आधार पर जान शुरू की थी और इसके बाद ये कारवाई की अंत्रिक्ष पर रिसरच करने वाली संस्था इस्रो अगले हफते गगन्यान मिशन के तहट एक एहम परीक्षन करेगी इसरो के अध्यक्ष S. सोमनात के मताविक 24 अपरेल को अंत्रिक्ष में एक मानव रहित मिशन का परीक्षन किया जाएगा पता गया कि इसके बाद अगले साल इसी तरह के दो और परीक्षन किये जाएगे और सब कुछ ठीक रहा तो अगले साल के अंग तक इनसान को अंत्रिक्ष में भेजा जाएगा उस्टेलिया ने अपनी राष्ट्रिय सुरक्षा रणनीती जारी करते हुए भारत को रक्षा क्षेत्र में बेहत एहम सयोगी बताया उसने भारत के अलावा जापान के साथ भी सयोग बढ़ाने पर जोड दिया इसके अलावा चीन से तनाव को देखते हुए उस्टेलिया अपना रक्षा बजट बढ़ाने की भी योज़ना बना रहा है इधर लोगसबा चुनाव के पहले चरण में राजिस्थान की जिन 12 सीटों पर मतदान होना है वहां मैदान में उतरे मोधी सरकार के दो मंत्रियों की साखदाओं पर है राजिस्थान की कुल 25 लोगसबा सीटों पर दो चरणों में मतदान होगा दूसरे चरण में राजिस्थान की 13 सीटों पर वोटिंग 26 अपरेल को होगी लेकिन राजिस्थान में होने वाले पहले चरण के चुनाव में ही मोधी सरकार में शामिल दो केंदरिय मंतरी अरजुनराम मेगभाल मैदान में हैं की अलवर लोगसबा सीट पर भुपेंद रियादव चुनाव लड़ रहे हैं। की 2019 में नागौर सीट पर हनुमान बेनिबाल से हारने वाली कॉंग्रेस की जोती मिर्दा इस बार बीजेपी की उमीदवार है। मतलब दोनों प्रत्याशियों ने पाला भले ही बदल लिया हो लेकिन इस मुकाबले के दोनों खिलाडी वही हैं जो पान साल पहले थे। पहले चरण की कुल 12 में 8 सीटें ऐसी हैं जहां एक ही जाती के उमीदवारों के बीच सीधी टकर है। और इन सीटों पर जिस जाती के उमीदवार को बीजेपी ने टिकेट दी कॉंग्रेस ने भी उसी जाती के प्रत्याशी परताव लगा दिया। लेकिन राजिस्तान में पहले चरण की वोटिंग में जिस होट सीट पर सब की नजरे हैं वो है चुरू लोक सबा सीट क्योंकि बीजेपी छोड़कर कॉंग्रेस में आये राहुल कस्वा का सीधा मुकाबला वहां बीजेपी से ही है। अर्याणा की सीमा से लगने वाली ये लोक सबा सीट कॉंग्रेस उम्मीदवार राहुल कस्वा के लिए नाक का सवाल बन गई है। तो बीजेपी भी किसी भी क्यमत पर ये सीट अपने हाथ से फिसलने नहीं देना चाहती है। उन्हें चुरू से एक बार फिर मेदान में उतरने का अईलान करते हुए कॉंग्रेस का हाथ थाम लिया था। दिल्ली के नजदीक उत्तरपुदेश के नोईडा में पुलिस ने एक ड्रग्स फैक्टरी का भंडा फोर करने का दावा किया। पुलिस ने यहां से करीब 100 करोड रुपए के ड्रग्स के साथ नाइजेरिया के दो नागरिकों को ग्रिफतार कर लिया। पुलिस के मताबिक ये लोग नोईडा के एक फ्लैट में ड्रग्स बनाते थे। दिल्ली शराब घोटाले से जुड़े मनी लॉंडरिंग मामले में एडी ने दस्तावेज की जांच से जुड़ी स्टेटस रिपोर्ट राउज एविन्यों कोर्ट को सौंप दी। की तरफ से पेश वकीलों ने कोर्ट को बताया कि इन दस्तावेजों की जांच में एक महीने का समय और लगेगा। चीन में संयुक्तुराष्ट के प्रतनिदी सिधार चेटर जीने शुन्य से भी नीचे के तापमान में योग किया। प्रतनिदी के रूप में नियुक्त किया था। इधर महिला पहलवानों से चेट्चाड के मामले में 26 अपरेल को फैसला आएगा। चेट्चाड का रोपी बीजेपी के सांसद ब्रिजभूशन शरंट सिंग पर है। ब्रिजभूशन शरंट सिंग यूपी की कैसरगन सीट से सांसद हैं और बीजेपी ने उनकी सीट से अब तक उमीदवार का एलान नहीं किया है। ब्रजभूशन शरंट सिंग ने टिकेट से जुड़े सवाल का जवाब भी भगवान पर छोड़ दिया। महिला पहलवान से छेड़चाड के केस में ब्रजभूशन की तरफ से एक नई आचिका दी गई और का गया कि शिकायत करने वाली महिला के बयान में विरोध हवास है ये भी बताया गया कि जिस वक्त की शिकायत महिला पहलवान ने की उस वक्त वो देश से बाहर थे अपनी दलील के समर्थन में उन्होंने पासपोर्ट की कॉपी भी कोट को दी रजभूशन शरण सिंग ने मामले की फिर से जांच कराने की मांग की जिसके बाद कोट ने 26 अप्रेल को मामले की अगली तारीक तै कर दी इस बीच DRDO ने क्रूज मिसाइल का सफल परीक्षन कर एक और बड़ी काम्याबी आसिल कर ली सेना के लिए रिसर्च करने वाली संस्ता DRDO ने ओडिशा के चांदिपूर में स्वदेशी तक्नीक से बनी निर्भः क्रूज मिसाइल का सफल परीक्षन किया DRDO के मुताविक ये घातक मिसाइल 300 किलो तक विस्फुटक लेकर वार कर सकती है और इसकी रेंज 1500 किलोमीटर है खास बातिये की कम उचाई से भी इस मिसाइल से हमला किया जा सकता है चिन्नाई सुपर किंग्स के बलेबाज डेवन कॉनवे चोट की वज़े से IPL से बाहर हो गए इसके बाद चिन्नाई सुपर किंग्स ने इंग्लिंड के तेज गेंदबाज रिचर्ड ग्लीसन को उनकी जगा टीम में शामिल कर लिया पज़ाब के तरन तारण में पाकिस्तान सीमा के नस्दीक B.S.F. ने एक पाकिस्तानी ड्रोन बरामत करने का दावा किया B.S.F. के तलाशी अभ्यान के दौरान इस ड्रोन को जब्द किया गया B.S.F. के मताबिक ये ड्रोन चीन में बना थो उधर खबरे की पश्चिमेशिया में तनाव के बाद एर रूट में बदलाव की वज़े से हवाई किराया बढ़ सकता है खबरे की आने वाले दिनों में अमेरिका और कैनिडा समेथ यॉरप के देशों में जाने के लिए हवाई किराय महंगा हो सकता है क्योंकि पश्चिमेशिया में जारी तनाव की वज़े से सभी एरलाइन कंपनिया इरान की एर स्पेस से बच नहीं लेकिन इससे उन्हें लंबा रास्ता थै करना पड़ रहा है खबरे की रूट में बदलाव की वज़े से एर इंडिया, इंडिगो और विस्तारा समेथ दूसरी एरलाइन कंपनिया किराया पढ़ाने की तैयारी में रॉटर्स ने दावा किया कि एलेक्ट्रिक कार बनाने वाली दुनिया की सबसे बड़ी कंपनी टेसला के मालिक इलॉन मस्क भारत में 300 करोड डॉलर यानि भारते रुपयों में करीब 25,000 करोड का निवेश कर सकते हैं इलॉन मस्क इसी महीने भारत की आत्रा पर आने वाले है दावा किया गया कि वो टेसला की फैक्ट्री लगाने के अलावा भारत में दूसरे कारोबार की भी योज़ना मना रहे है सहिंक तुराष्ट ने गाजा और वेस्ट बैंक में सहायता पहुंचाने के लिए 281 करोड डॉलर यानि भारते रुपयों में करीब 24,000 करोड रुपय की मांगी सहिंक तुराष्ट के मताबिक गाजा के 30,000 लाग फिलिस्तीनियों के पास खाना और स्वच पानी की कमी है और अगर उन्हें जल्द मदद नहीं पहुचाए गई तो वहां के हालाद बद से बत्तर हो सकते हैं इधर लोगसभा चुनाव के पहले चरण के तहद उत्तराखंड की सभी पांच सीटों पर वोट डाले जाएंगे मतलब पहले ही चरण में उत्तराखंड में लोगसभा के चुनाव निपड जाएंगे लेकिन राज्यक की दो सीटे हरिद्वार और पौड़ी गढ़वाल सीट पर सब की नजरे टिकी हैं क्योंकि हरिद्वार लोगसभा सीट से उत्तराखंड के पूर्व मुख्यमंतरी और कॉंग्रेस के कत्दावर नेता हरीश रावत के बेटे विरेंद्र रावत चुनावी मैदान में ताल ठोक रहे हैं क्योंकि उनके सामने बीजे पी ने पूर्व मुख्यमंतरी ट्रिवेंद्र सिंग रावत को उता रहा है मतलब हरिद्वार लोगसभा सीट पर लड़ाई रावत वर्सेस रावत की है एक तरफ विरेंदर रावत दूसरी तरफ त्रिवेंदर सिंग रावत जीत का सहरा किसके सिर बंदेगा ये चार जुन को पता चलेगा लेकिन अपने बेटे विरेंदर रावत को चुनाव जितवाने के लिए हरी शिरावत ने जम कर प्रचार किया यहां तक कि उन्होंने दुकान पर खड़े होकर समोसे भी तले इसी वज़े से हरिद्वार लोगसभा सीट होट सीट मानी जा रही हरिद्वार की तरह पौडी कड़वाल सीट पर भी लोगों की निगाठी की है कि इस सीट से बीज़े पी ने राज़े सबा सांसत अनिल बुलूनी को मैदान में उता रहा है और कॉंग्रेस ने गड़ेश गोदियाल पर अपना भरोसा जिता है हालनकि पिछले दो लोग सबा चुनावर से राज़े की सभी सीटों पर बीज़े पी का ही कमल खिल रहा है इस बीज आक्टर नवाज़ुद्दीन सिद्धी के खिलाव चेरचाड के मामले को खत्म करने पर कोट ने मोहर लगा दी अक्टर नवाज़ुद्दीन सिद्धीकी को उत्तरप्रदेश के मुझफर नगर की विशेश फॉक्सो कोट से बड़ी रहात मिल गई कोट ने चेरचाड के मामले में उन्हें क्लीन चिट देने वाली पुलिस की क्लोजर रिपोर्ट को मनजूर कर लिया अक्टर नवाज़ुद्दीन सिद्धीकी की पत्नी आलिया ने उनके खलाब छेरचाड का मामला दर्च कराया था खबर है कि रूस के एक आदमी ने अपने आठ महीने के बच्चे को खाना खिलाने के बजाए धूद की रोशनी से जिन्दा रखना चाहा जिससे उसके बच्चे की भूख से मौत हो गई आरोप है कि वो आदमी अपने बच्चे को उसकी मां का दूद पीने से भी रोखता था ताकि उसके बेटे को सूर्य की रोशनी से दिव्य शक्तियां आँसे लो सके बाद में वहाँ की कोट ने उस आरोपी को आठ साल कैद की सजा सुनाई बारतिये शत्रंच खिलाडी ग्रैंड मास्टर विदित गुजराती को कैंडिडेट्स टॉर्णमेंट के ग्यारवे राउंड में हार का सामना करना पड़ा उन्हें रूस के खिलाडी इएन निपुमिशी ने हरा दिया इस जीत के बाद इएन निपुमिशी इस टॉर्नमेंट की रैंकिंग में पहले स्थान पर पहुँच गए उदर ब्राजिल के रियोडी जिनेरो में लोन लेने के लिए एक शव को बैंक ले जाने की खबर से संसनी फैल गई आरोप है कि करीब तीन लाग रुपए का लोन लेने के लिए वो मैला उस आदमी के शव को वील्चेयर पर बैठा कर उस बैंक तक ले गई और बैंक कर्मियों को उस पर शक न हो इसके लिए वो लगातार उससे बात करती रही लोन के कागजों पर साइन करवाने के लिए उसने उस शव के हाथ में एक पैन भी थमाया लेकिन वो उसे ठीक से पकड़ी नहीं पाया इस दोरान जब बार बार उसका सिर आगे की तरफ जुक रहा था तो वो उसे समालती नजर आई ऐसे में वहां मौझूद बैंक कर्मियों को उस पर शक हुआ लेकिन वो जल्द से जल्द उन कागजों पर साइन करवाना चाहती थी इसलिए वो उससे ऐसे बात कर रही थी जमानों वो एक जीता जाकता इंसान हो लेकिन उस महिला की तमाम कोशिश के बावजूद जब बैंक कर्मियों का शक दूर नहीं हुआ तो उन्होंने पुलिस को इसकी जानकारी दी और पुलिस ने वहाँ पहुँच कर उस महिला को गिरफ्तार कर दिया जांच में सामने आया कि उस बुजूर की कई घंटों पहले ही मौत हो चुकी थी लेकिन परीब तीन लाग का लोन लेने के लिए वो शव को वीलचेर पर बैठा कर बैंक तक ले आई जिसके बाद अर्विन केजरिवाल पर सियासी हमले तो तेज हो ही गए तिहार जेल में उनके डायट चार्ट की तस्वीरे मी सामने आगे 18 दिन से तिहार जेल में बंद अर्विन केजरिवाल को टाइप 2 डायबिटीज है लेकिन उनके डायट चार्ट में हर दिन के खाने में स्वीट यानी मिठाई जरूर मौझूद है जेल में अर्विन केजरिवाल को रोजाना अलग खाना दिया जा रहा है और ये वही खाना है जो उनके घर से बन कर आता है अदालत ने इसके लिए उन्हें अलग से इजाज़त दी है लेकिन घर से आने वाला खाना डॉक्टर के बनाए इसी डायट चार्ट के आधार पर तयार होता है इस चार्ट के दूसरे कॉलम में तारीक लिखिये और आखरी कॉलम में डिनर में मिलने वाला खाना चार्ट के मताबिक उनके डिनर में रोटी कम या जादा हो सकती है सबजियां बदल सकती हैं लेकिन किसी भी दिन उनके डिनर से स्वीट यानी मिठाई कम नहीं की जाती यहां तक कि डॉक्टर ने उनके डायट चार्ट में आलू पूरी तक जोड़ी है क्योंकि दावा किया जाने लगा कि दिल्ली के मुख्यमंत्री अपनी दर्जी के लिए मजबूत दलीलें तयार कर रहा है इसलिए वो जानबूच कर अपनी शुगर लेवल को उपर ले जाने की कोशिश में है ताकि अधालत को ये बताय जा सके कि जेल में रहने की वज़े से उनका शुगर लेवल बढ़ रहा कोट में E.D. के वकील ने बताया कि तिहार जेल से केजरिवाल के खाने और दवाओं की जानकारी मांगने पर उनके डायट का पता चला जबकि केजरिवाल के वकील ने कोर्ट को बताया कि ED के वकील सिर्फ मीडिया की वज़े से इस तरह के आरोप लगा रहे हैं जानकारी तब सामने आई जब अर्विंद केजरिवाल ने विडियो कॉंफरेंसिंग के जरिये डॉक्टर से मेडिकल कंसल्टेशन की मांग की और इसके लिए कोट में आचिका डाली गई जिसके बाद ये जानकारी सामने आई अठारा दिनों से तिहार जेल में मौझूद अर्विंद केजरिवाल की खराब सेहत के कारण कोट ने उन्हें घर का खाना खाने की इजाज़त दी हुई है और जेल में उनके खाने का वक्त भी तै जानकारी के मुताबिक जेल में बंद अर्विंद केजरिवाल का दिन सुबह साड़े चे बजे शुरू होता है और उसी वक्त उन्हें नाश्ता दिया जाता नाश्ते में उन्हें चाय और अंडों के अलावा फल या कुछ और हलका खाना भी दिया जाता लगबग 11 बजे उनके लँच का समय होता है लँच में उन्हें दाल, सबजी, रोटी, चावल और फल दिये जाते है अलागा हर दिन का मेन्यू अलग रखा जाता है और शाम इस अमानत मिलना आसान हो जाए इस जानकारी के सामने आते ही सियासी बवाल मचने में भी देर नहीं लगी बीजेपी ने आम आदमी पार्टी और अर्विंद केजरिवाल पर तीके हमले शुरू कर दिये और बीजेपी सांसद मनोश तिवारी ने तो उन्हें घाजियाबाद की डासना जेल में शिफ्ट करने की सलह देदी दूसरी तरफ अर्विंद केजरिवाल के डायेट चार्ट में अंडों का जिक्र देखकर बीजेपी ने नया हमला शुरू कर दिया गैरत तारिक जब तीसरा नवरातरा था उसे दिन शिरिमान जी अंडे खा रहे हैं आला कि आम आदमी पार्टी ने साजिश का रोप लगाया ये अर्विंद केजरिवाल जी की जान लेने की साजिश है डायट पर कोट में हुए विवात के बाद अर्विंद केजरिवाल ने याचिका वापस ले ली और नए सिरे से याचिका डालने का अईलान किया इस बीच बेंगलूरू में एक महिला ने स्कूटर पर सफर के दौरान अपने बच्चे की जान खत्रे में डाल दी मेंगलूरू में एक बच्चे को स्कूटर के फुटरेस्ट पर खड़ा करके सफर कराने का एक वीडियो वायरल हुआ आरोपय के स्कूटर पर सवार एक महिला उस बच्चे को फुटरेस्ट पर खड़ा करवाकर सफर करा रही थी जिबकि एक दूसरा आद्मियों स्कूटर को चला रहा था कैनडा में हुई वहां की सबसे बड़ी सोने की चोरी के मामले में वहां की पुलिस ने पांच आरोपियों को गिरफतार करने का दावा किया पुलिस के मताबिक पिछले साल तोरोंटो एरपोर्ट पर 6600 सोने की चड़ों की चोरी हो गई थी इनकी तीमत एक करोड चालीस लाख डॉलर यानी भारती रुपव में करीब 110 करोड रुपई थी बेंगलूरू एरपोर्ट पर 24 घंटे से जादा समय बिताने का दावा करने वाले यूट्यूबर विकास गौडा को गिरफतार कर लिया गया उस पर आरोप है कि वो 7 अपरेल को 24 घंटे से जादा समय तक एरपोर्ट पड़ रहा और उसने सुरक्षा के अंदेखी करते हुए वीडियो बनाये थे इसके बाद उसने इस वीडियो को यूट्यूब पर अप्लोड कर गिया था उदर लोगसबा चुनाव के पहले चरण में मद्धिप्रदेश में कॉंग्रेस के घड़ चिंदवाडा समेथ 6 लोगसबा सीटों पर भी वोटिंग होगी चिंदवाडा कॉंग्रेस की वो सीट है जहां बीजेपी को कभी कामियाबी नहीं मिली इस सीट से कॉंग्रेस के सबसे भरोसे मन नेताओं में एक कमलनाथ के बेटे नकुलनाथ चुनावी मैदान में है और इसलिए ये होट सीट मानी जा रही है क्योंकि पिछले 44 साल से चिंदवाडा सीट पर कॉंग्रेस ने कभी हार का मो नहीं देखा इस बार भी इस सीट पर नकुलनाथ कॉंग्रेस के उम्मीदवार हैं और उन्हें चुनाथी देने के लिए बीजेपी ने उनके सामने विवेक बंटी साहू को मैदान में उता रहा है चिंदवाडा समेथ पहले चरण के तहट आने वाली सभी छे सीटें राज्य के पूरवी हिस्से में मौझूद हैं सिर्फ चिंदवाडा पर कॉंग्रेस का कभजा है जबकि बाकी की सभी सीटों पर बीजेपी का परचम लेरा रहा है इस बीश लोगसभा चुनाव के पहले चरण में दक्षिंद भारत के सबसे बड़े राज्य तमिलनाड की सभी 49 सीटों पर चुनाव होगा चुनाव आयोग ने तमिलनाड में एक ही चरण में मतदान कराने का फैसला किया था चार सो लोगसभा सीट जीतने का लक्ष लेकर मैदान में उत्री बीजेपी की कोशिश तमिलनाड में बड़ी काम्याबी आसल करने की है लेकिन वहाँ उसकी रहा इतनी आसान नहीं होने वाली क्योंकि वहाँ इस बार के लोगसभा चुनाव में तीन गटबंधन मैदान में बीजेपी की अग्वाई वाला NDA, DMK और कॉंग्रेस की अग्वाई वाला विपक्षी गटबंधन और AI ADM की की अगवाई वाला तमिलनाड का विपक्षी गडबंधन एक दूसरे को टक कर दे रहे हैं लोगसभा चुनाव से ठीक पहले कच्चा तीवू मुद्दे ने वहां की सियासत को करमा दिया था बीजेपी ने इस मुद्दे को तमिलनाड में भुणाने की कोशिश की प्रिधान मंतरी के साथ तमिलनाड में बीजेपी के अध्यक्ष अन्ना मलाई ने अपनी हर रैली और जन सभा में इसे जोर शोर से उठाया अन्ना मलाई तमिलनाडू की सबसे चचे सी कोयमबतूर से मैदान में हैं और अन्ना मलाई के चुनावी मैदान में उतरने से कोयमबतूर सीट तमिलनाड की सबसे होट सीट बन गए लोगसबा चुनाम में बीजेपी यहां नमबर दो की पार्टी लोगों की सांसे अटक नहीं क्योंकि एक मोटर साइकल पर सवार होकर वो बदमाश एक दुकान के बाहर पहुंचे और गोलियों की बॉचार कर दी और बेखौफ होकर तीनों बदमाश एक एक कर उस दुकान की तरफ गोलियां डाकते दिखाई दिये उनमें एक बदमाश उस मोटर साइकल पर सवार नजर आया और उसके दो साथी सड़क किनारे खड़े होकर फाइरिंग करते नजर आये इस बीच वो लोग कुछ देर रुके और फिर फाइरिंग शुरू कर दी वार्दात वाली जगह पर कुछ लोग एक गाड़ी में सवार दिखे लेकिन लगातार हो रही गोली बारी के वज़े से वो गाड़ी वहीं खड़ी रही जिफकि वहां से कुछ दूरी पर बड़ी संख्या में दूसरे लोग मौजूद दिखाई दिये लेकिन उनमें कोई भी उन बदमाशों को रोकने की हिम्मत नहीं जुटा पाया और काफी देर तक गोलियां बरसाने के बाद उस बदमाश का एक साथी मोटरसाइकल पर सवार हो गया लेकिन उसका दूसरा साथी भागने के दौरान फिर फाइरिंग करता दिखे आरोब लगा कि पैसों के लेंदेन पर उन्होंने किराने की उस दुकान पर गोलियां चलाई बता गया कि उस वक्त दुकान का मालिक भी दुकान में मौजूद था हलाकि इस वारदात के बाद पुलिस ने केस दर्च कर लिया इस बीच भारत को सुरक्षा परिशद का स्थाई सदस्ते बनाने के पक्ष में अमेरिका भी उतर गया सेयुक्त राष्ट सुरक्षा परिशद में भारत की स्थाई सदस्ता को लेकर इलॉन मस्क के बयान पर अमेरिका की प्रतिक्रिया सामनी आई वहां के विदेश वंत्राले ने साफ कर दिया कि अमेरिका सुरक्षा परिशद समेट सेयुक्त राष्ट के दूसरे संस्थानों में सुधार का समर्थन करता है यही नहीं अमेरिका ने इन संस्थानों में बदलाव की वकालत भी की इससे पहले एलॉन मस्क ने सुरक्षा परशद में भारत को 27 सदस्ता न देने को बेतुका पताया था निकज आईटी कंपनी इंफिसिस के करमचारियों की संक्या पिछले 23 साल में पहली बार घट गए कंपनी के मुताबिक पिछले वित्तवर्ष के मुकाबले 23-24 में इंफिसिस के करीब 26,000 करमचारियों की नौकरी चली गए आर्थिय शेहर बाजार लगातार चौथे दिन लाल निशान पर बंद हुआ इस दोरान जबसे ज़्यादा गिरावट पार्मा, एफिम सीजी, ओइल एंड गैस, आटो और एनरजी सेक्टर के शेरों में रही बैंकिंग शेरों पर भी भारी तबाव रहा जिससे बंबे सौक एक्षेंज का सेंसेक्स 454 अंग गिरकर 72,488 पर बंद हुआ तो निफटी 152 अंगों की गिरावट के साथ 21,995 के स्थर पर आ गया पहले चरण के मतदान से पहले बिहार की हॉट सीट जमुई में तेजस्वी की त्रभा के दोरान चिराग पासवान के परिवार को गालियां देने का एक वीडियो वारल हो गया और इस वीडियो पर बवाल मच गया वीडियो दो दिन पहले का बताया गया इसे एंडिये के साथ मिलकर चुनाव लड़ रहे इंदुस्तानी हवाम मोर्चा के अध्यक जितनरा माजी ने भी शेयर किया और इसमें तेजस्वी के मंच के सामने से एक आदमी चिराख पासवान और उनके परिवार को गालियां देता सुनाई दिया इस पूरे वीडियो में गालियां देने वाले इंसान का चेहरा नजर नहीं आया और शोर गुल के बीच केवल उसकी आवाज और गालियां सुनाई दिया इस पूरे वीडियो में तेजस्वी की आवाज कहीं सुनाई नहीं दिया सुनाई दिया तो केवल शोर और इस दौराण चिराख पासवान के लिए बोले जा रहे अब शब्द वीडियो में तेजस्वी आदव माइक से बोलते दिखाई दिये और उनके ठीक बगल में जमुई से आरजेडी की प्रत्याशी अर्चना रविदास खड़ी दिखाई दिये और उनके ठीक सामने से किसी आदमी ने चिराख पासवान और उनके परिवार को उल्टा सीधा बोला बताय गया कि वीडियो दो दिन पहले जमुई में हुई तेजस्वी की सभा का है ये वीडियो पहले चरण के मतदान से ठीक पहले वाइरल हुआ और वीडियो वाइरल होने के बाद सियासी बबाद चिड़ गया, चिराग पासवान तो भढ़क गये, उन्होंने सीधा तेजस्वी आदव से सवाल पूछा, उन्होंने दो टुक बोल दिया कि अगर इस तरह की घटना उनके सामने हुई होती तो वो मूँ तोड जवाब देत और उसी वक्त उस आदमी को सबक सिखाते, ये बोलते हुए चिराग घुस्चे में दिखे, तेजस्वी की सभा में गालियों वाले वीडियो के बारे में सवाल पूछे जाने पर चिराग खुद को रोक नहीं पाए, और तेजस्वी आदव पर भढ़क गये, मैं अगर चिराग पासवान भले ही तेजस्वी से नाराज हो, लेकिन तेजस्वी ने सफाई दी कि उन्हें इस बात की जानकारी ही नहीं थी, कि मंच के सामने से चिराग के परिवार को गालियां दी गए तेजस्वी भले ही सफाई दे, लेकिन पहले चरण के चुनाव से पहले वाइरल हुए इस वीडियो ने बिहार का सियासी पारा चड़ा दिया, क्योंकि ये वीडियो जमुई का है और जमुई में पहले चरण में मतदान होगा और इसलिए तेजस्वी आदव ने जमुई में कई रैलियां की और उन्हीं रैलियों में एक पर विवाद हो गया आरोब लगा कि तेजस्वी ने चिराग के परिवार को अपशब्द बोले जाने के मामले की अंदेखी की और इसी मुद्दे पर तेजस्वी आदव और चिराग पासवान आमने सामने आ गए इन दोनों नेताओं ने बिहार की होट सीट जमुई में जीत के लिए जमीन आसवान एक कर दिया इस सीट पर नजर इसलिए है या यूं कहें कि ये सीट होट सीट इसलिए बन गई क्योंकि जमुई में इस बार दो बार के सांसद रहे चिराग पासवान के जीजा अरुन भारती चुनाव लड़ रहे है वो चिराग पासवान की सगी बहन निशा भारती के पती है निशा भारती के अलावा चिराग पासवान की दो सोतेली बहने भी हैं क्योंकि रामविलास पासवान ने दो शादियां की थी, उनकी पहली पत्नी का नाम राजकुमारी देवी था और दूसरी पत्नी का नाम है रीना पासवान, चिराग पासवान और निशा भारती रीना पासवान और रामविलास पासवान के बच्चे हैं, और राजकुमारी दे दी जिस सीट पर वो 2014 और 2019 में चुनाव लड़े थी। लेकिन इस बार चिराग पासवान बिहार के हाजीपुर से चुनाव लड़ेंगे और इसके लिए चिराग पासवान ने अपने चाचा पचुपती पारस तक से लड़ाई कर ली थी। और जीत उनकी हुई थी। इसके ब अरुण भारती की टककर आरजेडी की प्रत्याशी अर्चना रविदास से है। जमुई में अर्चना रविदास का मायका है और इसलिए वो यहां बाहरी प्रत्याशी वाली सियासत भी कर रही है। बेजेंगे। क्योंकि पहले चरण में बिहार की जमुई सीट पर भी मतदान होगा। इस चरण में बिहार की चार सीटें शामिल हैं और इन चार में दो सीटों पर बीजेपी की सहयोगी पार्टियां मैदान में है। में रामिलास पासवान के दामाद और चिराक पासवान के जीजा अरुण भारती। इसलिए प्रधान मंत्री ने इन सीटों पर रैलियां की। क्योंकि आरजेडी की ओर से तेजस्वी ने भी गया और जमुई में धुआधार रैलियां की थी। और उनकी कोशिश थी कि बिहार की इन चारों सीटों पर एंडिये को कड़ी टकर दी जाए। जमुई में तो उन्होंने दो दिन पहले तक रैलिय की थी। मुर्शिदाबाद और मिदनीपूर में निकाले गए राम नौमी के जलूस के दौरान पत्थर बाजी की गई। इसके साथ ही बीजेपी ने आरोब लगाया कि पश्च मंगाल की मुक्यमंत्री ममता बेनर्ट जी नहीं इसके लिए लोगों को उकसाया। और उकसाता कौन है इसी राज्य की मुक्यमंत्री। हाला कि टीमसी ने बीजेपी को जवाब देने में देर नहीं लगाई। में देखते ही नारे लगाने शुरू कर दिये। मुर्शिदाबाद के बहरमपूर में मेडिकल कॉलेज पहुंचे अधीरंजन चौधरी को घायलों से मिलने से पहले भारी विरोत का सामना करना पड़ा। इस दोरान भीड में मौझूद एक आदमी तो उनसे भिड़ने तक को तयार हो गया। इसके बाद वो किसी तरह अस्पताल के अंदर गए और गायलों से उनका हाल जाना। अधीरंजन चौधरी बहरामपुर से मौझूदा सांसद हैं और बहरामपुर लोकसवा सीट मौझूद जिले में ही आती है। कॉंग्रेस ने इस बार भी अधीरंजन चौधरी को ही बहरामपुर से टिकेट दी है। जारकन के लोडगा में राम नौमी की शोभा यात्रा के दौरान बेकाबू हुई एक गाड़ी ने दो लोगों की जान ले लिये और 24 से जादा लोग बुरी तरह घायल हो गए वहां राम नौमी के मौके पर शोभा यात्रा निकाली गई और धोल निगाड़े के साथ भक्त राम नाम की धुन पर जूम रहे थे लेकिन तभी दर्दनाक हाद्सा हो गया क्योंकि उस गाड़ी ने शोभा यात्रा में शामिल हुए लोगों को एक जटके में रौन दिया वहां वो गाड़ी सड़क पर चलती भीड को बिल्कुल कुछलती हुई दिखाई दिये ये इतनी जल्दी हुआ कि लोगों को उस गाड़ी से दूर भागने का मौका ही नहीं मिल पाया वीडियो में कुछ देर पहले तक सब सामान ने नजर आया राम नामी के मौके पर शोभा यात्रा में शामिल हुए लोग जूमते काते दिखाई दिये कुछ लोग ढोल बजाते भी दिखे राम नाम की भक्ती में डूबे लोग हाथों में भगवा जंडे लेकर सड़क पर आगे बढ़ते दिखाई दिखाई दिये तभी अचानक सफेद रंग की वो गाड़ी दोड़ती हुई वहां आई और एक साथ कई लोगों के ऊपर चड़ती हुई आगे बढ़ गई इसके बाद तो चीख फुकार मजगे राम नामी का उतसव एकड़म मातब में बदल गया जब तक ड्राइवर ने उस गाड़ी को रोका तब तक वो कई मीटर तक आगे बढ़ चुकी थी और शोभा यात्रा में शामिल कई लोग इसकी चपेट में आ गए आनन्फानन में उन लोगों को अस्पताल ले जाया गया लेकिन अस्पताल ले जाने के दोरान उन में दो लोगों की जान चली गए जबकि 24 से ज़्यादा लोगों की हालत गंभीर बताएगे क्योंकि शोभा यात्रा के बीच घुसी वो गाड़ी कहर बनका तूट पड़ी जो हादसे से कुछ देर पहले तक वहाँ लोगों के ठीक पीछे चल रही थी उस गाड़ी को शोभा यात्रा में इस्तमाल करने के लिए बुलाया गया उसमें साउंड सिस्टम और भगवा जंडे लगाये लेकिन वो गाड़ी शोभा यात्रा के लिए काल साबित हो गई लोहर दगा जिले में हुए भीशन हादसे के बाद आरोपी ड्राइवर को गरपतार करिया गया वहां राम नौमी के अगले दिन इलाके में सन्नाटा पसरा नजर आया लोगोंने बाजार बंद करवा दिये और हादसे के खिलाफ अपना घुसा जाहिर किया इस बीच जारकन के मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उनाओ अस्पताल पहुँचे और घायलों से मुलाकात की इस दोरान लोहर दगा से बीजे पी के प्रत्याशी समीर उनाओ भी वहां मौझूद रहे उन्होंने राज्य सरकार से मृतक के परिवार वालों को 20 लाग रुपए की साहेता देने की मांग की इसके साथ ही गायलों को भी 10 लाग रुपए की आर्थिक मदद देने की अपील की गई उदर पश्चे मंगाल के राजजपाल के खलाव ममता बेनर्जी की पार्टी टीमसी चुनाव आयोग पहुंच गई टीमसी ने पश्चे मंगाल के राजपाल सीवी आनन बोस के खलाव चुनाव आयोग में शिकायत तर्च करवाई ममतब एनर्जी की पार्टी ने राजजपाल पर लोगसबा चुनाव में हस्तक्षेप करने का आरोब लगाया बिहार में RJD के पूर्व सांसद बुलो मंडल J.D.U. में शामिल हो गए MCD यानी दिल्ली नगर निगम में मेर और डिप्टी मेर के चुनाव के लिए आम आदमी पार्टी के उम्मीदवारों ने नामांकन कर दिया आम आदमी पाटी ने मेयर पद के लिए महेश कीची और टिपटी मेयर पद के लिए रविंदर भार्दवाज को उम्मीदवार बनाया है। दिल्ली में 26 अपरेल को मेयर और टिपटी मेयर के चुनाव होगे। इधर पहले चरण के चुनाम में अुत्त प्रदेश में बीजेपी और रल्डी गटबंधन का इम्तीहान होगा यूबी में पहले चरण में आठ सीटों पर मतदान होगा और 2019 में ने पाँच बीजेपी हार गई थी बीजेपी और आरेलडी पिछले चुनाम में अलग-अलग लड़ी थी आरेलडी समाजबादी पार्टी और बीएसपी के साथ थी लेकिन इस बार बीजेपी और आरेलडी का गटबंधन हुआ और इसलिए का जा रहा है कि पहले चरण के चुनाम में उत्तो प्रदेश में बीजेपी और आरेलडी गटबंधन की परीक्षा होगी क्योंकि इस गटबंधन की वज़े से पश्चिमी यूपी में सियासी समीकरण बदल गए और कहा गया कि बीजेपी का प्रदर्शन पिछली बार से बहतर हो सकता है क्योंकि जैन चौधरी के बीजेपी के साथ आने की वज़े से जाड समुदाय के मतदाता बीजेपी के साथ आ सकते है और पश्चिमी यूपी की इन 5 सीटों पर बीजेपी को फाइदा हो सकता है जिन पर बीजेपी पिछली बार हार गई थी क्योंकि पहले चरण में पश्चिमी यूपी की 8 सीटों पर वोट डाले जाएंगे और इन 8 सीटों में 5 पर पिछली बार बीजेपी हार गई थी, लेकिन इस बार सियासी समीकरण बदल गए हैं, क्योंकि जो जयन चौधरी 2019 में मायवती और अखिलेश के साथ थे, वो जयन चौधरी इस बार बीजेपी के साथ हैं, यही नहीं BSP और SP भी अलग-अलग लड़ र रही है, क्योंकि इस सीट पर आजाद समाज पार्टी कांशी राम के चंदरशेखर आजाद ने BSP और समाजवादी पार्टी को सीधी चुनोती दिये, और युपी के नगीना में चुनावी लड़ाई का सारा सियासी समीकरण ही पलटने की कोशिश की, क्योंकि इस सीट पर BS पी का दब-दबा माना जाता है, मायावती के भतीजे आकाश आनन तो यहीं से प्रचार अभियान में कूदे, लेकिन चंदरशेखर आजाद ने दावा किया कि वहां BSP ने जान बूज कर कमजोर उम्मीदवार मैदान में उता रहा, क्योंकि इस से उनका फायदा हो सकता है, चंदरशेखर आजाद नगीना में दुआधार प्रचार कर रहा है, आजाद समाज पार्टी कांशी राम के चंदरशेखर आजाद नगीना से लड़ने के लिए समाजवादी पार्टी के खिलाफ हो गए थे, बड़ी बात ये कि वो BSP का विकल्प बनने की भी कोशिश में ह नहीं चार प्रत्याशियों के बीच कड़ी टक्कर हो सकती है, क्योंकि बीजेपी के ओम कुमार, S.P. के मनोज कुमार और BSP के सुरेंदर पाल के अलावा, चंदरशेखर आजाद ने भी नगीना में खुब पसीना बहाया और नगीना की लड़ाई में ट्विस्ट ला दिया इसके लावा पस्चिमी यूपी की मुरादाबाद सीट पर भी नजर है, पहले चरण में यहां भी मतदान होगा, क्योंकि इस बार के चुनाम में वहां समाजवादी पार्टी ने जिस तरह से टिकेट का बटवारा किया, उसकी खूंग चर्चा हुई, और यूपी की मुरा मुरादाबाद सीट से अपना उम्मीदवार बदल दिया और रुची वीरा को टिकेट दे दी, रुची वीरा को आजम खां के खेमे का माना जाता है, और उन्हें टिकेट मिलने से एस्टी हसन नाराज हो गय था, उनके समर्थकों ने गुस्सा भी दिखाया था, में मुरादाबाद में मुरादाबाद में बीजेपी के सर्वेज सिंग को इसका फायदा हो सकता, और उत्तर प्रदेश के ओड़ सीट रामपूर भी समाजवादी पार्टी की अंदूरूनी कले की वज़ए से ही चर्चा में रही, खबराई की जेल में बंद आजम खां चा मुलायम सिंग यादव और अखलेश यादव चुनाव प्रचार के लिए रामपूर आते थे, लेकिन इस बार अखलेश ने वहाँ प्रचार ही नहीं किया और चुनाव आ गया, और कहा गया कि ये सब इसले हुआ क्योंकि आजम समर्थकों ने चुनाव के बहिशकार का एला और समाजवादी पार्टी की इसी खींस्तान की वज़े से यूपी की रामपूर भी हॉट सीट बन गई, उदर पहले चरण के चुनाव में यूपी के हॉट सीट पीली भीत में भी वोट डाले जाएंगे, पीली भीत सीट से वरुन गांधी 2019 में चुनाव जीते थे लेकिन 2024 के चुनाव में बीजे पी जोने टिकेट ही नहीं दी, और ये सीट यूपी के हॉट सीट बन गई, क्योंकि इस बार बीजे पी की टिकेट पर वरुन गांधी पीली भीत से चुनाव नहीं लड़ रहे हैं, बीजे पी ने जब तक ये ऐलान नहीं किया था, तब तक कई गुदान मंतरी ने पीली भीत में जितिन प्रिसाद के समर्थन में वहां प्रचार भी किया था, और उस सभा में वरुन गांधी नहीं आये थे, यानि पीली भीत में इस बार ना मिनका गांधी है ना वरुन गांधी, पार्टी ने जितिन प्रिसाद पर दाओं खेला है, औ और इसलिए ये सीट होट सीट बन गई। इसके अलावा पहले चरण के चुनाव में उत्तरप्रदेश की होट सीट सहारनपूर में भी मतदान होगा। इस सीट पर कॉंग्रेस ने इमरान मसूद को टिकेट दी और इनके लिए प्रियंका गांधी ने वहाँ चुनाव प्रचार किया था। इमरान मसूद की राहा मुश्किल कर दी क्योंकि सहारनपूर में मुकाबला त्रिकोणियों हो गया और प्रियंका के रोडशो के बाद तो इस सीट के नतीजों पर नजर रहेगी। पूरी नहीं हुई है। सुप्रीम कोट ने EVM और VVPAT परचियों की 100% मिलानवाली आचिकाप पर सुनवाई के बाद पैसला सुरक्षित रख लिया। इस दोरान चुनाव आयोग ने EVM को पूरी तरह सुरक्षित बताया है तो बाद में कोट ने भी इस पर टिपनी की कि हर चीज़ पर अविश्वास नहीं जिता जा सकता। गुजिरात के वडोदरा में भीशन गर्मी से बचाने के लिए ट्राफिक पुलिस ने अपने कर्मियों को AC वाले हलमेट दिये। कंगरेस के उम्मीदबार विक्रम दित्य सिंग ने कंगना को बरसाती मेंढक वता दिया अलनकि विक्रमदित सिंग सामने ताल ठोक रही बड़ा पपू है दिल्ली में लेकिन हमारे यहां पे भी एक छोटा पपू है कंगना रनोत ने अपने प्रचार के दौरान विक्रमदित सिंग के राज परिवार से होने पर भी तंस किया था मंडी हिमाचल प्रदेश की चार लोगसवा सीटों में एक है जहां आकरी चरण में मत्तदान होगा इजबी 36 गड़ के कांकेर में सुरक्षा बल के अधिकारियों ने दावा किया कि नकसली कमांडर शंकर राव की अगवाई में नकसलीों का एक दल लोगसवा चुनाव में गड़बडी फैलाने के लिए अबू जुमाड के जंगल में जमा हुए दो दिन पहले सुरक्षा बल के जवानों ने अबू जुमाड के जंगल में एक ऑपरेशन चला कर 29 नकसलीों को धेर कर दिया था क्योंकि सुरक्षा बल के अधिकारियों को ये खबर मिली थी कि कांकेर में चुनाव रोकने के लिए नकसली पोलिंग पार्टी पर हमला करने वाले हैं इस operation की अगवाई कर रहे सुरक्षाबल के अधिकारी लक्षमन केवट के मुताबिक इसकी सूचना मिलने के बाद नकसलियों के खिलाफ operation शुरू कर दिया गया था। इंकाउंटर स्पेशलिस के नाम से मशूर लक्षमन केवट ने जानकारी दी कि 15 अपरेल को उन्हें नकसलियों के इस खतरनाक प्लान का पता चला था। इसके बाद 16 अपरेल को करीब 400 जवान नकसलियों को घेरने उनके गढ़ में घुज गये। लेकिन नकसलियों को उनके आने की सूचना पहले ही मिल गई थी। इसलिए नकसलियों ने जंगल में बम लगा दिये थे। नस्दीक पहुंचते ही उन्होंने फारिंग शुरू कर और 34 गढ़ के कांकेर में नकसलियों के खिलाब सुरक्षाबल के आपरेशन पर कॉंग्रेस नेता सुप्रिया श्रिनेत ने विवादास्पत बयान दे दिया। उनके बयान पर बीजेपी भड़क गई और उसने उन पर जमानों के अपमान कारोप लगा दिया। लोग सुप्रिया श्रिनेत ने इस ऑपरेशन की जांच की मांग करते हुए मारे गए नकसलियों पर विवादास्पत बयान दे दिया। सेना के हमारे शूरवीर है उनमें सडक का गुंडा याद आता है। और यहां तक की भगवा रंग का अंगवस्त्र पैनाय जाने वाले वीडियो पर भी सवाल उठाए। इससे कुछ देर पहले विकास अग्रहरी का अमेठी की सांसर स्मृति इरानी के साथ एक वीडियो भी सामने आया था। वीडियो में विकास अग्रहरी के दाई और स्मृति इरानी खड़ी दिखी थी जबकि एक व्यक्ति विकास को भगवा अंगवस्त पैनाता दिखा। सोशल मीडिया से लेकर टीवी चैनलों और वेबसाइटों तक पर कॉंग्रेस को अमेठी में बड़ा जटका लगने की बात की जाने लेगी। लेकिन विकास अग्रहरी ने दावा कर दिया कि वो तो केवल इलाके की समस्याओं पर बात करने के लिए सांसत से मिलने गए थे। शिष्टाचार के नाते उनका स्वागत करते हुए अंगवस्त्र पराया गया था लेकिन उस वीडियो के जरीए लोगों को ब्रहमित किया गया। विकास अग्रहरी के मताबिक वो कॉंग्रेस के समर्पित कारे करता है और पार्टी छोड़ने के बारे में सोच भी नहीं सकते। इस वीडियो देखने वाले लोगों ने भी अपने सिर पकड़ लिया। वहाँ एक रेस्टरांट में दो लोग दोसा खाने पहुँचे थे लेकिन बताया गया कि दोसे के साथ जो चटनी परोसी गई वो खराब थी इसलिए चटनी का सुआद चकते ही वो दोनों लोग भड़क गए। और इसके बाद तो मानो जंग छिड़ गए। वहाँ एक आदमी टेबल स्टैंड उठाकर फिंकता नजर आया। फिर वो वहाँ पड़ी कुरसी भी उठाता दिखाई दिया। कुछ देर में तो उसने मांस की कुरसी उठाकर उस रेस्टरांट के करमचारी के उपर फिंक दिया। वहाँ वो करमचारी उनका मुकाबला करते हुए लाल टी-शट पहने एक लड़के से भिढ़ गया। लेकिन लाल टी-शट वाले लड़के ने भी टेबल स्टैंड उठाकर जोर से हमला कर दिया। इसके बाद तो उस रेस्टरांट का एक दूसरा करमचारी वहाँ रखा एक गमला उस लड़के के उपर फिंकता दिखा। मतलब जिसके हाथ जो सामान आया वो उससे हमला करता रहा। उस रेस्टरांट में खाना खाने पहुंचे वो दोनों लोग और वहाँ के करमचारी जम कर गाली गलोज करते सुनाई दिये। उस रेस्टरांट के बार काफी देर मारपीट चलती रही और बड़ी संख्या में मौजूद लोग ये जड़ब देखते नजर आये। मारपीट के दोरान वहाँ सारा सामान विखर गया। सजावट के लिए लगाये गए गुबारे भी इधर उदर विखर गये। बताया गया कि उस रेस्टरांट में उन दोनों लोगों को दोसे के साथ खराब चटनी परोसी गई थी इसी वज़े से वो लोग आग बबूला हो गए और जम कर मारपीट की। केंद्री ग्रेह मंत्री अमिच्छा ने गुजरात के कांधी नगर में रोड शुक किया। इस दोरान न्यूज 18 से बात करते हुए उन्होंने एक बार फिर एंडिये को 400 सीटे मिलने का दावाद दोर आया। पूरुक्षेत्र के अलावा हिसार से सुनैना चोटाला को तो अंबाला सीट से गुरुप्रीत सिंग को टिकेट दी गई। इधर चंडिगड लोकसबा सीट से पूर्व केंद्रिय मंतरी मनीश दिवारी को उम्मीदवार बनाय जाने पर चंडिगड कॉंग्रेस में मचे घमासान के बाद पार्टी में सब कुछ ठीक होने का दावा किया गया। और ये दावा कॉंग्रेस नेता राजीव शुक्ल ने किया जो चंडिगड में पवन बनसल से मिलने पहुँचे। दोनों के बीज घर के अंदर क्या बात हुई इसकी जानकारी तो नहीं मिल पाई लेकिन राजीव शुक्ल ने ये जरूर बता दिया कि सब कुछ ठीक है। उदर हर्याना के कुरुक्षेत्र में चुनाव प्रचार करने निकले बीजेपी प्रत्याशी नवीन जिंदल ने बोरियां उठाकर ट्रक में लोड की। नवीन जिंदल दो बार कुरुक्षेत्र से सांसद रह चुके हैं लेकिन तब वो कॉंग्रेस की टिकट पर चुनाव लड़े थे। इस बार वो बीजेपी की टिकट पर चुनाव लड़ रहें। करीब 10 साल तक सियासत से दूर रहे नवीन जिंदल कुछ दिन पहले ही बीजेपी का हिस्सा बने। पार्टी से टिकट मिलने के बाद उन्होंने प्रचार में खुब पसीना बहा है। और कुरुक्षेत्र की एक अनाज मंडी में गेहूं की बोरियां ट्रक में लोड करते नजर आए। नवीन जिंदल को इस तरह मंडी में कंधे पर बोरी लिये देखकर लोगोंने तालियां बजाई। और जब उन्होंने बोरी ट्रक में लोड कर दी तो उनके समर्थन में नारे लगाए गए। वैसे कुरुक्षेत्र में नवीन जिंदल के परिवार का दबदबा माना जाता है। वो 2004 और 2009 में वहां से सांसद भी रह चुके हैं। लेकिन इस बार उन्होंने पार्टी बदल ली और बीजेपी की ओर से कुरुक्षेत्र के चुनावी मैदान में उतरे। नवीन जिंदल से पहले उनकी माँ और देश की सबसे अमीर महिला सावित्री जिंदल बीजेपी का हिस्सा बनी थी। इसके कुछी दिन बाद नवीन जिंदल भी बीजेपी का हिस्सा बन गये थे। और अब वो बीजेपी की टिकट पर कुरुक्षेत्र से चुनाव लड़ रहे हैं। और उनका मुकाबला कुरुक्षेत्र में विपक्षी कट बन्धन के उम्मीदवार और आम आदमी पार्टी के नेता सुशील गुपता से होगा। नवीन जिंदल की तरह सुशील गुपता ने भी प्रचार में पूरी ताक़ ज्हूंगी। वो किसानों के बीच पहुँचे और खेतों में फसल काटी। जो एक सीट मिली वहां उसने सुशील गुपता को उम्मीदवार बना दिया। अटकले लगीं कि इससे कॉंग्रेस ने एक तीर से दो निशाने साधे थे। क्योंकि 2014 के चुनाव में हारने के बाद 2019 में नवीन जिंदल ने कॉंग्रेस की ओर से कुरुक्षेत्र से लड़ने से इंकार कर दिया था। और तभी से कॉंग्रेस के पास इस सीट के लिए मजबूत उम्मीदवार नहीं था। खबर है कि इसी वज़े से हर्याना में आम आदमी पार्टी के साथ गटबंधन होते ही उसने कुरुक्षेत्र सीट उसे दे दी और आम आदमी पार्टी ने हर्याना में पार्टी के अध्यक्ष सुशील गुप्ता को वहां से टिकेट दे दी। लेकिन बीजेपी ने कॉंग्रेस के नहले पर दहला तब चल दिया जब उसने कुरुक्षेत्र से नवीन जिंदल को प्रत्याशी बना दिया। खड़े होकर पत्राव करते दिखाए दिया। इस दोरान ऐसा लगा मानों गली में मौझूद भीड उस घर का मेन गेट तोड़कर वहां धावा बोल देगी। क्योंकि कई लोग अपने हाथों में डंडे लेकर दर्वाजे के बाहर हंगामा करते रहे। लेकिन उन लोगों को वहां से खडेडने के लिए छट से लोग लगातार पत्तर फिंकते रहे। वहां बच्चे, महिलाएं और पुरोष सब उस घर के अंदर गुसने पर आमादा दिखे। खबरे की जम्मू कश्मीर में सीमा पार से आतंकियों ने घुसपैट कर चुनाव में खलल डालने का प्लान बनाया है। इसे देखते हुए खुफिया एजंसियों ने सुरक्षा बल को अलर्ट कर दिया। इसके बाद राजोरी समेथ कई जिलों में सर्च ओपरेशन तेज कर दिया गया। इस काम में ग्राम रक्षा समिती के सदस्यों को भी लगाया गया ताकि आतंकियों की साजिश नाकाम की जा सके। अमेरिका की टाइम मैगजीन ने 2024 के सौ प्रभावशाली लोगों की लिस्ट जारी की और इस लिस्ट में भारतिय पहलमान साक्षी मलिक, एक्ट्रस आलिया भट और माइक्रोसोफ्ट के सीयो सत्या नडेला को शामिल किया गया। इसके साथ ही रूसी राष्टपती पुतिन के विरोधी रहे अलेक्सी नवालनी की पत्नी यूलिया नवालनिया को भी इस लिस्ट में शामिल किया गया। इस लिए इस बार चुनाव आयोग ने वहां के लोगों को जागरूग करने के लिए कई अभियान चला है। चुनाव आयोग के अभियान का हिस्सा बन गया। और गडवाली भाशा में ये गाना बना डाला। उत्तराखंड की सभी पांच लोगसबा सीटों पर पहले चरण में मतदान होगा। और इससे पहले चुनाव आयोग उत्तरकाशी में इस गाने के जरीए लोगों को जागरूग करने में जुड़ गया। उत्तरकाशी उत्तराखंड की टीहरी कडवाल लोगसबा सीट का हिस्सा है। उत्तर लोगसबा चुनाव के पहले चरण के तहट महाराश्ट के विधर्व इलाके की पांच सीटों पर वोटिंग होगी। यानि महाराश्ट के पूर्वी इससे के तहट आने वाले विधर्व इलाके में कॉंग्रेस और वीजेपी के बीच चक्कर है। दोनों बार्टियों ने पूरी ताकत जुंक दिया। क्योंकि विधर्व में कॉंग्रेस अपना वजूद बचाने में जुटी है जबकि बीजेपी के लिए सभी सीटों पर जीत हासिल करना नाक का सवाल बन गया है। पूरे विधर्व इलाके में कुल 10 लोगसबा सीटे आती हैं लेकिन पहले चरण में उनमें सिर्फ 5 सीट नातपूर, रामटेक, भंडारा गोंदिया, चंदरपूर और गडचिरोली चिमूर में मतदान होगा। इन सभी लोगसबा सीटों की सीमा एक दूसरे से जुड़ी है। विधर्व वो इलाका है जहां हमेशा सूखे की मार पड़ती है। इन में नागपूर लोगसबा सीट होट सीट है क्योंकि इस सीट से केंदरिय मंत्री नितिन गटकरी बीजेपी से तीसरी बार चुनावी मैदान में। जबकि उनके सामने कॉंग्रेस ने विकास ठाकरे को अपना उम्मीदवार बनाया। सुनेत्रा पवार के नामांकन से कुछ दिन पहले अजीत पवार ने बारा मती के लोगों को संदेश भेजा था और अपनी पत्नी सुनेत्रा पवार के लिए समर्थन मांगा था। उन्होंने सीट पर सुप्रिया सुले की जीत का जिक्र किया था और लोगों से अपील की थी कि इस बार वो बारा मती में पवार परिवार की बहु को जिताएं। E.D. ने बिटकोईन पॉंजी गोटाले के आरोप में एक्ट्रिस शिल्पा शेक्टी के पती राजगुंद्रा की खरीब 98 करोड की संपत्ती जब्त कर ली। जब्त की गई संपत्ती में जुहु का एक फ्लाट, पुणे का एक बंगला और राजगुंद्रा के नाम से कई शेयर भी शामिल है। तो अगले साल के अंग तक इनसान को अंत्रिक्ष में भेजा जाएगा। दूसरे चरण में राजिस्तान की 13 सीटों पर वोटिंग 26 अपरेल को होगी। लेकिन राजिस्तान में होने वाले पहले चरण के चुनाम में ही मोधी सरकार में शामिल दो केंद्रिय मंत्रियों के किस्मत का फैसला होगा। पीकानेर सीट पर केंद्रिय मंत्री अरजुनराम मेगवाल मैदान में हैं जबकि अलवर लोगसबा सीट पर भुपेंद्रियादव चुनाम लड़ रहे हैं। राजिस्थान में पहले चरण की 12 सीटों में 10 पर बीजेपी का मुकाबला कॉंग्रेस से हैं जबकि 2 सीटों पर मुकाबला कॉंग्रेस के सहीयोगी तलों से हैं। इन में नागोर सीट पर हनुमान बेनिवाल की पार्टी आरेलपी और सीकर लोगसबा सीट पर CPIM का उम्मीदवार चुनाम मैदान में। पिछली बार इन सभी सीटों पर मोदी मैजिक दिखा था और सारी सीटें NDA के खाते में गई। पात साल पहले हुए चुनाव में हनुमान बेनिवाल की पार्टी का गरबंदन BJP के साथ था लेकिन इस बार हनुमान बेनिवाल विपक्ची खेमे में शामिल हो गए। प्रत्याशी बरताओं लगाती है। 2019 में उन्होंने BJP की टिकट पर चुनाव जीता था लेकिन 2024 के चुनाव से पहले माहौल बदल गया। BJP ने उनकी टिकेट काटकर पूरू पैरलिंपिक खिलाडी देवेंदर जहजरिया को थमा दी थी। टिकेट कटने के बाद राहूल कस्वान नाराज हो गए थी। और कॉंग्रेस ने भी उन्हें बिना देर किये चुरू लोगसबा सीट से ही अपना उम्मीद्वार बना दिया। BJP से टिकेट कटने के बाद राहूल कस्वान ने चुरू में जीत को अपनी नाक का सवाल बना लिया। जबकि वहाँ जीत हासल करना BJP के लिए प्रतिष्टा का सवाल बन गया। क्योंकि 25 साल से चुरू लोगसबा सीट BJP का अभेद्य पिला है। मतलब वहाँ BJP उम्मीद्वार को 25 साल से कभी हार का मून ही देखना पड़ा। इस भी यूपी के नोयडा में ड्रग्स बनाने की एक बड़ी फैक्टरी का भंडा फोड कर दिया गया। की जांच में एक महीने का समय और लगेगा। चीन में से उक्तुराष्ट के प्रतनिती सिधार चेटर जी ने 60 से भी नीचे के तापमान में योग किया। खास बात ये कि उन्होंने बीजिंग में शेटलेस होकर योग के कई आसन किये जिसका वीडियो सोशल मीडिया पर वाइरल हो गया। सिधार चेटर जी को 2020 में चीन में से उक्तुराष्ट के प्रतनिती के रूप में न्यूक्त किया गया था। पांशमें चरण में यानि 20 मई को वोट डाले जाएंगे और उनके लिए नॉमिनेशन के आखरी तारीख 3 मई है। ब्रजभूशन शरण सिंग ने टिकेट से जुड़े सवाल का जवाब भी भगवान पर छोड़ दिया। महिला पहलवान से छेड़चाड के केस में ब्रजभूशन की तरव से एक नई आचिका दी गई और कहा गया कि शिकायत करने वाली महिला के बयान में विरोध हवास है। ये भी बताया गया कि जिस वक्त की शिकायत महिला पहलवान ने की उस वक्त वो देश से बाहर थे। अपनी दलील के समर्थन में उन्होंने पासपोर्ट की कॉपी भी कोट को दी। रजभूशन शरण सिंग ने मामले की फिर से जांच कराने की मांग की जिसके बाद कोट ने 26 अप्रेल को मामले की अगली तारीख तै कर दी। इस बीच डियाडियो ने क्रूज मिसाइल का सफल परीक्षण कर एक और बड़ी काम्याभी आसिल कर ली। सेना के लिए रिसरच करने वाली संस्ता डियाडियो ने ओडिशा के चांदिपूर में स्वदेशी तक्नीक से बनी निर्भः क्रूज मिसाइल का सफल परीक्षण किया। डियाडियो के मुताविक ये घातक मिसाइल 300 किलो तक विसफुटक लेकर वार कर सकती है। और इसकी रेंज 1500 किलो मीटर है। खास बातिये की कम उचाई से भी इस मिसाइल से अमला किया जा सकता है। चिन्नई सुपर किंग्स के बलेबाज डेवन कॉनवे चोट की वज़े से IPL से बाहर हो गया। इसके बाद चिन्नई सुपर किंग्स ने इंग्लिंड के तेज गेंदबाज रिचर्ट ग्लीसन को उनकी जगा टीम में शामिल कर लिया। पंजाब के तरन तारण में पाकिस्तान सीमा के नस्दीग बी-एस-फ ने एक पाकिस्तानी ड्रोन बरामत करने का दावा किया। देशों में जाने के लिए हवाई किराय महंगा हो सकता है क्योंकि पश्चिमेशिया में जारी तनाव की वज़े से सभी एरलाइन कंपनिया इरान की एर स्पेस से बच नहीं लेकिन इससे उन्हें लंबा रास्ता थैकरना पड़ रहा है। खबरे की रूट में बदलाव की वज़े से एर इंडिया, इंडिको और विस्तारा समेथ दूसरी एरलाइन कंपनिया किराया पढ़ाने की तैयारी में। रॉटर्स ने दावा किया कि एलेक्ट्रिक कार बनाने वाली दुनिया की सबसे बड़ी कंपनी टेसला के मालिक इलॉन मस्क भारत में 300 करोड डॉलर यानि भारते रुपयों में करीब 25,000 करोड का निवेश कर सकते हैं। जौन मस्क इसी महीने भारत की आत्रा पर आने वाले हैं। दावा किया गया कि वो टेसला की फैक्ट्री लगाने के अलावा भारत में दूसरे कारोबार की भी योज़ना मना रहे हैं। जोट डाले जाएंगे मतलब पहले ही चरण में उत्तरा खंड में लोगसभा के चुनाव निपड जाएंगे। लेकिन राज्यक की दो सीटें हरिद्वार और पौडी गढ़वाल सीट पर सब की नजरे टिकी हैं। चलेगा लेकिन अपने बेटे विरेंद रावत को चुनाव जितवाने के लिए हरी शिरावत ने जम कर प्रचार किया। तक कि उन्होंने दुकान पर खड़े होकर समोसे भी तले। इसी वज़े से हरिद्वार लोगसभा सीट होट सीट मानी जा रही हरिद्वार की तरह पौडी गढ़वाल सीट पर भी लोगों की निगाठी की है। क्योंकि इस सीट से बीज़े पी ने राज़े सबा सांसत अनिल बुलूनी को मैदान में उता रहा है। और कॉंग्रेस ने गणेश गोदियाल पर अपना भरोसा जिता है। हलनकि पिछले दो लोग सबा चुनावसे राज़े की सभी सीटों पर बीजे पी का ही कमल खिल रहा है। इस बीज आक्टर नवाज़ुद्दीन सिद्धी के खिलाव चेरचाड के मामले को खत्म करने पर कोट ने मोहर लगा दी। अक्टर नवाज़ुद्दीन सिद्धी को उत्तरप्रदेश के मुझफर नगर की विशेश फॉक्सो कोट से बड़ी रहात मिल गई। कोट ने चेरचाड के मामले में उन्हें क्लीन चिट देने वाली पुलिस की क्लोजर रिपोर्ट को मनजूर कर लिया। अक्टर नवाज़ुद्दीन सिद्धी की पत्नी आलिया ने उनके खलाब छेरचाड का मामला दर्च कराया था। जीत गुजराती को कैंडिडेट्स टॉर्णमेंट के ग्यारवे राउंड में हार का सामना करना पड़ा। उन्हें रूस के खिलाडी इएन निपुमिशी ने हरा दिया। उदर ब्राजिल के रियोडी जिनेरो में लोन लेने के लिए एक शव को बैंक ले जाने की खबर से संसनी फैल गई। रूप है कि करीब तीन लाग रुपए का लोन लेने के लिए वो महिला उस आदमी के शव को वीलचेयर पर बैठा कर उस बैंक तक ले गई। और बैंक कर्मियों को उस पर शक न हो इसके लिए वो लगातार उससे बात करती रही। लोन के कागजों पर साइन करवाने के लिए उसने उस शव के हाथ में एक पैन भी थमाया लेकिन वो उसे ठीक से पकड़ी नहीं पाया। इस दोरान जब बार बार उसका सिर आगे की तरफ जुक रहा था तो वो उसे समालती नज़र आई। ऐसे में वहां मौझूद बैंक कर्मियों को उसक दूर नहीं हुआ तो उन्होंने पुलिस को इसकी जानकारी दी और पुलिस ने वहां पहुँचकर उस महिला को गिरफटार कर दिया। जांच में सामने आया कि उस बुजूर की कई घंटों पहले ही मौत हो चुकी थी। लेकिन परीब तीन लाग का लोन लेने के लिए वो उस शव को वीलचेयर पर बैठा कर बैंक तक ले आई। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविन केजरिवाल पर ED के अधिकारियों ने बड़ा आरोप लगाया और दावा किया कि वो जान बूज कर अपने शुगर लेवल बढ़ाने वाला खाना खा रहे है। E.D. के अधिकारियों ने दलील दी कि अर्विन केजरिवाल अपनी जमानत की दलीलों को मजबूत करने के लिए ऐसा कर रहा है। घर से आने वाला खाना डॉक्टर के बना ऐसी डायट चार्ट के आधार पर तयार होता है। इस चार्ट के दूसरे कॉलम में तारीख लिखिये और आखरी कॉलम में डिनर में मिलने वाला खाना। चार्ट के मुताबिक उनके डिनर में रोटी कम या जादा हो सकती है, सबजियां बदल सकती है, लेकिन किसी भी दिन उनके डिनर से स्वीट यानी मिठाई कम नहीं की जाती, यहां तक कि डॉक्टर ने उनके डायट चार्ट में आलू पूरी तक जोड़ी है। जबकि एडी के वकीलों ने कोट में दावा किया कि डियाबिटीज के किसी भी मरीज को इस तरह के खाने और खासतोर पर मिठाई खाने की सला कोई डॉक्टर नहीं दे सकता। इसलिए कोट में हुई सुनवाई के बाद अर्विन केजरिवाल की सेहत पर नई बहस चुरू हो गई। यह जानकारी तब सामने आई जब अर्विन केजरिवाल ने विडियो कॉनफरेंसिंग के जरिये डॉक्टर से मेडिकल कंसल्टेशन की मांग की। इसलिए कोट ने उन्हें घर का खाना खाने की इजाज़त दी हुई है। और जेल में उनके खाने का वक्त भीत है। जान बूच कर हाई शुगर और हाई काब डायट ले रहे हैं ताकि उनका ब्लड शुगर लेवल बढ़ जाए। और उन्हें समानत मिलना आसान हो जाए। इस जानकारी के सामने आते ही सियासी बवाल मचने में भी देर नहीं लगी। बीजेपी ने आम आदमी पार्टी और अर्विंद केजरिवाल पर तीके हमले शुरू कर दिये। और बीजेपी सांसद मनोश तिवारी ने तो उन्हें गाजियाबाद की डासना जेल में शिफ्ट करने की सलह दे दी। दूसरी तरफ अर्विंद केजरिवाल के डायेट चार्ट में अंडों का जिक्र देखकर बीजेपी ने नया हमला शुरू कर दिया। जब तीसरा नवरातरा था उससे दिन शिरिमान जी अंडे खा रहे हैं। अला कि आम आदमी पार्टी ने साजिश का रोप लगाया। ये अर्विंद केजरिवाल जी की जान लेने की साजिश है। मेंगलूरू में एक बच्चे को स्कूटर के फुटरेस्ट पर खड़ा करके सफर कराने का एक वीडियो वायरल हुआ। आरोपै के स्कूटर पर सवार एक महिला उस बच्चे को फुटरेस्ट पर खड़ा करवाकर सफर करा रही थी। कैनडा में हुई वहां की सबसे बड़ी सोने की चोरी के मामले में वहां की पुलिस ने पांच आरोपियों को गिरफतार करने का दावा किया। अपरेल को 24 गंटे से जादा समय तक एरपोर्ट पड़ रहा और उसने सुरक्षा के अंदेखी करते हुए वीडियो बनाये थे। इसके बाद उसने इस वीडियो को यूट्यूब पर अपलोड कर दिया था। उदर लोगसभा चुनाव के पहले चरण में मद्यप्रदेश में कॉंग्रेस के गढ़ चिंदवाडा समेथ 6 लोगसभा सीटों पर भी वोटिंग होगी। चिंदवाडा कॉंग्रेस की वो सीट है जहां बीजेपी को कभी कामयाबी नहीं मिली। इस सीट से कॉंग्रेस के सबसे वरोसे मन नेताओं में एक कमलनाथ के बेटे नकुलनाथ चुनावी मैदान में है। इस सीट पर नकुलनाथ कॉंग्रेस के उम्मीदवार हैं और उन्हें चुनाथी देने के लिए बीजेपी ने उनके सामने विवेक बंटी साहू को मैदान में उतारा है। चिंदवारा समेथ पहले चरण के तहट आने वाली सभी छे सीटें राज्य के पूरवी हिस्से में मौझूद है। सिर्फ चिंदवारा पर कॉंग्रेस का कब्जा है जबकि बाकी की सभी सीटों पर बीजेपी का परचमले रारा है। इस बीश लोगसबा चुनाथ के पहले चरण में दक्षिंड भारत के सबसे बड़े राज्यत तमिलनाथ की सभी 49 सीटों पर चुनाथ होगा। चुनाथ आयोग ने तमिलनाथ में एक ही चरण में मतदान कराने का फैसला किया था। 400 लोगसबा सीट जीतने का लक्ष लेकर मैदान में उतरी बीजेपी की कोशिश तमिलनाथ में बड़ी कामियाबी आसिल करने किये। लेकिन वहाँ उसकी रहा इतनी आसान नहीं होने वाली क्योंकि वहाँ इस बार के लोगसबा चुनाथ में तीन गड़ बंधन मैदान में बीजेपी ने इस मुद्दे को तमिलनाड में भुणाने की कोशिश की। प्रधान मंतरी के साथ तमिलनाड में बीजेपी के अध्यक्ष अन्ना मलाई ने अपनी हर रैली और जन सभा में इसे जोर शोर से उठाया। अन्ना मलाई तमिलनाड की सबसे चचे सी कोयमबतूर से मैदान में हैं। लोगों की सांसे अठक नहीं क्योंकि एक मोटरसाइकल पर सवार होकर वो बदमाश एक दुकान के बाहर पहुंचे और गोलियों की बॉच्छार कर दी। और बेखौफ होकर तीनों बदमाश एक एक कर उस दुकान की तरफ गोलियां डाकते दिखाई दिये। उनमें एक बदमाश उस मोटरसाइकल पर सवार नजर आया और उसके दो साथी सड़क किनारे खड़े होकर फारिंग करते नजर आये। इस बीच वो लोग कुछ देर रुके और फिर फारिंग शुरू कर दी। वारदात वाली जगह पर कुछ लोग एक गाड़ी में सवार दिखे लेकिन लगातार हो रही गोली बारी के वज़े से वो गाड़ी वहीं खड़ी रही जिफकी वहां से कुछ दूरी पर बड़ी संख्या में दूसरे लोग मौजूद दिखाई दिये। लेकिन उनमें कोई भी उन बदमाशों को रोकने की हिम्मत नहीं जुटा पाया और काफी देर तक गोलियां बरसाने के बाद उस बदमाश का एक साथी मोटर साइकल पर सवार हो गया लेकिन उसका दूसरा साथी भागने के दौरान फिर फाइरिंग करता दिखे आरोब लग 15-23 सदस्थता को लेकर इलोन मस्क के बयान पर अमेरिका की प्रतुक्रिया सामनी आई वहांके विदेश feels बंत्राले ने साफ कर दिया कि अमेरिका सुरक्षा परिशद समेट सेयुक्त राष्ट के दूसरे संस्थानों में सुधार का समर्थन करता है। यही नहीं अमेरिका ने इन संस्थानों में बदलाव की वकालत भी की। इससे पहले एलॉन मस्क ने सुरक्षा परिशद में भारत को स्थाई सदस्ता न देने को बेतुका पताया था। दिकज आईटी कंपनी इंफिसिस के करमचारियों की संक्या पिछले 23 साल में पहली बार घट गए। कंपनी के मताबिक पिछले वित्तवर्ष के मुकाबले 2023-2024 में इंफिसिस के करीब 26,000 करमचारियों की नौकरी चली गए। पिहार की होट सीट जमुई में तेजस्वी की सबा के दौरान चिराख पासवान के परिवार को गालियां देने का एक वीडियो वायरल हो गया। और इस वीडियो पर बवाल मच गया। वीडियो दो दिन पहले का बताया गया। इसे एंडिये के साथ मिलकर चुनाव लड़ रहे इंदुस्तानी हवाम मोर्चा के अध्यक जितनराम मांजी ने भी शेयर किया। और इसमें तेजस्वी के मंच के सामने से एक आदमी चिराख पासवान और उनके परिवार को गालियां देता सुनाई दिया। दियां के लिए बोले जा रहे अब शब्दूर। विडियो में तेजस्वी आदव माइक से बोलते दिखाए दिये और उनके ठीक बगल में जमुई से आरजेडी की प्रत्याशी अर्चना रविदास खड़ी दिखाए दिए। और उनके ठीक सामने से किसी आदमी ने चिराग पासवान और उनके परिवार को उल्टा सीधा बोला। बता गया कि वीडियो दो दिन पहले जमुई में हुई तेजस्वी की सभा का है। ये वीडियो पहले चरण के मतदान से ठीक पहले वाइरल हुआ। मैं अगर तेजस्वी जी की जगा होता हूँ और कोई उनके परिवार को ऐसे गाली देता मैं मूँ तोड जवाब दे। चिराग यही नहीं रुके। उन्होंने दो टुक बोल दिया कि सियासत अपनी जगा है और परिवार अपनी जगा है। चिराग पासवान भले ही तेजस्वी से नाराज हो लेकिन तेजस्वी ने सफाई दी कि उन्हें इस बात की जानकारी ही नहीं थी कि मंच के सामने से चिराग के परिवार को गालियां दी गए। तेजस्वी भले ही सफाई दें लेकिन पहले चरण के चुनाव से पहले वाइरल हुए इस वीडियो ने बिहार का सियासी पारा चड़ा दिया क्योंकि ये वीडियो जमुई का है और जमुई में पहले चरण में मतदान होगा। और इसलिए तेजस्वी आदव ने जमुई में कई रैलियां की और उन्ही रैलियों में एक पर विवाद हो गया। वो चिराग पासवान की सगी बहन निशा भारती के पती हैं। निशा भारती के अलावा चिराग पासवान की दो सौतेली बहने भी हैं। क्योंकि रामविलास पासवान ने दो शादियां की थी। उनकी पहली पत्नी का नाम राजकुमारी देवी था और दूसरी पत्नी का नाम है रीना पासवान चिराग पासवान और निशा भारती रीना पासवान और रामविलास पासवान के बच्चे हैं और राजकुमारी देवी और रामिलास पासवान की दो बेटियां है आशा और उशा और कहते हैं कि दोनों सौतेली बेहनों से चिराग पासवान के रिष्टे अच्छे नहीं है और उन्होंने उनसे दूरी बनाय रखी लेकिन अपनी सगी बेहन निशा भारती के पती अरुण भारती को चिराग ने वो सीट दे दी जिस सीट पर वो 2014 और 2019 में चुनाव लड़े थे लेकिन इस बार चिराग पासवान बेहर के हाजिपूर से चुनाव लड़ेंगे और इसके लिए चिराग पासवान ने अपने चाचाप पचूपति पारस तक से लड़ाई कर ली ती और जीत उनकी हुई थी इसके बाद चिराग ने एलान किया था कि जमुई में उनके जीजा यानी अरुन भारती चुनाव लड़ेंगे और उन्होंने अरुन भारती के लिए वहां धुआ धार चुनाव प्रचार भी किया और इसलिए वो यहां बाहरी प्रत्याशी वाली सियासत भी कर रही है और इस सीट पर पहली बार आर्जेडी को जीत दिलाने की कोशिश कर रही है क्योंकि 2009 से अस्तित्व में आई जमुई सीट पर लगातार NDA का कबजा रहा लेकिन इस बार इस होट सीट पर नजर है क्योंकि चिराग चुनाव नहीं लड़ रहे है और उन्होंने अपने जीजा को मैदान में उता रहा है और आर्जेडी प्रत्याशी उन्हें बाहरी बता रही है लेकिन चिराग को उमीद है कि जमुई की लोग उनके जीजा को उनसे ज्यादा वोटों से जिता कर संसत भेजेंगे क्योंकि पहले चरण में बिहार की जमुई सीट पर भी मतदान होगा इस चरण में बिहार की चार सीटे शामिल है क्योंकि इन चार सीटों में दो पर यानि गया और जमुई में बीजेपी की सहयोगी पार्टियां चुनाव लड़ रही है गया में हैम के जीतनराम माजी मैदान में है और जमुई में रामिलास पासवान के दामाद और चिराग पासवान के जीजा अरुन भारती इसलिए प्रधान मंत्री ने इन सीटों पर रैलियां की और बिहार में NDA का पलडा महागटबंधन पर भारी करने की कोशिश की थी क्योंकि RJD की ओर से तेजस्वी ने भी गया और जमुई में धुआधार रैलियां की थी और उनकी कोशिश थी कि बिहार की इन चारों सीटों पर NDA को कड़ी टकर दी जाए जमुई में तो उन्होंने दो दिन पहले तक रैलिय की थी उदर BJP ने सोशल मीडिया पर कई वीडियो पोस्ट कर पश्चमंगाल में राम नवमी के जलूस पर हमला होने का दावा किया BJP ने इस हमले के लिए पश्चमंगाल की मुख्यमंतरी ममता बेनर्जी को जिम्मेदार ठहराते हुए उन पर लोगों को उकसाने का आरोप लगाया क्योंकि BJP ने जो वीडियो पोस्ट किये उनमें कुछ लोग घरों की छटों से पत्थर और बं बरसाते नजर आये लगातार हो रही बंबारी की वज़े से वहां बंगड़ मच गए पूरा इलाका धमाकों की आवाज से गुझ उठा उकसाया जाता है और उकसाता कौन है इसी राज्य की मुख्य मंतरी आलगि टीमसी ने BJP को जवाब देने में देर नहीं लगाई एक रोज पहले राम नौमी के मौके पर पश्चि मंगाल के कई हिस्सों में शोभा यात्रा निकाली गई BJP ने आरोब लगाया कि इसी दोरान कई जगों पर शोपायात्रा पर हमले किये गए और BJP के मुताबिक मुर्शिदाबाद में भी पत्थर बाजी की घटना हुई जिसमें कई लोगों के घायल होने का दावा किया गया और उन्हीं घायलों से मिलने पहुँचे कांग्रेस नेता अधीरंजन चौधरी को लोगों के विरोध का सामना करना पड़ा और गुसाए लोगों ने उन्हें देखते ही नारे लगाने शुरू कर दिये अधीरंजन चौधरी बहरामपूर से मौजूता सांसत हैं और बहरामपूर लोकसवा सीट मुर्शितबाद जिले में ही आती है कांग्रेस ने इस बार भी अधीरंजन चौधरी को ही बहरामपूर से टिकेट दी है जारकन के लोडगा में राम नामी की शोभा यात्रा के दौरान बेकाबू हुई एक गाड़ी ने दो लोगों की जान ले लिए और 24 से जादा लोग बुरी तरह घायल हो गए वहां राम नामी के मौके पर शोभा यात्रा निकाली गई और ढोल निगाड़े के साथ राम भक्त राम नाम की धुन पर जूम रहे थे लेकिन तभी दर्दनाक हाद्सा हो गया क्योंकि उस गाड़ी ने शोभा यात्रा में शामिल हुए लोगों को एक जटके में रौन दिया वहां वो गाड़ी सड़क पर चलती भीड को बिल्कुल कुछलती हुई दिखाई दिया ये इतनी जल्दी हुआ कि लोगों को उस गाड़ी से दूर भागने का मौका ही नहीं मिल पाया वीडियो में कुछ देर पहले तक सब सामान ने नजर आया राम नामी के मौके पर शोभा यात्रा में शामिल हुए लोग जूमते काते दिखाई दिये कुछ लोग ढोल बजाते भी दिखे राम नाम की भक्ती में डूबे लोग हाथों में भगवा जंडे लेकर सड़क पर आगे बढ़ते दिखाई दिखाई दिये तभी अचानक सफेद रंग की वो गाड़ी दोड़ती हुई वहां आई और एक साथ कई लोगों के ऊपर चड़ती हुई आगे बढ़ गई इसके बाद तो चीख फुकार मजगे राम नामी का उतसफ एकदम मातब में बदल गया जब तक ड्राइवर ने उस गाड़ी को रोका तब तक वो कई मीटर तक आगे बढ़ चुकी थी और शोभा यात्रा में शामिल कई लोग इसकी चपेट में आ गए आनन फानन में उन लोगों को अस्पताल ले जाया गया लेकिन अस्पताल ले जाने के दौरान उन में दो लोगों की जान चली गए जबकि 24 से ज़ादा लोगों की हालत गंभीर बताएगे क्योंकि शोभा यात्रा के बीच घुसी वो गाड़ी कहर बनका तूट पड़ी जो हादसे से कुछ देर पहले तक वहाँ लोगों के ठीक पीछे चल रही थी उस गाड़ी को शोभा यात्रा में इस्तमाल करने के लिए बुलाया गया उसमें साउंड सिस्टम और भगवा जंडे लगाये लेकिन वो गाड़ी शोभा यात्रा के लिए काल साबित हो गई लोहर दगा जिले में हुए भीशन हादसे के बाद आरोपी ड्राइवर को गरपतार करिया गया वहां राम नौमी के अगले दिन इलाके में सननाटा पसरा नजर आया लोगों ने बाजार बंद करवा दिये और हादसे के खिलाफ अपना घुसा जाहिर किया इस वीच जारकंड के मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उनाओ अस्पताल पहुंचे और घायलों से मुलाकात की इस दोरान लोहर दगा से बीजे पी के प्रत्याशी समीर उनाओ भी वहां मौझूद रहे उन्होंने राज्य सरकार से मृतक के परिवार वालों को 20 लाग रुपए की साहेता देने की मांग की इसके साथी गायलों को भी 10 लाग रुपए की आर्थिक मदद देने की अपील की गई इमसी ने पश्चे मंगाल के राज्यपाल के छुनावायोग में शिकायत तर्च करवाई मम्ता बेनर्जी की पार्टी ने राज्यपाल पर लोगसभा चुनाव में हस्तक्षेप करने का आरोप लगाया बिहार में RJD के पूर्व सांसद बुलो मंडल JDU में शामिल हो गए भागलपूर से सांसद रह चुके बुलो मंडल इसी सीट से फिर चुनाव लड़ना चाहते थे लेकिन महागटबंधन की सीट शेरिंग में भागलपूर सीट कॉंग्रेस को मिलने के बाद वो पार्टी से नाराज चल रहे थे बुलो मंडल ने 2014 लोगसबा चुनाव में भागलपूर सीट से बीजेपी प्रत्याशी शानवाज हुसैन को हराया था MCD यानी दिल्ली नगर निगम में मेयर और डिप्टी मेयर के चुनाव के लिए आम आदमी पार्टी के उम्मीदवारों ने नामांकन कर दिया आम आदमी पार्टी ने मेयर पत के लिए महेश कीची और टिप्टी मेयर पत के लिए रविंद्र भार्दवाज को उम्मीदवार बनाया है। दिल्ली में 26 अपरेल को मेयर और टिप्टी मेयर के चुनाव होंगे। इधर पहले चरण के चुनाव में उत्व प्रदेश में बीजेपी और आरेल्डी गटबंधन का इम्तिहान होगा। यूपी में पहले चरण में आठ सीटों पर मतदान होगा और 2019 में इन में पाँच बीजेपी हार गई थी। बीजेपी और आरेलडी पिछले चुनाम में अलग-अलग लड़ी थी। आरेलडी समाजबादी पार्टी और बीएसपी के साथ थी। लेकिन इस बार बीजेपी और आरेलडी का गटबंधन हुआ। और इसलिए का जा रहा है कि पहले चुनाम में उत्तो प्रदेश में बीजेपी और आरेलडी गटबंधन की परीक्षा होगी। क्योंकि इस गटबंधन की वजए से पश्चिमी यूपी में सियासी समीकरण बदल गए। और कहा गया कि बीजेपी का प्रदर्शन पिछली बार से बहतर हो सकता है क्योंकि जैन चौधरी के बीजेपी के साथ आने की वज़े से जाट समुदाय के मतदाता बीजेपी के साथ आ सकते हैं। और पश्चिमी यूपी की इन पांच सीटों पर बीजेपी को फाइदा हो सकता है। सियासी समीकरण बदल गए हैं। पहले चरण में यूपी की होट सीट बन चुकी नगीना में भी मतदान होगा। यूपी की नगीना सीट इसलिए होट सीट कई जा रही है। क्योंकि इस सीट पर आजाद समाज पार्टी कांशी राम के चंदरशेखर आजाद ने बीएसपी और समाजवादी पार्टी को सीधी चुनोती दिये। बनने के लिए समाजवादी पार्टी के खिलाफ हो गए थे। बड़ी बात ये कि वो बीएसपी का विकल्प बनने की भी कोशिश में है। यानि नगीना में दो नहीं चार फ्रत्याशियों के बीच कड़ी ठक्कर हो सकती है। क्योंकि बीजेपी के ओम कुमार, एसपी के मनोज कुमार और बीएसपी के सुरेंदर पाल के अलावा चंदरशेकर आजाद ने भी नगीना में खुब पसीना बहाया और नगीना की लडाई में ट्विस्ट ला दिया। इसके लावा पस्चिमी यूपी की मुरादबाद सीट पर भी नजर है पहले चरण में यहां भी मतदान होगा क्योंकि इस बार के चुनाम में वहां समाजवादी पार्टी ने जिस तरह से टिकेट का बटवारा किया उसकी खूब चर्चा हुई और यूपी की के खेमे का माना जाता है और उन्हें टिकेट मिलने से स्टी हसन नाराज हो गये उनके समर्थकों ने गुस्सा भी दिखाया था मुरादबाद से मौझूदा सांसद स्टी हसन ने भी संकेत दिये थे कि वो रूची वीरा के लिए चुनाम प्रचार नहीं करेंगे यानि मुरादबाद में समाजवादी पार्टी की उम्मीदवार के लिए उसी के समर्थकों ने मुसीबत खड़ी कर दी और रही सही कसर बीएसपी ने मुरादबाद में मुस्लिम उमीदवार उतार कर पूरी कर दी और माना जा रहा है कि मुरादबाद में बीजेपी के सर्वेज सिंग को इसका फायदा हो सकता और उत्तरपदेश के ओड़ सीट रामपूर भी समाजवादी पार्टी की अंदुरूनी कले की वज़े से ही चर्चा में रही खबर आई कि जेल में बंद आजम खाँ चाते थे कि रामपूर से अखिलेश यादव चुनाव लड़ें लेकिन अखिलेश यादव ने इंकार कर दिया था और रामपूर से एमाम मुलाना मोहिबुला नदवी को प्रत्याशी बना दिया था इस वज़े से नाराज आजम खाँ के समर्थकों ने चुनाव का बहिशकार करने का अलान कर दिया था रामपूर में समाजवादी पार्टी की खींस्तान का आलम ये हो गया कि अखिलेश यादव वहाँ चुनाव प्रचार तक नहीं करने गए जोकि बीजेपी ने रामपूर से अपने प्रत्याशी घंशाम सिंग लोधी के लिए चुनाव प्रचार करने के लिए अपणना यादव को भेजा यानि मुलायम सिंग यादव की बहू ने बीजेपी के लिए वहाँ चुनाव प्रचार किया लेकिन मुलायम सिंग यादव के बेटे प्रचार में गए ही ने और समाजवादी पार्टी की इसी खींचतान की वज़े से यूपी की रामपूर भी हॉट सीट बन गए उदर पहले चरण के चुनाव में यूपी के हॉट सीट पीली भीत में भी वोट डाले जाएंगे सुल्तानपूर से और मेंका गांधी को पीली भीत से टिकेट मिल सकती है लेकिन जब एलान हुआ तो पता चला कि मेंका गांधी को तो सुल्तानपूर से टिकेट मिल गई लेकिन वरुन गांधी को तो टिकेट ही नहीं मिली क्योंकि पीली भीत से बीजेपी ने जितिन प्रिसाद को टिकेट दे थी प्रधान मंत्री ने पीली भीत में जितिन प्रिसाद के समर्थन में वहाँ प्रचार भी किया था और उस सभा में वरुन गांधी नहीं आये थी यानि पीली भीत में इस बार ना मिनका गांधी है ना वरुन गांधी पार्टी ने जितिन प्रियंका गांधी ने वहाँ चुडाव प्रचार किया था और इसलिए सहारनपुर सीट यूपी की होट सीट बन गई क्योंकि जिस इमरान मसूद ने 2014 से लेका 2022 तक सहारनपुर में एक भी चुनाव नहीं जीता कॉंग्रेस ने वहाँ उन्हें अपना उम्मीदवार बनाया और प्रचार के आखरी दिन खुद प्रियंका गांधी ने उ कोणी हो गया और प्रियंका के रोडशो के बाद तो इस सीट के नतीजों पर नजर रहेगी इधर दिल्ली शराब गोटाला मामले में मनीश्ट सोधिया को फिर कोट सराहत नहीं मिली दिल्ली शराब गोटाले से जुड़े मनी लॉंडरिंग मामले में दिल्ली के पूर्व उपमुख्यमंत्री मनीश्ट सोधिया की नियाईक हिरासत 26 अपरेल तक बढ़ा दी गए दिल्ली की राउजवनिय कोट इस मामले में 26 अपरेल को सुनवाई करेगी इस दोरान चुनाव आयोग ने EVM को पूरी तरह सुरक्षित बताया तो बाद में कोट ने भी इस पर टिपनी की कि हर चीज़ पर अविश्वास नहीं जिता जा सकता गुजिरात के वडोदरा में भीशन गर्मी से बचाने के लिए ट्राफिक पुलिस ने अपने कर्मियों को AC वाले हेलमेट दिये इस हेलमेट को पहनने के बाद सिर के चारों और ठंडी हवा का जोंका मिलता है इसकी वज़े से लोगों की सिर में गर्मी नहीं लगती उदर हिमाचर पुदेश की मंडी लोगसवा सीट से कॉंग्रेस के उम्मीदवार विक्रमदित्य सिंग ने वहां से बीजेपी प्रत्याशी कंगना रनोत को बरसाती मेंधग बता दिया कंगना रनोत की entry और विक्रमधित्य सिंग से उनकी टककर की वज़े से मंडी लोकसवा सीट और सीट बन गई और इसी सीट फर पिछले कुछ दिनों से जबानी जंग भी जारी है कंगना के पप्पू और बाप दादा वाले बयान के बाद अब विक्रमदित्य सिंग का एक बयान भी चर्चा में है कॉंग्रेस के उम्मीदवार विक्रमदित्य सिंग ने कंगना को बरसाती मेंधक बता दिया मैडम और कल चले जाएंगी बरसाती में डख है तो इनको मैं क्या बोज़ा है। अलांकि विक्रमदित सिंग के सामने ताल ठोक रहीं कंगना रनौत भी अपने अलग अंदाज से उन्हें पछाडने में जुटी हैं। कभी वो लोगों के बीच पहुँच कर डांस करने लगती हैं तो कभी खुद चाय बनाती हुई भी दिखती हैं। इतना ही नहीं मंडी की जंग में उतरते ही उन्होंने अपने तीखे तेवर दिखा दिये थे। कंगना ननोत ने अपने प्रचार के दोरान विक्रमदित सिंग के राजपरिवार से होने पर भी तंस किया था। दो दिन पहले सुरक्षा बल के जवानों ने अबूजमार के जंगल में एक ऑपरेशन चला कर 29 नकसलियों को धेर कर दिया था। इंटर स्पेशलिस के नाम से मशूर लक्षमन केवट ने जानकारी दी कि 15 अपरेल को उन्हें नकसलियों के इस खतरनाक प्लान का पता चला था। इसके बाद 16 अपरेल को करीब 400 जवान नकसलियों को घेर ने उनके गढ़ में घुज गए। लेकिन नकसलियों को उनके आने की सूचना पहले ही मिल गई थी। इसलिए नकसलियों ने जंगल में बम लगा दिये थे। इसी वज़े से सुरक्षाबल के जवानों ने भी उन पर गोलियां चलानी शुरू की जिसमें 25 लाग के इनामी नकसली कमांडर शंकर राव समेथ 29 नकसली धेर हो गए थे। और 34 गड़ के कांकेर में नकसलियों के खिलाब सुरक्षाबल के ऑपरेशन पर कॉंगरेस नेता सुप्रिया श्रिनेत ने विवादास पद बयान दे दिया। उनके बयान पर बीजेपी भड़क गई और उसने उन पर जमानों के अपमान कारोप लगा दिया। लोगसबा चुनाब के ठीक तीन दिन पहले यानि 16 अपरेल को सुरक्षाबल ने अबूज मार के जंगल में 17-29 नकसलियों को मार गिराया था। लेकिन नकसलियों के खिलाब सुरक्षाबल के इस ऑपरेशन पर सियासी घमासान बच गया। क्योंकि कॉंग्रेस की नेता सुप्रिया श्रिनेत ने इस ऑपरेशन की जांच की मांग करते हुए मारे गए नकसलियों पर विवादासफ़त बयान दे दिया। उनके इस बयान के सामने आने के बाद बीजेपी उन पर भड़क गई। बीजेपी ने कॉंग्रेस पर सेना और सुरक्षाबल के जवानों के अपमान कारोप मड़ दिया। नकसली में आपको शहीद नजर आता है और जो सेना के हमारे शूरवीर है उनमें सडक का गुंडा याद आता है। विकास अगरहरी यूपी कॉंग्रेस के संयोजक है और अमेठी में कॉंग्रेस के सीनियर नेताओं में है लेकिन थोड़ी देर बाद विकास अगरहरी मीडिया के सामने आये और बीजेपी में शामिल होने की खबरों को आधार हीन बता दिया। और यहां तक की भगवार रंग का अंगवस्तर पैनाये जाने वाले वीडियो पर भी सवाल उठाए। इससे कुछ देर पहले विकास अगरहरी का अमेठी की सांसर स्मृति इरानी के साथ एक वीडियो भी सामने आया थी। वीडियो में विकास अगरहरी के दाई और स्मृति इरानी खड़ी दिखी थी जबकि एक विक्ती विकास को भगवा अंगवस्तर पैनाता दिखा। दावा किया गया कि विकास अग्रहरी ने कॉंग्रेस छोड़कर बीजेपी जॉइन कर ली सोशल मीडिया से लेकर टीवी चैनलों और वेबसाइटों तक पर कॉंग्रेस को अमेठी में बड़ा जटका लगने की बात की जाने लेगी लेकिन विकास अगरहरी ने दावा कर दिया कि वो तो केवल इलाके की समस्याओं पर बात करने के लिए सांसत से मिलने गए थे शिष्टाचार के नाते उनका स्वागत करते हुए अंगवस्तर पहनाय गया था लेकिन उस वीडियो के जरीए लोगों को ब्रहमित किया गया विकास अगरहरी के मताबिक वो कॉंग्रेस के समर्पित कारे करता है और पार्टी छोड़ने के बारे में सोच भी नहीं सकते इस भी जुत्तर प्रदेश के हापुड में खराब चटनी की वज़े से ऐसी मार्पीट हुई कि इसका वीडियो देखने वाले लोगों ने भी अपने सिर पकड़ लिया वहाँ एक रेस्टरांट में दो लोग दोसा घाने पहुंचे थे लेकिन बताया गया कि दोसे के साथ जो चटनी परोसी गई वो खराब थी इसलिए चटनी का सुआद चकते ही वो दोनों लोग भढ़क गए और इसके बाद तो मानो जंग छिड़ गए वहाँ एक आदमी टेबल स्टैंड उठाकर फिंकता नजर आया फिर वो वहाँ पड़ी कुरसी भी उठाता दिखाई दिया इसके बाद तो उस रेस्टांट का एक दूसरा करमचारी वहाँ रखा एक गमला उस लड़के के ऊपर फिंकता दिखा मतलब जिसके हाथ जो सामान आया वो उससे हमला करता रहा उस रेस्टांट में खाना खाने पहुँचे वो दोनों लोग और वहाँ के करमचारी जम कर गाली गलोज करते सुनाई दिये उस रेस्टांट के बाहर काफी देर मारपीट चलती रही और बड़ी संख्या में मौजूद लोग ये जड़ब देखते नजर आये मारपीट के दौरान वहाँ सारा सामान बिखर गया सजावट के लिए लगाय गए गुबारे भी इधर उदर बिखर गया बताय गया कि उस रेस्टांट में उन दोनों लोगों को दोसे के साथ खराब चटनी परोसी गई थी इसी वज़े से वो लोग आग बबूला हो गए और जम कर मारपीट की उदर दुबाई में भारी बारिश के बाद फसे भारतिये यात्रियों को वहाँ से निकालने की कोशिश न तेज कर दी गई पशिमेश्या के देश UAE के दुबाई शेहर में हुई भीशन बारिश के बाद वहाँ फसे भारतिये यात्रियों को लेकर दुबाई में मौझूद भारतिये दूतावास का बयान सामने आया बारतिये दूतवास के मुताबिक फसे हुए उन यात्रियों को निकालने की कोशिश की जा रही है इसके साथ सभी यात्रियों तक हर संभब मदद भी पहुचाए जा रही है केंद्री ग्रेह मंत्री अमिट शा ने गुजरात के गांधी नगर में रोड़ शुक किया इस दोरान न्यूज 18 से बात करते हुए उन्होंने एक बार फिर NDA को 400 सीटे मिलने का दावाद दोर आया हर्याना के लिए पहली लिस्ट जारी करते हुए पार्टी ने तीन सीटों पर उमिद्वारों के नाम का एलान किया कुरुक्षेत्र के अलावा हिसार से सुनैना चोटाला को तो अंबाला सीट से गुरप्रीत सिंग को टिकेट दी गई इधर चंडीगड लोगसबा सीट से पूर्व केंद्रिय मंत्री मनीश तिवारी को उम्मीद बार बनाय जाने पर चंडीगड कॉंग्रेस में मचे घमासान के बाद पार्टी में सब कुछ ठीक होने का दावा किया गया और ये दावा कॉंग्रेस नेता राजीव शुक्ल ने किया जो चंडीगड में पवन बनसल से मिलने पहुँचे क्योंकि 2019 में कॉंग्रेस की टिकट पर चंडीगड सीट से चुनाव लड़ने वाले पवन बनसल नाराज बताय जा रहे हैं वो इस सीट से एक बार फिर दावेदारी ठोक रहे थे लेकिन पार्टी ने उनकी जगा मनीश तिवारी को पत्याशी बना दिया और इसके बाद तो चंडीगड कॉंग्रेस की कलहत खुल कर सामने आ गई पवन बनसल के समर्थन में करीब सौ कारेकरताओं ने अपने पद से स्तीफा दे दिया माना जा रहा है कि इसी के बाद कॉंग्रेस नेता राजीव शुकल चंडीगड में पवन बनसल के घर पहुंच गया दोनों के बीज घर के अंदर क्या बात हुई इसकी जानकारी तो नहीं मिल पाई लेकिन राजीव शुकल ने ये जरूर बता दिया कि सब कुछ ठीक है जै टंडन को उम्मीदवार बनाया तो कॉंग्रेस ने पवन बनसल की जगा मनीश दिवारी को मादान में उतार दिये उदर हर्याना के कुरुक्षेतर में चुनाव परचार करने निकले बीजेपी प्रत्याशी नवीन जिंदल ने बोरियां उठाकर ट्रक में लोड की नवीन जिंदल दो बार कुरुक्षेत्र से सांसद रह चुके हैं लेकिन तब वो कॉंग्रेस की टिकट पर चुनाव लड़े थे इस बार वो बीजेपी की टिकट पर चुनाव लड़ रहे हैं करीब 10 साल तक सियासत से दूर रहे नवीन जिंदल कुछ दिन पहले ही बीजेपी का हिस्सा बने पार्टी से टिकट मिलने के बाद उन्होंने प्रचार में खुब पसीना बहा है और कुरुक्षेत्र की एक अनाज मंडी में गेहूं की बोरियां ट्रक में लोड करते नजर आए नवीन जिंदल को इस तरह मंडी में कंदे पर बोरी लिए देखकर लोगोंने तालियां बजाई और जब उन्होंने बोरी ट्रक में लोड कर दी तो उनके समर्थन में नारे लगाए गए वैसे कुरुक्षेत्र में नवीन जिंदल के परिवार का दबदबा माना जाता है वो 2004 और 2009 में वहां से सांसद भी रह चुके हैं लेकिन इस बार उन्होंने पार्टी बदल ली और बीजेपी की ओर से कुरुक्षेत्र के चुनावी मैदान में उतरे नवीन जिंदल से पहले उनकी माँ और देश की सबसे अमीर महिला सावित्री जिंदल बीजेपी का हिस्सा बनी थे इसके कुछी दिन बाद नवीन जिंदल भी बीजेपी का हिस्सा बन गए थे और अब वो बीजेपी की टिकट पर कुरुक्षेत्र से चुनाव लड़ रहे हैं और उनका मुकाबला कुरुक्षेत्र में विपक्षी कटबंधन के उम्मीदवार और आम आदमी पार्टी के नेता सुशील गुपता से होगा नवीन जिंदल की तरह सुशील गुपता ने भी प्रचार में पूरी ताकत जोंगी वो किसानों के बीच पहुँचे और खेतों में फसल काटी यानि सुशील गुपता ने भी चुनाव प्रचार में कोई कसर नहीं छोड़ी और हाथों में हर्सिया लेकर खेतों में पहुँच गए और एक किसान की तरह गेहूं की फसल काटी ये देखकर उनके साथ आये उनके समर्थकों ने भी यही किया क्योंकि आम आदमी पार्टी के नेता और कुरुक्षित्र से विपक्षी गडबंधन के उम्मीदवार सुशील गुपता बिना हिच के खेतों में गए और फसल काट कर रखनी शुरू कर दी हर्याना की दस सीटों पर कॉंग्रेस और आम आदमी पार्टी के बीच गडबंधन हुआ था और इस गडबंधन के तहत आम आदमी पार्टी को हर्याना की जो एक सीट मिली वहां उसने सुशील गुपता को उम्मीदवार बना दिया अटकले लगीं कि इससे कॉंग्रेस ने एक तीर से दो निशाने साधे थे क्योंकि 2014 के चुनाव में हारने के बाद 2019 में नवीन जिंदल ने कॉंग्रेस की ओर से कुरुक्षेत्र से लड़ने से इनकार कर दिया था और तभी से कॉंग्रेस के पास इस सीट के लिए मजबूत कि अध्यक्ष सुशील गुट्ता को वहाँ से टिकेट दे लेकिन बीजेपी ने कॉंग्रेस के नहले पर दहला तब चल दिया जब उसने कुरुक्षेत्र से नवीन जिंदल को फ्रत्याशी बना दिया इसर उत्तरप्रदेश के बिजनौर में दो गाडियों की टकर के बाद लोग इतनी बुरी तरीके से भिड़ गए कि पूरे इलाके में देश्चत मज़ गई वहाँ एक लड़का अपनी मोटरसाइकल से गुजर रहा था इस बीच सामने से आ रही है गाड़ी से उसकी मोटरसाइकल टकरा गई इसी बात पर दोनों पक्ष के लोगों की भी जड़ब हो गई और कुछी देर में लोगों ने वहाँ पत्थरों की बरसात कर दी बड़ी संक्या में भीडे गली में दोड़ती नजर आई जबकि दूसरे पक्ष के लोग एक घर की चट के उपर खड़े होकर पत्थराव करते दिखाए दिये इस दोरान ऐसा लगा मानों गली में मौझूद भीड उस घर का में गेट तोड़कर वहाँ दावा बोल देगी तभी चट से एक लड़के ने उनके ऊपर इट गिरा दी इसके बाद तो कुछ लोग भागते दिखाए दिये जबकि जड़ब देख रहे दूसरे लोग पत्राव ना करने की अपील करते नजर आए वहां हुई इस इंसक्ट जड़ब में कई लोग घायल हो गया बताया गया कि उन दो गाड़ियों के बीच हुई टकर की वज़े से दोनों पक्षों में मार पीट हुई हालनकि पुलिस ने इस मामले में केस दर्च कर लिया इस भी जम्मू कश्मीर में आतंकियों की घुसपैट की खबर मिलते ही सुरक्षा एजनसिया अलर्ट हो गई खबरे की जम्मू कश्मीर में सीमा पार से आतंकियों ने घुसपैट कर चुनाव में खलल डालने का प्लैन बनाया है इसे देखते हुए खुफिया एजंसियों ने सुरक्षा बल को अलर्ट कर दिया इसके बाद राजोरी समेत कई जिलों में सर्च ओपरेशन तेज कर दिया गया इस काम में ग्राम रक्षा समिती के सदस्यों को भी लगाया गया ताकि आतंक्यों की साजिश नाकाम की जा सके अमेरिका की चाइम मैगजीन ने 2024 के 100 प्रभावशाली लोगों की लिस्ट जारी की और इस लिस्ट में भारतिय पहलमान साक्षी मलिक, अक्ट्रस आलिया भट और माइक्रोसोफ्ट के सीओ सत्या नडेला को शामिल किया गया इसके साथ ही रूसी राष्ठपती पुतिन के विरोधी रहे अलेक्षी नवालनी की पत्नी यूलिया नवालन्या को भी इस लिस्ट में शामिल किया गया मालदीव में संसदिय चुनाव से पहले वहां के राष्ठपती मुहंबंद मुईजु मुश्किलों में गिर गये गाना सुर्खियों में आ गया पिछली लोगसभा चुनाव में उत्तरकाशी के 50 से जादा मततान केंद्रों पर 50 पतिशत से भी कम मततान हुआ था इसलिए इस बार चुनाव आयोग ने वहां के लोगों को जागरूप करने के लिए कई अभ्यान चला है और गड़वाली भाशा में बनाया गया ये गाना भी उनी में एक है इस गाने के बोल और संगीत दोनों ही लोगों का ध्यान खींचते हैं और इसलिए ये वाइरल हो गया ये गाना जीडी प्रिसाद ने बनाया जो पेशे से तो वैग्यानिक हैं लेकिन मतताताओं को जागरूप करने के लिए चुनाव आयोग के अभ्यान का हिस्सा बन गया और गड़वाली भाशा में ये गाना बना डाला उत्त्राखंड की सभी पांच लोगसवा सीटों पर पहले चरण में मततान होगा और इससे पहले चुनाव आयोग उत्तरकाशी में इस गाने के जरिये लोगों को जागरूप करने में जुट गया उत्तरकाशी उत्त्राखंड सीटों पर NCP का कोई ज़्यादा असर नहीं है यानि महाराश के पूर्वी इससे के तहट आने वाले विधर्ब लाके में कॉंग्रेस और बीजेपी के बीच टक करें दोनों बाटियों ने पूरी ताकत जूंक दिया क्योंकि विधर्ब में कॉंग्रेस अपना वजूद बचा इन सभी लोगसबा सीटों की सीमा एक दूसरे से जुड़ी है विधर्ब वो इलाका है जहां हमेशा सूखे की मार पड़ती है किसानों की आत्मत्या करने की वज़े से भी ये इलाका हमेशा सुर्खियों मेरा इसके लावा विधर्ब के तहट आने वाली गड़ चिरॉली औ चंदरपुर लोगसबा सीट नकसलियों का गण मानी जाती है इसलिए इन दोनों सीटों पर शांति पूर्ण मतदान करना एक बड़ी चुनोती है इस बार विधर्ब की इन पांच सीटों पर बीजेपी विकास के नाम पर कॉंग्रेस का सफाय करने का दम भर रही है जबकि क कॉंग्रेस किसी तरह खुद को जिंदा रखने की कोशिश में जुटी इन में नागपुर लोगसबा सीट होट सीट है क्योंकि इस सीट से केंद्रिय मंत्री नितिन गटकरी बीजेपी से तीसरी बार चुनावी मैदान में जबकि उनके सामने कॉंग्रेस ने विकास ठाकरे को अपना उम्मीदवार बनाया है इस भीज महाराश की बारामती सीट पर पवार परिवार के दो सदस्यों की टक करता है हो गई क्योंकि बारामती में सुप्रिया सुले और अजीत पवार की पत्नी सुनेत्रा पवार दोनों ने नामांकन दाखिल कर दिया और ननंद भावी के लिए समर्थन मांगा था उन्होंने सीट पर सुप्रिया सुले की जीत का जिक्र किया था और लोगों से अपील की थी कि इस बार वो बारामती में पवार परिवार की बहु को जिताएं यानि बारामती में पवार परिवार की बेटी और बहु की लडाई होगी और इसी ल पत्ती में जुहू का एक फ्लाट, पुणे का एक बंगला और राजगुंद्रा के नाम से कई शेयर भी शामिल है। E.D. ने महराश्ट पुलिस और दिल्ली पुलिस की ओर से दर्च की गई F.I.R. के आधार पर जान शुरू की थी और इसके बाद ये कारवाई की। अंत्रिक्ष पर रिसरच करने वाली संस्था इसरो अगले हटे गगन्यान मिशन के तहट एक एहम परिक्षन करेगी। इसके लावा चीन से तनाव को देखते हुए औस्टेलिया अपना रक्षा बजट बढ़ाने की योजना बना रहा है। सीट पर केंद्रिय मंत्री अरजुनराम मेगभाल मैदान में हैं जबकि अलवर लोगसबा सीट पर भुपेंद्रियादव चुनाव लड़ रहे हैं। पहले चरण की बारा सीटों में दस पर बीजेपी का मुकाबला कॉंग्रेस से है जबकि दो सीटों पर मुकाबला कॉंग्रेस के सयोगी तलों से हैं। पहले हुए चुनाव में हनुमान बेनिवाल की पार्टी का गरबंदन बीजेपी के साथ था लेकिन इस बार हनुमान बेनिवाल विपक्षी खेमे में शामिल हो गए। जो 5 साल पहले थे। पहले चरण की कुल 12 में 8 सीटें ऐसी हैं जहां एक ही जाती के उम्मीदवारों के बीच सीधी टकर है। और इन सीटों पर जिस जाती के उम्मीदवार को बीजेपी ने टिकेट दी कॉंग्रेस ने भी उसी जाती के प्रत्याशी बरताओं लगा दिया। लेकिन राजिस्तान में पहले चरण की वोटिंग में जिस हॉट सीट पर सब की नजरे हैं वो है चुरू लोक सबा सीट क्योंकि बीजेपी छोड़कर कॉंग्रेस में आये राहुल कस्वा का सीधा मुकाबला वहां बीजेपी से ही है। अर्याणा की सीमा से लगने वाली ये लोक सबा सीट कॉंग्रेस उम्मीदवार राहुल कस्वा के लिए नाक का सवाल बन गई है। तो बीजेपी भी किसी भी क्यमत पर ये सीट अपने हाथ से फिसलने नहीं देना चाहती है। उन्हें चुरू से एक बार फिर मेदान में उतरने का आइलान करते हुए कॉंग्रेस का हाथ थाम लिया था। दिल्ली के नजदीक उतरपुदेश के नोईडा में पुलिस ने एक ड्रग्स फैक्टरी का भंडा फोर करने का दावा किया। पुलिस ने यहां से करीब 100 करोड रुपए के ड्रग्स के साथ नाइजेरिया के दो नागरिकों को ग्रिफतार कर लिया। पुलिस के मताबिक ये लोग नोईडा के एक फ्लाट में ड्रग्स बनाते थे। दिल्ली शराब घोटाले से जुड़े मनी लॉंडरिंग मामले में एडी ने दस्तावेज की जांच से जुड़ी स्टेटस रिपोर्ट राउज एविन्यों कोर्ट को सौंप दी। इडी की तरफ से पेश वकीलों ने कोर्ट को बताया कि इन दस्तावेजों की जांच में एक महीने का समय और लगेगा। चेठषाड का रोप BJP के सांसद ब्रिजभूशन शरंण सिंग पर है। ब्रिजभूशन शरंण सिंग यूपी की कैसरगन सीट से सांसद है और BJP ने उनकी सीट से अब तक उम्मीदवार का एलान नहीं किया है। और माना जा रहा है कि कोड के फैसले के बाद ब्रिजभूशन सिंग की उम्मीदवारी पर फैसला लिया जाएगा। कैसरगन सीट पर पांच में चरण में यानि 20 मई को वोट डाले जाएंगे और उनके लिए नॉमिनेशन के आखरी तारीख 3 मई है। ब्रजभूशन शरण सिंग ने टिकेट से जुड़े सवाल का जवाब भी भगवान पर छोड़ दिया। इस बीच DRDO ने क्रूज मिसाइल का सफल परीक्षण कर एक और बड़ी काम्याबी हासिल कर ली। सेना के लिए रिसरच करने वाली संस्ता DRDO ने ओडिशा के चांदिपूर में स्वदेशी तक्नीक से बनी निर्भः क्रूज मिसाइल का सफल परीक्षण किया। DRDO के मुताविक ये घातक मिसाइल तीन सो किलो तक विस्फुटक लेकर वार कर सकती है। और इसकी रेंज पंदरा सो किलोमीटर है। खास बातिये की कम उचाई से भी इस मिसाइल से हमला किया जा सकता है। चिन्नाई सुपर किंग्स के बलेबाज डेवन कॉनवे चोट की वज़े से आई पिल से बाहर हो गया। इसके बाद चिन्नाई सुपर किंग्स ने इंग्लिंड के तेज गेंबाज रिचर्ट ग्लीसन को उनकी जगा टीम में शामिल कर लिया। पंजाब के तरंटारण में पाकिस्तान सीमा के नजदीक BSF ने एक पाकिस्तानी ड्रोन बरामत करने का दावा किया। B.S.F. के तलाशी अभिहान के दोरान इस ड्रोन को जब्द किया गया B.S.F. के मताबिक ये ड्रोन चीन में बना दो उधर खबर है कि पश्चिमेशिया में तनाव के बाद एर रूट में बदलाव की वज़े से हवाई किराया बढ़ सकता है खबरे की आने वाले दिनों में अमेरिका और कैनेडा समेट यॉरप के देशों में जाने के लिए हवाई किराया महंगा हो सकता है क्योंकि पश्चिमेशिया में जारी तनाव की वज़े से सभी एरलाइन कंपनिया इरान की एर स्पेस से बच नहीं लेकिन इससे उन्हें लंबा रास्ता थै करना पड़ रहा है खबरे की रूट में बदलाव की वज़े से एर इंडिया, इंडिको और विस्तारा समेट दूसरी एरलाइन कंपनिया किराया बढ़ाने की तैयारी में रॉटर्स ने दावा किया कि इलेक्ट्रिक कार बनाने वाली दुनिया की सबसे बड़ी कंपनी टेसला के मालिक इलॉन मस्क भारत में 300 करोड डॉलर यानि भारते रुपयों में करीब 25,000 करोड का निवेश कर सकते हैं इलॉन मस्क इसी महीने भारत की आत्रा पराने वाले हैं दावा किया गया कि वो टेसला की फैक्ट्री लगाने के अलावा भारत में दूसरे कारोबार की भी योज़ना बना रहे है सहुक्त राष्ट ने गाजा और वेस्ट बैंक में सहायता पहुँचाने के लिए 280 करोड डॉलर यानि भारते रुपयों में करीब 24,000 करोड रुपय की मांगी सहुक्त राष्ट के मताबिक गाजा के 30,000 लाग फिलिस्तिनियों के पास खाना और स्वच पानी की कमी है और अगर उन्हें जल्द मदद नहीं पहुचाए गई तो वहां के हालाद बद से बत्तर हो सकते हैं इधर लोगसभा चुनाव के पहले चरण के तहद उत्तराखंड की सभी पांच सीटों पर वोट डाले जाएंगे मतलब पहले ही चरण में उत्तराखंड में लोगसभा के चुनाव निपड जाएंगे लेकिन राज्य की दो सीटे हरिद्वार और पौड़ी गड़वाल सीट पर सब की नजरे टिकी हैं क्योंकि हरिद्वार लोगसभा सीट से उत्तराखंड के पूर्व मुख्यमंत्री और कॉंग्रेस के कद्दावर नेता हरीश रावत के बेटे विरेंद्र रावत चुनावी मैदान में ताल ठोक रहे हैं क्योंकि उनके सामने बीजेपी ने पूर्व मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंग रावत को उतारा मतलब हरिद्वार लोगसभा सीट पर लड़ाई रावत वर्सेज रावत की है एक तरफ विरेंद्र रावत तूसरी तरफ त्रिवेंद्र सिंग रावत जीत का सहरा किसके सिर बंदेगा ये चार जुन को पता चलेगा लेकिन अपने बेटे विरेंद रावत को चुनाव जितवाने के लिए हरीश रावत ने जम कर प्रचार किया। यहां तक कि उन्होंने दुकान पर खड़े होकर समोसे भी तले। इसी वज़े से हरिदवार लोगसबा सीट होट सीट मानी जा रही हरिदवार की तरह पौडी कड़वाल सीट पर भी लोगों की निगाठी की है तो कि इस सीट से बीज़े पी ने राज़े सबा सांसत अनिल बुलूनी को मैदान में उता रहा है और कॉंग्रेस ने गणेश गोडियाल पर अपना भरोसा जिता है हाला कि पिछले दो लोग सबाच 19 से राज़े की सभी सीटों पर बीजे पी का ही कमल खिल रहा है इस बीज़ एक्टर नवाजदीन सिद्द्दीकी के खिलाव छेड़ चार के मामले को खत्म करने पर कोट ने मोहर लगा दी एक्टर नमाजुद्दीन सिद्यकी को उत्तरप्रदेश के मुझफर नगर की विशेश फॉक्सो कोट से बड़ी रहात मिल गई कोट ने चेरचार के मामले में उन्हें क्लीन चिट देने वाली पुलिस की क्लोजर रिपोर्ट को मंजूर कर लिया एक्टर नमाजुद्दीन सिद्यकी की पत्नी आलिया ने उनके खलाब छेरचार का मामला दर्च कराया था खबर है कि रूस के एक आदमी ने अपने आठ महीने के बच्चे को खाना खिलाने के बजाए धूत की रोशनी से जिन्दा रखना चाहा जिससे उसके बच्चे की भूख से मौत हो गई आरोप है कि वो आदमी अपने बच्चे को उसकी मां का दूद पीने से भी रोखता था ताकि उसके बेटे को सूर्य की रोशनी से दिव्य शक्तियां आहां से लो सके बाद में वहां की कोट ने उस आरोपी को आठ साल कैद की सजा सुनाई बारतिये शत्रंच खिलाडी ग्रैंड मास्टर विदिद गुजराती को कैंडिडेट्स टॉर्नमेंट के ग्यारवे राउंड में हार का सामना करना पड़ा उन्हें रूस के खिलाडी एन निपुमिशी ने हरा दिया इस जीत के बाद एन निपुमिशी इस टॉर्नमेंट की रैंकिंग में पहले स्थान पर पहुँच गए उदर ब्राजिल के रियोडी जिनेरों में लोन लेने के लिए एक शव को बैंक ले जाने की खबर से संसनी फैल गई आरोप है कि करीब तीन लाग रुपए का लोन लेने के लिए वो मैला उस आदमी के शव को वीलचेयर पर बैठा कर उस बैंक तक ले गई और बैंक कर्मियों को उस पर शक न हो इसके लिए वो लगातार उससे बात करती रही लोन के कागजों पर साइन करवाने के लिए उसने उस शव के हाथ में एक पैन भी थमाया लेकिन वो उसे ठीक से पकड़ी नहीं पाया इस दोरान जब बार बार उसका सिर आगे की तरफ जुक रहा था तो वो उसे समालती नजर आई ऐसे में वहां मौझूद बैंक कर्मियों को उस पर शक हुआ लेकिन वो जल से जल्द उन कागजों पर साइन करवाना चाहती थी इसलिए वो उससे ऐसे बात कर रही थी जमानों वो एक जीता जाकता इंसान हो लेकिन उस महिला की तमाम कोशिश के बावजूद जब बैंक कर्मियों का शक दूर नहीं हुआ तो उन्होंने पुलिस को इसकी जानकारी दी और पुलिस ने वहाँ पहुँचकर उस महिला को गिरफ्तार कर दिया जांच में सामने आया कि उस बुजूर्ग की कई घंटों पहले ही मौत हो चुकी थी लेकिन परीट तीन लाग का लोन लेने के लिए वो शव को वीलचेर पर बैठा कर बैंक तक ले आई जिसके बाद अर्विन केजरिवाल पर सियासी हमले तो तेज हो ही गए तिहार जेल में उनके डायट चार्ट की तस्वीरे मी सामने आ गए 18 दिन से तिहार जेल में बंद अर्विन केजरिवाल को टाइप 2 डायबिटीज है लेकिन उनके डायट चार्ट में हर दिन के खाने में स्वीट यानि मिठाई जरूर मौझूद है जेल में अर्विन केजरिवाल को रोजाना अलग खाना दिया जा रहा है और ये वही खाना है जो उनके घर से बन कर आता है अदालत ने इसके लिए उन्हें अलग से इजाज़त दी है लेकिन घर से आने वाला खाना डॉक्टर के बनाए इसी डायट चार्ट के आधार पर तयार होता है इस चार्ट के दूसरे कॉलम में तारीक लिखिये और आखरी कॉलम में डिनर में मिलने वाला खाना चार्ट के मताबिक उनके डिनर में रोटी कम या जादा हो सकती है सबजियां बदल सकती हैं लेकिन किसी भी दिन उनके डिनर से स्वीट यानि मिठाई कम नहीं की जाती यहां तक कि डॉक्टर ने उनके डायट चार्ट में आलू पूरी तक जोड़ी है जबकि एडी के वकीलों ने कोट में दावा किया कि डाविटीज के किसी भी मरीज को इस तरह के खाने और खासतोर पर मिठाई खाने की सलाग कोई डॉक्टर नहीं दे सकता तकि अदालत को ये बताय जा सके कि जेल में रहने की वज़े से उनका शुगर लेवल बढ़ रहा कोट में एडी के वकील ने बताया कि तिहार जेल से केजरिवाल के खाने और दवाओं की जानकारी मांगने पर उनके डायट का पता चला जबकि केजरिवाल के वकील ने कोट को बताया कि एडी के वकील सिर्फ मीडिया की वज़े से इस तरह के आरोप लगा रहा है यह जानकारी तब सामने आई जब अरविंद केजरिवाल ने विडियो कॉन्फरेंसिंग के जरिये डॉक्टर से मेडिकल कंसल्टेशन की मांग की और इसके लिए कोट में आचिका डाली गई जिसके बाद यह जानकारी सामने आई अठारा दिनों से तिहार जेल में मौझूद अरविंद केजरिवाल की खराब सेहत के कारण कोट ने उन्हें घर का खाना खाने की इजाज़त दी हुई है और जेल में उनके खाने का वक्त भी तह है जानकारी के मुताबिक जेल में बंद अरविंद केजरिवाल का दिन सुबह साड़े चे बजे शुरू होता है और उसी वक्त उन्हें नाश्ता दिया जाता नाश्ते में उन्हें चाय और अंडों के अलावा फल या कुछ और हलका खाना भी दिया जाता लगभग 11 बजे उनके लंच का समय होता है लंच में उन्हें डाल, सबजी, रोटी, चावल और फल दिये जाते हैं अलागे हर दिन का मेन्यू अलग रखा जाता है और शाम साड़े 5 बजे ही उन्हें डिनर दिया जाता है डिनर में भी उनके लिए हर दिन का मेन्यू अलग होता है जिसमें फल और मिठाई भी रखी जाती है ED का आरोप ये है कि दिल्ली के CM जान बूच कर हाई शुगर और हाई काब डायट ले रहे हैं ताकि उनका ब्लड शुगर लेवल बढ़ जाए और उन्हें समानत मिलना आसान हो जाए इस जानकारी के सामने आते ही सियासी बवाल मचने में भी देर नहीं लगी बीजेपी ने आम आदमी पार्टी और अर्विन केजरिवाल पर तीके हमले शुरू कर दिये और बीजेपी सांसद मनोश तिवारी ने तो उन्हें घाजियाबाद की डासना जेल में शिफ्ट करने की सलह दे दी दूसरी तरफ अर्विन केजरिवाल के डाएट चार्ट में अंडों का जिक्र देखकर बीजेपी ने नया हमला शुरू कर दिया अलांकि आम आदमी पार्टी ने साजिश का रोब लगाया यह अर्विन केजरिवाल जी की जान लेने की साजिश है डाएट पर कोट में हुए विवाद के बाद अर्विन केजरिवाल ने याचिका वापस ले ली और नए सिरे से याचिका डालने का एलान किया इस बीच बेंगलूरू में एक महिला ने स्कूटर पर सफर के दौरान अपने बच्चे की जान खत्रे में डाल दी बेंगलूरू में एक बच्चे को स्कूटर के फुटरेस्ट पर खड़ा करके सफर कराने का एक वीडियो वाइरल हुआ आरोपे के स्कूटर पर सवार एक महिला उस बच्चे को फुटरिस्ट पर खड़ा करवा कर सफर करा रही थी जिबकि एक दूसरा आदमी उस स्कूटर को चला रहा था कैनडा में हुई वहां की सबसे बड़ी सोने की चोरी के मामले में वहां की पुलिस ने पांच आरोपियों को गिरफतार करने का दावा किया पुलिस के मताबिक पिछले साल तोरोंटो एरपोर्ट पर 6600 सोने की चड़ों की चोरी हो गई थी इनकी क्रीमत 1 करोड 40 लाख डॉलर यानी भारती रुपव में करीब 110 करोड रुपई थी बेंगलूरू एरपोर्ट पर 24 घंटे से जादा समय बिताने का दावा करने वाले यूट्यूबर विकास गौडा को गिरफतार कर लिया गया उस पर आरोप है कि वो 7 अपरेल को 24 घंटे से जादा समय तक एरपोर्ट पड़ रहा और उसने सुरक्षा की अंदेखी करते हुए वीडियो बनाये थे इसके बाद उसने इस वीडियो को यूट्यूब पर अप्लोड कर गिया था उदर लोकसभा चुनाव के पहले चरण में मद्धिप्रदेश में कॉंग्रेस के गढ़ चिंदवाडा समेथ 6 लोकसभा सीटों पर भी वोटिंग होगी चिंदवाडा कॉंग्रेस की वो सीट है जहां बीजेपी को कभी कामियाबी नहीं मिली इस सीट से कॉंग्रेस के सबसे भरोसे मन नेताओं में एक कमलनाथ के बेटे नकुलनाथ चुनावी मैदान में है और इसलिए ये होट सीट मानी जा रही है क्योंकि पिछले 44 साल से चिंदवाडा सीट पर कॉंग्रेस ने कभी हार का मो नहीं देखा इस बार भी इस सीट पर नकुलनाथ कॉंग्रेस के उम्मीदवार हैं और उन्हें चुनाथी देने के लिए बीजेपी ने उनके सामने विवेक बंटी साहू को मैदान में उता रहा है चिंदवाडा समेथ पहले चरण के तहट आने वाली सभी 6 सीटें राज्य के पूर्वी हिस्से में मौझूद हैं सिर्फ चिंदवाडा पर कॉंग्रेस का कभजा है जबकि बाकी की सभी सीटों पर बीजेपी का परचम लेरा रहा है इस बीश लोगसभा चुनाव के पहले चरण में दक्षिंद भारत के सबसे बड़े राज्य तमिलनाड की सभी 49 सीटों पर चुनाव होगा चुनाव आयोग ने तमिलनाड में एक ही चरण में मतदान कराने का फैसला किया था चार सो लोगसभा सीट जीतने का लक्ष लेकर मैदान में उतरी बीजेपी की कोशिश तमिलनाड में बड़ी काम्याबी आसल करने की है लेकिन वहां उसकी रहा इतनी आसान नहीं होने वाली क्योंकि वहां इस बार के लोगसभा चुनाव में तीन गडबंधन मैदान में बीजेपी ने इस मुद्दे को तमिलनाड में भुणाने की कोशिश की। प्रिधान मंतरी के साथ तमिलनाड में बीजेपी के अध्यक्ष अन्ना मलाई ने अपनी हर रैली और जन सभा में इसे जोर शोर शो उठाया। अन्ना मलाई तमिलनाडू की सबसे चचे सी कोयमबतूर से मैदान में हैं और अन्ना मलाई के चुनावी मैदान में उतरने से कोयमबतूर सीट तमिलनाड की सबसे होट सीट बन गए लोगसभा चुनाम में बीजेपी यहां नमबर दो की पार्टी लोगों की सांसे अटक गए क्योंकि एक मोटरसाइकल पर सवार होकर वो बदमाश एक दुकान के बाहर पहुँचे और गोलियों की बॉचार कर दी और बेखौफ होकर तीनों बदमाश एक एक कर उस दुकान की तरफ गोलियां डाकते दिखाई दिये उनमें एक बदमाश उस मोटरसाइकल पर सवार नज़र आया और उसके दो साथी सडक किनारे खड़े होकर फाइरिंग करते नज़र आये इस वीच वो लोग कुछ देर रुके और फिर फाइरिंग शुरू कर दी वारदात वाली जगह पर कुछ लोग एक गाड़ी में सवार दिखे लेकिन लगातार हो रही गोली बारी की वज़े से वो गाड़ी वहीं खड़ी रही जिफकि वहां से कुछ दूरी पर बड़ी संख्या में दूसरे लोग मौजूद दिखाई दिये लेकिन उनमें कोई भी उन बदमाशों को रोकने की हिम्मत नहीं जुटा पाया और काफी देर तक गोलियां बरसाने के बाद उस बदमाश का एक साथी मोटरसाइकल पर सवार हो गया लेकिन उसका दूसरा साथी भागने के दौरान फिर फाइरिंग करता दिखा आरोब लगा कि पैसों के लेंदेन पर उन्होंने किराने की उस दुकान पर गोलियां चलाएं बता गया कि उस वक्त दुकान का मालिक भी दुकान में मौजूद था हलाकि इस वारदात के बाद पुलिस ने केस दर्च कर लिया इस बीच भारत को सुरक्षा परिशद का स्थाई सदस्ते बनाने के पक्ष में अमेरिका भी उतर गया सेयुक्त राष्ट सुरक्षा परिशद में भारत की स्थाई सदस्ता को लेकर इलॉन मस्क के बयान पर अमेरिका की प्रतिक्रिया सामनी आई वहां के विदेश वंत्राले ने साफ कर दिया कि अमेरिका सुरक्षा परिशद समेट सेयुक्तराष्ट के दूसरे संस्थानों में सुधार का समर्थन करता है यही नहीं अमेरिका ने इन संस्थानों में बदलाव की वकालत भी की इससे पहले एलॉन मस्क ने सुरक्षा परशद में भारत को 27 सदस्ता न देने को बेतुका पताया था निकज आईटी कंपनी इंफिसिस के करमचारियों की संक्या पिछले 23 साल में पहली बार घट गए कंपनी के मुताबिक पिछले वित्तवर्ष के मुकाबले 23-24 में इंफिसिस के करीब 26,000 करमचारियों की नौकरी चली गए आर्थिय शेहर बाजार लगातार चौते दिन लाल निशान पर बंद हुआ इस दोरान जबसे ज़्यादा गिरावट फार्मा, एफिम सीजी, ओइल एंड गैस, आटो और एनरजी सेक्टर के शेरों में रही बैंकिंग शेरों पर भी भारी तबाव रहा जिससे बंबे सौक एक्षेंज का सेंसेक्स 454 अंग गिरकर 72,488 पर बंद हुआ तो निफटी 152 अंगों की गिरावट के साथ 21,995 के स्थर पर आ गया पहले चरण के मतदान से पहले बिहार की हॉट सीट जमुई में तेजस्वी की स्रभा के दोरान चिराग पासवान के परिवार को गालियां देने का एक वीडियो वारल हो गया और इस वीडियो पर बवाल मच गया वीडियो दो दिन पहले का बताया गया इसे एंडिये के साथ मिलकर चुनाव लड़ रहे इंदुस्तानी हवाम मोर्चा के अध्यक जितनरा माजी ने भी शेयर किया और इसमें तेजस्वी के मंच के सामने से एक आदमी चिराख पासवान और उनके परिवार को गालियां देता सुनाई दिया इस पूरे वीडियो में गालियां देने वाले इंसान का चेहरा नजर नहीं आया और शोर गुल के बीच केवल उसकी आवाज और गालियां सुनाई दिया इस पूरे वीडियो में तेजस्वी के आवाज कहीं सुनाई नहीं दिया सुनाई दिया तो केवल शोर और इस दोरान चिराख पासवान के लिए बोले जा रहे अब शब्द वीडियो में तेजस्वी आदव माइक से बोलते दिखाई दिये और उनके ठीक बगल में जमुई से आरजेडी की प्रत्याशी अर्चना रविदास खड़ी दिखाई दिये और उनके ठीक सामने से किसी आदमी ने चिराख पास्वान और उनके परिवार को उल्टा सीधा बोला बताए गया कि वीडियो दो दिन पहले जमुई में हुई तेजस्वी की सभाका है ये वीडियो पहले चरण के मतदान से ठीक पहले वाइरल हुआ और वीडियो वाइरल होने के बाद सियासी बबाद चिड़ गया, चिराग पासवान तो भढ़क गया, उन्होंने सीधा तेजस्वी आदव से सवाल पूछा, उन्होंने दो टुक बोल दिया कि अगर इस तरह की घटना उनके सामने हुई होती तो वो मूह तोड जवाब देते और उसी वक्त उस आदमी को सबक सिखाते, ये बोलते हुए चिराग घुस्चे में दिखे, तेजस्वी की सभा में गालियों वाले वीडियो के बारे में सवाल पूछे जाने पर चिराग खुद को रोक नहीं पाए, और तेजस्वी आदव पर भढ़क गया, मैं अगर चिराग पासवान भले ही तेजस्वी से नाराज हो, लेकिन तेजस्वी ने सफाई दी कि उन्हें इस बात की जानकारी ही नहीं थी, कि मंच के सामने से चिराग के परिवार को गालियां दी गए तेजस्वी भले ही सफाई दे, लेकिन पहले चरण के चुनाव से पहले वाइरल हुए इस वीडियो ने बिहार का सियासी पारा चड़ा दिया, क्योंकि ये वीडियो जमुई का है और जमुई में पहले चरण में मतदान होगा और इसलिए तेजस्वी आदव ने जमुई में कई रैलियां की और उन्हीं रैलियों में एक पर विवाद हो गया आरोब लगा कि तेजस्वी ने चिराग के परिवार को अपशब्द बोले जाने के मामले की अंदेखी की और इसी मुद्दे पर तेजस्वी आदव और चिराग पासवान आमने सामने आ गए इन दोनों नेताओं ने बिहार की होट सीट जमुई में जीत के लिए जमीन आसवान एक कर दिया इस सीट पर नजर इसलिए है या यूं कहें कि ये सीट होट सीट इसलिए बन गई क्योंकि जमुई में इस बार दो बार के सांसद रहे चिराग पासवान के जीजा अरुन भारती चुनाव लड़ रहे है वो चिराग पासवान की सगी बहन निशा भारती के पती है निशा भारती के अलावा चिराग पासवान की दो सोतेली बहने भी हैं क्योंकि रामविलास पासवान ने दो शादियां की थी, उनकी पहली पत्नी का नाम राजकुमारी देवी था और दूसरी पत्नी का नाम है रीना पासवान, चिराग पासवान और निशा भारती रीना पासवान और रामविलास पासवान के बच्चे हैं, और राजकुमारी दे दी जिस सीट पर वो 2014 और 2019 में चुनाव लड़े थे लेकिन इस बार चिराग पासवान बिहार के हाजीपुर से चुनाव लड़ेंगे और इसके लिए चिराग पासवान ने अपने चाचा पचुपती पारस तक से लड़ाई कर ली थे और जीत उनकी हुई थी इसके बाद चि रर्ण शक्ति पार्टी राम विलास के उम्मीद्वार अरौन भारती की टक्कर आरज्यवी की प्रत्याशी अर्चना रविदास से है। जमूई में अर्चना रविदास का मायका है और इसलिए वो यहां बाहरी प्रत्याशी वाली सियासत भी कर रही हैं। ज्यादा वोटों से जिता कर संसत भेजेंगे क्योंकि पहले चरण में बिहार की जमुई सीट पर भी मतदान होगा इस चरण में बिहार की चार सीटे शामिल हैं और इन चार में दो सीटों पर बीजेपी की सयोगी पार्टिया मैदान में वैसे पहले चरण में बिहार की जिन चार सीटों पर मतदान होगा उन सीटों पर 2019 में NDA की ही जीत हुई थी और बीजेपी दक्षण बिहार की इन चारों सीटों पर 2024 में भी खब्जा बनाये रखना चाहती है क्योंकि इन चार सीटों में दो पर यानि गया और जमुई में BJP की सहयोगी पार्टियां चुनाव लड़ रही है गया में H.A.M. के जीतनराम माजी मैदान में हैं और जमुई में रामिलास पासवान के दामाद और चिराक पासवान के जीजा अरुन भारती इसलिए प्रधान मंत्री ने इन सीटों पर रैलियां की और बिहार में NDA का पलडा महागटबंधन पर भारी करने की कोशिश की थी क्योंकि RJD की ओर से तेजस्वी ने भी गया और जमुई में धुआधार रैलियां की थी और उनकी कोशिश थी कि बिहार की इन चारों सीटों पर NDA को कड़ी टकर दी जाए जमुई में तो उन्होंने दो दिन पहले तक रैलिय की थी उदर BJP ने सोशल मीडिया पर कई वीडियो पोस्ट कर पश्चमंगाल में राम नौमी के जलूस पर हमला होने का दावा किया BJP ने इस हमले के लिए पश्चमंगाल की मुख्यमंत्री ममता बेनर्जी को जिम्मेदार ठहराते हुए उन पर लोगों को उकसाने का आरोप लगाया क्योंकि BJP ने जो वीडियो पोस्ट किये उनमें कुछ लोग घरों की छटों से पत्थर और बंबर साते नज़र आए के लिए लोगों को उकसाया जाता है और उकसाता कौन है इसी राज्य की मुख्यमंत्री हाला कि TMC ने बीजेपी को जवाब देने में देर नहीं लगाए एक रोज पहले राम नौमी के मौके पर पश्चमंगाल के कई हिस्सों में शुभायात्रा निकाली गई बीजेपी ने आरोब लगाया कि इसी दोरान कई जगों पर शुपायात्रा पर हमले किये गए और बीजेपी के मुताबिक मुर्शिदाबाद में भी पत्थर बाजी की घटना हुई जिसमें कई लोगों के घायल होने का दावा किया गया और उन्हीं घायलों से मिलने पहु मुझूद एक आदमी तो उनसे भिड़ने तक को तयार हो गया इसके बाद वो किसी तरह अस्पताल के अंदर गए और घायलों से उनका हाल जाना अधीरंजन चौधरी बहरामपूर से मौझूता सांसत हैं और बहरामपूर लोकसवा सीट मुझूत जिले में ही आती है कॉंग्रेस ने इस वार भी अधीरंजन चौधरी को ही बहरामपूर से टिकेट दी है जारकन के लोडगा में राम नौमी की शोभा यात्रा के दौरान बेकाबू हुई एक गाड़ी ने दो लोगों की जान ले लिये और 24 से जादा लोग बुरी तरह घायल हो गए वहां राम नौमी के मौके पर शोभा यात्रा निकाली गई और ढोल निगाड़े के साथ राम भक्त राम नाम की धुन पर जूम रहे थे लेकिन तभी दर्दनाक हाद्सा हो गया क्योंकि उस गाड़ी ने शोभा यात्रा में शामिल हुए लोगों को एक जटके में रौन दिया वहां वो गाड़ी सड़क पर चलती भीड को बिल्कुल कुछलती हुई दिखाई दिये ये इतनी जल्दी हुआ कि लोगों को उस गाड़ी से दूर भागने का मौका ही नहीं मिल पाया वीडियो में कुछ देर पहले तक सब सामान ने नजर आया राम नामी के मौके पर शोभा यात्रा में शामिल हुए लोग जूमते काते दिखाई दिये कुछ लोग ढोल बजाते भी दिखे राम नाम की भक्ती में डूबे लोग हाथों में भगवा जंडे लेकर सड़क पर आगे बढ़ते दिखाई दिये तभी अचानक सफेद रंकी वो गाड़ी दोड़ती हुई वहाँ आई और एक साथ कई लोगों के ऊपर चड़ती हुई आगे बढ़ गई इसके बाद तो चीख फुकार मजगे राम नामी का उतसब एकदम मातब में बदल गया जब तक ड्राइवर ने उस गाड़ी को रोका तब तक वो कई मीटर तक आगे बढ़ चुकी थी और शोभा यात्रा में शामिल कई लोग इसकी चपेट में आ गए आनन्फानन में उन लोगों को अस्पताल ले जाया गया लेकिन अस्पताल ले जाने के दौरान उन में दो लोगों की जान चली गई जबकि 24 से ज़्यादा लोगों की हालत गंभीर बताए गई क्योंकि शोभा यात्रा के बीच घुसी वो गाड़ी कहर बनका तूट पड़ी जो हादसे से कुछ देर पहले तक वहाँ लोगों के ठीक पीछे चल रही थी उस गाड़ी को शोभा यात्रा में इस्तमाल करने के लिए बुलाया गया उसमें साउंड सिस्टम और भगवा जंडे लगाए गए लेकिन वो गाड़ी शोभा यात्रा के लिए काल साबित हो गई लोहर दगा जिले में हुए भीशन हादसे के बाद आरोपी ड्राइवर को गरफतार करिया गया वहां राम नौमी के अगले दिन इलाके में सन्नाटा पसरा नजर आया लोगों ने बाजार बंद करवा दिये और हादसे के खिलाब अपना घुसा जाहर किया इस बीच जारकन के मंतरी डॉक्टर रामेश्वर उनाओ अस्पताल पहुंचे और गायलों से मुलाकात की उदर पश्चे मंगाल के राजजपाल के खिलाव ममता बेनर्जी की पार्टी टीमसी चुनाव आयोग पहुंच गई टीमसी ने पश्चे मंगाल के राजपाल सीवी आनन बोस के खिलाव चुनाव आयोग में शिकायत तर्च करवाई ममतब एनरजी की पार्टी ने राजजपाल पर लोगसबा चुनाव में हस्तक्षेप करने का आरोप लगाया बिहार में RJD के पूर्व सांसद बुलो मंडल J.D.U. में शामिल हो गए भागलपूर से सांसद रह चुके बुलो मंडल इसी सीट से फिर चुनाव लड़ना चाते थे लेकिन महागटबंधन की सीट शेरिंग में भागलपूर सीट कॉंग्रेस को मिलने के बाद वो पार्टी से नाराज चल रहे थे आम आदमी पार्टी ने मेयर पत के लिए महेश कीची और टिप्टी मेयर पत के लिए रविंद्र भार्दवाज को उम्मीदवार बनाया है दिल्ली में 26 अपरेल को मेयर और टिप्टी मेयर के चुनाव होंगे इधर पहले चरण के चुनाम में उत्रप्रदेश में बीजेपी और आरेलडी गट बंधन का इम्तिहान होगा उपी में पहले चरण में 8 सीटों पर मतदान होगा और 2019 में इन में 5 बीजेपी हार गई थी बीजेपी और आरेलडी पिछले चुनाम मेंгорग अलग लडई गया कि बीजेपी का प्रदर्शन पिछली बार से बेहतर हो सकता है क्योंकि जैन चौधरी के बीजेपी के साथ आने की वज़े से जाट समुदाय के मतदाता बीजेपी के साथ आ सकते हैं और पश्चिमी यूपी की इन 5 सीटों पर BJP को फाइदा हो सकता है। पर सियासी समीकरण बदल गए हैं। पहले चरण में यूपी की होट सीट बन चुकी नगीना में भी मतदान होगा। बीएसपी ने जान बूज कर कमजोर उम्मीदवार मैदान में उतारा क्योंकि इससे उनका फाइदा हो सकता है। चंदरशेखर आजाद नगीना में दुआधार प्रचार कर रहा है। आजाद समाज पार्टी कांशीराम के चंदरशेखर आजाद नगीना से लड़ने के लिए समाजवादी पार्टी के खिलाफ हो गए थे। बड़ी बात ये कि वो बीएसपी का विकल्प बनने की भी कोशिश में है। यानि नगीना में दो नहीं चार फ्रत्याशियों के बीच कड़ी टक्कर हो सकती है। क्योंकि बीजेपी के ओम कुमार, एसपी के मनोज कुमार और बीएसपी के सुरेंदर पाल के अलावा चंदरशेखर आजाद ने भी नगीना में खुब पसीना बहाया और नगीना की लड़ाई में ट्विस्ट ला दिया। इसके लावा पस्चिमी यूपी की मुरादाबाद सीट पर भी नजर है, पहले चरण में यहां भी मतदान होगा क्योंकि इस बार के चुनाम में वहां समाजवादी पार्टी ने जिस तरह से टिकेट का बटवारा किया उसकी खूग चर्चा हुई और यूपी की में पहले स्टी हसन को उम्मीदवार बनाया था, लेकिन नामांकन से पहले खबर आई थी कि समाजवादी पार्टी ने मुरादाबाद सीट से अपना उम्मीदवार बदल दिया और रुची वीरा को टिकेट दी, रुची वीरा को आजम खां के खेमे कमाना जाता है और उन् मर्तकों ने मुसीबत खड़ी कर दी, और रही सही कसर बीएसपी ने मुरादाबाद में मुस्लिम उमीदवार उतार कर पूरी कर दी, और माना जा रहा है कि मुरादाबाद में बीजेपी के सरवेज सिंग को इसका फायदा हो सकता, और उत्तरप्रदेश के ओड़ सीट राम रामपूर से इमाम मौलाना मोहिबुला नदवी को प्रत्याशी बना दिया था, इस वज़े से नाराज आजम खां के समर्थकों ने चुनाव का बहिशकार करने का आलान कर दिया था, रामपूर में समाजवादी पार्टी की खींस्तान का आलम ये हो गया कि अखिलेश नदवी गुस्टाइश बन रहाइंत Stick को ने चुनाव के वहिशकार का आईलान कर दिया था, जबकि बीजे फी ने रामपूर से अपने प्रत्याशी घणशाम सिंग लोधी के लिए चुनाव प्रचार करने के लिए अपढ़ना यादव को भेजा, याई मुलायम इंग सिं से वरुन गांधी 2019 में चुनाव जीते थे लेकिन 2024 के चुनाव में BJP नोंने टिकट ही नहीं दी और ये सीट यूपी के हॉट सीट बन गए क्योंकि इस बार BJP के टिकेट पर वरुन गांधी पीली बीच से चुनाव नहीं लड़ रहे हैं बिजेपी ने जब तक ये ऐलान ने किया था तब तक कई अट्कलें लगी थी। का जा रहा था कि वरुन गांधी को सुल्तानपुर से और मेनका गांधी को पीली भीट से टिकेट मिल सकती है। लेकिन जब ऐलान हुआ तो पता चला कि मेनका गांधी को तो सुल्तानपूर से टिकेट मिल गई, लेकिन वरुन गांधी को तो टिकेट ही नहीं मिली। और इनके लिए प्रियंका गांधी ने वहाँ चुनाव प्रचार किया था। में मुकाबला त्रिकोणी हो गया और प्रियंका के रोडशो के बाद तो इस सीट के नतीजों पर नजर रहेगी। इधर दिल्ली शराब गोटाला मामले में मनीश्च सोधिया को फिर कोट से रात नहीं मिली। दिल्ली शराब गोटाले से जुड़े मनी लॉंडरिंग मामले में दिल्ली के पूर्व उपमुख्यमंत्री मनीश्च सोधिया की नियाईक हिरासत 26 अपरेल तक बढ़ा दी गए। दिल्ली की राउजवन्य कोट इस मामले में 26 अपरेल को सुनवाई करेगी। इसके साथ ही कोट ने मनीश्च सोधिया समेथ सभी आरोपियों को उन दस्तावेजों की लिस्च दिने का निर्देश दिया जिनकी जांच पूरी नहीं हुई है। सुप्रीम कोट ने EVM और VVPAT परचियों की 100% मिलान वाली आचिकाप पर सुनवाई के बाद फैसला सुरक्षित रख लिया। इस दोरान चुनाव आयोग ने EVM को पूरी तरह सुरक्षित बताया है तो बाद में कोट ने भी इस पर टिपनी की कि हर चीज़ पर अविश्वास नहीं जिता जा सकता। गुजिरात के वडोदरा में भीशन गर्मी से बचाने के लिए ट्राफिक पुलिस ने अपने कर्मियों को AC वाले हेलमेट दिये। इस हेलमेट को पहनने के बाद सिर के चारों और ठंडी हवा का जोंका मिलता है। इसकी वज़े से लोगों के सिर में गर्मी नहीं लगती। और कल चले जाएंगी बरसाती में डख हैं तो इनको मैं क्या बोज़र। आला कि विक्रमदित सिंग के सामने ताल ठोक रहीं कंगना रणोध भी अपने अलग अंदाज से उन्हें पछाडने में जुटी हैं। कभी वो लोगों के बीच पहुँच कर डांस करने लगती हैं तो कभी खुद चाय बनाती हुई भी दिखती हैं। इतना ही नहीं मंडी की जंग में उतरते ही उन्होंने अपने तीखे तेवर दिखा दिये थे। बड़ा पपू है दिल्ली में लेकिन हमारे यहां पे भी एक छोटा पपू है। कंग्णा ननोत ने अपने प्रचार के दोरान विक्रमदित सिंके राज परिवार से होने पर भी तंस किया था। मंडी हिमाचल प्रदेश की चार लोकसवा सीटों में एक है जहां आखरी चरण में मत्तदान होगा। इस भी 36 गड़ के कांकेर में सुरक्षा बल के अधिकारियों ने दावा किया कि नकसली कमांडर शंकर राव की अगवाई में नकसलीयों का एक दल लोकसवा चुनाव में गड़बडी फैलाने के लिए अबू जुमाड के जंगल में जमा हुए तो दिन पहले सुरक्षा बल के जमानों ने अबू जमाड के जंगल में एक ऑपरेशन चला कर 29 नकसलीयों को धेर कर दिया था क्योंकि सुरक्षा बल के अधिकारियों को ये खबर मिली थी कि कांकेर में चुनाव रोकने के लिए नकसली पोलिंग पार्टी पर हमला करने वाले हैं इस ऑपरेशन की अगवाई कर रहे सुरक्षा बल के अधिकारी लक्षमन केवट के मुताबिक इसकी सुचना मिलने के बाद नकसलीयों के खिलाफ ऑपरेशन चुरू कर दिया गया था इंकाउंटर स्पेशलिस के नाम से मशूर लक्षमन केवट ने जानकारी दी कि 15 अपरेशन को उन्हें नकसलीयों के इस खतरनाक प्लान का पता चला था इसके बाद 16 अपरेल को करीब 400 जवान नकसलीयों को घेरने उनके गढ़ में घुज गए लेकिन नकसलीयों को उनके आने की सूचना पहले ही मिल गई थी इसलिए नकसलीयों ने जंगल में बम लगा दिये थे और 34 गड़ के कांकेर में नकसलीयों के खिलाब सुरक्षाबल के आपरेशन पर कॉंग्रेस नेता सुप्रिया श्रिनेत ने विवादास पत बयान दे दिया उनके बयान पर बीजेपी भड़क गई और उसने उन पर जमानों के अपमान कारोप लगा दिया लोग सबाचुनाव के ठीक तीन दिन पहले यानी 16 अपरेल को सुरक्षाबल ने अबूज मार के जंगल में 17-39 नकसलीयों को मार गिराया था लेकिन नकसलीयों के खिलाब सुरक्षाबल के इस उपरेशन पर सियासी घमासान मच गया क्योंकि कॉंग्रेस की नेता सुप्रिया श्रिनेत ने इस ऑपरेशन की जांच की मांग करते हुए मारे गए नकसलीयों पर विवादास बद बयान दे दिया उनके इस बयान के सामने आने के बाद बीजेपी उन पर भढग गई बीजेपी ने कॉंग्रेस पर सेना और सुरक्षा बलके जवानों के अपमान कारोप मर दिया बीजेपी ने इस मुद्धे पर कॉंग्रेस को इसलिए भी घेरा क्योंकि मई 2013 में 36 गड़ में ही नकसली हमले में कॉंग्रेस के बड़े नेता नंद कुमार पटेल और पूर्व केंदुरिय मंतुरी विद्या चरण शुक्ल समेथ 30 से जादा लोग मारे गए थे इदर यूपी की अमेठी लोगसवा सीट पर उस वक्त एक बड़ा ड्रामा हुआ जब कॉंग्रेस के नेता विकास अग्रहरी के बीजेपी में शामिल होने की खबर आई और यहां तक की भगवार रंग का अंगवस्तर पैनाय जाने वाले वीडियो पर भी सवाल उठाई इससे कुछ देर पहले विकास अगरहरी का अमेठी की सांसर स्मृति इरानी के साथ एक वीडियो भी सामने आया था वीडियो में विकास अगरहरी के दाईं और स्मृति इरानी खड़ी दिखी थी जबकि एक व्यक्ति विकास को भगवा अंगवस्त पेनाता दिखा डावा किया गया कि विकास अग्रहरी ने कॉंग्रेस छोड़कर बीजेपी जॉइन कर ली सोशल मीडिया से लेकर टीवी चैनलों और वेबसाइटों तक पर कॉंग्रेस को मेठी में बड़ा जटका लगने की बात की जाने लेकि लेकिन विकास अग्रहरी ने दावा कर दिया कि वो तो केवल इलाके की समस्याओं पर बात करने के लिए सांसत से मिलने गये थे शिष्टाचार के नाते उनका स्वागत करते हुए अंगवस्त्र पेनाय गया था लेकिन उस वीडियो के जरीए लोगों को ब्रहमित किया गया विकास अग्रहरी के मताबिक वो कॉंग्रेस के समर्पित कारे करता है और पार्टी छोड़ने के बारे में सोच भी नहीं सकते इस वीडियो देखने वाले लोगों ने भी अपने सिर पकड़ लिया वहाँ एक रेस्टरांट में दो लोग दोसा खाने पहुंचे थे लेकिन बताया गया कि दोसे के साथ जो चटनी परोसी गई वो खराब थी इसलिए चटनी का सुआद चकते ही वो दोनों लोग भड़क गए और इसके बाद तो मानो जंग छिड़ गए वहाँ एक आदमी टेबल स्टैंड उठाकर फिंकता नजर आया फिर वो वहाँ पड़ी कुरसी भी उठाता दिखाई दिया कुछ देर में तो उसने बांस की कुरसी उठाकर उस रेस्टरांट के करमचारी के उपर फिंक दिया वहाँ वो करमचारी उनका मुकाबला करते हुए लाल टी-शट पहने एक लड़के से भिढ़ गया लेकिन लाल टी-शट वाले लड़के ने भी टेबल स्टैंड उठाकर जोर से हमला कर दिया इसके बाद तो उस रेस्टरांट का एक दूसरा करमचारी वहाँ रखा एक गमला उस लड़के के उपर फिंकता दिखा मतलब जिसके हाथ जो सामान आया वो उससे हमला करता रहा उस रेस्टरांट में खाना खाने पहुंचे वो दोनों लोग और वहाँ के करमचारी जम कर गाली गलोज करते सुनाई दिये उस रेस्टरांट के बार काफी देर मारपीट चलती रही और बड़ी संख्या में मौजूद लोग ये जड़ब देखते नजर आये मारपीट के दोरान वहाँ सारा सामान विखर गया सजावट के लिए लगाये गए गुबारे भी इधर उदर विखर गये बताय गया कि उस रेस्टरांट में उन दोनों लोगों को दोसे के साथ खराब चटनी परोसी गई थी इसी वज़े से वो लोग आग बबूला हो गए और जम कर मारपीट की उदर दुबई में भारी बारिश के बाद फसे भारतिये यात्रियों को वहां से निकालने की कोशिशन तेज कर दी गई पशिमेशया के देश UAE के दुबई शेहर में हुई भीशन बारिश के बाद वहां फसे भारतिये यात्रियों को लेकर दुबई में मौझूद भारतिये दूतावास का बयान सामने आया बारतिये दूतवास के मुताबिक फसे हुए उन यात्रियों को निकालने की कोशिश की जा रही है इसके साथ सभी यात्रियों तक हर संभव मदद भी पहुचाए जा रही है केंद्री ग्रेह मंत्री अमिट शाने गुजरात के गांधी नगर में रोड शोक किया इस दोरान न्यूज 18 से बात करते हुए उन्होंने एक बार फिर एंडिये को 400 सीटे मिलने का दावाद दोराया ओप्रकाश चोटाला की पार्टी आएनलडी यानि इंडियन नैशनल लोगदल ने अभय चोटाला को हर्याना की कुरुक्षेत्र लोगसबा सीट से अपना उम्मीदवार बना दिया हर्याना के लिए पहली लिस्ट जारी करते हुए पार्टी ने तीन सीटों पर उम्मीदवारों के नाम का एलान किया कुरुक्षेत्र के अलाबा हिसार से सुनैना चोटाला को तो अंबाला सीट से गुरप्रीत सिंग को टिकेट दी गई इधर चंडीगड लोकसबा सीट से पूर्व केंद्रिय मंत्री मनीश तिवारी को उम्मीदवार बनाय जाने पर चंडीगड कॉंग्रेस में मचे घमासान के बाद पार्टी में सब कुछ ठीक होने का दावा किया गया और ये दावा कॉंग्रेस नेता राजीव शुक्ल ने किया जो चंडीगड में पवन बनसल से मिलने पहुँचे क्योंकि 2019 में कॉंग्रेस की टिकेट पर चंडीगड सीट से चुनाव लड़ने वाले पवन बनसल नाराज बताय जा रहे हैं वो इस सीट से एक बार फिर दावेदारी ठोक रहे थे लेकिन पार्टी ने उनकी जगा मनीश दिवारी को पत्याशी बना दिया और इसके बाद तो चंडीगड कॉंग्रेस की कलहत खुल कर सामने आ गई पवन बनसल के समर्थन में करीब सौ कारे करताओं ने अपने पद से स्तीफा दे दिया माना जा रहा है कि इसी के बाद कॉंग्रेस नेता राजीव शुकल चंडीगड में पवन बनसल के घर पहुंच गए कॉंग्रेस दोनों ने ही उम्मीदवार बदल दिये किरन खेर की टिकेट काट कर बीजेपी ने संजे टंडन को उम्मीदवार बनाया तो कॉंग्रेस ने पवन बनसल की जगा मनीश धिवारी को माधान में उतार दिये उदर हर्याना के कुरुक्षेतर में चुनाव प्रचार करने निकले बीजेपी प्रित्याशी नवीन जिंदल ने बोरियां उठाकर ट्रक में लोड की नवीन जिंदल दो बार कुरुक्षेत्र से सांसद रह चुके हैं लेकिन तब वो कॉंग्रेस की टिकट पर चुनाव लड़े थे इस बार वो बीजेपी की टिकट पर चुनाव लड़ रहे हैं करीब 10 साल तक सियासत से दूर रहे नवीन जिंदल कुछ दिन पहले ही बीजेपी का हिस्सा बने पार्टी से टिकट मिलने के बाद उन्होंने प्रचार में खुब पसीना बहा है और कुरुक्षेत्र की एक अनाज मंडी में गेहूं की बोरियां ट्रक में लोड करते नजर आए नवीन जिंदल को इस तरह मंडी में कंधे पर बोरी लिए देखकर लोगोंने तालियां बजाई और जब उन्होंने बोरी ट्रक में लोड कर दी तो उनके समर्थन में नारे लगाए गए वैसे कुरुक्षेत्र में नवीन जिंदल के परिवार का दबदबा माना जाता है वो 2004 और 2009 में वहां से सांसद भी रह चुके हैं लेकिन इस बार उन्होंने पार्टी बदल ली और बीजेपी की ओर से कुरुक्षेत्र के चुनावी मैदान में उतरे नवीन जिंदल से पहले उनकी माँ और देश की सबसे अमीर महिला सावित्री जिंदल बीजेपी का हिस्सा बनी थे इसके कुछी दिन बाद नवीन जिंदल भी बीजेपी का हिस्सा बन गए थे और अब वो बीजेपी की टिकट पर कुरुक्षेत्र से चुनाव लड़ रहे हैं और उनका मुकाबला कुरुक्षेत्र में विपक्षी कट बन्धन के उम्मीदवार और आम आदमी पार्टी के नेता सुशील गुपता से होगा नवीन जिंदल की तरह सुशील गुपता ने भी परचार में पूरी ताकत जोंगी वो किसानों के बीच पहुँचे और खेतों में फसल काटी यानि सुशील गुपता ने भी चुनाव परचार में कोई कसर नहीं छोड़ी और हाथों में हसिया लेकर खेतों में पहुँच गए और एक किसान की तरह गेहूं की फसल काटी ये देखकर उनके साथ आये उनके समर्थकों ने भी यही किया क्योंकि आम आद्मी पार्टी के नेता और कुरुक्षेत्र से विपक्षी गडबंधन के उम्मीदवार सुशील गुपता बिना हिच के खेतों में गए और फसल काट कर रखनी शुरू कर दी हर्याना की 10 सीटों पर कॉंग्रेस और आम आद्मी पार्टी के बीच गडबंधन हुआ था और इस गडबंधन के तहट आम आद्मी पार्टी को हर्याना की जो एक सीट मिली वहां उसने सुशील गुपता को उम्मीदवार बना दिया अटकले लगीं कि इससे कॉंग्रेस ने एक तीर से दो निशाने साधे थे क्योंकि 2014 के चुनाव में हारने के बाद 2019 में नवीन जिंदल ने कॉंग्रेस की ओर से कुरुक्षेत्र से लड़ने से इंकार कर दिया था और तभी से कॉंग्रेस के पास इस सीट के लिए मजबूत उम्मीदवार नहीं था ख़बर है कि इसी वज़े से हर्याना में आम आदमी पार्टी के साथ गढदन होते ही उसने कुरुक्षेत्र सीट उसे दे दी और आम आदमी पार्टी ने हर्याना में पार्टी के अध्यक्ष सुशील गुप्ता को वहाँ से टिकेट दे दी लेकिन बीजेपी ने कॉंग्रेस के नहले पर दहला तब चल दिया जब उसने कुरुक्षेत्र से नवीन जिंदल को प्रत्याशी बना दिया इधर उत्तर प्रदेश के बिजनौर में दो गाड़ियों की टकर के बाद लोग इतनी बुरी तरीके से भिड़ गए कि पूरे इलाके में दह्शत मज़ गई अपनी मोटरसाइकल से गुजर रहा था इस बीच सामने से आ रही है गाड़ी से उसकी मोटरसाइकल टकरा गई इसी बात पर दोनों पक्ष के लोगों के भी जड़ब हो गई लगातार पत्तर फिंकते रहे वहां बच्चे महिलाएं और पुरोष सब उस घर के अंदर गुसने पर आमादा दिखे तभी छट से एक लड़के ने उनके ऊपर इट गिरा दी इसके बाद तो कुछ लोग भागते दिखाए दिए जबकि जड़ब देख रहे दूसरे इसके बाद राजोरी समेत कई जिलों में सर्च ऑपरेशन तेज कर दिया गया इसकाम में ग्राम रक्षा समिति के सदस्यों को भी लगाया गया ताकि आतंकियों की साजिश नाकाम की जा सके अमेरिका की टाइम मैगजीन ने 2024 के 100 प्रभावशाली लोगों की लिस्ट जारी की और इस लिस्ट में भारतिय पहलमान साक्षी मलिक, एक्ट्रस आलिया भट और माइक्रोसोफ्ट के CEO सत्या नडेला को शामिल किया गया इसके साथ ही रूसी राष्टपती पुतिन के विरोधी रहे अलेक्सी नवालनी की पत्नी यूलिया नवालनिया को भी इस लिस्ट में शामिल किया गया मालदीव में संसदिय चुनाव से पहले वहां के राष्टपती मुहमद मुईजू मुश्किलों में गिर गया मुहमद मुईजू पर लगे कथिद बर्ष्टाचार के आरोब की रिपोर्ट लीक होने के बाद विपक्षी नेताओं ने उनके खिलाफ महावयोग चलाने की मांग कर दी 2018 में उन पर पैसों के लेंदेन को लेकर बर्ष्टाचार के आरोब लगे थे इधर उत्तराखंड के उत्तरकाशी में मतदाताओं को जागरूग करने के लिए गड़वाली भाशा में बनाया गया गाना सुर्खियों में आ गया पिछली लोगसभा चुनाव में उत्तरकाशी के 50 से जादा मतदान केंदरों पर 50 पतिशत से भी कम मतदान हुआ था इसलिए इस बार चुनाव आयोग ने वहां के लोगों को जागरूग करने के लिए कई अभ्यान चलाए और गड़वाली भाशा में बनाया गया ये गाना भी उनी में एक है इस गाने के बोल और संगीत दोनों ही लोगों का ध्यान खींचते हैं और इसलिए ये वाइरल हो गया ये गाना जीडी प्रिसाद ने बनाया जो पेशे से तो वैग्यानिक हैं लेकिन मतताताओं को जागरूग करने के लिए चुनाव आयोग के अभ्यान का हिस्सा बन गया और गड़वाली भाशा में ये गाना बना डाला उत्तराखंड की सभी पांच लोगसबा सीटों पर पहले चरण में मततान होगा और इससे पहले चुनाव आयोग उत्तरकाशी में इस गाने के जरिये लोगों को जागरूग करने में जुड़ गया उत्तरकाशी उत्तराखंड की टीहरी कड़वाल लोगसबा सीट का इससा है उदर लोगसबा चुनाव के पहले चरण के तहद महाराष्ट के विधर्व इलाके की पांच सीटों पर वोटिंग होगी जूद बचाने में जुटी है जबकि बीजेपी के लिए सभी सीटों पर जीत हासिल करना नाक का सवाल बन गया हालांके पूरे विधर्व इलाके में कुल 10 लोगसबा सीटे आती हैं किसानों के आत्मत्या करने की वज़े से भी ये इलाका हमेशा सुर्खियों में रहा इसके लावा विधर्व के तहद आने वाली गड़ चिरॉलिय और चंदरपूर लोगसबा सीट नकसलियों का गड़ मानी जाती है इसलिए इन दोनों सीटों पर शांती पूर्ण मतदान करना एक बड़ी चुनोती है इस बार विधर्व की इन पांच सीटों पर बीजेपी विकास के नाम पर कॉंग्रेस का सफाय करने का दम भर रही है जबकि कॉंग्रेस किसी तरह खुद को जिंदा रखने की कोशिश में जुटी है इनमें नागपूर लोगसबा सीट होट सीट है क्योंकि इस सीट से केंदरिय मंतरी नितिन गटकरी बीजेपी से तीसरी बार चुनावी मैदान में जबकि उनके सामने कॉंग्रेस ने विकास ठाकरे को अपना उम्मीदवार बनाया है इस भीज महाराज की बारा मती सीट पर पवार परिवार के दो सदस्यों की टक करता है हो गई क्योंकि बारा मती में सुप्रिया सुले और अजीत पवार की पत्नी सुनेत्रा पवार दोनों ने नामांकन दाखिल कर दिया और ननंत भावी की लडाई ने बारा मती को होट सीट बना दिया शरत पवार की बेटी सुप्रिया सुले और अजीत पवार की पत्नी सुनेत्रा पवार दोनों ने बारामती में नामांकन दाखल कर दिया। सुनित्रा पवार के नामांकन से कुछ दिन पहले अजीत पवार ने बारामती के लोगों को संदेश भेजा था और अपनी पत्नी सुनित्रा पवार के लिए समर्थन मांगा था उन्होंने इस सीट पर सुप्रिया सुले की जीत का जिक्र किया था और लोगों से अपील की थी क इस बार वो बारामती में पवार परिवार की बहु को जिताएं यानि बारामती में पवार परिवार की बेटी और बहु की लडाई होगी और इसी लिए महराष्ट की इस होट सीट पर नजर रहेगी इधर एक्ट्रिस शिल्पा शेट्टी के पती राज कुंद्रा की करोडों की संपत्ती एडी ने जब्द कर ली E.D. ने बिटकोईन पॉन्जी गोटाले के आरोप में एक्ट्रिस शिल्पा शेटी के पती राज गुंद्रा की खरीब 98 करोर की संपत्ती जब्त कर ली जब्त की गई संपत्ती में जुहू का एक फ्लाट, पुणे का एक बंगला और राज गुंद्रा के नाम से कई शेयर भी शामिल है E.D. ने महराश्ट पुलिस और दिल्ली पुलिस की ओर से दर्च की गई F.I.R. के आधार पर जान शुरू की थी और इसके बाद ये कारवाई की अंत्रिक्ष पर रिसरच करने वाली संस्था इस्रो अगले हफते गगन्यान मिशन के तहट एक एहम परीक्षन करेगी इसरो के अध्यक्ष S. सोमनात के मताबिक 24 अपरेल को अंत्रिक्ष में एक मानव रहित मिशन का परीक्षन किया जाएगा पताया कि इसके बाद अगले साल इसी तरह के दो और परीक्षन किये जाएगे और सब कुछ ठीक रहा तो अगले साल के अंग तक इनसान को अंत्रिक्ष में भेजा जाएगा उस्ट्रेलिया ने अपनी राष्ट्रिय सुरक्षा रणनीती जारी करते हुए भारत को रक्षा क्षेत्र में बेहत एहम सयोगी बताया उसने भारत के अलावा जापान के साथ भी सयोग बढ़ाने पर जोर दिया इसके अलावा चीन से तनाव को देखते हुए उस्ट्रेलिया अपना रक्षा बजट बढ़ाने की भी योज़ना बना रहा है इधर लोगसबा चुनाव के पहले चरण में राजिस्थान की जिन 12 सीटों पर मतदान होना है वहां मैदान में उतरे मोधी सरकार के दो मंत्रियों की साखदाओं पर है राजिस्थान की कुल 25 लोगसबा सीटों पर दो चरणों में मतदान होगा दूसरे चरण में राजिस्थान की 13 सीटों पर वोटिंग 26 अपरेल को होगी लेकिन राजिस्थान में होने वाले पहले चरण के चुनाव में ही मोधी सरकार में शामिल दो केंदृय मंतरी अर्जुन राम मेगभाल मैदान में हैं पात साल पहले हुए चुनाव में हनुमान बेनिवाल की पार्टी का गरबंदन बीजेपी के साथ था लेकिन इस बार हनुमान बेनिवाल विपक्षी खेमे में शामिल हो गए जिबकि 2019 में नागौर सीट पर हनुमान बेनिवाल से हारने वाली कॉंग्रेस की जोती मिर्दा इस बार बीजेपी की उम्मीदवार है मतलब दोनों प्रत्याशियों ने पाला भले ही बदल लिया हो लेकिन इस मुकाबले के दोनों खिलाडी वही हैं जो पान साल पहले थे बीजेपी छोड़कर कॉंग्रेस में आये राहुल कस्वा का सीधा मुकाबला वहां बीजेपी से ही है हर्याणा की सीमा से लगने वाली ये लोकसवा सीट कॉंग्रेस उम्मीदवार राहुल कस्वा के लिए नाक का सवाल बन गई है बीजेपी भी किसी भी कीमत पर ये सीट अपने हाथ से फिसलने नहीं देना चाहती है। बीजेपी से टिकेट कटने के बाद राहूल कस्वा ने चुरू में जीत को अपनी नाक का सवाल बना लिया। पुलिस ने यहां से करीब 100 करोड रुपए के ड्रग्स के साथ नाइजेरिया के दो नागरिकों को ग्रिफतार कर लिया। पुलिस के मताबिक ये लोग नोएडा के एक फ्लाट में ड्रग्स बनाते थे। दिल्ली शराब घोटाले से जुड़े मनी लॉंडरिंग मामले में एडी ने दस्तावेज की जांच से जुड़ी स्टेटस रिपोर्ट राउज एविन्यों कोर्ट को सौंप दी। इडी की तरफ से पेश वकीलों ने कोर्ट को बताया कि इन दस्तावेजों की जांच में एक महीने का समय और लगेगा। चीन में संयुक्तुराष्ट के प्रतनिती सिधार चेटर जी ने शुननी से भी नीचे के तापमान में योग किया। खास बात ये कि उन्होंने बीजिंग में शेटलेस होकर योग के कई आसन किये जिसका वीडियो सोशल मीडिया पर वाइरल हो गया। सिधार चेटर जी को 2020 में चीन में संयुक्तुराष्ट के प्रतनिती के रूप में न्युक्त किया गया था। इधर महिला पहलवानों से चेटर चाड के मामले में 26 अपरेल को फैसला आएगा। ब्रजभूशन शरण सिंग ने टिकेट से जुड़े सवाल का जवाब भी भगवान पर छोड़ दिया। महिला पहलवान से चेटर चाड के केस में ब्रजभूशन की तरव से एक नई आचिका दी गई और का गया कि शिकायत करने वाली महिला के बयान में विरोध हवास है। ये भी बताया गया कि जिस वक्त की शिकायत महिला पहलवान ने की उस वक्त वो देश से बाहर थे। अपनी दलील के समर्थन में उन्होंने पासपोर्ट की कॉपी भी कोट को दी। व्रजभूशन शरण सिंग ने मामले की फिर से जांच कराने की मांग की जिसके बाद कोट ने 26 अप्रेल को मामले की अगली तारीख तै कर दी। इस बीच डियाडियो ने क्रूज मिसाइल का सफल परीक्षण कर एक और बड़ी कामयाबी आसिल कर ली। सेना के लिए रिसर्च करने वाली संस्ता डियाडियो ने ओडिशा के चांदिपूर में स्वदेशी तक्नीक से बनी निर्भः क्रूज मिसाइल का सफल परीक्षण किया डियाडियो के मुताविक ये घातक मिसाइल तीन सो किलो तक विस्फुटक लेकर वार कर सकती है और इसकी रेंज पंदरा सो किलोमीटर है खास बात ये कि कम उचाई से भी इस मिसाइल से अमला किया जा सकता है चिन्नाई सुपर किंग्स के बलेबाज डेवन कॉनवे चोट की वज़े से आई पिल से बाहर हो गया इसके बाद चिन्नाई सुपर किंग्स ने इंगलन के तेज गेंबाज रिचर्ड ग्लीसन को उनकी जगा टीम में शामिल कर लिया पंजाब के तरन तारण में पाकिस्तान सीमा के नस्दीक बीएसेफ ने एक पाकिस्तानी ड्रोन बरामत करने का तावा किया बीएसेफ के तलाशी अभ्यान के दोरान इस ड्रोन को जब्त किया गया बीएसेफ के मताबिक ये ड्रोन चीन में बना दो उदर खबर है कि पश्चिमेशिया में तनाव के बाद एर रूट में बदलाव की वज़े से हवाई किराया बढ़ सकता है खबर है कि आने वाले दिनों में अमेरिका और कैनेडा समेथ यॉरप के देशों में जाने के लिए हवाई किराया महंगा हो सकता है क्योंकि पश्चिमेशिया में जारी तनाव की वज़े से सभी एरलाइन कंपनिया एरान की एर स्वेस से बच रही हैं लेकिन इससे उन्हें लंबा रास्ता थै करना पड़ रहा है खबरे की रूट में बदलाव की वज़े से एर इंडिया, इंडिको और विस्तारा समेथ दूसरी एरलाइन कंपनिया किराया पढ़ाने की तैयारी में रॉटर्स ने दावा किया कि इलेक्ट्रिक कार बनाने वाली दुनिया की सबसे बड़ी कंपनी टेसला के मालिक इलॉन मस्क भारत में 300 करोड डॉलर यानि भारते रुपयों में करीब 25,000 करोड का निवेश कर सकते हैं इलॉन मस्क इसी महीने भारत की आतरा पराने वाले है दावा किया गया कि वो टेसला की फैक्ट्री लगाने के अलावा भारत में दूसरे कारोबार की भी योज़ना बना रहे है सहुक्त राष्ट ने गाजा और वेस्ट बैंक में सहायता पहुँचाने के लिए 281 करोड डॉलर यानि भारते रुपयों में करीब 24,000 करोड रुपय की मांग की सहुक्त राष्ट के मताबिक गाजा के 30 लाग फिलिस्तीनियों के पास खाना और स्वच पानी की कमी है और अगर उन्हें जल्द मदद नहीं पहुचाए गई तो वहां के हालाद बद से बत्तर हो सकते हैं इधर लोगसभा चुनाव के पहले चरण के तहद उत्तराखंड की सभी पांच सीटों पर वोट डाले जाएंगे मतलब पहले ही चरण में उत्तराखंड में लोगसभा के चुनाव निपड जाएंगे लेकिन राज्य की दो सीटे हरिद्वार और पौड़ी गड़वाल सीट पर सब की नजरे टिकी हैं क्योंकि हरिद्वार लोगसभा सीट से उत्तराखंड के पूर्व मुख्यमंत्री और कॉंग्रेस के कद्दावर नेता हरीश रावत के बेटे विरेंद्र रावत चुनावी मैदान में ताल ठोक रहे हैं जबकि उनके सामने बीजेपी ने पूर्व मुख्यमंत्री त्रिवेंद सिंग रावत को उतारा मतलब हरिद्वार लोगसभा सीट पर लड़ाई रावत वर्सेज रावत की है एक तरफ विरेंद्र रावत दूसरी तरफ त्रिवेंद्र सिंग रावत जीत का सहरा किसके सिर बंदेगा ये चार जून को पता चलेगा लेकिन अपने बेटे विरेंद्र रावत को चुनाव जितवाने के लिए हरीश रावत ने जम कर प्रचार किया यहां तक कि उन्होंने दुकान पर खड़े होकर समोसे भी तले इसी वज़े से हरिदवार लोगसबा सीट होट सीट मानी जा रही हरिदवार की तरह पौडी कड़वाल सीट पर भी लोगों की निगाठी की है कि इस सीट से बीज़े पी ने राज़े सबा सांसत अनिल बुलूनी को मैदान में उता रहा है और कॉंग्रेस ने गड़ेश गोद्याल पर अपना भरोसा जटा है हाला कि पिछले दो लोग सबा चुनावर से राज़े की सभी सीटों पर बीज़े पी का ही कमल खिल रहा है इस बीज अक्टर नवाज़द्दीन सिद्धी के खिलाव चेरचाड के मामले को खत्म करने पर कोट ने महर लगा दी अक्टर नवाज़द्दीन सिद्धीकी को उत्तरप्रदेश के मुझफर नगर की विशेश फॉक्सो कोट से बड़ी रहात मिल गई कोट ने चेरचाड के मामले में उन्हें क्लीन चिट देने वाली पुलिस की क्लोजर रिपोर्ट को मनजूर कर लिया अक्टर नवाज़द्दीन सिद्धीकी की पत्नी आलिया ने उनके खलाब छेरचाड का मामला दर्च कराया था खबर है कि रूस के एक आदमी ने अपने आठ महीने के बच्चे को खाना खिलाने के बज़ाए धूत की रोशनी से जिन्दा रखना चाहा जिससे उसके बच्चे की भूख से मौत हो गई आरोफ है कि वो आदमी अपने बच्चे को उसकी मां का दूद पीने से भी रोखता था ताकि उसके बेटे को सूर्य की रोशनी से दिव्य शक्तियां आहां से लो सके बाद में वहां की कोट ने उस आरोफी को आठ साल कैद की सजा सुनाई बारतिये शत्रंच खिलाडी ग्रैंड मास्टर विदिद गुजराती को कैंडिडेट्स टॉर्नमेंट के ग्यारवे राउंड में हार का सामना करना पड़ा उन्हें रूस के खिलाडी एन निपुमिशी ने हरा दिया इस जीत के बाद एन निपुमिशी इस टॉर्नमेंट की रैंकिंग में पहले स्थान पर पहुँच गए उदर ब्राजिल के रियोडी जिनेरों में लोन लेने के लिए एक शव को बैंक ले जाने की खबर से संसनी फैल गई आरोप है कि करीब तीन लाग रुपए का लोन लेने के लिए वो महिला उस आदमी के शव को वीलचेयर पर बैठा कर उस बैंक तक ले गई और बैंक कर्मियों को उस पर शक न हो इसके लिए वो लगातार उससे बात करती रही लोन के कागजों पर साइन करवाने के लिए उसने उस शव के हाथ में एक पैन भी थमाया लेकिन वो उसे ठीक से पकड़ी नहीं पाया इस दोरान जब बार बार उसका सिर आगे की तरफ जुक रहा था तो वो उसे समालती नजर आई ऐसे में वहां मौझूद बैंक कर्मियों को उस पर शक हुआ लेकिन वो जल से जल्द उन कागजों पर साइन करवाना चाहती थी इसलिए वो उससे ऐसे बात कर रही थी जमानों वो एक जीता जाकता इंसान हो लेकिन उस महिला की तमाम कोशिश के बावजूद जब बैंक कर्मियों का शक दूर नहीं हुआ तो उन्होंने पुलिस को इसकी जानकारी दी और पुलिस ने वहां पहुँच कर उस महिला को गिरफतार कर दिया जांश में सामने आया कि उस बुजूर की कई घंटों पहले ही मौत हो चुकी थी लेकिन परीट तीन लाग का लोन लेने के लिए वो उस शव को वीलचेर पर बैठा कर बैंक तक ले आई दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विन केजरिवाल पर एडी के अधिकारियों ने बड़ा आरोप लगाया और दावा किया कि वो जान बूझ कर अपने शुगर लेवल बढ़ाने वाला खाना खा रहे हैं पीडी के अधिकारियों ने दलील दी कि अर्विन केजरिवाल अपनी जमानत की दलीलों को मजबूत करने के लिए ऐसा कर रहा है। प्रसे आने वाला खाना डॉक्र के बनाए ऐसी डायेट चार्ट के आधार पर तयार होता है। जपकी एडी के वकीलोंने कोट में दावा किया कि डविटीज के किसी भी मरीज को इस तरह के खाने और खासतोर पर मिठाई खा नहीं की सलाग कोई डॉक्र नहीं दे सकता। इसलिए कोट में हुई सुनवाई के बाद अर्विन केजरिवाल की सेहत पर नई बहस शुरू हो गई क्योंकि दावा किया जाने लगा कि दिल्ली के मुख्यमंत्री अपनी जमाने दर्जी के लिए मजबूत दलीलें तयार कर रहे हैं इसलिए वो जान बूच कर अपनी शुगर लेवल को उपर ले जाने की कोशिश में हैं ताकि अदालत को ये बताया जा सके कि जेल में रहने की वज़े से उनका शुगर लेवल बढ़ रहा है कोट में E.D. के वकील ने बताया कि तिहार जेल से केजरिवाल के खाने और दवाओं की जानकारी मांगने पर उनके डायेट का पता चला जबकि केजरिवाल के वकील ने कोट को बताया कि E.D. के वकील सिर्फ मीडिया की वज़े से इस तरह के आरोप लगा रहे हैं जानकारी तब सामने आई जब अर्विंद केजरिवाल ने विडियो कॉंफरेंसिंग के जरीये डॉक्टर से मेडिकल कंसल्टेशन की मांग की जानकारी के मताबिक जेल में बंद अर्विंद केजरिवाल का दिन सुबह साड़े चे बजे शुरू होता है और उसी वक्त उन्हें नाष्टा दिया जाता नाष्टे में उन्हें चाय और अंडों के अलावा फल या कुछ और हलका खाना भी दिया जाता लगभग ग्यारा बजे उनके लंच का समय होता है लंच में उन्हें डाल, सबजी रोटी, चावल और फल दिये जाते हैं और उन्हें समानत मिलना आसान हो जाये इस جानकारी के सामने आते ही सियासी बवाल मचने में भी देर नहीं लगी बीजेपी ने आम आदमी पार्टी और अर्विंद केजरिवाल पर तीके हमले शुरू कर दिये और बीजेपी सांसद मनोश तिवारी ने तो उन्हें गाजियाबाद की डासना जेल में शिफ्ट करने की सलह दे दी दूसरी तरफ अर्विंद केजरिवाल के डायट चार्ट में अंडों का जिक्र देखकर बीजेपी ने नया हमला शुरू कर दिया गैरा तारिक जब तीसरा नवरातरा था उस दिन शिरिमान जी अंडे खा रहे हैं विबात के बाद अर्विंद केजरिवाल ने याचिका वापस ले ली और नयशियर से याचिका डालने का इलान किया इस वीज बेंगलूरू में एक महिला ने स्कूटर पर सफर के दोरान अपने बच्चे की जान खत्रे में डाल दी मेंगलूरू में एक बच्चे को स्कूटर के फुट्रेस्ट पर खड़ा करके सफर कराने का एक वीडियो वायरल हुआ आरोपए के स्कूटर पर सवार एक महिला उस बच्चे को फुट्रेस्ट पर खड़ा करवाकर सफर करा रही थी जिबकि एक दूसरा आत्मियों स्कूटर को चला रहा था कैनडा में हुई वहां की सबसे बड़ी सोने की चोरी के मामले में वहां की पुलिस ने पांच आरोपियों को गिरफतार करने का दावा किया पुलिस के मुताबिक पिछले साल तोरोंटो एरपोर्ट पर 6600 सोने की चड़ों की चोरी हो गई थी इनकी तीमत एक करोड चालीस लाख डॉलर यानी भारती रुपव में करीब 110 करोड रुपई थी बेंगलूरू एरपोर्ट पर 24 घंटे से जादा समय बिताने का दावा करने वाले यूट्यूबर विकास गौडा को गिरफतार कर लिया गया उस पर आरोप है कि वो साथ अपरेल को 24 घंटे से जादा समय तक एरपोर्ट पड़ रहा और उसने सुरक्षा के अंदेखी करते हुए वीडियो बनाये थे इसके बाद उसने इस वीडियो को यूट्यूब पर अपलोड कर दिया था उदर लोगसभा चुनाव के पहले चरण में मद्धिप्रदेश में कॉंग्रेस के घड़ चिंदवाडा समेथ 6 लोगसभा सीटों पर भी वोटिंग होगी चिंदवाडा कॉंग्रेस की वो सीट है जहां बीजेपी को कभी कामियाबी नहीं मिली इस सीट से कॉंग्रेस के सबसे भरोसे मन नेताओं में एक कमलनाथ के बेटे नकुलनाथ चुनावी मैदान में है और इसलिए ये होट सीट मानी जा रही है क्योंकि पिछले 44 साल से चिंदवाडा सीट पर कॉंग्रेस ने कभी हार का मो नहीं देखा इस बार भी इस सीट पर नकुलनाथ कॉंग्रेस के उम्मीदवार हैं और उन्हें चुनावती देने के लिए बीजेपी ने उनके सामने विवेक बंटी साहू को मैदान में उता रहा है चिंदवाडा समेथ पहले चरण के तहट आने वाली सभी छे सीटें राज्य के पूरवी हिस्से में मौझूद हैं सिर्फ चिंदवाडा पर कॉंग्रेस का कभजा है जबकि बाकी की सभी सीटों पर बीजेपी का परचम लेरा रहा है इस बीश लोगसभा चुनाव के पहले चरण में दक्षिंद भारत के सबसे बड़े राज्य तमिलनाड की सभी 49 सीटों पर चुनाव होगा चुनाव आयोग ने तमिलनाड में एक ही चरण में मतदान कराने का फैसला किया था चार सो लोगसभा सीट जीतने का लक्ष लेकर मैदान में उत्री बीजेपी की कोशिश तमिलनाड में बड़ी काम्याबी आसल करने की है लेकिन वहाँ उसकी रहा इतनी आसान नहीं होने वाली क्योंकि वहाँ इस वार के लोगसभा चुनाब में तीन गडबंधन मैदान में बीजेपी ने इस मुद्दे को तमिलनाड में भुणाने की कोशिश की। पृधान मंतरी के साथ तमिलनाड में बीजेपी के अध्यक्ष अन्नामलाई ने अपनी हर रैली और जन सभा में इसे जोर शोर से उठाया। अन्ना मलाई तमिलनाडू की सबसे चचे सी कोयमबतूर से मैदान में हैं। अन्ना में लोगों की सांसे अटक गएं। अन्ना में दूसरे लोग मौजूद दिखाई दिये। लेकिन उनमें कोई भी उन बदमाशों को रोकने की हिम्मत नहीं जुटा पाया। और काफी देर तक गोलियां बरसाने के बाद उस बदमाश का एक साथी मोटरसाइकल पर सवार हो गया। लेकिन उसका दूसरा साथी भागने के दोरान फिर फायरिंग करता दिखा। आरोब लगा कि पैसों के लेंदेन पर उन्होंने किराने के उस दुकान पर गोलियां चलाएं। बता गया कि उस वक्त दुकान का मालिक भी दुकान में मौजूद था। हलकि इस वारदात के बाद पुलिस ने केस दर्च कर लिया। निकज आईटी कंपनी इन्फिसिस के कर्मचारियों की संख्या पिछले 23 साल में पहली बार घट गए। कंपनी के मताबिक पिछले वित्तवर्ष के मुकाबले 2023-2024 में इन्फिसिस के करीब 26,000 कर्मचारियों की नौकरी चली गए। पहले चरण के मतदान से पहले बिहार की होट सीट जमुई में तेजस्वी की त्रभागे दौरान चिराग पासवान के परिवार को गालियां देने का एक वीडियो वायरल हो गया और इस वीडियो पर बवाल मच गया। वीडियो दो दिन पहले का बताया गया इसे अंडिये के साथ मिलकर चुनाव लड़ रहे इंदुस्तानी अवाम मोर्चा के अध्यक जितन राम माजी ने भी शेयर किया। और इसमें तेजस्वी के मंच के सामने से एक आदमी चिराख पासवान और उनके परिवार को गालियां देता सुनाई दिया। पासवान के लिए बोले जा रहे अपशब्द। वीडियो में तेजस्वी आदव माइक से बोलते दिखाई दिये और उनके ठीक बगल में जमुई से आर्जेडी की प्रतियाशी अर्चना रविदास खड़ी दिखाई दिखाई दिए। बताय गया कि वीडियो दो दिन पहले जमुई में हुई तेजस्वी की सभा का है ये वीडियो पहले चरण के मतदान से ठीक पहले वाइरल हुआ और वीडियो वाइरल होने के बाद सियासी बबाद चिड़ गया चिराग पासवान तो भढ़क गये उन्होंने सीधा तेजस्वी आदव से सवाल पूछा उन्होंने दो टुक बोल दिया कि अगर इस तरह की घटना उनके सामने हुई होती तो वो मूँ तोड जवाब देते और उसी वक्त उस आदमी को सबक सिखाते ये बोलते हुए चिराग घुस्च में दिखे तेजस्वी की सभा में गालियों वाले वीडियो के बारे में सवाल पूछे जाने पर चिराग खुद को रोक नहीं पाए और तेजस्वी आदव पर भढ़क गये चिराग यहीं नहीं रुके उन्होंने दो टुक बोल दिया कि सियासत अपनी जगा है और परिवार अपनी जगा है क्योंकि वो राबडी देवी या मीसा भारती की अपनी मा और बहन की तरह इज़त करते हैं चिराग पासवान भले ही तेजस्वी से नाराज हो लेकिन तेजस्वी ने सफाई दी कि उन्हें इस बात की जानकारी ही नहीं थी कि मंच के सामने से चिराग के परिवार को गालियां दी गए तेजस्वी भले ही सफाई दे लेकिन पहले चरण के चुनाव से पहले वाइरल हुए इस वीडियो ने बिहार का सियासी पारा चड़ा दिया त्यूकि ये वीडियो जमुई का है और जमुई में पहले चरण में मतदान होगा और इसलिए तेजस्वी आदव ने जमुई में कई रैलियां की और उन्हीं रैलियों में एक पर विवाद हो गया आरोब लगा कि तेजस्वी ने चिराग के परिवार को अपशब्द बोले जाने के मामले की अंदेखी की और इसी मुद्दे पर तेजस्वी आदव और चिराग पासवान आमने सामने आ गया इन दोनों नेताओं ने बिहार की होट सीट जमुई में जीत के लिए जमीन आसवान एक कर दिया इस सीट पर नजर इसलिए है या यूं कहें कि ये सीट होट सीट इसलिए बन गई क्योंकि जमुई में इस बार दो बार के सांसद रहे चिराग पासवान के जीजा अरुन भारती चुनाव लड़ रहे है वो चिराग पासवान की सगी बहन निशा भारती के पती है निशा भारती के अलावा चिराग पासवान की दो सोतेली बहने भी हैं क्योंकि रामविलास पासवान ने दो शादियां की थी, उनकी पहली पत्नी का नाम राजकुमारी देवी था और दूसरी पत्नी का नाम है रीना पासवान, चिराग पासवान और निशा भारती रीना पासवान और रामविलास पासवान के बच्चे हैं, और राजकुमारी दे जिस सीट पर वो 2014 और 2019 में चुनाव लड़े थे। लेकिन इस बार चिराग पासवान बिहार के हाजीपुर से चुनाव लड़ेंगे और इसके लिए चिराग पासवान ने अपने चाचा पचुपती पारस तक से लड़ाई कर ली थे और जीत उनकी हुई थी। इसके बाद च जमुई में उनके जीजा यानि अरुण भारती चुनाव लड़ेंगे। और उन्होंने अरुण भारती के लिए वहाँ धुआ धार चुनाव प्रचार भी किया। तो वहीं दूसरी ओर तेजस्वी ने भी ये सीट जीतने के लिए ताकत जोंग दी। बिहार की जमुई जमुई सीट पर लगातार NDA का कबजा रहा लेकिन इस बार इस होट सीट पर नजर है क्योंकि चिराग चुनाव नहीं लड़ रहे हैं और उन्होंने अपने जीजा को मैदान में उता रहा है और RJD प्रत्याशी उन्हें बाहरी बता रही है लेकिन चिराग को उमीद है कि ज चार सीटों पर मतदान होगा उन सीटों पर 2019 में NDA की ही जीत हुई थी और BJP दक्षण बिहार की इन चारों सीटों पर 2024 में भी खबजा बनाए रखना चाहती है क्योंकि इन चार सीटों में दो पर यानि गया और जमुई में BJP की सहयोगी पार्टियां चुनाव लड़ रह हैं और जमुई में रामिलास पासवान के दामाद और चिराक पासवान के जीजा अरुण भारती इसलिए प्रधान मंत्री ने इन सीटों पर रैलियां की और बिहार में NDA का पलड़ा महागटबंधन पर भारी करने की कोशिश की थी क्योंकि RJD की ओर से तेजस्वी ने भी गया और जमुई में धुआधार रैलियां की थी और उनकी कोशिश थी कि बिहार की इन चारों सीटों पर NDA को कड़ी टकर दी जाए जमुई में तो उन्होंने दो दिन पहले तक रैली की थी उदर बीजेपी ने सोशल मीडिया पर कई वीडियो पोस्ट कर पश्चमंगाल म में कुछ लोग घरों की छटों से पत्थर और बंबर साते नजर आये लगातार हो रही बंबारी की वज़े से वहां भंधड़ मज गए पूरा इलाका धमाकों की आवाज से गुझ उठा बीजेपी ने ये वीडियो पोस्ट कर आरोप लगाया कि एक रोज पहले की मुख्य मंत्री आलकि टीम सी ने बीजेपी को जवाब देने में देर नहीं लगाई के नाम से पुलाराइस करने के लिए ऐसा सिचुएशन एसा महल वो एक रोज पहले राम नौमी के मौके पर पश्चि मंगाल के कई हिस्सों में शुभायात्रा निकाली गई बीजेपी और गुसाए लोगों ने उन्हें देखते ही नारे लगाने शुरू कर दिये मुर्शिताबाद के बहरमपूर में मेडिकल कॉलेज पहुँचे अधीरंजन चौधरी को घायलों से मिलने से पहले भारी विरोत का सामना करना पड़ा इस दोरान भीड में मौजूद एक आदम रंजन चौधरी को ही बहरमपूर से टिकेट दी है कि लोगों को उस गाड़ी से दूर भागने का मौका ही नहीं मिल पाया वीडियो में कुछ देर पहले तक सब सामान ने नजर आया राम नवमी के मौके पर शोभा यात्रा में शामिल हुए लोग जूमते काते दिखाई दिए कुछ लोग ढोल बजाते भी दिखे राम नाम की भक्ती में डूबे लोग हाथों में भगवा छंडे लेकर सड़क पर आगे बढ़ते दिखाई दिए तभी अचानक सफेद रंग की वो गाड़ी दोड़ती हुई वहां आई और एक साथ कई लोगों के ऊपर चड़ती हुई आगे बढ़ गई इसके बाद तो चीख फुकार मजगे राम नामी का उतसब एकदम मातब में बदल गया जब तक ड्राइवर ने उस गाड़ी को रोका तब तक वो कई मीटर तक आगे बढ़ चुकी थी और शोभा यात्रा में शामिल कई लोग इसकी चपेट में आ गए आनन फानन में उन लोगों को अस्पताल ले जाया गया लेकिन अस्पताल ले जाने के दौरान उन में दो लोगों की जान चली गई जबकि 24 से ज़्यादा लोगों की हालत गंभीर बताए गई क्योंकि शोभा यात्रा के बीच घुसी वो गाड़ी कहर बनका तूट पड़ी जो हादसे से कुछ देर पहले तक वहां लोगों के ठीक पीछे चल रही थी उस गाड़ी को शोभा यात्रा में इस्तमाल करने के लिए बुलाया गया उसमें साउंड सिस्टम और भगवा जंडे लगाए गए लेकिन वो गाड़ी शोभा यात्रा के लिए काल साबित हो गई लोहर दगा जिले में हुए भीशन हादसे के बाद आरोपी ड्राइवर को गरफतार करिया गया वहां राम नौमी के अगले दिन इलाके में सन्नाटा पसरा नजर आया लोगों ने बाजार बंद करवा दिये और हादसे के खिलाफ अपना घुसा जाहर किया इस बीच जारकन के मंतरी डॉक्टर रामेश्वर उनाओ अस्पताल पहुंचे और गायलों से मुलाकात की उदर पश्चे मंगाल के राजजपाल के खिलाव ममता बेनर्जी की पार्टी टीमसी चुनाव आयोग पहुंच गई टीमसी ने पश्चे मंगाल के राजपाल सीवी आनन बोस के खिलाव चुनाव आयोग में शिकायत तर्च करवाई ममतब एनरजी की पार्टी ने राजजपाल पर लोगसबा चुनाव में हस्तक्षेप करने का आरोप लगाया बिहार में RJD के पूर्व सांसद बुलो मंडल J.D.U. में शामिल हो गए भागलपूर से सांसद रह चुके बुलो मंडल इसी सीट से फिर चुनाव लड़ना चाते थे लेकिन महागटबंधन की सीट शेरिंग में भागलपूर सीट कॉंग्रेस को मिलने के बाद वो पार्टी से नाराज चल रहे थे आम आदमी पार्टी ने मेयर पत के लिए महेश कीची और टिप्टी मेयर पत के लिए रविंद्र भार्दवाज को उम्मीदवार बनाया है दिल्ली में 26 अप्रेल को मेयर और टिप्टी मेयर के चुनाव होंगे इधर पहले चरण के चुनाम में उत्तर प्रदेश में बीजेपी और आरेलडी कटबंधन का इम्तिहान होगा है, यूपी में पहले चरण में आट सीटों पर मतदान होगा और 2019 में इनमें पांच बीजेपी हार गई थी, बीजेपी और आरेलडी पिछले चुनाम में अलग- गलडी थी, RLD समाजबादी पार्टी और BSP के साथ थी, लेकिन इस बार BJP और RLD का गटबंधन हुआ और इसलिए कहा जा रहा है कि पहले चरण के चुनाम में उत्त्र प्रदेश में BJP और RLD गटबंधन की परीक्षा होगी क्योंकि इस गटबंधन की वज़े से पश्चिमी UP में सियासी समीकरण बदल गए और का गया कि BJP का प्रदर्शन पिछली बार से बहतर हो सकता है क्योंकि जयन चौधरी के BJP के साथ आने की वज़े से जाड समुदाय के मतदाता BJP के साथ आ सकते है और पश्चिमी UP की इन 5 सीटों पर BJP को फाइदा हो सकता है जिन पर BJP पिछली बार हार गई थी क्योंकि पहले चरण में पश्चिमी UP की 8 सीटों पर वोट डाले जाएंगे और इन 8 सीटों में 5 पर पिछली बार BJP हार गई थी इसी वज़े से पश्चिमी UP में BJP बड़े उलट फेर की उम्मीद कर रही है क्योंकि पश्चिमी UP में इस बार सियासी समीकरण बदल गए हैं पहले चरण में UP की हॉट सीट बन चुकी नगीना में भी मतदान होगा UP की नगीना सीट इसलिए और सीट कही जा रही है क्योंकि इस सीट पर आजाद समाज पार्टी कांशी राम के चंदरशेखर आजाद ने BSP और समाजवादी पार्टी को सीधी चुनोती दिये और UP के नगीना में चुनावी लड़ाई का सारा सियासी समीकरण ही पलटने की कोशिश की क्योंकि इस सीट पर BSP का दबदबा माना जाता है मायावती के भतीजे आकाश आनंद तो यहीं से प्रचार अभियान में कूदे लेकिन चंदर शेखर आज़ाद ने दावा किया कि वहां BSP ने जान बूज कर कमजोर उम्मीदवार मैदान में उता रहा क्योंकि इस से उनका फायदा हो सकता है चंदर शेखर आज़ाद नगीना में धुआधार प्रचार कर रहा है आज़ाद समाज पार्टी कांशी राम के चंदर शेखर आज़ाद नगीना से लड़ने के लिए समाजवादी पार्टी के खिलाप हो गए थे बड़ी बात ये कि वो BSP का विकल्प बनने की भी कोशिश में है यानि नगीना में दो नहीं चार प्रत्याशियों के बीच कड़ी टक्कर हो सकती है क्योंकि BJP के ओम कुमार, S.P. के मनोज कुमार और BSP के सुरेंदर पाल के अलावा चंदर शेखर आज़ाद ने भी नगीना में खुब पसीना बहाया और नगीना की लडाई में ट्विस्ट ला दिया इसके लावा पश्चिमी यूपी की मुरादाबाद सीट पर भी नजर है पहले चरण में यहां भी मतदान होगा क्योंकि इस बार के चुनाम में महां समाजवादी पार्टी ने जिस तरह से टिकेट का बटवारा किया उसकी खूग चरणा हुई और यूपी की मुरादाबाद सीट हॉट सीट बन गए क्योंकि समाजवादी पार्टी ने मुरादाबाद में पहले स्टी हसन को उम्मीदवार मनाया था लेकिन नमांकन से पहले खबर आई थी कि समाजवादी पार्टी ने मुरादाबाद सीट से अपना उम्मीदवार बदल दिया और रुची वीरा को टिकेट दे दी यानि मुरादाबाद में समाजबादी पार्टी की उम्मीदवार के लिए उसी के समर्थकों ने मुसीबत खड़ी कर दी और माना जा रहा है कि मुरादाबाद में बीजेपी के सर्वेज सिंग को इसका फायदा हो सकता और उत्तरप्रदेश के ओर्ट सीट रामपूर भी समाजबादी पार्टी की अंदुरूनी कले की वज़े से ही चर्चा में रही खबर आई कि जेल में बंद आजम खांच आते थे कि रामपूर से अखिलेश यादव चुनाव लड़ें लेकिन अखिलेश यादव ने इंकार कर दिया था और रामपूर से एमाम मुलाना मोहिबुला नदवी को प्रत्याशी बना दिया था इस वज़े से नाराज आजम खांच के समर्थकों ने चुनाव का बहिशकार करने का अलान कर दिया था रामपूर में समाजवादी पार्टी की खींस्तान का आलम ये हो गया कि अखिलेश यादव वहां चुनाव प्रचार तक नहीं करने गए जोकि बीजेपी ने रामपूर से अपने प्रत्याशी घंशाम सिंग लोधी के लिए चुनाव प्रचार करने के लिए अपणना यादव को भेजा यानि मुलायम सिंग यादव की बहू ने बीजेपी के लिए वहां चुनाव प्रचार किया लेकिन मुलायम सिंग यादव के बेटे प्रचार में गए ही ने और समाजवादी पार्टी की इसी खींचतान की वज़े से यूपी की रामपूर भी हॉट सीट बन गए उदर पहले चरण के चुनाव में यूपी के हॉट सीट पीली भीत में भी बोट डाले जाएंगे प्रचार में प्रचार में प्रचार बन गए पहले चरण के चुनाव में उत्तर प्रदेश की होट सीट सहारनपूर में भी मददान होगा इस सीट पर कॉंग्रेस ने इमरान मसूद को टिकेट दी और इनके लिए प्रियंका गांधी ने वहाँ चुनाव प्रचार किया था और इसलिए सहारनपूर सीट यूपी की हॉट सीट बन गई क्योंकि जिस इमरान मसूद ने 2014 से लेकर 2022 तक सहारनपूर में एक भी चुनाव नहीं जीता कॉंग्रेस ने वहाँ उन्हें अपना उम्मीदवार बनाया और प्रचार के आखरी दिन खुद प्रियंका गांधी ने उनके लिए वहाँ रोड शो किया और कॉंग्रेस के इमरान मसूद की राहा मुश्किल कर दी क्योंकि सहारनपूर में मुकाबला त्रिकोणियों हो गया और प्रियंका के रोड शो के बाद तो इस सीट के नतीजों पर नजर रहेगी इधर दिल्ली शराब गोटाला मामले में मनीश्ट सोदिया को फिर कोट सराहत नहीं मिली दिल्ली शराब गोटाले से जुड़े मनी लॉंडरिंग मामले में दिल्ली के पूर्व उपमुख्यमंत्री मनीश्ट सोदिया की नियाईक हिरासत 26 अपरेल तक बढ़ा दी गए दिल्ली की राउजविन्य कोट इस मामले में 26 अपरेल को सुनवाई करेगी इस दोरान चुनाव आयोग ने EVM को पूरी तरह सुरक्षित बताया तो बाद में कोट ने भी इस पर टिपनी की कि हर चीज़ पर अविश्वास नहीं जिता जा सकता गुजिरात के वडोदरा में भीशन गर्मी से बचाने के लिए ट्राफिक पुलिस ने अपने कर्मियों को AC वाले हेलमेट दिये इस हेलमेट को पहनने के बाद सिर के चारों और ठंडी हवा का जोंका मिलता है इसकी वज़े से लोगों की सिर में गर्मी नहीं लगती उदर हिमाचरपुदेश की मंडी लोग सवा सीट से कांग्रेस के उम्मीदवार विक्रम दित्य सिंग ने वहाँ से BJP प्रत्याशी कंगना रनोत को बरसाती मेंधक बता दिया कंगना रनौत की एंट्री और विक्रमदित्य सिंग से उनकी टक्कर की वज़े से मंडी लोगसवा सीट और सीट बन गई और इसी सीट पर पिछले कुछ दिनों से जबानी जंग भी जारी है कंगना के पप्पू और बाप दादा वाले बयान के बाद अब विक्रमदित्य सिंग का एक बयान भी चर्चा में है कॉंग्रेस के उम्मीदबार विक्रमदित्य सिंग ने कंगना को बरसाती मेंधक बता दिया मैडम और कल चले जाएंगी बरसाती में डख है तो इनको मैं क्या बोज़ा है हालां कि विक्रमदित सिंग के सामने ताल ठोक रहीं कंगना रनौत भी अपने अलग अंदाज से उन्हें पछाडने में जुटी हैं कंगना रनौत ने अपने प्रचार के दोरान विक्रमदित सिंग के राज परिवार से होने पर भी तंस किया था मंडी हिमाचल प्रदेश की चार लोगसबा सीटों में एक है जहां आखरी चरण में मत्तदान होगा इस भी 36 गड़ के कांकेर में सुरक्षा बल के अधिकारियों ने दावा किया कि नकसली कमांडर शंकर राओ की अगवाई में नकसलीयों का एक दल लोगसबा चुनाव में गड़बडी फैलाने के लिए अबू जुमाड के जंगल में जमा हुए इस ऑपरेशन की अगवाई कर रहे सुरक्षा बल के अधिकारी लक्षमन केवट के मुताबिक इसकी सूचना मिलने के बाद नकसलीयों के खिलाफ ऑपरेशन चुरू कर दिया गया था इंकाउंटर स्पेशलिस्ट के नाम से मशूर लक्षमन केवट ने जानकारी दी कि 15 अपरेशन को उन्हें नकसलीयों के इस खतरनाक प्लान का पता चला था इसके बाद 16 अपरेल को करीब 400 जवान नकसलीयों को घेरने उनके गढ़ में घुज गए लेकिन नकसलीयों को उनके आने की सूचना पहले ही मिल गई थी इसलिए नकसलीयों ने जंगल में बम लगा दिये थे और 34 गड़ के कांकेर में नकसलीयों के खिलाब सुरक्षाबल के आपरेशन पर कॉंग्रेस नेता सुप्रिया श्रिनेत ने विवादास पत बयान दे दिया उनके बयान पर बीजेपी भड़क गई और उसने उन पर जमानों के अपमान कारोप लगा दिया लोग सबाचुनाव के ठीक तीन दिन पहले यानी 16 अपरेल को सुरक्षाबल ने अबूज मार के जंगल में एक साथ उन्तीस नकसलीयों को मार गिराया था लेकिन नकसलीयों के खिलाब सुरक्षाबल के इस उपरेशन पर सियासी घमासान मच गया क्योंकि कॉंग्रेस की नेता सुप्रिया श्रिनेत ने इस उपरेशन की जाँच की मांग करते हुए मारे गए नकसलीयों पर विवादास बद बयान दे दिया उनके इस बयान के सामने आने के बाद बीजेपी उन पर भढग गए बीजेपी ने कॉंग्रेस पर सेना और सुरक्षा बलके जवानों के अपमान कारोप मर दिया बीजेपी ने इस मुद्धे पर कॉंग्रेस को इसलिए भी घेरा क्योंकि मई 2013 में 36 गड़ में ही नक्सली हमले में कॉंग्रेस के बड़े नेता नंद कुमार पटेल और पूर्व केंदुरी मंतरी विद्या चरण शुक्ल समेथ 30 से जादा लोग मारे गए थे इदर यूपी की अमेठी लोगसवा सीट पर उस वक्त एक बड़ा ड्रामा हुआ जब कॉंग्रेस के नेता विकास अग्रहरी के बीजेपी में शामिल होने की खबर आई विकास अग्रहरी यूपी कॉंगरेस के संयोजक है और अमेठी में कॉंगरेस के सीनियर नेताओं में है लेकिन थोड़ी ही देर बाद विकास अग्रहरी मीडिया के सामने आए और बीजेपी में शामिल होने की खबरों को आधार हीम बता दिया और यहां तक की भगवा रंग का अंगवस्त्वर पैनाए जाने वाले वीडियो पर भी सवाल उठाए इससे कुछे देर पहले विकास अगरहरी का अमेठी की सांसल स्मृति पैनाई के साथ एक वीडियो भी सामने आया था वीडियो में विकास अग्रहरी के दाई और स्मृती इरानी खड़ी दिखी थी जब कि एक व्यक्ती विकास को भगवा अंगवस्त पेनाता दिखा डावा किया गया कि विकास अग्रहरी ने कॉंग्रेस छोड़कर बीजेपी जॉइन कर ली सोशल मीडिया से लेकर टीवी चैनलों और वेबसाइटों तक पर कॉंग्रेस को अमेठी में बड़ा जटका लगने की बात की जाने लेगी लेकिन विकास अग्रहरी ने दावा कर दिया कि वो तो केवल इलाके की समस्याओं पर बात करने के लिए सांसत से मिलने गये थे शिष्टाचार के नाते उनका स्वागत करते हुए अंगवस्त्र पेनाय गया था लेकिन उस वीडियो के जरीए लोगों को ब्रहमित किया गया विकास अग्रहरी के मताबिक वो कॉंग्रेस के समर्पित कारे करता है और पार्टी छोड़ने के बारे में सोच भी नहीं सकते इस वीडियो देखने वाले लोगों ने भी अपने सिर पकड़ लिया वहाँ एक रेस्टरांट में दो लोग दोसा घाने पहुंचे थे लेकिन बताया गया कि दोसे के साथ जो चटनी परोसी गई वो खराब थी इसलिए चटनी का सुआद चकते ही वो दोनों लोग भड़क गए और इसके बाद तो मानो जंग छिड़ गए वहाँ एक आदमी टेबल स्टैन उठाकर फिंकता नजर आया फिर वो वहाँ पड़ी कुरसी भी उठाता दिखाई दिया कुछ देर में तो उसने बांस की कुरसी उठाकर उस रेस्टरांट के करमचारी के उपर फिंक दिए वहाँ वो करमचारी उनका मुकाबला करते हुए लाल टी-शट पहने एक लड़के से भिढ़ गया लेकिन लाल टी-शट वाले लड़के ने भी टेबल स्टैन उठाकर जोर से हमला कर दिये इसके बाद तो उस रेस्टरांट का एक दूसरा करमचारी वहाँ रखा एक गमला उस लड़के के उपर फिंकता दिखा मतलब जिसके हाथ जो सामान आया वो उससे हमला करता रहा उस रेस्टरांट में खाना खाने पहुंचे वो दोनों लोग और वहाँ के करमचारी जम कर गाली गलोज करते सुनाई दिये उस रेस्टरांट के बार काफी देर मारपीट चलती रही और बड़ी संख्या में मौजूद लोग ये जड़ब देखते नजर आये मारपीट के दोरान वहाँ सारा सामान विखर गया सजावट के लिए लगाये गए गुबारे भी इधर उदर विखर गये बताय गया कि उस रेस्टरांट में उन दोनों लोगों को दोसे के साथ खराब चटनी परोसी गई थी इसी वज़े से वो लोग आग बबूला हो गए और जम कर मारपीट की उदर दुबई में भारी बारिश के बाद फसे भारतिये यात्रियों को वहां से निकालने की कोशिशन तेज कर दी गई पशिमेशय के देश UAE के दुबई शेहर में हुई भीशन बारिश के बाद वहां फसे भारतिये यात्रियों को लेकर दुबई में मौझूद भारतिये दूतावास का बयान सामने आया बारतिये दूतवास के मुताबिक फसे हुए उन यात्रियों को निकालने की कोशिश की जा रही है इसके साथ सभी यात्रियों तक हर संभव मदद भी पहुचाए जा रही है केंद्री ग्रेह मंत्री अमिट शाने गुजरात के गांधी नगर में रोड शुक किया इस दोरान न्यूज 18 से बात करते हुए उन्होंने एक बार फिर एंडिये को 400 सीटे मिलने का दावाद दोर आया हर्याना के लिए पहली लिस्ट जारी करते हुए पार्टी ने तीन सीटों पर उमिद्वारों के नाम का एलान किया कुरुक्षेत्र के अलावा हिसार से सुनैना चोटाला को तो अंबाला सीट से गुरपरीत सिंग को टिकेट दी गई इधर चंडीगड लोकसबा सीट से पूर्व केंद्रिय मंत्री मनीश दिवारी को उम्मीदवार बनाय जाने पर चंडीगड कॉंग्रेस में मचे घमासान के बाद पार्टी में सब कुछ ठीक होने का दावा किया गया और ये दावा कॉंग्रेस नेता राजीव शुक्ल ने किया जो चंडीगड में पवन बनसल से मिलने पहुँचे क्योंकि 2019 में कॉंग्रेस की टिकेट पर चंडीगड सीट से चुनाव लड़ने वाले पवन बनसल नाराज बताय जा रहे हैं वो इस सीट से एक बार फिर दावेदारी ठोक रहे थे लेकिन पार्टी ने उनकी जगा मनीश दिवारी को पत्याशी बना दिया और इसके बाद तो चंडीगड कॉंग्रेस की कलहत खुल कर सामने आ गई पवन बनसल के समर्थन में करीब सौ कारे करताओं ने अपने पद से स्तीफा दे दिया माना जा रहा है कि इसी के बाद कॉंग्रेस नेता राजीव शुकल चंडीगड में पवन मनसल के घर पहुंच गए अजय टंडन को उम्मीदवार बनाया तो कॉंग्रेस ने पवन बनसल की जगा मनीश दिवारी को मादान में उतार दिया उधर हर्याना के कुरुक्षेतर में चुनाव प्रचार करने निकले बीजेपी प्रत्याशी नवीन जिंदल ने बोरियां उठाकर ट्रक में लोड की नवीन जिंदल दो बार कुरुक्षेतर से सांसद रह चुके हैं लेकिन तब वो कॉंग्रेस की टिकट पर चुनाव लड़े थे इस बार वो बीजेपी की टिकट पर चुनाव लड़ रहे हैं करीब 10 साल तक सियासत से दूर रहे नवीन जिंदल कुछ दिन पहले ही बीजेपी का हिस्सा बने पार्टी से टिकट मिलने के बाद उन्होंने परचार में खुब पसीना बहा है और कुरुक्षेत्र की एक अनाज मंडी में गेहूं की बोरियां ट्रक में लोड करते नजर आए नवीन जिंदल को इस तरह मंडी में कंधे पर बोरी लिए देखकर लोगोंने तालियां बजाई और जब उन्होंने बोरी ट्रक में लोड कर दी तो उनके समर्थन में नारे लगाए गए वैसे कुरुक्षेत्र में नवीन जिंदल के परिवार का दबदबा माना जाता है वो 2004 और 2009 में वहां से सांसद भी रह चुके हैं लेकिन इस बार उन्होंने पार्टी बदल ली और बीजेपी की ओर से कुरुक्षेत्र के चुनावी मैदान में उतरे नवीन जिंदल से पहले उनकी माँ और देश की सबसे अमीर महिला सावित्री जिंदल बीजेपी का हिस्सा बनी थे इसके कुछी दिन बाद नवीन जिंदल भी बीजेपी का हिस्सा बन गए थे और अब वो बीजेपी की टिकट पर कुरुक्षेत्र से चुनाव लड़ रहे हैं और उनका मुकाबला कुरुक्षेत्र में विपक्षी कट बन्धन के उम्मीदवार और आम आदमी पार्टी के नेता सुशील गुपता से होगा नवीन जिंदल की तरह सुशील गुपता ने भी परचार में पूरी ताकत जोंगी वो किसानों के बीच पहुँचे और खेतों में फसल काटी यानि सुशील गुपता ने भी चुनाव परचार में कोई कसर नहीं छोड़ी और हाथों में हसिया लेकर खेतों में पहुँच गए और एक किसान की तरह गेहूं की फसल काटी ये देखकर उनके साथ आये उनके समर्थकों ने भी यही किया क्योंकि आम आद्मी पार्टी के नेता और कुरुक्षेत्र से विपक्षी गडबंधन के उम्मीदवार सुशील गुपता बिना हिच के खेतों में गए और फसल काट कर रखनी शुरू कर दी हर्याना की 10 सीटों पर कॉंग्रेस और आम आद्मी पार्टी के बीच गडबंधन हुआ था और इस गडबंधन के तहट आम आद्मी पार्टी को हर्याना की जो एक सीट मिली वहां उसने सुशील गुपता को उम्मीदवार बना दिया अटकले लगीं कि इससे कॉंग्रेस ने एक तीर से दो निशाने साधे थे क्योंकि 2014 के चुनाव में हारने के बाद 2019 में नवीन जिंदल ने कॉंग्रेस की ओर से कुरुक्षेत्र से लड़ने से इनकार कर दिया था और तभी से कॉंग्रेस के पास इस सीट के लिए मजबूत उम्मीदवार नहीं था खबर है कि इसी वज़े से हर्याणा में आम आदमी पार्टी के साथ गड़बंधन होते ही उसने कुरुक्षेत्र सीट उसे दे दी और आम आदमी पार्टी ने हर्याना में पार्टी के अध्यक्ष सुशील गुप्ता को वहां से टिकेट दे दी लेकिन बीजेपी ने कॉंग्रेस के नहले पर दहला तब चल दिया जब उसने कुरुकशेतर से नवीन जिंदल को प्रत्यासी बना दिया इधर उत्तर प्रदेश के बिजनौर में दो गाड़ियों की टकर के बाद लोग इतनी बुरी तरीके से भिड़ गए कि पूरे इलाके में दह्शत मच गई वहाँ एक लड़का अपनी मोटरसाइकल से गुजर रहा था इस बीच सामने से आ रहे है एक गाड़ी से उसकी मोटरसाइकल टकरा गई इसी बात पर दोनों पक्ष के लोगों के भी जड़ब हो गई और कुछी देर में लोगों ने वहाँ पत्थरों की बरसात कर दी वहाँ बच्चे, महिलाएं और पुरोष सब उस घर के अंदर गुसने पर आमादा दिखे तभी छट से एक लड़के ने उनके उपर इट गिरा दी इसके बाद तो कुछ लोग भागते दिखाए दिये इस भी जम्मू कश्मीर में आतंकियों की घुसपैट की खबर मिलते ही सुरक्षा एज़न्सिया alert हो गई खबरे की जम्मू कश्मीर में सीमा पार से आतंकियों ने घुसपैट कर चुनाव में खलल डालने का प्लान बनाया इसे देखते हुए खुफिया एजंसियों ने सुरक्षा बल को अलर्ट कर दिया इसके बाद राजोरी समेथ कई जिलों में सर्च ओपरेशन तेज कर दिया गया इस काम में ग्राम रक्षा समिती के सदस्यों को भी लगाया गया ताकि आतंक्यों की साज़िश नाकाम की जा सके अमेरिका की टाइम मैगजीन ने 2024 के सौ प्रभावशाली लोगों की लिस्ट जारी की और इस लिस्ट में भारतिय पहलमान साक्षी मलिक, एक्ट्रस आलिया भट और माइक्रोसोफ्ट के सीयो सत्या नडेला को शामिल किया गया इसके साथ ही रूसी राष्टपती पुतिन के विरोधी रहे अलेक्सी नवालनी की पत्नी यूलिया नवालनिया को भी इस लिस्ट में शामिल किया गया मालदीव में संसधिय चुनाव से पहले वहां के राष्टपती मुहम्मद मुईजू मुईजू मुश्किलों में गिर गए मुहम्मद मुईजू पर लगे कथित ब्रस्टाचार के आरोब की रिपोर्ट लीक होने के बाद विपक्षी नेताओं ने उनके खिलाफ महावयोग चलाने की मांग कर दी 2018 में उन पर पैसों के लेंदेन को लेकर भच्टा चार क्या रोब लगे थे इधर उत्तरागंड के उत्तरकाशी में मतदाताओं को जागरूग करने के लिए गड़वाली भाषा में बनाया गया गाना सुर्खियों में आ गया पिछली लोगसवा चुनाव में उत्तरकाशी के 50 से जादा मतदान केंदरों पर 50 पतिशत से भी कम मतदान हुआ था और इस लिए इस बार चुनावायोग ने के लोगों को जागरूग करने के लिए कई अभियान चला है और गड़वाली भाषा में बनाया गया ये गाना भी उनी में एक है इस गाने के बोल और संगीत दोनों ही लोगों का ध्यान खींचते हैं और इसलिए ये वाइरल हो गया ये गाना जीडी प्रिसाद ने बनाया जो पेशे से तो वैग्यानिक हैं लेकिन मतताताओं को जागरूग करने के लिए चुनावायोग के अभियान का हिस्सा बन गया और गड़वाली भाषा में ये गाना बना डाला उत्तराखंड की सभी पांच लोगसबा सीटों पर पहले चरण में मततान होगा और इससे पहले चुनावायोग उत्तरकाशी में इस गाने के जरीए लोगों को जागरूग करने में जुड़ गया उत्तरकाशी उत्तराखंड की टीहरी कड़वाल लोगसबा सीट का इससा है उदर लोगसभा चुनाव के पहले चरण के तहट महाराष्ट के विधर्ब इलाके की पांच सीटों पर वोटिंग होगी ये इलाका किसानों के आध मत्या की वज़े से हमेशा चर्चा में रहा है और इस इलाके में सीधी लड़ाई कॉंग्रेस और बीजेपी के बीच है क्योंकि इन 500 सीटों पर एनसीपी का कोई ज़ादा असर नहीं है यानि महाराष्ट के पूर्वी इससे के तहट आने वाले विधर्ब इलाके में कॉंग्रेस और बीजेपी के बीच च्टक करें दोनों बार्टियों ने पूरी ताकत जोंग दिये क्योंकि विधर्ब में कॉंग्रेस अपना वजूद बचाने में जुटी है जबकि बीजेपी के लिए सभी सीटों पर जीत हासिल करना नाक का सवाल बन गया है हालांकि पूरे विधर्ब इलाके में कुल 10 लोगसबा सीटे आती हैं किसानों के आत्मत्या करने की वज़े से भी ये इलाका हमेशा सुर्खियों मेरा इसके लावा विधर्ब के तहट आने वाली गड़ चिरॉली और चंदरपूर लोगसबा सीट नकसलियों का गड़ मानी जाती है इसलिए इन दोनों सीटों पर शांती पूर्ण मतदान करना एक बड़ी चुनोती है इस बार विधर्ब की इन पांच सीटों पर बीजेपी विकास के नाम पर कॉंग्रेस का सफाय करने का दम भर रही है जबकि कॉंग्रेस किसी तरह खुद को जिन्दा रखने की कोशिच में जुटी है इन में नागपूर लोगसबा सीट होट सीट है क्योंकि इस सीट से केंदरिय मंतरी नितिन गटकरी बीजेपी से तीसरी बार चुनावी मैदान में जबकि उनके सामने कॉंग्रेस ने विकास ठाकरे को अपना उम्मीदवार बनाया इजबीज महाराज की बारा मती सीट पर पवार परिवार के दो सदस्यों की टक करता है हो गई क्योंकि बारा मती में सुप्रिया सुले और अजीत पवार की पत्नी सुनेत्रा पवार दोनों ने नामांकन दाखिल कर दिया और ननंत भावी की लडाई ने बारा मती को होट सीट बना दिया शरत पवार की बेटी सुप्रिया सुले और अजीत पवार की पत्नी सुनेतरा पवार दोनों ने बारामती में नामांकन दाखिल कर दिया। सुनित्रा पवार के नामांकन से कुछ दिन पहले अजीत पवार ने बारामती के लोगों को संदेश भेजा था और अपनी पत्नी सुनित्रा पवार के लिए समर्थन मांगा था उन्होंने इस सीट पर सुप्रिया सुले की जीत का जिक्र किया था और लोगों से अपील की थी क इस बार वो बारामती में पवार परिवार की बहु को जिताएं यानि बारामती में पवार परिवार की बेटी और बहु की लडाई होगी और इसलिए महराष्ट की इस होट सीट पर नज़र रहेगी इधर अक्रेस शिल्पा शैट्टी के पती राज कुंद्रा की करोडों की समपत्ती E.D. ने जब्द कर ली और राज कुंद्रा के नाम से कई शेयर भी शामिल है E.D. ने महराश्च्ट पुलिस और दिल्ली पुलिस की ओर से दर्ज की गई FIR के आधार पर जान शुरू की थी और इसके बाद ये कारवाई की अंतरिक्ष पर रिसरच करने वाली संस्था इसरो अगले हफते गगन्यान मिशन के तहट एक एहम परिक्षन करेगी इसरो के अध्यक्ष S. सोमनात के मुदाबिक 24 अपरेल को अंतरिक्ष में एक मानव रहित मिशन का परिक्षन किया जाएगा पता गया कि इसके बाद अगले साल इसी तरह के दो और परिक्षन किये जाएगे और सब कुछ ठीक रहा तो अगले साल के अंग तक इनसान को अंतरिक्ष में भेजा जाएगा उस्टेलिया ने अपनी राष्ट्रिय सुरक्षा रणनीती जारी करते हुए भारत को रक्षा क्षेत्र में बेहत एहम सयोगी बताया उसने भारत के अलावा जापान के साथ भी सयोग बढ़ाने पर जोड दिया इसके अलावा चीन से तनाव को देखते हुए उस्टेलिया अपना रक्षा बजट बढ़ाने की भी योज़ना बना रहा है इधर लोगसबा चुनाव के पहले चरण में राजिस्थान की जिन 12 सीटों पर मतदान होना है वहां मैदान में उतरे मोधी सरकार के दो मंत्रियों की साखदाओं पर है राजिस्थान की कुल 25 लोगसबा सीटों पर दो चरणों में मतदान होगा दूसरे चरण में राजिस्थान की 13 सीटों पर वोटिंग 26 अपरेल को होगी लेकिन राजिस्थान में होने वाले पहले चरण के चुनाव में ही मोदी सरकार में शामिल दो केंदृय मंतरीयों के किसमत का फैसला होगा पीकानेर सीट पर केंद्रिय मंतरी अरजुनराम मेगवाल मैदान में हैं जबकि अलवर लोगसबा सीट पर भुपेंद्रियादव चुनाव लड़ रहे हैं। राजिस्थान में पहले चरण की बारा सीटों में दस पर बीजेपी का मुकाबला कॉंग्रेस से हैं जबकि दो सीटों पर मुकाबला कॉंग्रेस के सयोगी तलों से हैं। इन में नागोर सीट पर हनुमान बेनिवाल की पार्टी आरेलपी और सीकर लोगसबा सीट पर सीपी आईएम का उम्मीदवार चुनाव मैदान में। पिछली बार इन सभी सीटों पर मोदी मैजिक दिखा था और सारी सीटें एंडिये के खाते में गई। पात साल पहले हुए चुनाव में हनुमान बेनिवाल की पार्टी का गरबंदन बीजेपी के साथ था लेकिन इस बार हनुमान बेनिवाल विपक्ची खेमे में शामिल हो गए। लेकिन राजिस्तान में पहले चरण की वोटिंग में जिस हाट सीट पर सबकी नजरे हैं वो है चुरू लोग सबा सीट क्योंकि बीजेपी छोड़कर कॉंग्रेस में आये राहुल कस्वा का सीधा मुकाबला वहां बीजेपी से ही है। मौझूदा सांसद हैं। 2019 में उन्होंने बीजेपी की टिकट पर चुनाव जीता थी। लेकिन 2024 के चुनाव से पहले माहौल बदल गया। बीजेपी ने उनकी टिकेट काटकर पूरू पैरलिंपिक खिलाडी देवेंदर जहजरिया को थमा दी थी। टिकेट कटने के बाद राहुल कस्वान नाराज हो गय थी। जबकि वहाँ जीत हासल करना बीजेपी के लिए प्रतिष्टा का सवाल बन गया। क्योंकि पच्चीस साल से चुरू लोगसबा सीट बीजेपी का अभेद्य पिला है। मतलब वहाँ बीजेपी उम्मीनवार को पच्चीस साल से कभी हार का मूँ नहीं देखना पड़ा। इस भीज यूपी के नोयडा में ड्रग्स बनाने की एक बड़ी फैक्टरी का भंड़ा फोड़ कर दिया गया। दिल्ली के नजदीक उत्तरप्रदेश के नोयडा में पुलिस ने एक ड्रग्स फैक्टरी का भंड़ा फोड़ करने का दावा किया। पुलिस ने यहां से करीब 100 करोड रुपए के ड्रग्स के साथ नाइजीरिया के दो नागरिकों को ग्रफतार कर लिया। पुलिस के मताबिक यह लोग नोयडा के एक फ्लाट में ड्रग्स बनाते थे। दिल्ली शराब घोटाले से जुड़े मनी लॉंडरिंग मामले में एडी ने दस्तावेज की जांच से जुड़ी स्टेटस रिपोर्ट राउज एविन्यों कोर्ट को सौंप दी। इडी की तरफ से पेश वकीलों ने कोर्ट को बताया कि इन दस्तावेजों की जांच में एक महीने का समय और लगेगा। चेटशाड का आरोप BJP के सांसद ब्रिजभूशन शरंड सिंग पर है। ब्रिजभूशन शरंड सिंग यूपी की कैसरगन सीट से सांसद है और BJP ने उनकी सीट से अब तक उम्मीदवार का एलान नहीं किया है। और माना जा रहा है कि कोर्ट के फैसले के बाद ब्रिजभूशन सिंग की उम्मीदवारी पर फैसला लिया जाएगा। कैसरगन सीट पर पांश में चरण में यानी 20 मई को वोट डाले जाएंगे और उनके लिए नॉमिनेशन की आखरी तारीख 3 मई है। ब्रजभूशन शरंड सिंग ने टिकेट से जुड़े सवाल का जवाब भी भगवान पर छोड़ दिया। महिला पहलवान से छेड़ चाड़ के केस में ब्रजभूशन की तरव से एक नई आचिका दी गई और का गया कि शिकायत करने वाली महिला के बयान में विरोध हवास है। ये भी बताया गया कि जिस वक्त की शिकायत महिला पहलवान ने की उस वक्त वो देश से बाहर थे। अपनी दलील के समर्थन में उन्होंने पासपोर्ट की कॉपी भी कोट को दी। रजभूशन शरण सिंग ने मामले की फिर से जांच कराने की मांग की जिसके बाद कोट ने 26 अपरेल को मामले की अगली तारीख तै कर दी। इस बीच डियाडियो ने क्रूज मिसाइल का सफल परीक्षण कर एक और बड़ी काम्याभी आसिल कर ली। सेना के लिए रिसर्च करने वाली संस्ता डियाडियो ने ओडिशा के चांदिपूर में स्वदेशी तक्नीक से बनी निर्भः क्रूज मिसाइल का सफल परीक्षण किया। डियाडियो के मताविक ये घातक मिसाइल 300 किलो तक विसफुटक लेकर वार कर सकती है। और इसकी रेंज 1500 किलो मीटर है। खास बातिये की कम उचाइए से भी इस मिसाइल से हमला किया जा सकता है। चिन्नाई सुपर किंग्स के बलेबाज डेवन कॉनवे चोट की वज़े से IPL से बाहर हो गए। इसके बाद चिन्नाई सुपर किंग्स ने इंगलिंड के तेज गेंबाज रिचर्ट ग्लीसन को उनकी जगाट टीम में शामिल कर लिया। उदर खबर है कि पश्चिमेशिया में तनाव के बाद एर रूट में बदलाव की वज़े से हवाई किराया बढ़ सकता है। खबरे की आने वाले दिनों में अमेरिका और कैनेडा समेथ यॉरप के देशों में जाने के लिए हवाई किराया महंगा हो सकता है। क्योंकि पश्चिमेशिया में जारी तनाव की वज़े से सभी एरलाइन कंपनिया इरान की एर स्पेस से बच नहीं है। लेकिन इससे उन्हें लंबा रास्ता थै करना पड़ रहा है। खबरे की रूट में बदलाव की वज़े से एर इंडिया, इंडिको और विस्तारा समेथ दूसरी एरलाइन कंपनिया किराया पढ़ाने की तैयारी में। रॉटर्स ने दावा किया कि इलेक्ट्रिक कार बनाने वाली दुनिया की सबसे बड़ी कंपनी टेसला के मालिक इलॉन मस्क भारत में 300 करोड डॉलर यानि भारते रुपयों में करीब 25,000 करोड का निवेश कर सकते हैं। जौन मस्क इसी महीने भारत की आतरा पराने वाले हैं। दावा किया गया कि वो टेसला की फैक्ट्री लगाने के अलावा भारत में दूसरे कारोबार की भी योज़ना मना रहे हैं। सहिंक तुराष्ट ने गाजा और वेस्ट बैंक में सहायता पहुंचाने के लिए 280 करोड डॉलर यानि भारते रुपयों में करीब 24,000 करोड रुपय की मांग की। सहिंक तुराष्ट के मताबिक गाजा के 30 लाग फिलिस्तीनियों के पास खाना और स्वच पानी की कमी हैं। और अगर उन्हें जल्द मदद नहीं पहुचाए गई तो वहां के हालाद बद से बत्तर हो सकते हैं। इधर लोगसभा चुनाव के पहले चरण के तहद उत्तराखंड की सभी पांच सीटों पर वोट डाले जाएंगे, मतलब पहले ही चरण में उत्तराखंड में लोगसभा के चुनाव निपड जाएंगे, लेकिन राज्यक की दो सीटे हरिद्वार और पौड़ी गढ़वाल सीट पर सब की नजरे टिकी हैं खड़े होकर समोसे भी तले, इसी वज़े से हरिद्वार लोगसभा सीट होट सीट मानी जा रही हरिद्वार की तरह पौड़ी गढ़वाल सीट पर भी लोगों की निगाठी की है, क्योंकि इस सीट से बीजे पी ने राज्यसभा सांसत अनिल बुलूनी को मैदान में उता और कॉंग्रेस ने गड़ेश गोडियाल पर अपना भरोसा जिता है, हालनकि पिछले दो लोगसभा चुनावर से राज्यकी सभी सीटों पर बीजे पी का ही कमल खिल रहा है। खबर है कि रूस के एक आदमी ने अपने आठ महीने के बच्चे को खाना खिलाने के बजाए धूत की रौश्णी से जिन्दा रखना चाहा, जिससे उसके बच्चे की भूख से मौत हो गई। आरोप है कि वो आदमी अपने बच्चे को उसकी मां का दूद पीने से भी रोकता था, ताकि उसके बेटे को सूर्य की रोश्णी से दिव्य शक्तियां आँसे लो सके। बाद में वहाँ की कोट ने उस आरोपी को आठ साल कैद की सजा सुनाई। बारतिये शत्रंच खिलाडी ग्रैंड मास्टर विदिद गुजराती को कैंडिडेट्स टॉर्नमेंट के ग्यारवे राउंड में हार का सामना करना पड़ा। उन्हें रूस के खिलाडी ईएन निपुमिशी ने हरा दिया। इस जीत के बाद ईएन निपुमिशी इस टॉर्नमेंट की रैंकिंग में पहले स्थान पर पहुँच गए। उदर ब्राजिल के रियोडी जिनेरों में लोन लेने के लिए एक शव को बैंक ले जाने की खबर से संसनी फैल गई। ऐसे में वहां मौझूद बैंक कर्मियों को उस पर शक हुआ लेकिन वो जल से जल्द उन कागजों पर साइन करवाना चाहती थी। इसलिए वो उससे ऐसे बात कर रही थी जमानों वो एक जीता जाकता इंसान हो। लेकिन उस महिला की तमाम कोशिश के बावजूद जब बै दिल चेयर पर बैठा कर बैंक तक ले आई। दिल्ली के मुख्यमंतरी अर्विन केजरिवाल पर E.D. के अधिकारियों ने बड़ा आरोप लगाया और दावा किया कि वो जान बूझ कर अपने शुगर लेवल बढ़ाने वाला खाना खा रहे हैं। जिसके बाद अर्विन केजरिवाल पर सियासी हमले तो तेज हो ही गए तिहार जेल में उनके डायट चार्ट की तस्वीरे मी सामने आगए। 18 दिन से तिहार जेल में बंद अर्विन केजरिवाल को टाइप 2 डाइबिटीज है। लेकिन उनके डायेट चार्ट में हर दिन के खाने में स्वीट यानि मिठाई जरूर मौझूद है। जेल में अर्विन केजरिवाल को रोजाना अलग खाना दिया जा रहा है। और ये वही खाना है जो उनके घर से बनकर आता है। अदालत ने इसके लिए उन्हें अलग से इजाज़त दी है। लेकिन घर से आने वाला खाना डॉक्टर के बना ऐसी डायेट चार्ट के आधार पर तयार होता है। इस चार्ट के दूसरे कॉलम में तारीक लिखिए और आखरी कॉलम में डिनर में मिलने वाला खाना चार्ट के मुताबिक उनके डिनर में रोटी कम या जादा हो सकती है सबजियां बदल सकती है लेकिन किसी भी दिन जमाने दर्जी के लिए मजबूत दलीले तयार कर रहे हैं इसलिए वो जानबूच कर अपने शुगर लेवल को ऊपर ले जाने की कोशिश में हैं ताकि अदालत को ये बताया जा सके कि जेल में रहने की वज़े से उनका शुगर लेवल बढ़ रहा है। पर सुनवाई शुरू हुई तो अर्विन केजरिवाल के वकील ने कोट को उनकी सेहत के बारे में बताया और ये जानकारी दी कि अर्विन केजरिवाल का बलड शुगर लेवल तेजी से उपर नीचे हो रहा है। रिवाल का दिन सुबह साड़े 6 बजे शुरू होता है और उसी वक्त उन्हें नाश्ता दिया जाता। नाश्ते में उन्हें चाय और अंडों के अलावा फल या कुछ और हलका खाना भी दिया जाता। लगभग 11 बजे उनके लंच का समय होता है। लंच में उन्हें डाल, सबजी, रोटी, चावल और फल दिये जाते हैं। अलागे हर दिन का मेन्यू अलग रखा जाता है। और शाम साड़े 5 बजे ही उन्हें डिनर दिया जाता है। डिनर में भी उनके लिए हर दिन का मेन्यू अलग होता है जिसमें फल और मिठाई भी रखी जाती है। ED का आरोप ये है कि दिल्ली के CM जान बूच कर हाई शुगर और हाई काब डायट ले रहे हैं ताकि उनका ब्लड शुगर लेवल बढ़ जाए और उन्हें समानत मिलना आसान हो जाए इस जानकारी के सामने आते ही सियासी बवाल मचने में भी देर नहीं लगी दूसरी तरफ अर्विन केजरिवाल के डायट चार्ट में अंडों का जिक्र देखकर बीजे पी ने नया हमला शुरू कर दिया अलांकि आम आदमी पार्टी ने साजिश का रोप लगाया ये अर्विन केजरिवाल जी की जान लेने की सासिश है डायट पर कोट में हुए विवाद के बाद अर्विन केजरिवाल ने याचिका वापस ले ली और नए सिरे से याचिका डालने का अईलान किया इस बीच बेंगलूरू में एक महिला ने स्कूटर पर सफर के दौरान अपने बच्चे की जान खत्रे में डाल दी बेंगलूरू में एक बच्चे को स्कूटर के फुटरेस्ट पर खड़ा करके सफर कराने का एक वीडियो वाइरल हुआ आरोपे के स्कूटर पर सवार एक महिला उस बच्चे को फुटरेस्ट पर खड़ा करवा कर सफर करा रही थी जिब कि एक दूसरा आदमी उस स्कूटर को चला रहा था कैनडा में हुई वहां की सबसे बड़ी सोने की चोरी के मामले में वहां की पुलिस ने पांच आरोपियों को गिरफतार करने का दावा किया पुलिस के मताबिक पिछले साल तोरोंटो एरपोर्ट पर 6600 सोने की चड़ों की चोरी हो गई थी इनकी तीमत 1 करोड 40 लाख डॉलर यानी भारती रुपों में करीब 110 करोड रुपई थी बेंगलूरू एरपोर्ट पर 24 घंटे से जादा समय बिताने का दावा करने वाले यूट्यूबर विकास गौडा को गिरफतार कर लिया गया उस पर आरोप है कि वो 7 अपरेल को 24 घंटे से जादा समय तक एरपोर्ट पड़ रहा और उसने सुरक्षा के अंदेखी करते हुए वीडियो बनाये थे इसके बाद उसने इस वीडियो को यूट्यूब पर अप्लोड कर गिया था उदर लोगसभा चुनाव के पहले चरण में मद्ध्रदेश में कॉंग्रेस के घड़ छिंदवाडा समेथ 6 लोगसभा सीटों पर भी वोटिंग होगी चिंदवाडा कॉंग्रेस की वो सीट है जहां बीजेपी को कभी कामयावी नहीं मिली इस सीट से कॉंग्रेस के सबसे भरोसे मन नेताओं में एक कमलनाथ के बेटे नकुलनाथ चुनावी मैदान में है और इसलिए ये होट सीट मानी जा रही है क्योंकि पिछले 44 साल से चिंदवाडा सीट पर कॉंग्रेस ने कभी हार का मो नहीं देखा इस बार भी इस सीट पर नकुलनाथ कॉंग्रेस के उम्मीदवार हैं और उन्हें चुनाथी देने के लिए बीजेपी ने उनके सामने विवेक बंटी साहू को मैदान में उता रहा चिंदवाडा समेथ पहले चरण के तहट आने वाली सभी 6 सीटें राज्य के पूरवी हिस्से में मौझूद सिर्फ चिंदवाडा पर कॉंग्रेस का कभजा है जबकि बाकी की सभी सीटों पर बीजेपी का परचम लेरा रहा इस बीश लोगसभा चुनाव के पहले चरण में दक्षिंद भारत के सबसे बड़े राज्य तमिलनाड की सभी 49 सीटों पर चुनाव होगा चुनाव आयोग ने तमिलनाड में एक ही चरण में मतदान कराने का फैसला किया था चार सो लोगसभा सीट जीतने का लक्ष लेकर मैदान में उत्री बीजेपी की कोशिश तमिलनाड में बड़ी काम्याबी आसल करने की है लेकिन वहाँ उसकी रहा इतनी आसान नहीं होने वाली क्योंकि वहाँ इस बार के लोगसभा चुनाब में तीन गडबंधन मैदान में बीजेपी ने इस मुद्दे को तमिलनाड में भुणाने की कोशिश की। प्रिधान मंतरी के साथ तमिलनाड में बीजेपी के अध्यक्ष अन्ना मलाई ने अपनी हर रैली और जन सभा में इसे जोर शोर से उठाया। अन्ना मलाई तमिलनाड की सबसे चचे सी कोयमबतूर से मैदान में हैं। लोगों की सांसे अटक गएं क्योंकि एक मोटर साइकल पर सवार होकर वो बदमाश एक दुकान के बाहर पहुँचे और गोलियों की बौचार कर दी। और बेखौफ होकर तीनों बदमाश एक एक कर उस दुकान की तरफ गोलियां डाकते दिखाई दिये। उनमें एक बदमाश उस मोटर साइकल पर सवार नज़र आया और उसके दो साथी सड़क किनारे खड़े होकर फाइरिंग करते नज़र आये। इस बीच वो लोग कुछ देर रुके और फिर फाइरिंग शुरू कर दी। इस वक्त दुकान का मालिक भी दुकान में मौझूद था, हलकि इस वारदात के बाद पुलिस ने केस दर्च कर लिया। इस बीच भारत को सुरक्षा परिशद का स्थाई सदस्ते बनाने के पक्ष में अमेरिका भी उतर गया। संयुक्त राष्ट सुरक्षा परिशद में भारत की स्थाई सदस्ता को लेकर इलॉन मस्क के बयान पर अमेरिका की प्रतुक्रिया सामने आई। वहां के विदेश मंतराले ने साफ कर दिया कि अमेरिका सुरक्षा परिशद समेट सेयुक्त राष्ट के दूसरे संस्थानों में सुधार का समर्थन करता है यही नहीं अमेरिका ने इन संस्थानों में बदलाव की वकालत भी की इससे पहले एलॉन मस्क ने सुरक्षा परशद में भारत को 27 अदस्ता न देने को बेतुका पताया था निकज आईटी कंपनी इंफिसिस के करमचारियों की संख्या पिछले 23 साल में पहली बार घट गए कंपनी के मताबिक पिछले वित्तवर्ष के मुकाबले 23-24 में इंफिसिस के करीब 26,000 करमचारियों की नौकरी चली गए आर्थिय शेहर बाजार लगातार चौते दिन लाल निशान पर बंद हुआ इस दोरान जबसे ज़्यादा गिरावट फार्मा, एफिम सीजी, ओइल एंड गैस, आटो और एनरजी सेक्टर के शेरों में रही बैंकिंग शेरों पर भी भारी तबाव रहा जिससे बंबे सौक एक्षेंज का सेंसेक्स 454 अंग गिरकर 72,488 पर बंद हुआ तो निफटी 152 अंगों की गिरावट के साथ 21,995 के स्थर पर आ गया पहले चरण के मतदान से पहले बिहार की हॉट सीट जमुई में तेजस्वी की स्रभा के दोरान चिराग पासवान के परिवार को गालियां देने का एक वीडियो वारल हो गया और इस वीडियो पर बवाल मच गया वीडियो दो दिन पहले का बताया गया इसे एंडिये के साथ मिलकर चुनाव लड़ रहे इंदुस्तानी हवाम मोर्चा के अध्यक जितनरा माजी ने भी शेयर किया और इसमें तेजस्वी के मंच के सामने से एक आदमी चिराख पासवान और उनके परिवार को गालियां देता सुनाई दिया इस पूरे वीडियो में गालियां देने वाले इंसान का चेहरा नजर नहीं आया और शोर गूल के बीच केवल उसकी आवाज और गालियां सुनाई दिया इस पूरे वीडियो में तेजस्वी की आवाज कहीं सुनाई नहीं दिया सुनाई दिया तो केवल शोर और इस दौरान चिराख पासवान के लिए बोले जा रहे अब शब्द वीडियो में तेजस्वी आदव माइक से बोलते दिखाई दिये और उनके ठीक बगल में जमुई से आरजेडी की प्रत्याशी अर्चना रविदास खड़ी दिखाई दिये और उनके ठीक सामने से किसी आदमी ने चिराख पासवान और उनके परिवार को उल्टा सीधा बोला बताय गया कि वीडियो दो दिन पहले जमुई में हुई तेजस्वी की सभाका है ये वीडियो पहले चरण के मतदान से ठीक पहले वारल हुआ और वीडियो वाइरल होने के बाद सियासी बबाद चिड़ गया, चिराग पासवान तो भढ़क गये, उन्होंने सीधा तेजस्वी आदव से सवाल पूछा, उन्होंने दो टुक बोल दिया कि अगर इस तरह की घटना उनके सामने हुई होती तो वो मूँ तोड जवाब देत और उसी वक्त उस आदमी को सबक सिखाते, ये बोलते हुए चिराग घुस्चे में दिखे, तेजस्वी की सभा में गालियों वाले वीडियो के बारे में सवाल पूछे जाने पर चिराग खुद को रोक नहीं पाए, और तेजस्वी आदव पर भढ़क गये, मैं अगर चिराग पासवान भले ही तेजस्वी से नाराज हो, लेकिन तेजस्वी ने सफाई दी कि उन्हें इस बात की जानकारी ही नहीं थी, कि मंच के सामने से चिराग के परिवार को गालियां दी गए तेजस्वी भले ही सफाई दें, लेकिन पहले चरण के चुनाव से पहले वाइरल हुए इस वीडियो ने बिहार का सियासी पारा चड़ा दिया, क्योंकि ये वीडियो जमुई का है और जमुई में पहले चरण में मतदान होगा और इसलिए तेजस्वी आदव ने जमुई में कई रैलियां की और उन्हीं रैलियों में एक पर विवाद हो गया आरोब लगा कि तेजस्वी ने चिराग के परिवार को अपशब्द बोले जाने के मामले की अंदेखी की और इसी मुद्दे पर तेजस्वी आदव और चिराग पासवान आमने सामने आ गए इन दोनों नेताओं ने बिहार की होट सीट जमुई में जीत के लिए जमीन आसवान एक कर दिया इस सीट पर नजर इसलिए है या यूं कहें कि ये सीट होट सीट इसलिए बन गई क्योंकि जमुई में इस बार दो बार के सांसद रहे चिराग पासवान के जीजा अरुन भारती चुनाव लड़ रहे है वो चिराग पासवान की सगी बहन निशा भारती के पती है निशा भारती के अलावा चिराग पासवान की दो सोतेली बहने भी हैं क्योंकि रामविलास पासवान ने दो शादियां की थी, उनकी पहली पत्नी का नाम राजकुमारी देवी था और दूसरी पत्नी का नाम है रीना पासवान, चिराग पासवान और निशा भारती रीना पासवान और रामविलास पासवान के बच्चे हैं, और राजकुमारी दे दी जिस सीट पर वो 2014 और 2019 में चुनाव लड़े थी। लेकिन इस बार चिराग पासवान बिहार के हाजीपुर से चुनाव लड़ेंगे और इसके लिए चिराग पासवान ने अपने चाचा पचुपती पारस तक से लड़ाई कर ली थी। और जीत उनकी हुई थी। इसके ब अरुण भारती की टककर आरजेडी की प्रत्याशी अर्चना रविदास से है। जमुई में अर्चना रविदास का मायका है और इसलिए वो यहां बाहरी प्रत्याशी वाली सियासत भी कर रही है। बेजेंगे। क्योंकि पहले चरण में बिहार की जमुई सीट पर भी मतदान होगा। इस चरण में बिहार की चार सीटे शामिल हैं और इन चार में दो सीटों पर बीजेपी की सयोगी पार्टियां मैदान में है। में रामिलास पासवान के दामाद और चिराक पासवान के जीजा अरुण भारती। इसलिए प्रधान मंत्री ने इन सीटों पर रैलियां की। क्योंकि आरजेडी की ओर से तेजस्वी ने भी गया और जमुई में धुआधार रैलियां की थी। और उनकी कोशिश थी कि बिहार की इन चारों सीटों पर एंडिये को कड़ी टकर दी जाए। जमुई में तो उन्होंने दो दिन पहले तक रैलिय की थी। मुर्शिदाबाद और मिदनीपूर में निकाले गए राम नौमी के जलूस के दौरान पत्थर बाजी की गई। इसके साथ ही बीजेपी ने आरोब लगाया कि पश्च मंगाल की मुक्यमंत्री ममता बेनर्ट जी नहीं इसके लिए लोगों को उकसाया जाता है और उकसाता कौन है इसी राज्य की मुक्यमंत्री। हाला कि टीमसी ने बीजेपी को जवाब देने में देर नहीं लगाई। लोगों ने उन्हें देखते ही नारे लगाने शुरू कर दिये। मुर्शिताबाद के बहरमपूर में मेडिकल कॉलेज पहुँचे अधीरंजन चौधरी को घायलों से मिलने से पहले भारी विरोत का सामना करना पड़ा। इस दोरान भीड में मौझूद एक आदमी तो उनसे भढ़ने तक को तयार हो गया। इसके बाद वो किसी तरह अस्पताल के अंदर गए और गायलों से उनका हाल जाना। अधीरंजन चौधरी बहरामपूर से मौझूदा सांसत हैं और बहरामपूर लोकसवा सीट मौशितबाद जिले में ही आती है। कॉंग्रेस ने इस वार भी अधीरंजन चौधरी को ही बहरामपूर से टिकेट दी है। जारकन के लोडगा में राम नौमी की शोभा यात्रा के दौरान बेकाबू हुई एक गाड़ी ने दो लोगों की जान ले लिये और 24 से जादा लोग बुरी तरह घायल हो गए। वहां राम नौमी के मौके पर शोभा यात्रा निकाली गई और ढोल निगाड़े के साथ राम भक्त राम नाम की धुन पर जूम रहे थे। लेकिन तभी दर्दनाक हाद्सा हो गया। धोल बजाते भी दिखे। राम नाम की भक्ती में डूबे लोग हाथों में भगवा छंडे लेकर सड़क पर आगे बढ़ते दिखाई दिए। तभी अचानक सफेद रंग की वो गाड़ी दोड़ती हुई वहां आई और एक साथ कई लोगों के ऊपर चड़ती हुई आगे 24 से जादा लोगों की हालत गंभीर बताए गए। अपना घुसा जाहिर किया। इस वीच जारकन के मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उनाओ अस्पताल पहुँचे और घायलों से मुलाकात की। इस दोरान लोहर दगा से बीजेपी के प्रत्याशी समीर उराओ भी वहां मौझूद रहे। उन्होंने राज्य सरकार से मृतक के परिवार वालों को 20 लाग रुपे की साहेता देने की मांग की। इसके साथ ही घायलों को भी 10 लाग रुपे की आर्थिक मदद देने की अपील की गई। उदर पश्चे मंगाल के राज्यपाल के खिलाव ममताब एनर्जी की पार्टी टी-मसी चुनाव आयोग पहुँच गई। इमसी ने पश्चे मंगाल के राज्यपाल सीवी आनन्द बोस के खिलाव चुनाव आयोग में शिकायत तर्च करवाई। ममताब एनर्जी की पार्टी ने राज्यपाल पर लोगसबा चुनाव में हस्तक्षेप करने का आरोप लगाया। बिहार में RJD के पूर्व सांसद बुलो मंडल J.D.U. में शामिल हो गए। कीची और टिप्टी मेयर पत के लिए रविंद्र भार्दवाज को उम्मीद्वार बनाया है। दिल्ली में 26 अप्रेल को मेयर और टिप्टी मेयर के चुनाव होंगे। इधर पहले चरण के चुनाव में उत्तर प्रदेश में BJP और RLD गटबंधन का इम्तिहान होगा है। यूपी में पहले चरण में 8 सीटों पर मतदान होगा और 2019 में इनमें 5 BJP हार गई थी। BJP और RLD पिछले चुनाव में अलग-अलग लड़ी थी। पश्चिमी यूपी में सियासी समीकरण बदल गए और कहा गया कि BJP का प्रदर्शन पिछली बार से बहतर हो सकता है क्योंकि जयन चौधरी के BJP के साथ आने की वज़े से जाट समुदाय के मतदाता BJP के साथ आ सकते हैं। जिन पर BJP पिछली बार हार गई थी क्योंकि पहले चरण में पश्चिमी यूपी की 8 सीटों पर वोट डाले जाएंगे और इन 8 सीटों में 5 पर पिछली बार BJP हार गई थी। लेकिन इस बार सियासी समीकरण बदल गए हैं क्योंकि जो जयन चौधरी 2019 में मायवती और अखिलेश के साथ थे वो जयन चौधरी इस बार BJP के साथ हैं। बीएसपी और एसपी भी अलग-अलग लड़ रहे हैं। इसी वज़े से पश्चिमी यूपी में BJP बड़े उलट फेर की उम्मीद कर रही है। क्योंकि पश्चिमी यूपी में इस बार सियासी समीकरण बदल गए हैं। पहले चरण में यूपी की होट सीट बन चुकी नगीना में भी मतदान होगा। यूपी की नगीना सीट इसलिए होट सीट कही जा रही है। क्योंकि इस सीट पर आजाद समाज पार्टी कांशी राम के चंदरशेखर आजाद ने बीएसपी और समाजवादी पार्टी को सीधी चुनोती दिये। बनने के लिए समाजवादी पार्टी के खिलाफ हो गए थे। बड़ी बात ये कि वो बीएसपी का विकल्प बनने की भी कोशिश में है। यानि नगीना में दो नहीं चार प्तियाशियों के बीच कड़ी ठक्कर हो सकती है। क्योंकि बीजेपी के ओम कुमार, एसपी के मनोज कुमार और बीएसपी के सुरेंदर पाल के अलावा चंदरशेकर आजाद ने भी नगीना में खुब पसीना बहाया और नगीना की लडाई में ट्विस्ट ला दिया। इसके लावा पस्चिमी यूपी की मुरादाबाद सीट पर भी नजर है पहले चरण में यहां भी मतदान होगा क्योंकि इस बार के चुनाम में वहां समाजवादी पार्टी ने जिस तरह से टिकेट का बटवारा किया उसकी खूब चर्चा हुई और यूपी की मुरादाब इनके समर्थकों ने गुस्सा भी दिखाया था मुरादाबाद से मौजूदा सांसद स्टी हसन ने भी संकेत दिये थे कि वह रूची वीरा के लिए चुनाम प्रचार नहीं करेंगे यानि मुरादाबाद में समाजवादी पार्टी की उम्मीदवार के लिए उसी के समर्थ को ने मुसीबत खड़ी कर दी और रही सही कसर बीएसपी ने मुरादाबाद में मुस्लिम उमीदवार उतार कर पूरी कर दी और माना जा रहा है कि मुरादाबाद में बीजेपी के सर्वेज सिंग को इसका फायदा हो सकता और उत्तरप्रदेश के ओट सीट रामपूर भी स प्रत्याशी बना दिया था इस वज़े से नाराज आजम खां के समर्थकों ने चुनाव का बहिशकार करने का अलान कर दिया था रामपूर में समाजवादी पार्टी की खींशतान का आलम यह हो गया कि अखिलेश यादव वहां चुनाव प्रचार तक नहीं करने गए जब कि बीजेपी ने रामपूर से अपने प्रत्याशी घंशाम सिंग लोधी के लिए चुनाव प्रचार करने के लिए अपड़ना यादव को भेजा यानि मुलायम सिंग यादव की बहू ने बीजेपी के लिए वहां चुनाव प्रचार किया लेकिन मुलायम सिंग यादव के बेटे प्रचार में गए ही ने और समाजवादी पार्टी की इसी खींस्तान की वज़े से यूपी की रामपुर भी होट सीट बन गई उधर पहले चरण के चुनाव में यूपी के होट सीट पीली भीत में भी वोट डाले जाएंगे पीली भीत सीट से वरुन गांधी 2019 में च चुनाव जीते थे लेकिन 2024 के चुनाव में बीजेपी ने टिकट ही नहीं दी और ये सीट यूपी के होट सीट बन गई क्योंकि इस बार बीजेपी की टिकेट पर वरुन गांधी पीली भीत से चुनाव नहीं लड़ रहे हैं बीजेपी ने जब तक ये ऐलान नहीं किया थ तब तक कई अटकलें लगी थी का जा रहा था कि वरुन गांधी को सुल्तानपूर से और मेंका गांधी को पीली भीत से टिकेट मिल सकती है लेकिन जब एलान हुआ तो पता चला कि मेंका गांधी को तो सुल्तानपूर से टिकेट मिल गई लेकिन वरुन गांधी को तो टिक और इसलिए ये सीट होट सीट बन गई इसके लावा पहले चरण के चुनाव में उत्तरप्रदेश की होट सीट सहारणपूर में भी मतदान होगा इस सीट पर कॉंग्रेस ने इमरान मसूद को टिकेट दी और इनके लिए प्रियंका गांधी ने वहां चुनाव प्रचार किया यही नहीं बीएसपी ने भी अपने मौझूदा सांसद हाजी फजल रह्मान की टिकेट काट कर एक दूसरे मुस्लिम उमीदवार माजुद अली को सहारणपूर से टिकेट दे दी और कॉंग्रेस के इमरान मसूद की रहा मुश्किल कर दी क्योंकि सहारणपूर में मुकाबला त्रिकोणियों हो गया और प्रियंका के रोडशो के बाद तो इस सीट के नतीजों पर नज़र रहेगी इधर दिल्ली शराब गोटाला मामले में मनीश्च सोधिया को फिर कोट से राहत नहीं मिली दिल्ली शराब गोटाले से जुड़े मनी लॉंडरिंग मामले में दिल्ली के पूर्व उपमुख्यमंत्री मनीश्च सोधिया की न्याईक हिरासत 26 अपरेल तक बढ़ा दी गए दिल्ली की राउजवन्य कोट इस मामले में 26 अपरेल को सुनवाई करेगी इस दोरान चुनाव आयोग ने EVM को पूरी तरह सुरक्षित बताया तो बाद में कोट ने भी इस पर टिपनी की कि हर चीज़ पर अविश्वास नहीं जिता जा सकता गुजिरात के वडोद्रा में भीशन गर्मी से बचाने के लिए ट्राफिक पुलिस ने अपने कर्मियों को एसी वाले हेलमेट दिये इस हेलमेट को पहनने के बाद सिर के चारों और ठंडी हवा का जोंका मिलता है इसकी वज़े से लोगों की सिर में गर्मी नहीं लगती उदर हिमाचर पुदेश की मंडी लोगसवा सीट से कॉंग्रेस के उमीदवार विक्रमदित्य सिंग ने वहां से बीजेपी प्रत्याशी कंगना रनोत को बरसाती मेंधग बता दिया कंगना रनौत की एंट्री और विक्रमदित्य सिंग से उनकी टक्कर की वज़े से मंडी लोगसवा सीट और सीट बन गई और इसी सीट पर पिछले कुछ दिनों से जबानी जंग भी जारी है कंगना के पप्पू और बाप दादा वाले बयान के बाद अब विक्रमदित्य सिंग का एक बयान भी चर्चा में कॉंग्रेस के उम्मीदवार विक्रमदित्य सिंग ने कंगना को बरसाती मेंधक बता दिया मैडम और कल चले जाएंगी बरसाती में डख है तो इनको मैं क्या बोसर अलांकि विक्रमदित सिंग के सामने ताल ठोक रहीं कंगना रनौत भी अपने अलग अंदाज से उन्हें पछाडने में जुटी हैं कंगना रनौत ने अपने प्रचार के दोरान विक्रमदित सिंग के राज परिवार से होने पर भी तंस किया था मंडी हिमाचल प्रदेश की चार लोगसवा सीटों में एक है जहां आखरी चरण में मत्तदान होगा इस भी 36 गड़ के कांकेर में सुरक्षा बल के अधिकारियों ने दावा किया कि नकसली कमांडर शंकर राओ की अगवाई में नकसलीयों का एक दल लोगसवा चुनाव में गड़बडी फैलाने के लिए अबू जुमार के जंगल में जमा हुए क्योंकि सुरक्षा बल के अधिकारियों को ये खबर मिली थी कि कांकेर में चुनाव रोकने के लिए नकसली पोलिंग पार्टी पर हमला करने वाले हैं इस operation की अगवाई कर रहे सुरक्षाबल के अधिकारी लक्षमन केवट के मुताबिक इसकी सूचना मिलने के बाद नकसलियों के खिलाफ operation चुरू कर दिया गया था इंकाउंटर स्पेशलिस के नाम से मशूर लक्षमन केवट ने जानकारी दी कि 15 अपरेल को उन्हें नकसलियों के इस खतरनाक प्लान का पता चला था इसके बाद 16 अपरेल को करीब 400 जवान नकसलियों को घेर ने उनके गढ़ में घुज गए लेकिन नकसलियों को उनके आने की सूचना पहले ही मिल गई थी इसलिए नकसलियों ने जंगल में बम लगा दिये थे नजदीक पहुँचते ही उन्होंने फारिंग शुरू कर दी थे जंगल में करीब 50 नकसलियों का जमावडा था और वो लगातार फारिंग कर रहे थे इसी वज़े से सुरक्षाबल के जवानों ने भी उन पर गोलियां चलानी शुरू की जिसमें 25 लाग के इनामी नकसली कमांडर शंकर राओ समेथ 29 नकसली धेर हो गए थे और 36 गड़ के कांकेर में नकसलियों के खिलाब सुरक्षाबल के ऑपरेशन पर कॉंगरेस नेता सुप्रिया श्रिनेत ने विबादास पत बयान दे दिया उनके बयान पर बीजेपी भड़क गई और उसने उन पर जमानों के अपमान कारोप लगा दिया लोगसबा चुनाब के ठीक तीन दिन पहले यानि 16 अपरेल को सुरक्षाबल ने अबूज मार के जंगल में 17-29 नकसलियों को मार गिराया था लेकिन नकसलियों के खिलाब सुरक्षाबल के इस ऑपरेशन पर सियासी घमासान बच गया क्योंकि कॉंग्रेस की नेता सुप्रिया श्रिनेत ने इस ऑपरेशन की जांच की मांग करते हुए मारे गए नकसलियों पर विवादास पत बयान दे दिया उनके इस बयान के सामने आने के बाद बीजेपी उन पर भड़क गई बीजेपी ने कॉंग्रेस पर सेना और सुरक्षा बलके जवानों के अपमान कारोप मर दिया नक्सली में आपको शहीद नजर आता है और जो सेना के हमारे शूरवीर है उनमें सडक का गुंड़ा याद आता है बीजेपी ने इस मुद्धे पर कॉंग्रेस को इसलिए भी घेरा क्योंकि मई 2013 में 36 गड़ में ही नक्सली हमले में कॉंग्रेस के बड़े नेता नंद कुमार पटेल और पूर्व केंदुरिय मंतरी विद्या चरण शुक्ल समेथ 30 से जादा लोग मारे गए थे इधर यूपी की अमेठी लोगसवा सीट पर उस वक्त एक बड़ा डरामा हुआ चब कॉंग्रेस के नेता विकास अग्रहरी के बीजेपी में शामिल होने की खबर आई कि भगवार रंग का अंगवस्त्र पैनाये जाने वाले वीडियो पर भी सवाल उठाई इससे कुछ देर पहले विकास अगरहरी का अमेठी की सांसर स्मृति इरानी के साथ एक वीडियो भी सामने आया थी वीडियो में विकास अगरहरी के दाईं और स्मृति इरानी खड़ी दिखी थी जबकि एक विक्ती विकास को भगवा अंगवस्त पहनाता दिखा दावा किया गया कि विकास अग्रहरी ने कॉंग्रेस छोड़कर बीजेपी जॉइन कर ली सोशल मीडिया से लेकर टीवी चैनलों और वेबसाइटों तक पर कॉंग्रेस को मेठी में बड़ा जटका लगने की बात की जाने लेगी लेकिन विकास अग्रहरी ने दावा कर दिया कि वो तो केवल इलाके की समस्याओं पर बात करने के लिए सांसत से मिलने गए थे शिष्टा चार के नाते उनका स्वागत करते हुए अंगवस्तर पहनाया गया था लेकिन उस वीडियो के जरीए लोगों को ब्रहमित किया गया विकास अग्रहरी के मताबिक वो कॉंग्रेस के समर्पित कारे करता है और पार्टी छोड़ने के बारे में सोच भी नहीं सकते इस भी जुत्तर प्रदेश के हापुड में खराब चटनी की वज़े से ऐसी मार्पीट हुई कि इसका वीडियो देखने वाले लोगों ने भी अपने सिर पकड़ लिया वहाँ एक रेस्टरांट में दो लोग दोसा घाने पहुंचे थे लेकिन बताया गया कि दोसे के साथ जो चटनी परोसी गई वो खराब थी इसलिए चटनी का सुआद चकते ही वो दोनों लोग भढ़क गए और इसके बाद तो मानो जंग छिड़ गए वहाँ एक आदमी टेबल स्टैंड उठाकर फिंकता नजर आया फिर वो वहाँ पड़ी कुरसी भी उठाता दिखाई दिया इसके बाद तो उस रेस्टांट का एक दूसरा करमचारी वहाँ रखा एक गमला उस लड़के के ऊपर फिंकता दिखा मतलब जिसके हाथ जो सामान आया वो उससे हमला करता रहा उस रेस्टांट में खाना खाने पहुंचे वो दोनों लोग और वहाँ के करमचारी जम कर गाली गलोज करते सुनाई दिये उस रेस्टांट के बाहर काफी देर मारपीट चलती रही और बड़ी संख्या में मौझूद लोग ये जड़ब देखते नजर आये मारपीट के दोरान वहाँ सारा सामान बिखर गया सजावट के लिए लगाये गए गुबारे भी इधर उदर बिखर गये बता गया कि उस रेस्टांट में उन दोनों लोगों को दोसे के साथ खराब चटनी परोसी गई थी इसी वज़े से वो लोग आग बबूला हो गए और जम कर मारपीट की उदर दुबई में भारी बारिश के बाद फसे भारतिये यात्रियों को वहाँ से निकालने की कोशिशें तेज कर दी गई पशिमेशया के देश UAE के दुबई शेहर में हुई भीषन बारिश के बाद वहां फसे भारतिये यात्रियों को लेकर दुबई में मौझूद भारतिये दूतावास का बयान सामने आया बारतिये दूतवास के मुताबिक फसे हुए उन यात्रियों को निकालने की कोशिश की जा रही है इसके साथ सभी यात्रियों तक हर संभब मदद भी पहुचाए जा रही है केंद्री ग्रिह मंत्री अमिट शा ने गुजरात के गांधी नगर में रोड शुक किया इस दोरान न्यूज 18 से बात करते हुए उन्होंने एक बार फिर एंडिये को 400 सीटे मिलने का दावाद दोर आया ओप्रकाश चोटाला की पार्टी आएनलड यानी इंडियन नैशनल लोगदल ने अभय चोटाला को हर्याना की कुरुक्षेत्र लोगसबा सीट से अपना उम्मीदवार बना दिया हर्याना के लिए पहली लिस्ट जारी करते हुए पार्टी ने तीन सीटों पर उम्मीदवारों के नाम का एलान किया कुरुक्षेत्र के अलावा हिसार से सुनैना चोटाला को तो अंबाला सीट से गुरप्रीत सिंग को टिकेट दी गई इधर चंडीगड लोगसबा सीट से पूर्व केंद्रिय मंत्री मनीश तिवारी को उम्मीदवार बनाय जाने पर चंडीगड कॉंग्रेस में मचे घमासान के बाद पार्टी में सब कुछ ठीक होने का दावा किया गया और ये दावा कॉंग्रेस नेता राजीव शुक्ल ने किया जो चंडीगड में पवन बनसल से मिलने पहुँचे क्योंकि 2019 में कॉंग्रेस की टिकेट पर चंडीगड सीट से चुनाव लड़ने वाले पवन बनसल नाराज बताय जा रहे हैं वो इस सीट से एक बार फिर दावेदारी ठोक रहे थे लेकिन पार्टी ने उनकी जगा मनीश दिवारी को पत्याशी बना दिया और इसके बाद तो चंडीगड कॉंग्रेस की कलहत खुल कर सामने आ गई पवन बनसल के समर्थन में करीब सौ कारेकरताओं ने अपने पद से स्तीफा दे दिये माना जा रहा है कि इसी के बाद कॉंग्रेस नेता राजीव शुकल चंडीगड में पवन बनसल के घर पहुंच गया दोनों ही बार उन्हें बीजेपी की किरन खेर ने हराया था अलाकि इस बार इस सीट पर बीजेपी और कॉंग्रेस दोनों ने ही उम्मीदवार बदल दिये किरन खेर की टिकेट काट कर बीजेपी ने संजे टंडन को उम्मीदवार बनाया तो कॉंग्रेस ने पमन बंसल की जगा मनीश दिवारी को मादान में उतार दिये उधर हर्याना के कुरुक्षेत्र में चुनाव प्रचार करने निकले बीजेपी प्रुक्तियाशी नवीन जिंदल ने बोरियां उठाकर ट्रक में लोड की नवीन जिंदल दो बार कुरुक्षेत्र से सांसद रह चुके हैं लेकिन तब वो कॉंग्रेस की टिकट पर चुनाव लड़े थे इस बार वो बीजेपी की टिकट पर चुनाव लड़ रहे हैं और कुरुक्षेत्र की एक अनाज मंडी में गेहूं की बोरियां ट्रक में लोड करते नजर आए नवीन जिंदल को इस तरह मंडी में कंदे पर बोरी लिए देखकर लोगों ने तालियां बजाई और जब उन्होंने बोरी ट्रक में लोड कर दी तो उनके समर्थन में नारे लगाए गए वैसे कुरुक्षेत्र में नवीन जिंदल के परिवार का दबदबा माना जाता है वो 2004 और 2009 में वहां से सांसद भी रह चुके हैं लेकिन इस बार उन्होंने पार्टी बदल ली और बीजेपी की ओर से कुरुक्षेत्र के चुनावी मैदान में उतरे नवीन जिंदल से पहले उनकी माँ और देश की सबसे अमीर महिला सावित्री जिंदल बीजेपी का हिस्सा बनी थी इसके कुछी दिन बाद नवीन जिंदल भी बीजेपी का हिस्सा बन गए थे और अब वो बीजेपी की टिकट पर कुरुक्षेत्र से चुनाव लड़ रहे हैं और उनका मुकाबला कुरुक्षेत्र में विपक्षी कटबंधन के उम्मीदवार और आम आदमी पार्टी के नेता सुशील गुपता से होगा नवीन जिंदल की तरह सुशील गुपता ने भी प्रचार में पूरी ताकत जोंगी वो किसानों के बीच पहुँचे और खेतों में फसल काटी यानि सुशील गुपता ने भी चुनाव प्रचार में कोई कसर नहीं छोड़ी और हाथों में हसिया लेकर खेतों में पहुँच गए और एक किसान की तरह गेहूं की फसल काटी यह देखकर उनके साथ आये उनके समर्थकों ने भी यही किया क्योंकि आम आदमी पार्टी के नेता और कुरुक्षेत्र से विपक्षी गडबंधन के उम्मीदवार सुशील गुपता बिना हिच के खेतों में गए और फसल काट कर रखनी शुरू कर दी हर्याना की 10 सीटों पर कॉंग्रेस और आम आदमी पार्टी के बीच गडबंधन हुआ था और इस गडबंधन के तहट आम आदमी पार्टी को हर्याना की जो एक सीट मिली वहां उसने सुशील गुपता को उम्मीदवार बना दिया अटकले लगीं कि इससे कॉंग्रेस ने एक तीर से दो निशाने साधे थे क्योंकि 2014 के चुनाव में हारने के बाद 2019 में नवीन जिंदल ने कॉंग्रेस की ओर से कुरुकशेत्र से लड़ने से इनकार कर दिया था और तभी से कॉंग्रेस के पास इस सीट के लिए मजबूत उम्मीदवार नहीं था खबर है कि इसी वज़े से हर्याना में आम आदमी पार्टी के साथ गडबंधन होते ही उसने कुरुकशेत्र सीट उसे दे दी और आम आदमी पार्टी ने हर्याना में पार्टी के अध्यक्ष सुशील गुप्ता को वहां से टिकेट दे दी लेकिन बीजेपी ने कॉंग्रेस के नहले पर दहला तब चल दिया जब उसने कुरुकशेत्र से नवीन जिंदल को प्रत्याशी बना दिया इधर उत्तर प्रदेश के बिजनौर में दो गाड़ियों की टकर के बाद लोग इतनी बुरी तरीके से भिड़ गए कि पूरे इलाके में दह्शत मच गई वहाँ एक लड़का अपनी मोटरसाइकल से गुजर रहा था इस बीच सामने से आ रही है गाड़ी से उसकी मोटरसाइकल टकरा गई इसी बात पर दोनों पक्ष के लोगों की जड़ब हो गई और कुछी देर में लोगों ने वहाँ पत्थरों की बरसात कर दी बड़ी संक्या में भीड एक गली में दोड़ती नज़र आई जबकि दूसरे पक्ष के लोग एक घर की चट के उपर खड़े होकर पत्थराव करते दिखाए दिए इस दोरान ऐसा लगा मानों गली में मौझूद भीड उस घर का में गेट तोड़कर वहाँ धावा बोल देगी क्योंकि कई लोग अपने हाथों में डंडे लेकर दरवाजे के बाहर हंगामा करते रहे लेकिन उन लोगों को वहाँ से खडेडने के लिए चट से लोग लगातार पत्तर फिंकते रहे वहाँ बच्चे, महिलाएं और पुरोष सब उस घर के अंदर गुसने पर आमादा दिखे तभी चट से एक लड़के ने उनके उपर इट गिरा दी इसके बाद तो कुछ लोग भागते दिखाए दिये, जबकि जड़ब देख रहे दूसरे लोग पत्राव न करने की अपील करते नजर आए वहाँ हुई इस इंसक जड़ब में कई लोग घायल हो गया बताया गया कि उन दो गाड़ियों के बीच हुई टकर की वज़े से दोनों पक्षों में मार पीट हुई हालनकि पुलिस ने इस मामले में केस दर्च कर लिया इस भी जम्मू कश्मीर में आतंकियों की घुसपैट की खबर मिलते ही सुरक्षा एजनसियां अलर्ट हो गई खबरे की जम्मू कश्मीर में सीमा पार से आतंकियों ने घुसपैट कर चुनाव में खलल डालने का प्लान बनाया इसे देखते हुए खुफिया एजंसियों ने सुरक्षा बल को अलर्ट कर दिया इसके बाद राजोरी समेत कई जिलों में सर्च ओपरेशन तेज कर दिया गया इस काम में ग्राम रक्षा समिती के सदस्यों को भी लगाया गया मालदीव में संसदिय चुनाव से पहले वहां के राष्टपती मुहम्मद मुईजू मुश्किलों में गिर गए मुहम्मद मुईजू पर लगे कथिज बरस्टाचार के आरोब की रिपोर्ट लीक होने के बाद विपक्षी नेताओं ने उनके खिलाफ महावयोग चलाने की मांग कर दी 2018 में उन पर पैसों के लेंदेन को लेकर भच्टाचार क्या रोब लगे थे इधर उत्तराघंड के उत्तरकाशी में मतदाताओं को जागरूग करने के लिए गड़वाली भाषा में बनाया गया गाना सुर्खियों में आ गया पिछली लोगसभा चुनाव में उत्तरकाशी के 50 से जादा मतदान केंदरों पर 50 पतिशत से भी कम मतदान हुआ था इसलिए इस बार चुनावायोग ने वहां के लोगों को जागरूग करने के लिए कई अभ्यान चला है और गड़वाली भाषा में बनाया गया ये गाना भी उनी में एक है इस गाने के बोल और संगीत दोनों ही लोगों का ध्यान खींचते हैं और इसलिए ये वाइरल हो गया ये गाना जीडी प्रिसाद ने बनाया जो पेशे से तो वैग्यानिक हैं लेकिन मतताताओं को जागरूग करने के लिए चुनावायोग के अभ्यान का हिस्सा बन गया और गड़वाली भाषा में ये गाना बना डाला उत्तराखंड की सभी पांच लोगसबा सीटों पर पहले चरण में मततान होगा और इससे पहले चुनावायोग उत्तरकाशी में इस गाने के जरिये लोगों को जागरूग करने में जुड़ गया उत्तरकाशी उत्तराखंड की टीहरी कड़वाल लोगसबा सीट का इससा है उदर लोगसभा चुनाव के पहले चरण के तहट महाराष्ट के विदर्व इलाके की पांच सीटों पर वोटिंग होगी ये इलाका किसानों की आत्मत्या की वज़े से हमेशा चर्चा में रहा है और इस इलाके में सीधी लड़ाई कॉंग्रेस और बीजेपी के बीच है क्यो जब की बीजेपी के लिए सबी सीटों पर जीत हासिल करना नाक का सवाल बन गया है अलांके पूरे विदर्व इलाके में कुल दस लोगसभा सीटे आती हैं लेकिन पहले चरण में उनमें सिर्फ पांच सीट नात्पूर, राम्टेक, भंडारा गोंदिया, चंदरपूर और गड़ चिरॉलिय और चंदरपूर लोगसभा सीट नकसलियों का गड़ मानी जाती हैं इसलिए इन दोनों सीटों पर शांति पूर्ण मतदान करना एक बड़ी चुनोती है इस बार विधर्प की इन पांच सीटों पर बीजेपी विकास के नाम पर कॉंग्रेस का सफाय करने का दम भर रही है जबकि कॉंग्रेस किसी तरह खुद को जिंदा रखने की कोशिच में जुटी है इन में नागपुर लोगसबा सीट होट सीट है क्योंकि इस सीट से केंद्रिय मंत्री नितिन गटकरी बीजेपी से तीसरी बार चुनावी मैदान में जबकि उनके सामने कॉंग्रेस ने विकास ठाकरे को अपना उमीदवार बनाया इस बीज महराश की बारामती सीट पर पवार परिवार के दो सदस्यों की तक करते हैं हो गई क्योंकि बारामती में सुप्रिया सुले और अजीत् पवार की पत्नी सुनेत्र पवार दोनों домой नामांकन दाखिल कर दिया और ननंद भावी की लडाई ने बारा मती को होट सीट बना दिया शरत पवार की बेटी सुप्रिया सुले और अजीत पवार की पत्नी सुनेत्रा पवार दोनों ने बारा मती में नामांकन दाखिल कर दिया सुनित्रा पवार के नामांकन से कुछ दिन पहले अजीत पवार ने बारामती के लोगों को संदेश भेजा था और अपनी पत्नी सुनित्रा पवार के लिए समर्थन मांगा था उन्होंने इस सीट पर सुप्रिया सुले की जीत का जिक्र किया था और लोगों से अपील की थी क इस बार वो बारामती में पवार परिवार की बहु को जिताएं यानि बारामती में पवार परिवार की बेटी और बहु की लडाई होगी और इसी लिए महराष्ट की इस होट सीट पर नजर रहेगी इधर एक्ट्रिस शिल्पा शेट्टी के पती राज कुंद्रा की करोडों की संपत्ती एडी ने जब्द कर ली E.D. ने बिटकोईन पॉन्जी गोटाले के आरोप में एक्ट्रिस शिल्पा शेटी के पती राज गुंद्रा की खरीब 98 करोर की संपत्ती जब्त कर ली जब्त की गई संपत्ती में जुहू का एक फ्लाट, पुणे का एक बंगला और राज गुंद्रा के नाम से कई शेयर भी शामिल है E.D. ने महराश्ट पुलिस और दिल्ली पुलिस की ओर से दर्च की गई F.I.R. के आधार पर जान शुरू की थी और इसके बाद ये कारवाई की अंत्रिक्ष पर रिसरच करने वाली संस्था इस्रो अगले हक्ते गगन्यान मिशन के तहट एक एहम परीक्षन करेगी इसरो के अध्यक्ष S. सोमनात के मुताबिक 24 अपरेल को अंत्रिक्ष में एक मानव रहित मिशन का परीक्षन किया जाएगा पता गया कि इसके बाद अगले साल इसी तरह के दो और परीक्षन किये जाएगे और सब कुछ ठीक रहा तो अगले साल के अंग तक इनसान को अंत्रिक्ष में भेजा जाएगा उस्टेलिया ने अपनी राष्ट्रिय सुरक्षा रणनीती जारी करते हुए भारत को रक्षक शेत्र में बेहत एहम सयोगी बताया उसने भारत के अलावा जापान के साथ भी सयोग बढ़ाने पर जोड दिया इसके अलावा चीन से तनाव को देखते हुए औस्टेलिया अपना रक्षा बजट बढ़ाने की भी योज़ना बना रहा है इधर लोगसबा चुनाव के पहले चरण में राजिस्थान की जिन 12 सीटों पर मतदान होना है वहां मैदान में उतरे मोधी सरकार के दो मंत्रियों की साखदाओं पर है राजिस्थान की कुल 25 लोगसबा सीटों पर दो चरणों में मतदान होगा दूसरे चरण में राजिस्तान की 13 सीटों पर वोटिंग 26 अपरेल को होगी लेकिन राजिस्तान में होने वाले पहले चरण के चुनाव में ही मोधी सरकार में शामिल दो केंद्रिय मंत्रियों के किस्मत का फैसला होगा पीकानेर सीट पर केंद्रिय मंत्री अरजुनराम मेगभाल मैदान में हैं जबकि अलवर लोगसबा सीट पर भुपेंद्रियादव चुनाव लड़ रहे हैं। राजिस्थान में पहले चरण की 12 सीटों में 10 पर बीजेपी का मुकाबला कॉंग्रेस से हैं जबकि दो सीटों पर मुकाबला कॉंग्रेस के सहीयोगी तलों से हैं। इन में नागोर सीट पर हनुमान बेनिवाल की पार्टी आरेलपी और सीकर लोगसबा सीट पर CPIM का उम्मीदवार चुनाव मैदान में। पिछली बार इन सभी सीटों पर मोदी मैजिक दिखा था और सारी सीटें NDA के खाते में गई। पात साल पहले हुए चुनाव में हनुमान बेनिवाल की पार्टी का गरबंदन BJP के साथ था लेकिन इस बार हनुमान बेनिवाल विपक्षी खेमे में शामिल हो गए। जाती के प्रत्याशी परताओं लगाती है। लेकिन राजिस्तान में पहले चरण की वोटिंग में जिस हॉट सीट पर सबकी नजरे हैं वो है चुरू लोकसवा सीट क्योंकि BJP छोड़कर कॉंग्रेस में आये राहुल कस्वा का सीधा मुकाबला वहां BJP से ही है। अर्याणा की सीमा से लगने वाली ये लोकसवा सीट कॉंग्रेस उम्मीदवार राहुल कस्वा के लिए नाक का सवाल बन गई है। तो BJP भी किसी भी कीमत पर ये सीट अपने हाथ से फिसलने नहीं देना चाहती है। उन्हें बिना देर किये चुरू लोकसवा सीट से ही अपना उम्मीदवार बना दिया। BJP से टिकेट कटने के बाद राहुल कस्वा ने चुरू में जीत को अपनी नाक का सवाल बना लिया। जबकि वहाँ जीत हासिल करना BJP के लिए प्रतिष्टा का सवाल बन गया। क्योंकि 25 साल से चुरू लोकसवा सीट BJP का अभेद्य किला है। मतलब वहाँ BJP उम्मीदवार को 25 साल से कभी हार का मूँ नहीं देखना पड़ा। इस भी यूपी के नोयडा में ड्रग्स बनाने की एक बड़ी फैक्टरी का भंडा फोड कर दिया गया। की जांच में एक महीने का समय और लगेगा। चीन में संयुक्तुराष्ट के प्रतनिदी सिधार चेटर जी ने शूननी से भी नीचे के तापमान में योग किया। खास बात ये कि उन्होंने बीजिंग में शर्टलेस होकर योग के कई आसन किये जिसका वीडियो सोशल मीडिया पर वाइरल हो गया। सिधार चेटर जी को 2020 में चीन में संयुक्तुराष्ट के प्रतनिदी के रूप में न्यूक्त किया गया था। पांश में चरण में यानी 20 मई को वोट डाले जाएंगे और उनके लिए नॉमिनेशन के आखरी तारीख 3 मई है। ब्रजभूशन शर्ण सिंग ने टिकेट से जुड़े सवाल का जवाब भी भगवान पर छोड़ दिया। महिला पहलवान से छेरचाड के केस में ब्रजभूशन की तरव से एक नई आचिका दी गई और का गया कि शिकायत करने वाली महिला के बयान में विरोध हवास है। ये भी बताया गया कि जिस वक्त की शिकायत महिला पहलवान ने की उस वक्त वो देश से बाहर थे। अपनी दलील के समर्थन में उन्होंने पासपोर्ट की कॉपी भी कोट को दी। व्रजभूशन शरण सिंग ने मामले की फिर से जांच कराने की मांग की जिसके बाद कोट ने 26 अप्रेल को मामले की अगली तारीख तै कर दी। इस बीच डियाडियो ने क्रूज मिसाइल का सफल परीक्षण कर एक और बड़ी कामयाबी आसिल कर ली। सेना के लिए रिसर्च करने वाली संस्ता डियाडियो ने ओडिशा के चांदिपूर में स्वदेशी तक्नीक से बनी निर्भः क्रूज मिसाइल का सफल परीक्षण किया। डियाडियो के मुताविक ये घातक मिसाइल 300 किलो तक विसफुटक लेकर वार कर सकती है। और इसकी रेंज 1500 किलोमीटर है। खास बात ये कि कम उचाइए से भी इस मिसाइल से हमला किया जा सकता है। चिन्नाई सुपर किंग्स के बलेबाज डेवन कॉनवे चोट की वज़े से IPL से बाहर हो गया। इसके बाद चिन्नाई सुपर किंग्स ने इंग्लेंड के तेज गेंबाज रिचर्ड ग्लीसन को उनकी जगा टीम में शामिल कर लिया। पंजाब के तरन तारण में पाकिस्तान सीमा के नस्दीक बी-एस-फ ने एक पाकिस्तानी ड्रोन बरामत करने का दावा किया। बी-एस-फ के तलाशी अभिहान के दोरान इस ड्रोन को जब्त किया गया। बी-एस-फ के मताबिक ये ड्रोन चीन में बना दो। के एरलाइन कंपनिया किराया पढ़ाने की तैयारी में। रोइटर्स ने दावा किया कि इलेक्ट्रिक कार बनाने वाली दुनिया की सबसे बड़ी कंपनी टेसला के मालिक इलॉन मस्क भारत में 300 करोड डॉलर यानि भारते रुपयों में करीब 25,000 करोड का निवेश कर सकते हैं। जौन मस्क इसी महीने भारत की आतरा पराने वाले हैं। बोट डाले जाएंगे मतलब पहले ही चरण में उत्तरा खण में लोगसवा के चुनाव निपड़ जाएंगे। लेकिन राज्यक की दो सीटे हरिद्वार और पौड़ी गड़वाल सीट पर सबकी नजरे टिकी हैं। क्योंकि हरिद्वार लोगसवा सीट से उत्तरा खण के पूर्व मुख्यमंत्री और कॉंग्रेस के कदावर नेता हरीश रावत के बेटे विरेंद्र रावत चुनावी मैदान में ताल ठोक रहे हैं। जबकि उनके सामने बीजेपी ने पूर्व मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंग रावत को उतारा है। और कॉंग्रेस ने गणेश गोद्याल पर अपना भरोसा जिता है। हाला कि पिछले दो लोग सभा चुनावर से राज्य की सभी सीटों पर बीजेपी का ही कमल खिल रहा है। इस बीज अक्टर नवाजद्दीन सिद्यकी के खिलाव चेरचाड के मामले को खत्म करने पर कोट ने मोहर लगा दी। अक्टर नवाजद्दीन सिद्यकी को उत्तर प्रदेश के मजफर नगर की विशेश पॉक्सो कोट से बड़ी रहात मिल गई। कोट ने चेरचाड के मामले में उन्हें क्लीन चिट देने वाली पुलिस की क्लोजर रिपोर्ट को मनजूर कर लिया। अक्टर नवाजद्दीन सिद्यकी की पत्नी आलिया ने उनके खिलाव चेरचाड का मामला दर्च कराया था। खबर है कि रूस के एक आदमी ने अपने आठ महीने के बच्चे को खाना खिलाने के वज़ए धूत की रोष्णी से जिन्दा रखना चाहा। जिससे उसके बच्चे की भूख से मौत हो गई। आरोप है कि वो आदमी अपने बच्चे को उसकी मां का दूद पीने से भी रोकता था, ताकि उसके बेटे को सूर्य की रोष्णी से दिव्य शक्तियां आसे लो सके। बाद में वहाँ की कोट ने उस आरोपी को आठ साल कैद की सजा सुनाई। बारतिये शत्रंच खिलाडी ग्रैंड मास्टर विदिद गुजराती को कैंडिडेट्स टॉर्नमेंट के ग्यारवे राउंड में हार का सामना करना पड़ा। उन्हें रूस के खिलाडी इएन निपुमिशी ने हरा दिया। इस जीत के बाद इएन निपुमिशी इस टॉर्नम और बैंक कर्मियों को उस पर शक न हो इसके लिए वो लगातार उससे बात करती रही। लोन के कागजों पर साइन करवाने के लिए उसने उस शव के हाथ में एक पैन भी थमाया लेकिन वो उसे ठीक से पकड़ी नहीं पाया। इस दोरान जब बार बार उसका सिर आगे की त जुक रहा था तो वो उसे समालती नजर आई ऐसे में वहां मौझूद बैंक कर्मियों को उस पर शक हुआ लेकिन वो जल से जल्द उन कागजों पर साइन करवाना चाहती थी इसलिए वो उससे ऐसे बात कर रही थी जमानों वो एक जीता जाकता इंसान हो लेकिन उस महिला क कि तमाम कोशिश के बावजूद जब बैंक कर्मियों का शक दूर नहीं हुआ तो उन्होंने पुलिस को इसकी जानकारी दी और पुलिस ने वहां पहुंचकर उस महिला को गिरफतार कर दिया जांच में सामने आया कि उस बुज़ुर्ग की कई घंटों पहले ही मौत हो चु करने के लिए ऐसा कर रहा है जिसके बाद अर्विन केजरिवाल पर सियासी हमले तो तेज हो ही गए तिहार जेल में उनके डायट चार्ट की तस्वीरे मी सामने आगए अठारा दिन से तिहार जेल में बंद अर्विन केजरिवाल को टाइप 2 डायबिटीज है लेकिन उनके डायट चार्ट में हर दिन के खाने में स्वीट यानि मिठाई जरूर मौझूद है जेल में अर्विन केजरिवाल को रोजाना अलग खाना दिया जा रहा है और ये वही खाना है जो उनके घर से बन कर आता है अदालत ने इसके लिए उन्हें अलग से इजाज़त दी है लेकिन घर से आने वाला खाना डॉक्टर के बना ऐसी डायट चार्ट के आधार पर तयार होता है इस चार्ट के दूसरे कॉलम में तारीख लिखिये और आखरी कॉलम में दिनर में मिलने वाला खाना चार्ट के मताबिक उनके डिनर में रोटी कम या जादा हो सकती है सबजियां बदल सकती हैं लेकिन किसी भी दिन उनके डिनर से स्वीट यानि मिठाई कम नहीं की जाती है। यहां तक कि डॉक्टर ने उनके डायट चार्ट में आलू पूरी तक जोड़ी है। जबकि एडी के वकीलों ने कोट में दावा किया कि डाविटीज के किसी भी मरीज को इस तरह के खाने और खासतोर पर मिठाई खाने की सलाग कोई डॉक्टर नहीं दे सकता। इसलिए कोट में हुई सुनवाई के बाद अर्विन केजरिवाल की सेहत पर नई बहस शुरू हो गई। यह जानकारी तब सामने आई जब अर्विन केजरिवाल ने विडियो कॉंफरेंसिंग के जरीए डॉक्टर से मेडिकल कंसल्टेशन की मांग की। ने उन्हें घर का खाना खाने की इजाज़त दी हुई है। लगभग 11 बजे उनके लंच का समय होता है। लंच में उन्हें डाल, सबजी, रोटी, चावल और फल दिये जाते हैं। अलांकि हर दिन का मेन्यू अलग रखा जाता है। और शाम साड़े 5 बजे ही उन्हें डिनर दिया जाता है। डिनर में भी उनके लिए हर दिन का मेन्यू अलग होता है जिसमें फल और मिठाई भी रखी जाती है। इडी का आरोप ये है कि दिल्ली के सीम जान बूच कर हाई शुगर और हाई काब डायट ले रहे हैं ताकि उनका ब्लड शुगर लेवल बढ़ जाए। और उन्हें समानत मिलना आसान हो जाए। इस जानकारी के सामने आते ही सियासी बवाल मचने में भी देर नहीं लगी। बीजेपी ने आम आदमी पार्टी और अर्विन केजरिवाल पर तीके हमले शुरू कर दिये। और बीजेपी सांसद मनोश तिवारी ने तो उन्हें घाजियाबाद की डासना जेल में शिफ्ट करने की सलह दे दी। दूसरी तरफ अर्विन केजरिवाल के डाएट चार्ट में अंडों का जिक्र देखकर बीजेपी ने नया हमला शुरू कर दिया। गैरत तारिक जब तीसरा नवरातरा था उसे दिन शिरिमान जी अंडे खा रहे हैं। अलांकि आम आदमी पार्टी ने साजिश का रोप लगाया। ये अर्विन केजरिवाल जी की जान लेने की साजिश है। डायट पर कोट में हुए विवाद के बाद अर्विन केजरिवाल ने याचिका वापस ले ली और नय सिरे से याचिका डालने का अईलान किया। इस बीच बेंगलूरू में एक महिला ने स्कूटर पर सफर के दौरान अपने बच्चे की जान खत्रे में डाल दी। मेंगलूरू में एक बच्चे को स्कूटर के फुटरेस्ट पर खड़ा करके सफर कराने का एक वीडियो वाइरल हुआ। इस बेंगलूरू एरपोर्ट पर 24 घंटे से जादा समय बिताने का दावा करने वाले यूट्यूबर विकास गौड़ा को गिरफतार कर लिया गया। उस पर आरोप है कि वो साथ अपरेल को 24 घंटे से जादा समय तक एरपोर्ट पड़ रहा और उसने सुरक्षा के अंदेखी करते हुए वीडियो बनाये थे। उदर लोगसभा चुनाव के पहले चरण में मद्द्रदेश में कॉंग्रेस के गढ़ चिंदवाडा समेथ 6 लोगसभा सीटों पर भी वोटिंग होगी। मतलब चिंदवाडा ही मद्द्रदेश की एक ऐसी सीट है जहां बीजेपी अपना कमल कमलनात की वज़े से नहीं खिला सकी। इस बार भी इस सीट पर नकुलनात कॉंग्रेस के उम्मीदवार हैं और उन्हें चुनौती देने के लिए बीजेपी ने उनके सामने विवेक बंटी साहू को मैदान में उता रहा है। चिंदवारा समेथ पहले चरण के तहट आने वाली सभी छे सीटें राज्य के पूरवी हिस्से में मौझूद हैं। सिर्फ चिंदवारा पर कॉंग्रेस का कब्जा है जबकि बाकी की सभी सीटों पर बीजेपी का परचम लेरा रहा है। इस बीश लोगसभा चुनाव के पहले चरण में दक्षिन भारत के सबसे बड़े राज्य तमिलनाड की सभी 49 सीटों पर चुनाव होगा। चुनाव आयोग ने तमिलनाड में एक ही चरण में मतदान कराने का फैसला किया था। चार सो लोगसभा सीट जीतने का लक्ष लेकर मैदान में उत्री बीजेपी की कोशिश तमिलनाड में बड़ी काम्याबी आसल करने की है। लेकिन वहाँ उसकी रहा इतनी आसान नहीं होने वाली क्योंकि वहाँ इस बार के लोगसभा चुनाव में तीन गडबंधन मैदान में बीजेपी की अगवाई वाला एंडिये, डीमके और कॉंग्रेस की अगवाई वाला विपक्षी गडबंधन और एईए डीमके की ली और जन सभा में इसे जोर शोर शो उठाया अन्ना मलाई तमिलनाडू की सबसे चचे सी कोयमबतूर से मैदान में हैं और अन्ना मलाई के चुनावी मैदान में उतरने से कोयमबतूर सीट तमिलनाड की सबसे होट सीट बन गए लोगसभा चुनाव में बीजेपी यहां न और बेखौफ होकर तीनों बदमाश एक एक कर उस दुकान की तरफ गोलियां डाकते दिखाई दिये। जिफकी वहाँ से कुछ दूरी पर बड़ी संख्या में दूसरे लोग मौजूद दिखाई दिये। लेकिन उनमें कोई भी उन बदमाशों को रोकने की हिम्मत नहीं जुटा पाया। और काफी देर तक गोलियां बरसाने के बाद उस बदमाश का एक साथी मोटरसाइकल पर सवार हो गया। लेकिन उसका दूसरा साथी भागने के दौरान फिर फायरिंग करता दिखा। आरोब लगा कि पैसों के लेंदेन पर उन्होंने किराने की उस दुकान पर गोलियां चलाइं। बता गया कि उस वक्त दुकान का मालिक भी दुकान में मौजूद था। हलकि इस वारदात के बाद पुलिस ने केस दर्च कर लिया। इस बीच भारत को सुरक्षा परिशत का स्थाई सदस्ते बनाने के पक्ष में अमेरिका भी उतर गया। कर्मचारियों की संख्या पिछले 23 साल में पहली बार घट गए। कंपनी के मुताबिक पिछले वित्तवर्ष के मुकाबले 2023-2024 में इंफिसिस के करीब 26,000 कर्मचारियों की नौकरी चली गए। पहले चरण के मतदान से पहले बिहार की होट सीट जमुई में तेजस्वी की त्रभा के दोरान चिराख पासवान के परिवार को गालियां देने का एक वीडियो वारल हो गया और इस वीडियो पर बवाल मच गया। वीडियो दो दिन पहले का बताया गया इसे अंडिये के साथ मिलकर चुनाव लड़ रहे इंदुस्तानी अवाम मोर्चा के अध्यक जितनरा माजी ने भी शेयर किया। और इसमें तेजस्वी के मंच के सामने से एक आदमी चिराख पासवान और उनके परिवार को गालियां देता सुनाई दिया। इस पूरे वीडियो में गालियां देने वाले इंसान का चेहरा नजर नहीं आया और शोर गुल के बीच केवल उसकी आवाज और गालियां सुनाई दिया। वीडियो में तेजस्वी आदव माइक से बोलते दिखाई दिये और उनके ठीक बगल में जमुई से आरजेडी की प्रत्याशी अर्चना रविदास खड़ी दिखाई दिये। और उनके ठीक सामने से किसी आदमी ने चिराग पासवान और उनके परिवार को उल्टा सीधा बोला। बताय गया कि वीडियो दो दिन पहले जमुई में हुई तेजस्वी की सभा का है। ये वीडियो पहले चरण के मतदान से ठीक पहले वारल हुआ। और वीडियो वारल होने के बाद सियासी बबाद चिराग पासवान तो भढ़क गये। उन्होंने सीधा तेजस्वी आदव से सवाल पूछा। उन्होंने दो टुक बोल दिया कि अगर इस तरह की घटना उनके सामने हुई होती तो वो मूँ तोड जवाब देते। और उसी वक्त उस आदमी को सबक सिखाते। ये बोलते हुए चिराग घुस्च में दिखे। तेजस्वी की सभा में गालियों वाले वीडियो के बारे में सवाल पूछे जाने पर चिराग खुद को रोक नहीं पाए। और तेजस्वी आदव पर भढ़क गये। चिराग यहीं नहीं रुके। उन्होंने दो टुक बोल दिया कि सियासत अपनी जगा है और परिवार अपनी जगा। क्योंकि वो राबडी देवी या मीसा भारती की अपनी मा और बहन की तरह इज़त करते हैं। चिराग पास्वान भले ही तेजस्वी से नाराज हों लेकिन तेजस्वी ने सफाई दी कि उन्हें इस बात की जानकारी ही नहीं थी कि मंच के सामने से चिराग के परिवार को गालियां दी गए। तेजस्वी भले ही सफाई दें लेकिन पहले चरण के चुनाव से पहले वाइरल हुए इस वीडियो ने बिहार का सियासी पारा चड़ा दिया त्यूकि ये वीडियो जमुई का है और जमुई में पहले चरण में मतदान होगा। और इसलिए तेजस्वी आदव ने जमुई में कई रैलियां की और उन्हीं रैलियों में एक पर विवाद हो गया। वो चिराग पासवान की सगी बहन निशा भारती के पती हैं। निशा भारती के अलावा चिराग पासवान की दो सोतेली बहने भी हैं। क्योंकि रामविलास पासवान ने दो शादियां की थी। उनकी पहली पत्नी का नाम राजकुमारी देवी था और दूसरी पत्नी का नाम है रीना पासवान चिराग पासवान और निशा भारती रीना पासवान और रामविलास पासवान के बच्चे हैं और राजकुमारी देवी और रामिलास पासवान की दो बेटियां है आशा और उशा और कहते हैं कि दोनों सौतेली बेहनों से चिराग पासवान के रिष्टे अच्छे नहीं हैं और उन्होंने उनसे दूरी बनाये रखी लेकिन अपनी सगी बेहन निशा भारती के पती अरुन भारती को चिराग ने वो सीट दे दी जिस सीट पर वो 2014 और 2019 में चुनाव लड़े थे लेकिन इस बार चिराग पासवान बिहार के हाजीपुर से चुनाव लड़ेंगे और इसके लिए चिराग पासवान ने अपने चाचा पचुपती पारस तक से लड़ाई कर ली ते और जीत उनकी हुई थी इसके बाद चिराग ने अलान किया था कि जमुई में उनके जीजा यानी अरुन भारती चुनाव लड़ेंगे और उन्होंने अरुन भारती के लिए वहाँ धुआ धार चुनाव प्रचार भी किया और इसलिए वो यहां बाहरी प्रत्याशी वाली सियासत भी कर रही है और इस सीट पर पहली बार आर्जेडी को जीत दिलाने की कोशिश कर रही है क्योंकि 2009 से अस्तित्व में आई जमुई सीट पर लगातार NDA का कबजा रहा लेकिन इस बार इस होट सीट पर नजर है क्योंकि चिराग चुनाव नहीं लड़ रहे है और उन्होंने अपने जीजा को मैदान में उता रहा है और आर्जेडी प्रत्याशी उन्हें बाहरी बता रही है वैसे पहले चरण में बिहार की जिन चार सीटों पर मतदान होगा उन सीटों पर 2019 में NDA की ही जीत हुई थी और बीजेपी दक्षन बिहार की इन चारों सीटों पर 2024 में भी खबजा बनाये रखना चाहती है क्योंकि इन चार सीटों में दो पर यानि गया और जमुई में BJP की सहयोगी पार्टियां चुनाव लड़ रही है गया में हम के जीतनराम माजी मैदान में है और जमुई में रामिलास पासवान के दामाद और चिराक पासवान के जीजा अरुन भारती इसलिए प्रधान मंत्री ने इन सीटों पर रैलियां की और बिहार में NDA का पलडा महागटबंधन पर भारी करने की कोशिश की थी क्योंकि RJD की ओर से तेजस्वी ने भी गया और जमुई में धुआधार रैलियां की थी और उनकी कोशिश थी कि बिहार की इन चारों सीटों पर NDA को कड़ी टकर दी जाए जमुई में तो उन्होंने दो दिन पहले तक रैलिय की थी उदर BJP ने सोशल मीडिया पर कई वीडियो पोस्ट कर पश्चमंगाल में राम नौमी के जलूस पर हमला होने का दावा किया BJP ने इस हमले के लिए पश्चमंगाल की मुख्यमंत्री ममता बेनर्जी को जिम्मेदार ठहराते हुए उन पर लोगों को उकसाने का आरोप लगाया क्योंकि BJP ने जो वीडियो पोस्ट किये उनमें कुछ लोग घरों की छटों से पत्थर और बम बरसाते नज़र आए के लिए लोगों को उकसाया जाता है और उकसाता कौन है इसी राज्य की मुख्यमंत्री आलकि टीम सी ने बीजेपी को जवाब देने में देर नहीं लगाई के लिए एक रोज पहले राम नौमी के मौके पर पश्चि मंगाल के कई हिस्सों में शोभायात्रा निकाली गई बीजेपी ने आरोब लगाया कि इसी दोरान कई जगों पर शोभायात्रा पर हमले किये गए और बीजेपी के मुताबिक मुर्शिदाबाद में भी पत्थर बाजी की मुर्शिदाबाद के बहरमपुर में मेडिकल कॉलेज पहुंचे अधीरंजन चौधरी को घायलों से मिलने से पहले भारी विरोत का सामना करना पड़ा इस दोरान भीड में मौझूद एक आदमी तो उनसे भढ़ने तक को तयार हो गया इसके बाद वो किसी तरह अस्पताल के अंदर गए और गायलों से उनका हाल जाना अधीरंजन चौधरी बहरमपुर से मौझूता सांसत हैं और बहरमपुर लोकसवा सीट मुर्शिदाबाद जिले में ही आती है कॉंग्रेस ने इस वार भी अधीरंजन चौधरी को ही बहरमपुर से टिकेट दी है जारकन के लोडगा में राम नौमी की शोभा यात्रा के दौरान बेकाबू हुई एक गाड़ी ने दो लोगों की जान ले लिये और 24 से जादा लोग बुरी तरह घायल हो गए वहां राम नौमी के मौके पर शोभा यात्रा निकाली गई और ढोल निगाड़े के साथ राम भक्त राम नाम की धुन पर जूम रहे थे लेकिन तभी दर्दनाक हाद्सा हो गया क्योंकि उस गाड़ी ने शोभा यात्रा में शामिल हुए लोगों को एक जटके में रौन दिया वहां वो गाड़ी सड़क पर चलती भीड को बिल्कुल कुछलती हुई दिखाई दिये ये इतनी जल्दी हुआ कि लोगों को उस गाड़ी से दूर भागने का मौका ही नहीं मिल पाया वीडियो में कुछ देर पहले तक सब सामान ने नजर आया राम नामी के मौके पर शोभा यात्रा में शामिल हुए लोग जूमते काते दिखाई दिये कुछ लोग ढोल बजाते भी दिखे राम नाम की भक्ती में डूबे लोग हाथों में भगवा जंडे लेकर सड़क पर आगे बढ़ते दिखाई दिये तभी अचानक सफेद रंकी वो गाड़ी दोड़ती हुई वहां आई और एक साथ कई लोगों के ऊपर चड़ती हुई आगे बढ़ गई इसके बाद तो चीख फुकार मजगे राम नामी का उतसब एकदम मातब में बदल गया जब तक ड्राइवर ने उस गाड़ी को रोका तब तक वो कई मीटर तक आगे बढ़ चुकी थी और शोभा यात्रा में शामिल कई लोग इसकी चपेट में आ गए आनन फानन में उन लोगों को अस्पताल ले जाया गया लेकिन अस्पताल ले जाने के दौरान उन में दो लोगों की जान चली गए जबकि 24 से ज़्यादा लोगों की हालत गंभीर बताए गए क्योंकि शोभा यात्रा के बीच घुसी वो गाड़ी कहर बनका तूट पड़ी जो हादसे से कुछ देर पहले तक वहाँ लोगों के ठीक पीछे चल रही थी उस गाड़ी को शोभा यात्रा में इस्तमाल करने के लिए बुलाया गया उसमें साउंड सिस्टम और भगवा जंडे लगाए गए लेकिन वो गाड़ी शोभा यात्रा के लिए काल साबित हो गई लोहर दगा जिले में हुए भीशन हादसे के बाद आरोपी ड्राइवर को गरफतार करिया गया वहां राम नौमी के अगले दिन इलाके में सन्नाटा पसरा नजर आया लोगों ने बाजार बंद करवा दिये और हादसे के खिलाब अपना घुसा जाहर किया इस बीच जारकन के मंतरी डॉक्टर रामेश्वर उनाओ अस्पताल पहुंचे और गायलों से मुलाकात की उदर पश्चे मंगाल के राजजपाल के खिलाव ममता बेनर्जी की पार्टी टीमसी चुनाव आयोग पहुंच गई टीमसी ने पश्चे मंगाल के राजपाल सीवी आनन बोस के खिलाव चुनाव आयोग में शिकायत तर्च करवाई ममतब एनरजी की पार्टी ने राजजपाल पर लोगसबा चुनाव में हस्तक्षेप करने का आरोप लगाया बिहार में RJD के पूर्व सांसद बुलो मंडल J.D.U. में शामिल हो गए भागलपूर से सांसद रह चुके बुलो मंडल इसी सीट से फिर चुनाव लड़ना चाते थे लेकिन महागटबंधन की सीट शेरिंग में भागलपूर सीट कॉंग्रेस को मिलने के बाद वो पार्टी से नाराज चल रहे थे आम आदमी पार्टी ने मेयर पत के लिए महेश कीची और टिपटी मेयर पत के लिए रविंदर भार्दवाज को उम्मीद्वार बनाया है दिल्ली में 26 अप्रेल को मेयर और टिपटी मेयर के चुनाव होंगे इधर पहले चरण के चुनाव में उत्तपदेश में बीजे पी और आरेलडी गट बंदे रहे हैं